जैसा कि आप सभी लोग बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं कि जब भी आप लोग किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं, जिसमें आप लोग स्टेट PCS देख लीजिए, सिविल सर्विस देख लीजिए, और भी आप देखिए आपके स्टेट लेवल के जो गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, या आप देखिए सेंट्रल लेवल के जो आपके गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, जिसमें Ssc, Bank या स्टेट में जाइए आप लोग राज्यों में, आप देखते होंगे कि टीचर्स के लिए आपके पेपर होते हैं, पुलिस के लिए, दरोगा के लिए, पटवारी के लिए, पोस्ट ऑफिस के लिए। तो आप सभी देखते होंगे कि जीके जीएस से अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और आप में से कई लोगों का इस सवाल भी रहता है कि आखिर ये पार्ट जो जीके जीएस का पार्टीशन है, इसे हमें कहाँ से कवर करना चाहिए। और अगर आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे, उसके बाद लूसेंट पढ़ेंगे, तो आप लोगों को ये देखने को मिल जाएगा कि काफ़ी हद तक क्वेश्चंस आपके लूसेंट से कवर हो जाते हैं। तो वन डे एग्जाम के लिए तो खासकर आप देखिए लूसेंट को रामबाण माना जाता है। और देखिए सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग प्रीलिम्स के समय रिवीजन के पॉइंट व्यू से जरूर पढ़ लेते होंगे लूसेंट को। और अगर आप विस्तार में पढ़ना है तो आप लोग एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं। आप लोग देखिए, अगर आप कई स्पेशल बुक्स हैं, जैसे आज हम लोग बात करेंगे संविधान के बारे में, तो एम लक्ष्मीकांत पढ़ सकते हैं अगर आपके पास टाइम है। समझ रहे हैं आप लोग? तो आज हम लोग लूसेंट में संविधान में, आपकी भारतीय संविधान में क्या-क्या पढ़ेंगे उस पर बात करते हैं। और याद रखिए संविधान से भी अच्छी खासी संख्या में आपके क्वेश्चंस आते हैं। किसी भी पेपर को आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठाइए अपनी परीक्षा के, जिस भी परीक्षा की आप लोग तैयारी कर रहे हैं, फिर मिलान कीजिए आप लोग, फिर मुझे बताइए कि आपकी परीक्षा में संविधान से किस टॉपिक से खासकर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो भारतीय संविधान में हम लोग भारतीय संविधान के विकास की क्या इतिहास रहा है, क्या प्रक्रिया रही है, उस पर बात कर लेंगे। और भारतीय संविधान सभा पर बात करेंगे, भारतीय संविधान की उद्देशिका अथवा प्रस्तावना पर बात करेंगे, भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत क्या है। कई लोग कह देते हैं कि हमारा संविधान तो एक तरह से उधार का थैला है, तो इस पर भी हम लोग बात करेंगे। ऐसा नहीं है। देखिए हम लोगों ने बाहरी संविधानों को पढ़ा, उसमें से जो अच्छा लगा हमें उसमें बदलाव करके हमने अपने संविधान में शामिल किया हुआ है। ज्यों का त्यों हम लोगों ने उठा के कॉपी पेस्ट नहीं कर दिया। भारतीय संविधान की अनुसूचियां पढ़ेंगे, देशी रियासतों का भारत में विलय देख लेंगे, संघ और उसका राज्य क्षेत्र देख लेंगे, राज्यों का पुनर्गठन, भारतीय नागरिकता, मौलिक अधिकार, राज्यों के नीति निर्देशक सिद्धांत, मौलिक कर्तव्य, संघीय कार्यपालिका, संघीय संसद, भारत का महान्यायवादी, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, भारत की संचित निधि, भारत की आकस्मिकता निधि, संविधान में संशोधन, न्यायपालिका, राज्य की कार्यपालिका, केंद्र राज्य संबंध, अंतर्राज्यीय परिषद, नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त आयोग, लोक सेवा आयोग, निर्वाचन आयोग, परिसीमन आयोग, भारतीय राज्य व्यवस्था में वरीयता अनुक्रम, राजभाषा, आपात उपबंध, जम्मू कश्मीर को विशेष संवैधानिक दर्जा जो मिला हुआ था उसमें क्या खत्म हो चुका है, अभी क्या शामिल है, उस पर भी बात कर लेंगे। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह, संस्कृत संसद की वित्तीय समितियां और पंचायती राज। पंचायती राज से आप देखिए आपके क्वेश्चंस आते हैं। महत्वपूर्ण शब्दावलियां, संविधान में कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं जो, और संविधान में किए गए प्रमुख संशोधन हम लोग देखेंगे। सबसे पहले तो मुझे लगता है कि आपके मन में एक पॉइंट ये आता है कि आखिर ये संविधान होता क्या है, ये संविधान बला है क्या बला है। तो देखिए, किसी राज्य को कह लीजिए या किसी संगठन को कह लीजिए, किसी देश को कह लीजिए, उसे चलाने के लिए आप जो नियम विधि लिखी होती है ना, वो संविधान में ही लिखी रहती है। अब आप देखिए संविधान में आपको देखा होगा किसी राष्ट्र के शासन का आधार भी माना जाता है संविधान को। अब देखिए संविधान का भाग तीन आप लोग पढ़िए, आपको मौलिक अधिकार दिए गए। इसमें कहा गया कि लोगों के लिए उनके मौलिक अधिकार होना चाहिए, उन्हें छूट मिली होनी चाहिए। और दूसरी तरफ आप देखिए मौलिक कर्तव्य दिए गए आपको। मान लीजिए आपको कोई अधिकार है तो आपके कुछ कर्तव्य भी तो होना चाहिए। इसे एक उदाहरण से समझिए। मान लीजिए कि वो कहते हैं ना कि कोई अगर आप पर भरोसा करता है आंख बंद करके, तो ऐसा माना जाता है कि उस भरोसे को बनाए रखना आपका कर्तव्य है। समझ रहे हैं आप लोग? तो यही एक तरह से संविधान में आप देखिए कि जो आपको भरोसा वो सामने वाला कर रहा है वो आपके मौलिक अधिकार हो गए, और आप देखिए कि आपके जो मौलिक कर्तव्य हैं वो आप हो गए। और आप देखिए राष्ट्रपति का चुनाव किस तरह से होना चाहिए, प्रधानमंत्री किस तरह से बनना चाहिए, आपकी विधानसभा में विधानसभा सदस्यों का चुनाव, या फिर आप देखिए लोकसभा सदस्यों का चुनाव, या आप देखिए राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति, राज्यसभा सदस्यों का चुनाव, इन सब के बारे में बात की गई है। वरना आप सोचिए कि अगर हमारे पास ये व्यवस्था ना होती तो हमारे देश में आप लोकतंत्र होने का कोई दम भी ना भरते हम लोग। तो इसीलिए आप देखिए कि संविधान की व्यवस्था की जाती है, और संविधान से बड़ा कुछ भी नहीं है। आप सभी लोग संविधान के दायरे में ही काम करते हैं, और संविधान के दायरे में से जैसे ही हम लोग हटते हैं ना, तो हमें उसका दंड भी भुगतना पड़ता है। जैसे मान लीजिए हमें आपको कोई मौलिक अधिकार मिला हुआ है, संगठन बनाने का मौलिक अधिकार। अब क्या करें कि आप लोग संगठन, इस तरह की कोई संगठन बना लीजिए जो देश की एकता अखंडता को नष्ट कर दें, तो आप देखिए कि वहाँ आप लोगों का मौलिक अधिकार खत्म हो जाएगा। अब आपको देखिए बोलने का अधिकार दिया गया, अब ऐसे बोलने लगिए, किसी को गाली देने लगिए आप लोग, तो आपका वहां भी मौलिक अधिकार खत्म हो जाएगा, आपको उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। ठीक है, तो कुछ सीमाएं भी हैं।
तो भारतीय संविधान की सबसे पहले हम लोग यात्रा देखते हैं कि किस तरह से इसका विकास हुआ है। तो आप लोग देखेंगे कि हम लोग एक लंबे समय तक अंग्रेजों के शासन में रहे हैं, अंग्रेजों का शासन हमारे ऊपर रहा है। अठारह सौ सत्तावन की प्लासी की लड़ाई और सत्रह सौ चौसठ की बक्सर की युद्ध को अंग्रेजों द्वारा जीत लिए जाने के बाद बंगाल पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने शासन का शिकंजा कहा कसा और यहीं से आप देखेंगे कि एक तरह से हमारे संविधान की यात्रा शुरू होती है। तो इस प्लासी के युद्ध से डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो ये सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, इतिहास में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध हुआ था, ठीक है। और इसी काल को अपने अनुकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर कई एक्ट पारित किए और जो भारतीय संविधान के विकास की सीढ़ियां मानी जाती हैं। और ये है निम्न। देखिए, सबसे पहले आप लोग बात करते हैं सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। इन्हें बड़े अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इनसे क्वेश्चंस आते हैं, बार बार बोल रहा हूं। इस अधिनियम का अत्यधिक संवैधानिक महत्व है और जैसे कि इसमें इसकी प्रमुख अगर विशेषताओं में आप देखें तो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को नियमित और नियंत्रित करने की दिशा में ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया यह पहला कदम था। अर्थात कंपनी के शासन पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया। इसके द्वारा पहली बार कंपनी कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिली और इसके द्वारा केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई, केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। इसकी विशेषताएं अगर आप देखें, देखना चाहें सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट की, तो इस अधिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दिया गया। जो अभी तक बंगाल का गवर्नर था, अब इसे बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। और मुंबई मुंबई मद्रास के गवर्नर को इसके अधीन ले आए और इस एक्ट के तहत बनने वाला प्रथम governor general Lord Warren Hastings था। और आप देखते हैं कि कई बार आपके मुख्य परीक्षा में लिखने के लिए आता है, तो ये विशेषताएं आप लोग लिख सकते हैं वहां भी। इस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता प्रेसिडेंसी ने एक ऐसी सरकार स्थापित की जिसमें गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के चार सदस्य थे जो अपनी सत्ता के उपयोग संयुक्त रूप से करते थे। और इस अधिनियम के अंतर्गत कलकत्ता में सत्रह सौ चौहत्तर में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी और जिसके मुख्य न्याय मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश थे। इसमें आप देखें तो मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा है एमपी थे और एक क्वेश्चन से भी कई बार बन चुका है। और अन्य तीन में बात करें तो चैम्बर्स, लेवेंस्टर और हाइड थे, ठीक है। इसके तहत कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार करने और भारतीय लोगों से उपहार व रिश्वत लेना प्रतिबंधित कर दिया गया, रोक दिया गया। इस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश सरकार को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण सशक्त हो गया और इसे भारत में इसके राज्यों और नागरिकों और सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक कर दिया। एक्ट, फिर आप देखेंगे कि एक्ट ऑफ सेटलमेंट सत्रह सौ इक्यासी आता है दूसरा, और रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने के लिए इस एक्ट का प्रावधान किया गया। और इस एक्ट के अनुसार कलकत्ता की सरकार को बंगाल, बिहार, उड़ीसा के लिए भी विधि बनाने का प्राधिकार प्रदान किया गया। ठीक है, फिर आप देखेंगे सत्रह सौ चौरासी में एक एक्ट आता है। इसकी अगर हम लोग विशेषताओं की बात करें, सत्रह सौ चौरासी का जो पीट्स इंडिया एक्ट था, इस एक्ट के द्वारा दोहरे दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ। एक तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स व्यापारिक मामलों के लिए और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर ये राजनीतिक मामलों के लिए था। ठीक है, तो इसकी प्रमुख विशेषताएं, प्रमुख जो भी इसमें पॉइंट है, इनको याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे सत्रह सौ तिरानवे में का चार्टर अधिनियम आता है और इसके द्वारा नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों के वेतन आदि को भारतीय राजस्व में से देने की व्यवस्था की गई। अब देखिए, जो नियंत्रण बोर्ड के सदस्य थे ना, कर्मचारी थे ना, उनके वेतन को भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई। कौन से एक्ट के तहत? सत्रह सौ तिरानवे के एक्ट के, सत्रह सौ तिरानवे के एक्ट के तहत। ठीक है, ये आप जो लोग जरूर याद रखिएगा। और फिर आप देखेंगे आपका आता है अठारह सौ तेरह का चार्टर अधिनियम। इस अधिनियम की मुख्य विशेषता कंपनी, क्या विशेषता? कंपनी कंपनी के अधिकार पत्र को बीस वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया। ये अठारह सौ तेरह का जो आपका चार्टर अधिनियम है, इसकी विशेषताओं की बात करें। दूसरी विशेषता इसमें दूसरा काम हुआ कि कंपनी के भारत के साथ व्यापार करने के एकाधिकार को छीन लिया गया। लेकिन इस लेकिन का बड़ा महत्व है, लेकिन उसे चीन के साथ व्यापार और पूर्वी देशों के साथ चाय के व्यापार के संबंध में बीस वर्षों के लिए एकाधिकार प्राप्त रहा, दो इन्हें छोड़कर। ठीक है, कंपनी के एकाधिकार को खत्म कर दिया गया, छीन लिया गया, लेकिन चीन और चाय के व्यापार को छोड़कर। कुछ सीमाओं के अधीन सभी ब्रिटिश, कुछ सीमाओं के अधीन सभी ब्रिटिश ब्रिटिश नागरिकों के लिए भारत के साथ व्यापार खोल दिया गया। और इसमें अठारह सौ तेरह से पहले ईसाई पादरियों को भारत में आने की आज्ञा नहीं थी, लेकिन अठारह सौ तेरह के अधिनियम के द्वारा ईसाई पादरियों को आज्ञा प्राप्त करने करके भारत आने की सुविधा मिल गई अठारह सौ तेरह के एक्ट के तहत। फिर आप देखेंगे अठारह सौ तैंतीस का एक्ट आता है चार्टर अधिनियम। इसमें क्या क्या होता है, इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या है? इसके द्वारा कंपनी के व्यापारिक अधिकार पूर्णतः समाप्त कर दिया जाता, यानी कि जो चाय और चीन था ना, इसे भी समाप्त कर दिया जाता अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट में। अब कंपनी का कार्य ब्रिटिश सरकार की ओर से मात्र भारत शासन करना रह गया और बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा।
जो बंगाल का गवर्नर जनरल था ना, अब इसे भारत का गवर्नर जनरल कहना कहा जाने लगा। और बंबई तथा मद्रास की परिषदों की विधि निर्माण शक्तियों को वापस ले लिया गया और विधिक परामर्श हेतु गवर्नर जनरल की परिषद में एक विधि सदस्य के रूप में चौथे सदस्य को शामिल किया गया और भारत में दास प्रथा को विधि विरुद्ध घोषित कर दिया गया और 1833 में उन, उसका उन्मूलन उन्मूलन मूलन कर दिया गया। अधिनियम की धारा सतासी के तहत कंपनी के अधीन पद धारण करने के लिए किसी व्यक्ति को धर्म, जन्म स्थान, मूल वंश या रंग के आधार पर अयोग्य न ठहराए जाने का उपबंध भी किया गया। यानी कि आप देखिए कि यहीं से मौलिक अधिकार बनने की एक तरह से आप सोचिए नींव पड़ने लगती है, समझ रहे हैं आप लोग। और इसमें एक और विशेषता है कि गवर्नर जनरल की परिषद को राजस्व के संबंध में पूर्ण अधिकार प्रदान करते हुए गवर्नर जनरल को संपूर्ण देश के लिए एक ही बजट तैयार करने का अधिकार दिया गया। फिर आप देखेंगे भारतीय कानून कानूनों की भारतीय कानूनों का वर्गीकरण किया गया और इस कार्य के लिए विधि आयोग की नियुक्ति की व्यवस्था की गई। और 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया। 1834 में किसकी अध्यक्षता में? लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में। फिर आपका आता है अठारह सौ तिरपन का चार्टर अधिनियम। इसमें क्या क्या होता है? इस अधिनियम की विशेषताओं की बात करें तो इस अधिनियम के द्वारा सेवाओं में ना नामजदगी का सिद्धांत समाप्त कर कंपनी के महत्वपूर्ण दो पदों महत्वपूर्ण पदों को प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर भरने की व्यवस्था की गई। जो आप लोग देखते हैं ना, प्रतियोगी परीक्षा देते रहते हैं आप लोग किसी कंपनी में जॉब करने के लिए, तो यहीं से शुरू होती है। इसके लिए अठारह सौ चौवन में आप देखेंगे कि मैकाले समिति की नियुक्ति की गई और इस अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल की परिषद के विधायी और प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया और इसके तहत परिषद में छह नए पार्षद जोड़े गए जिन्हें विधान पार्षद कहा गया। क्या कहा गया? विधान पार्षद कहा गया। फिर आप देखेंगे अठारह सौ अंठावन का अगर आप देखें भारत शासन अधिनियम, तो इस अधिनियम की विशेषताएं क्या है? भारत का शासन भारत का शासन कंपनी से लेकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंप दिया गया। अठारह सौ अंठावन का जो भारत शासन अधिनियम था, इसके अंतर्गत क्या होता है कि भारत का शासन कंपनी से लेकर अब ब्रिटिश क्राउन के हाथों में दे दिया जाता है। दूसरा काम क्या होता है? भारत में मंत्री पद की व्यवस्था कर दी जाती है। पंद्रह सदस्यों की भारत परिषद का सृजन भी कर दिया जाता है, जिसमें आठ सदस्य ब्रिटिश सरकार द्वारा और सात सदस्य कंपनी के निदेशक मंडल के द्वारा इसमें रहते हैं। भारतीय मामलों पर ब्रिटिश संसद का सीधा नियंत्रण स्थापित कर दिया जाता है और इसमें मुगल सम्राट के पद को समाप्त कर दिया जाता है। इस अधिनियम के द्वारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और बोर्ड ऑफ कंट्रोल को भी समाप्त कर दिया जाता है। भारत में शासन संचालन के लिए ब्रिटिश मंत्रिमंडल में एक सदस्य के रूप में भारत के राज्य सचिव की नियुक्ति कर दी जाती है। वह अपने कार्यों वह अपने कार्यों के लिए ब्रिटिश संसद के प्रति उत्तरदायी होता था और भारत के प्रशासन पर इसका संपूर्ण नियंत्रण था। उसी का वाक्य अंतिम होता था, चाहे वह नीति के विषय में हो या फिर अन्य ब्यौरे के विषय में।
आठवीं विशेषता आप देखिए अठारह सौ अंठावन के अधिनियम की कि भारत के गवर्नर जनरल का नाम बदलकर वायसराय कर दिया जाता है और अतः इस समय के गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय थे। अब जो आप देखते थे ना, जो भारत का गवर्नर जनरल होता था ना, अब इसका नाम बदलकर वायसराय कर दिया जाता है अठारह सौ अंठावन की भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत, ठीक है। और प्रथम वायसराय कौन हुए आपके? Lord Canning. अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Canning. बड़े समझदारी से मुझे लगता है कि एक एक पॉइंट को याद रखिएगा। फिर आपका आप चलिए अठारह सौ इकसठ के भारत परिषद अधिनियम की ओर, और ये क्या कहता है? इस अधिनियम की विशेषताओं की अगर हम बात करें तो गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद का विस्तार किया गया और विभागीय प्रणाली का प्रारंभ हुआ लॉर्ड कैनिंग द्वारा। गवर्नर जनरल को पहली बार अध्यादेश अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई और ऐसे अध्यादेशों की अवधि मात्र छह महीने होती थी। आज भी आप देखते हैं कि आपके राष्ट्रपति राज्यपाल के पास अध्यादेश जारी करने की शक्ति होती है ना। जब आप देखते हैं कि आपकी संसद ना चल रही हो या विधानमंडल ना चल रहा हो तो उस समय राष्ट्रपति साहब कोई भी नियम कानून ला सकते हैं अध्यादेश के जरिए, ठीक है। गवर्नर जनरल को बंगाल, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत और पंजाब में विधान परिषद स्थापित करने की शक्ति प्रदान की गई और इसके द्वारा कानून बनाने की प्रक्रिया में भारतीय प्रतिनिधियों को शामिल करने की शुरुआत हुई। वायसराय कुछ भारतीयों को विस्तारित परिषद में गैर सरकारी सदस्यों के रूप में नामित कर सकता था। अठारह सौ बासठ में आप देखेंगे तो लॉर्ड कैनिंग ने तीन भारतीय बनारस के राजा, पटियाला के महाराजा और सर दिनकर राव को विधान परिषद में मनोनीत किया था। आज भी आप देखते हैं कई राज्यों में आपकी विधान परिषद भी होती है ना, ठीक है। फिर आप देखेंगे अठारह सौ तिहत्तर का आपका जो अधिनियम है अठारह सौ तिहत्तर का, इसमें क्या हुआ? इस अधिनियम द्वारा यह बंद किया गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी को किसी भी समय भंग किया जा सकता है और 1 जनवरी अठारह सौ चौरासी को ईस्ट इंडिया कंपनी को औपचारिक रूप से भंग कर दिया जाता है। फिर आपका शाही उपाधि अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर आता है। इसमें क्या होता है? इस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की केंद्रीय कार्यकारिणी में छठे सदस्य की नियुक्ति कर उसे लोक निर्माण विभाग का कार्य सौंपा गया और 28 अप्रैल अठारह सौ छिहत्तर को एक घोषणा द्वारा महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी घोषित कर दिया जाता है। फिर आप देखेंगे अठारह सौ बानवे का भारत परिषद अधिनियम, क्या? भारत परिषद अधिनियम, और इसमें आप देखें इस अधिनियम की मुख्य विशेषता रहती है अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की शुरुआत। इसके द्वारा राजस्व एवं व्यय अथवा बजट पर बहस करने तथा कार्यकारिणी से प्रश्न पूछने की शक्ति दी गई। क्या दी गई? शक्ति दी गई। फिर आप देखेंगे अठारह सौ नौ का भारत परिषद अधिनियम आता है, जिसे मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जानते हैं, और मुझे लगता है कि ये काफी महत्वपूर्ण भी है। तो इसमें पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व का उपबंध किया गया। इसे जरूर याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है यहाँ से।
कि पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए प्रथम प्रतिनिधित्व का उपबंध किस अधिनियम के तहत था? 1909 का भारत परिषद अधिनियम। इसका दूसरा नाम मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी आप लोग जानते हैं। इसके अंतर्गत मुस्लिम सदस्यों का चुनाव मुस्लिम मतदाता ही करते थे और भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुल कुछ निर्वाचित प्रतिनिधि भी प्रतिनिधित्व की मंजूरी। और इस प्रकार इस अधिनियम ने सांप्रदायिकता को वैधानिक प्रदान की, वैधानिकता प्रदान की और लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में जाना जाता है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है, सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में किसे जानते हैं? लॉर्ड मिंटो का। इसमें दूसरा काम यह हुआ कि भारत को, भारतीयों को भारत सचिव गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्ति की गई और केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषदों को पहली बार बजट पर वाद विवाद करने, सार्वजनिक हित के विषयों पर प्रस्ताव पेश करने, पूरक प्रश्न पूछने और मत देने का अधिकार मिला। और प्रांतीय विधान परिषदों की संख्या में वृद्धि की गई और सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बनते हैं, उन्हें विधि सदस्य बनाया गया। और इस अधिनियम के तहत presidency corporation, chamber, chambers of commerce, विश्वविद्यालयों और जमींदारों के लिए अलग प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया है। क्या किया गया है? प्रावधान किया गया है। यहाँ कुछ पॉइंट भी हैं, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। एक तो 1919 में लॉर्ड मिंटो इंग्लैंड में भारत के राज्य सचिव थे और लॉर्ड मिंटो भारत के वायसराय थे। 1909 में लॉर्ड मॉर्ले इंग्लैंड में भारत के राज्य सचिव थे और लॉर्ड मिंटो भारत के वायसराय थे। और भारत में ब्रिटिश के सभी संवैधानिक प्रयोगों में सबसे कम समय तक चलने वाला अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ नौ का भारत परिषद अधिनियम था। फिर आप देखिए 1919 का आपका भारत शासन अधिनियम आता है, इसे आप लोग मॉन्टग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहते हैं। इस अधिनियम की प्रमुख विशेषताओं की बात करें तो केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका, विधायिका की स्थापना की जाती है। प्रथम राज्य परिषद, दूसरी केंद्रीय विधानसभा। राज्य परिषद के सदस्यों की संख्या 60 थी और जिसमें 34 निर्वाचित होते थे और उनका कार्यकाल 5 साल होता था। केंद्रीय विधानसभा के सदस्यों की बात करें तो 144 होती थी, जिसमें आप देखेंगे 104 तो आपके निर्वाचित होते थे और 40 मनोनीत होते थे। इनका कार्यकाल 3 साल का होता था। दोनों सदनों के अधिकार समान थे और इनमें सिर्फ एक ही अंतर था, बजट पर स्वीकृति प्रदान करने का अधिकार। बजट पर स्वीकृति प्रदान करने का अधिकार किसके पास था?
निचले सदन को था। और प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया। प्रांत में द्वैध शासन के जनक लियोनस कार्टियस थे और इस योजना के अनुसार प्रांतीय विषयों को दो उपबंधों में विभाजित किया गया, आरक्षित और हस्तांतरित यानी कि अंतरित। ठीक है, आरक्षित विषय में आप देखेंगे वित्त हो गया, भूमि कर हो गया, अकाल सहायता, न्याय, पुलिस, पेंशन, आपराधिक जनजातियां, छापाखाना और समाचार पत्र, सिंचाई, जलमार्ग, खान कारखाना, बिजली, गैस, बॉयलर, श्रमिक कल्याण, औद्योगिक विवाद, मोटर गाड़ियां, छोटे बंदरगाह और सार्वजनिक सेवाएं। ठीक है, हस्तांतरित विषय में देखें तो शिक्षा हो गया, पुस्तकालय हो गया, संग्रहालय, स्थानीय स्वायत्त शासन, चिकित्सा सहायता, सार्वजनिक निर्माण विभाग, आबकारी उद्योग, तौल तथा माप, सार्वजनिक मनोरंजन पर नियंत्रण, धार्मिक तथा अग्रहार दान। आरक्षित विषयों का प्रशासन गवर्नर और उनकी उसकी कार्यकारी परिषद के माध्यम से किया जाता था, जबकि हस्तांतरित विषयों का प्रशासन गवर्नर द्वारा विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी मंत्रियों की सहायता से किया जाना था। और इस द्वैध शासन प्रणाली प्रणाली की 1935 को एक्ट के द्वारा समाप्त कर दिया जाता है। और इसमें चौथी अगर आप विशेषता देखें तो भारत भारत सचिव को अधिकार दिया गया कि वह भारत में महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कर सकता है। और इस अधिनियम ने भारत के एक लोक भारत में एक लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान भी किया 1919 के आपके एक्ट में। और अतः 1926 में आप देखते हैं कि ली आयोग की सिफारिश पर सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। UPSC वालों, यही देखिए आपका लोक सेवा आयोग का गठन होता है। इस अधिनियम के अनुसार वायसराय की कार्यकारी परिषद में छह सदस्यों में से कमांडर इन चीफ को छोड़कर तीन सदस्यों का भारतीय होना आवश्यक था। और इसमें सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों, यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन का सिद्धांत को विस्तारित कर दिया गया। और इसमें पहली बार केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया और इसके अंतर्गत एक वैधानिक आयोग का गठन किया गया, जिसका कार्य दस वर्ष बाद जांच करने के बाद अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करना था। और इस अधिनियम में केंद्रीय विधानसभा में वायसराय के अध्यादेश जारी करने की शक्तियों को निम्न रूप में बनाए रखा गया। कुछ विषयों से संबंधित विधेयकों को कुछ विषयों से संबंधित विधेयकों को विचारार्थ प्रस्तुत करने के लिए उनकी पूर्व अनुमति आवश्यक थी और उसे भारतीय विधानसभा द्वारा पारित किसी भी विधेयक की को वीटो करने या सम्राट के विचार के लिए आरक्षित करने की शक्ति थी। उसे यह शक्ति थी कि विधानमंडल द्वारा नामंजूर किए गए या पारित न किए गए किसी विधेयक या अनुदान को प्रमाणित कर दे, तो ऐसे प्रमाणित विधेयक विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक के समान हो जाते थे और वह आपात स्थिति में अध्यादेश बना सकता था जिसके जिस, जिनका अस्थायी अवधि के लिए विधिक प्रभाव होता है।
आप देखिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, भारत शासन अधिनियम 1919 द्वारा भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला और उस समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज था। भारत में आप देख रहे हैं कि 1919 में महिलाओं को आप देखिए कि वोट देने का अधिकार मिल गया था। आप समझिए कि उतनी भी कीमत आपके वोट की है जितना कि अमीर हो, चाहे किसी भी जाति का समूह का हो या कोई भी कैटेगरी का हो, समझ रहे हैं, फीमेल हो, मेल हो, यानी कि महिला हो, पुरुष हो, ट्रांसजेंडर हो। फिर आपका आता है 1935 का भारत शासन अधिनियम। इसमें क्या क्या होता है, तो इसमें आप देखेंगे कि यह साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर आधारित था और 1935 के अधिनियम में 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां थी। इस अधिनियम की मुख्य विशेषता इस प्रकार थी, यानी कि अधिकतर आप देखिए संविधान में हमारे पर प्रभाव किसी एक्ट का पड़ा हुआ है, तो 1935 के भारत शासन अधिनियम का। इसमें सबसे पहले काम होता है अखिल भारतीय संघ। यह संघ 11 ब्रिटिश प्रांतों और 6 चीफ कमिश्नर के क्षेत्रों और देसी रियासतों से मिलकर बनना था, जो स्वेच्छा से संघ में सम्मिलित हो। और प्रांतों के लिए संघ में सम्मिलित होना अनिवार्य था, किंतु देसी रियासतों के लिए एक ऐच्छिक था। और देसी रियासत रियासतें संघ में सम्मिलित नहीं हुई और प्रस्तावित संघ की स्थापना संबंधी घोषणा पत्र जारी करने का अवसर ही नहीं आया। और इसमें दूसरी विशेषता थी प्रांतीय स्वायत्तता। इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन व्यवस्था का अंत कर उन्हें एक स्वतंत्र और स्वशासित संवैधानिक आधार प्रदान किया गया। तीसरा महत्वपूर्ण काम था इसमें केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना। इस अधिनियम में विधायी शक्तियों को केंद्र और प्रांतीय विधानमंडलों के बीच विभाजित किया गया और इसके तहत परिसंघ सूची, प्रांतीय सूची और समवर्ती सूची का निर्माण किया गया। और परिसंघ सूची के विषयों पर परिसंघ विधानमंडल को विधान बनाने की अनन्य शक्ति थी। इस सूची में विदेशी कार्य, करेंसी, मुद्रा, नौसेना, सेना, वायुसेना, जनगणना जैसे विषय शामिल थे। प्रांतीय सूची की बात करें तो इन पर प्रांतीय विधानमंडलों की अनन्य अधिकार थी, जो भी कानून बनाना हो, देखना हो। यानी इस सूची में वर्णित विषयों पर प्रांतीय विधानमंडल को कानून बनाने का अधिकार था। प्रांतीय सूची के कुछ विषय थे पुलिस, प्रांतीय लोक सेवा और शिक्षा। समवर्ती सूची की बात करें तो इसके विषय पर परिसंघ और प्रांतीय विधानमंडल दोनों विधान बनाने के लिए सक्षम थे। समवर्ती सूची के कुछ विषय थे दंड विधि प्रक्रिया, सिविल प्रक्रिया, विवाह, विवाह विच्छेद। और आप सभी जानते हैं कि आज भी अगर आप संविधान की सातवीं अनुसूची पढ़ें तो आप देखते हैं वो समवर्ती सूची, राज्य सूची, संघ सूची पढ़ते हैं। ऊपर उल्लिखित उपबंधों के अधीन रहते हुए किसी भी विधानमंडल को दूसरे की शक्तियों का अतिक्रमण करने का अधिकार नहीं था, लेकिन वायसराय द्वारा आपात की उद्घोषणा किए जाने पर परिसंघ विधानमंडल को प्रांतीय सूची के विषय पर में विधान बनाने की शक्ति थी और दो प्रांतीय मंडलों की अनुरोध पर परिसंघ विधानमंडल के प्रांतीय विधानमंडल के विषय में विधान बना सकती थी। और समवर्ती सूची के विषयों पर परिसंघ विधि प्रांत की विधि पर अभिभावी होता था और इस अधिनियम में अवशिष्ट विधायी शक्ति वायसराय को दी गई थी। आज भी तो आप देखिए, आज आप लोग राज्य सूची के विषय पर देखिए, अगर दो से एक या एक से ज़्यादा देश यानी राज्य, माफ करिए, दो राज्य अगर मिलकर कहें कि केंद्र सरकार से अनुरोध करें कि आप इस पर कानून बनाइए, तो आप देखते हैं बना लेते हैं। या फिर उसमें आप देखिए राष्ट्रपति शासन लगा हो तो उस समय भी आप देखें कि राज्य के पास शक्तियां नहीं रहती हैं, केंद्र के पास आ जाती हैं। तो ऐसा भी है, ठीक है, ऐसा होना भी चाहिए, आप कहिएगा। और 1935 के अधिनियम के बारे में नेहरू और अंबेडकर की उक्ति, ये देख लीजिए, कथन भी कभी कभी पूछ लेता है। गुलामी का अधिकार पत्र और एक कार, कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं, ये नेहरू ने कहा था ये दोनों कथन। आपसे पूछे कि 1935 के अधिनियम के संदर्भ में गुलामा गुलामी का अधिकार पत्र या फिर एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं, किसने कहा था? तो नेहरू साहब ने कहा था। और अगर आपसे पूछे कि अंबेडकर ने क्या कहा था, तो मुझे इस आरोप के संबंध में कोई क्षमा नहीं मांगनी कि संविधान के प्रारूप में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बड़े भाग को पुनः उत्पादित कर दिया गया। इसमें ये और कुछ काम हुए थे। इसमें संघीय न्यायालय की व्यवस्था की गई थी। इसका अधिकार क्षेत्र प्रांतों तथा रियासतों तक विस्तृत था। इस न्यायालय का एक मुख्य न्यायाधीश और दो अन्य न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई थी और न्यायालय से संबंधित अंतिम शक्ति प्रिवी प्रिवी काउंसिल लंदन को प्राप्त थी। ब्रिटिश संसद की सर्वोच्चता, इस अधिनियम में किसी भी प्रकार के परिवर्तन का अधिकार ब्रिटिश संसद के पास था और प्रांतीय विधानमंडल और संघीय व्यवस्था क्या इसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर सकते थे। भारत परिषद का अंत, इस अधिनियम के द्वारा भारत परिषद का अंत कर दिया गया और सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति का विस्तार, संघीय तथा प्रांतीय व्यवस्थापिकाओं में विभिन्न संप्रदायों को प्रतिनिधित्व देने के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति को जारी रखा गया और उसका विस्तार दलित जातियों, महिलाओं और मजदूर वर्ग तक कर दिया गया। और इस अधिनियम में प्रस्तावना का अभाव था। किसका? प्रस्तावना का। इसके द्वारा बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया और लंदन को इंग्लैंड के औपचारिक, अदन को इंग्लैंड के औपचारिक कार्यालय के अधीन कर दिया गया और बरार को मध्य प्रांत में शामिल कर दिया गया। इसके अंतर्गत दो देश की दो इसके अंतर्गत देश की मुद्रा और साख पर नियंत्रण के लिए भारतीय रिजर्व Bank की स्थापना की गई। आरबीआई आप देखेंगे इसी समय की देन है, इसी एक्ट की देन है, ठीक है। इसके मताधिकार का विस्तार किया गया इसमें और लगभग 10% की जनसंख्या को मत अधिकार मिल गया। एक फिर आपका आता है उन्नीस सौ सैंतालीस का भारत स्वतंत्रता अधिनियम। ब्रिटिश संसद में 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम प्रस्तावित किया गया था, जो 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकृति मिल गई थी। इन दोनों डेटों को भी याद रखिएगा। इस अधिनियम में 20 धाराएं थी। इस अधिनियम की प्रमुख प्रावधान की बात करें तो इसमें आप देखेंगे दो अधिराज्यों की स्थापना। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत पाकिस्तान नामक दो अधिराज्य बना दिए जाएंगे और उनको ब्रिटिश सरकार सत्ता सौंप देगी। सत्ता का पुनर् उत्तरदायित्व दोनों अधिराज्य की संविधान सभा की को सौंपा सौंपी जाएगी। और भारत एवं पाकिस्तान दोनों अधिराज्य में एक एक गवर्नर जनरल होंगे, जिनकी नियुक्ति उनके मंत्रिमंडल की सलाह से की जाएगी। संविधान सभा का विधान मंडल के रूप में कार्य करना जब तक संविधान सभाओं सभाएं संविधान का निर्माण नहीं कर लेती तब तक वे विधानमंडल के रूप में काम करती रहेंगी। भारत मंत्री के पद को समाप्त कर दिए जाएंगे। 1935 के भारत शासन अधिनियम द्वारा शासन जब तक संविधान द्वारा नया संविधान बनाकर संविधान सभा द्वारा नया संविधान बनाकर तैयार नहीं किया जाता तब तक उस समय पैंतीस उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम अधिनियम द्वारा ही शासन होगा। इसमें एक और बात कही गई, देसी रियासतों पर ब्रिटेन की सर्वो देसी रियासतों पर ब्रिटेन की सर्वोपरिता का अंत कर दिया गया और उनको भारत या पाकिस्तान के किसी भी अधिराज्य में सम्मिलित होने, अपने भा, अपने भावी संबंधों का निश्चय करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई। इस अधिनियम के अधीन भारत भारत डोमिनियन को सिंध, बलूचिस्तान, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी बंगाल, पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत, असम के सिलहट जिले को छोड़कर भारत का शेष राज्य क्षेत्र मिल गया। सिलहट जिले में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के प्रवृत्त होने के पूर्व जनमत संग्रह में पाकिस्तान के पक्ष में मत दिए गए थे, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं भारतीय संविधान सभा के बारे में, जिसने आप सभी जानते हैं कि जो हमारा संविधान बनाया हुआ है संविधान सभा के द्वारा बनाया गया है। इससे भी आप देखिए कि आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं। कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान का की निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 में किया गया था और कैबिनेट मिशन कैबिनेट मिशन के सदस्य sir Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और ए बी अलेक्जेंडर थे। ये भी आप लोग याद रखिए कि जो आपकी कैबिनेट मिशन आया हुआ था इसके कौन कौन सदस्य थे, तो sir Stafford Cripps, Lord Pethick Lawrence और ए बी अलेक्जेंडर थे। ठीक है, और भारत के लिए संविधान सभा की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम स्वराज पार्टी ने 1924 में प्रस्तुत किया था और आप देखिए 1924 के बाद जुलाई 1946 में इसका गठन होता है। एक लंबा समय आप देखिए संघर्ष करना पड़ा इसके लिए। संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या तीन सौ नवासी निश्चित की गई थी और जिसमें आप देखिए तो दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि, चार आपके चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के प्रतिनिधि और तिरानवे देसी रियासतों के प्रतिनिधि थे। एक बार फिर से याद रखिए, टोटल आपके तीन सौ नवासी थे और इस जिसमें आप देखेंगे दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांतों के प्रतिनिधि थे, चार आपके चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के प्रतिनिधि थे और तिरानवे देसी रियासतों के प्रतिनिधि थे। मिशन योजना के अनुसार जुलाई 1946 में संविधान सभा का चुनाव हुआ और कुल तीन सौ नवासी सदस्यों में से प्रांतों के लिए निर्धारित दो सौ छियानवे सदस्यों के लिए चुनाव हुए और जिन्हें विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुना गया था। इसमें कांग्रेस को दो सौ आठ, मुस्लिम लीग को तिहत्तर स्थान और पंद्रह अन्य दलों के तथा स्वतंत्र उम्मीदवार निर्वाचित हुए थे। फिर आप देखेंगे नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा की प्रथम बैठक नई दिल्ली स्थित काउंसिल चैम्बर के मुख्यालय में पुस्तकालय भवन में की गई थी। एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? ये ये आप देखिए कि 9 दिसंबर 1946 को कहाँ हुई थी? तो दिल्ली, नई दिल्ली में हुई थी, काउंसिल चैम्बर के पुस्तकालय में। सभा के सबसे बुजुर्ग सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। और ये क्वेश्चन भी आपको बता रहा हूं कि कई बार पूछ लिया है कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और मुस्लिम लीग ने इस बैठक का बहिष्कार किया था और पाकिस्तान के लिए बिल्कुल अलग संविधान सभा की मांग प्रारंभ की थी। हैदराबाद एक ऐसी रियासत थी जिसके प्रतिनिधि संविधान सभा में सम्मिलित नहीं हुए थे। किसके? हैदराबाद के। प्रांतों या देसी रियासतों को उनकी जनसंख्या के अनुपात में संविधान सभा में प्रतिनिधित्व दिया गया था और साधारणतः 10 लाख की आबादी पर एक स्थान का आवंटन किया गया था। फिर आप देखेंगे प्रांतों का प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व मुख्यतः तीन प्रमुख समुदायों की जनसंख्या के आधार पर विभाजित किया गया था। ये समुदाय थे मुस्लिम, सिख और साधारण। संविधान सभा की प्रमुख समितियां, उनके अध्यक्षों की बात करें, देखिए इनसे भी क्वेश्चंस आते हैं। तो संचालन समिति की बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघीय संविधान समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू और प्रांतीय संविधान सभा सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, संघ शक्ति समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति ये सरदार वल्लभ भाई पटेल, राष्ट्रध्वज संबंधी तदर्थ समिति ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, और मौलिक अधिकारों या अल्पसंख्यकों के संबंधी परामर्श समिति की दो उपसमितियां भी थी। इसमें मौलिक अधिकार उपसमिति जेबी कृपलानी और अल्पसंख्यक उपसमिति एस सी मुखर्जी। एक बार फिर से आप लोग देख लीजिएगा, और क्योंकि मैं फिर से बता रहा हूं कि कई बार आप लोग पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखे होंगे तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा। संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघीय संविधान समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, संघ शक्ति समिति पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलिक मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, राष्ट्र ध्वज संबंधी तदर्थ समिति ए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और ये मो आपकी मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति की दो उपसमितियां भी थी। इसमें मौलिक अधिकार उपसमिति थी जेबी कृपलानी और अल्पसंख्यक उपसमिति एच सी मुखर्जी थे। संविधान सभा में ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ छियानवे प्रतिनिधियों का विभाजन सांप्रदायिक आधार पर किया गया था, जिसमें आप देखेंगे 213 सामान्य और उन्यासी आपकी मुसलमान और चार थे सिख थे। संविधान सभा के सदस्यों में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की संख्या तैंतीस थी। कितनी? तैंतीस थी। संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या पंद्रह थी। कितनी? पंद्रह थी। और 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था। स्थायी अध्यक्ष अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे।
संविधान सभा की कार्यवाही में 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा पेश किए गए उद्देश्य प्रस्ताव के साथ प्रारंभ हुई थी। तो उद्देश्य प्रस्ताव किसने किसने प्रस्ताव किसने रखा था? ये पेश किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। 13 दिसंबर 1946 की बात है। 22 जनवरी 1947 को एक उद्देश्य प्रस्ताव की स्वीकृति के बाद संविधान सभा ने संविधान निर्माण हेतु अनेक समितियों की नियुक्ति की थी। इसमें वार्ता समिति, संघ संविधान समिति, प्रांतीय संविधान समिति, संघ शक्ति समिति, प्रारूप समिति। और संविधान सभा की महिला सदस्यों की बात करें तो अम्मू स्वामीनाथन, एनी मैस्क्रीन, बेगम एजाज रसूल, दक्षानी ए आप देखेंगे दिल्यादुन, ए जी दुर्गाबाई, हंसा मेहता, कमला चौधरी, लीला रे, मालती चौधरी, पूर्णिमा बनर्जी, रेणुका राय, सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, सुचेता कृपलानी और विजयलक्ष्मी पंडित। इन पंद्रह सदस्यों को भी आप लोग याद रखिएगा। तो उस समय भी महिलाएं काफ़ी पावरफुल थीं। बी एन राव द्वारा तैयार किए गए, आप देखें बी एन राव द्वारा तैयार किए गए संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करने के लिए संविधान सभा द्वारा 29 अगस्त 1947 को एक संकल्प पारित करके प्रारूप समिति का गठन किया गया था और इसके अध्यक्ष थे के इसके अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुना गया था। और प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या सात थी, जो इस तरह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। कौन? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, प्रारूप समिति की बात कर रहे हैं। और एन गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर, कन्हैया लाल मणिकलाल मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन माधव राव, बी एल मित्र के स्थान पर डीपी खेतान 1948 में इनकी मृत्यु के बाद टी टी कृष्णाचारी को सदस्य बनाया गया था। तो ये सात सदस्यों को भी याद रखिएगा, लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। संविधान सभा में अंबेडकर का पहली बार निर्वाचन बंगाल से और देश बंटवारे के बाद उनका निर्वाचन बॉम्बे से हुआ था। फिर आप देखेंगे 3 जून 1947 की योजना के अनुसार देश का बंटवारा हो जाने पर भारतीय संविधान सभा की कुल सदस्य संख्या 324 नियत की गई थी और जिसमें आप देखें 235 स्थान प्रांतों के लिए और नवासी स्थान देसी राज्यों के लिए थे। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, याद रखना और मुझे लगता है कि जरूरी है। कैबिनेट मिशन 1945 में आई थी के प्रस्ताव पर गठित अंतरिम मंत्रिमंडल 2 सितंबर 1946 को गठित किया गया था। इसमें आप देखेंगे मंत्री हो गए और विभाग हो गए। तो जवाहरलाल नेहरू आप सभी जानते हैं प्रधानमंत्री थे और कार्यकारी परिषद के उपाध्यक्ष और विदेशी मामले तथा राष्ट्रमंडल विभाग था इनके पास। वल्लभ भाई पटेल गृह मंत्रालय भी इनके पास था, सूचना और प्रसारण मंत्रालय भी इनके अंडर में थे। बलदेव सिंह रक्षा मंत्री थे। जॉन मथाई उद्योग तथा आपूर्ति, सी रामगोपालाचारी शिक्षा, सी ए सी एच भाभा कारखान कारखान एवं बंदरगाह, राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि, आसफ अली Railway, जगजीवन राम ये श्रम मंत्रालय से। मंत्रिमंडल में शामिल हुए मुस्लिम लीग के सदस्य थे। ये 26 अक्टूबर 1946 को शामिल हुए थे। याद रखिएगा जब 2 सितंबर 1946 को अंतरिम मंत्रिमंडल का गठन हुआ उस समय मुस्लिम सदस्य इसमें शामिल नहीं थे। आगे चल के 26 अक्टूबर 1946 को ये लोग शामिल होते हैं। लियाकत अली को आप देखिए वित्त मंत्रालय मिले तो, और आई आई चुंदीगर को वाणिज्य मंत्रालय, अब्दुल राव राव नस्तर को संचार, जोगेंद्र नाथ मंडल को विधि और गजांतर अली खां को स्वास्थ्य मंत्रालय। ठीक है। और देश विभाजन के बाद संविधान सभा का पुनर्गठन 31 अक्टूबर 1947 को किया गया था और 31 दिसंबर 1947 को संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या 299 थी, जिसमें प्रांतीय सदस्यों की संख्या 229 और देसी रियासतों के सदस्यों की संख्या 70 थी। प्रारूप समिति ने संविधान के प्रारूप पर विचार विमर्श करने के बाद 21 फरवरी 1948 को संविधान सभा को अपनी रिपोर्ट पेश की थी। और संविधान सभा में संविधान का प्रथम वाचन 4 नवंबर से आप देखेंगे 9 नवंबर 1948 तक चला। और संविधान सभा पर अगर दूसरा वाचन देखें तो 15 नवंबर 1948 से प्रारंभ हुआ था और जो 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक चला था। संविधान सभा में संविधान की तीसरा वाचन 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को चला और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तक चला था। और संविधान सभा द्वारा संविधान को पारित कर दिया गया और इस समय समय संविधान सभा की दो सौ चौरासी सदस्य उपस्थित थे। और आप सभी लोग जानते हैं, कुछ डेटें आप लोगों ने जरूर सुनी होंगी मुझे लगता है। एक तो आपके सामने आता है 15 अगस्त, क्या 15 अगस्त। एक आपके सामने आता है 26 नवंबर, क्या एक 15 अगस्त हो गया, एक 26 नवंबर हो गया और 26 जनवरी। देखिए 15 अगस्त को आपको आज़ादी मिली थी और आप देखिए हम हम आज़ादी के रूप में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। 26 नवंबर को आप लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान लागू हो चुका था। और 26 जनवरी को आप लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। अंतिम रूप से आपका पूरी तरह से संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। और कई संस्थाएं आप देखेंगे इस तरह इनका गठन हो चुका था। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और स्वतंत्र भारत का पहला मंत्रिमंडल अगर आप लोग देखें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में बना और ये मंत्री हो गए, ये विभाग हो गए। पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे, राष्ट्रमंडल तथा विदेशी मामले भी और वैज्ञानिक शोध भी इन्हीं के अंडर में था। सरदार वल्लभ भाई पटेल गृह सूचना प्रसारण और राज्यों के मामले इनके अंडर में थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद खाद्य एवं कृषि मंत्रालय इनके अंडर में था। मौलाना अबुल कलाम आजाद ये शिक्षा मंत्री थे। जॉन, डॉक्टर जॉन मथाई Railway एवं परिवहन मंत्री थे। डॉक्टर बी आर अंबेडकर विधि मंत्रालय, जगजीवन जगजीवन राम श्रम मंत्रालय, सरदार बल सरदार बलदेव सिंह रक्षा मंत्री, राजकुमार राजकुमारी अमृत कौर ये स्वास्थ्य मंत्री, सी एच भाभा वाणिज्य, रफी अहमद किदवई संचार मंत्री, आर के षणमुखम शेट्टी वित्त मंत्री, पहले हमारे वित्त मंत्री थे। डॉक्टर प्रसाद श्यामा प्रसाद मुखर्जी उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री, वी एन गाडगिल एकार खान एवं ऊर्जा मंत्रालय इनके अंडर में था। तो संविधान सेवा संविधान निर्माण की प्रक्रिया में कुल दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे। दो ग्यारह अठारह, यानी कि दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन। और संविधान सभा के संविधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन बहस हुई थी। कितना? 114 दिन, ठीक है। और इसके संविधान के निर्माण में कुल कितनी लागत आई? तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस, तिरसठ लाख छियानवे हजार सात सौ उनतीस, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। इसमें आप देखेंगे 22 भाग, तीन सौ तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां। और वर्तमान में आप देखें तो आपको भाग 22 ही देखने को मिलेंगे, अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे ही देखने को मिलेंगे, अनुसूचियां 4 बढ़ चुकी हैं, 9, 10, 11, 12। अब आप लोग कहेंगे कि भाग कोई कहता है 24 हो गया, कोई 25 कहता है, और अनुच्छेद भी तो कहता है कि तीन सौ पंचानवे से कई 400 के करीब 400 प्लस पहुंच चुके हैं अनुच्छेद। तो देखिए आपको बता दूं, अब जैसे मान लीजिए कि आपको शिक्षा का मौलिक अधिकार मिला हुआ है आर्टिकल 21 का में, अनुच्छेद 21 का में का जोड़ दिया गया, तो गिनती में आप लोग अगर देखें काउंटिंग में अगर 1 2 3 4 इस तरह से, तो तीन सौ पंचानवे ही अंतिम है, लेकिन का के रूप में इस तरह से जुड़ गया। भाग इसी तरह आप देख सकते हैं, का का इस तरह से जोड़ दिए गए। बाकी इनकी अगर काउंटिंग करें 1 2 3 4 इस तरह से अंतिम आप लोग तीन सौ पंचानवे ही देखेंगे, ठीक है, तीन सौ छियानवे वाह नहीं देखने को मिलेगा। संविधान के कुल अनुच्छेदों में से 15, इसमें 5 6 7 8 9, फिर 60, 324, 366, 367, 379, 380, 388, 391, 392, 393 अनुच्छेदों को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को प्रवर्तित कर दिया गया, और जबकि शेष अनुच्छेदों को 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई थी अंतिम बैठक, और उसी दिन संविधान सभा के द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया था। और संविधान सभा ने 26 जनवरी 1950 से उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुए आम चुनाव के बाद बनने वाली नई संसद के निर्माण तक भारत का अंतरिम संसद के रूप में काम किया था। किसने? संविधान सभा ने। संविधान सभा द्वारा किए गए कुछ अन्य कार्य, इसमें मई, इसने मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन किया था। इसने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था। कब? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसने 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को भी अपनाया था, राष्ट्रगान को, ठीक है। इन तीन डेटों को भी याद रखिएगा। 26 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को गवर्नर जनरल ने पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा की स्थापना की घोषणा की थी। अब आप सोचिए, अलग ही अगर देश ही बन रहा है तो हट जाने दीजिए, वो अपना एक तरह से संविधान सभा बनाइएगा। अब बात करते हैं हम लोग संविधान सभा में जो सम, भारतीय संविधान के उद्देशिका है, जिसे आप लोग प्रस्तावना भी कहते हैं। तो नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य संकल्प में जो आदर्श प्रस्तुत किया गया है उन्हें ही संविधान की उद्देशिका में शामिल किया गया है। और संविधान में बयाल, संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन, एक अब की बात है उन्नीस सौ छिहत्तर की, यथा संशोधित कर उद्देशिका निम्न प्रकार की है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसमें समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख यानी कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मिति मार्ग से शुल्क सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को इद्दत द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित करते हैं। अब प्रस्तावना की कुछ खास बातें भी देख लीजिए। संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। संविधान की प्रस्तावना को, संविधान की उद्देशिका को संविधान की कुंजी कहते हैं। संविधान सभा प्रस्तावना प्रस्तावना संविधान का आरंभिक अंग हो, अंक होते हुए भी कानूनी तौर पर उसका भाग नहीं माना जाता है। प्रस्तावना के अनुसार संविधान के अधीन समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु स्रोत भारत के लोग हैं, आप लोग हैं। आप देखिए कि हमारे यहाँ उसी हाल, वैसा ही हाल है कि आप देखिए आपके लिए नेता आते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, आपसे वोट लेते हैं और चल जाते हैं। जनता फटी हालत में है और नेता कहाँ से कहाँ पहुंच गए। तो मुझे तो कभी कभी ये सोच में आता है कि वो कहते हैं ना कि वो भीख मांगने वाला करोड़पति करोड़पति हो गया, अच्छी स्थिति में पहुंच गया और भीख देने वाला गरीब हो गया। अब देखिए हमारे सामने झोला ही तो लिए रहते हैं नेता और हमें उन्हें चुनते हैं उनके वादों को देखते हुए, बाद में क्या होता है आप सभी जानते हैं।
प्रस्तावना में लिखित शब्द यथा हम भारत के लोग इस संविधान को अंगीकृत अधिनियमित आत्मर्पित करते हैं। भारतीय लोगों की सर्वोच्च संप्रभुता का उद्देश्य उद्घोष करते हैं। प्रस्तावना को न्यायालय में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। यह निर्णय यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल उन्नीस सौ सत्तावन के निर्णय में घोषित किया गया। यानी यदि सर, यदि सरकार या कोई नागरिक प्रस्तावना की अवहेलना करता है तो उसकी रक्षा के लिए हम अदालत की सहायता नहीं ले सकते हैं, हम अदालत नहीं जा सकते हैं। ठीक है, इसमें बेरू इस केस को भी याद रखिएगा, बेरूबाड़ी यूनियन बाद ये 1960 की बात है। सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय लिया, निर्णय दिया कि जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो वहां प्रस्तावना विधिक निर्वाचन में सहायता करती है। बेरूबाड़ी बाद में ही सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना और इसलिए विधायिका प्रस्तावना में संशोधन नहीं कर सकती है। परंतु सर्वोच्च न्यायालय के केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य बाद 1973 में कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का अंग है और इसलिए विधायिका संसद में उसमें संशोधन कर सकती है। और आप देखते हैं कि 1976 में इसमें संशोधन किया जाता है, कुछ शब्द जोड़े जाते हैं। केशवानंद भारती बनाम में सर्वोच्च न्यायालय के मूल ढांचे का सिद्धांत दिया और प्रस्तावना को संविधान का मूल ढांचा माना। संसद संविधान की मूल ढांचा में नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकती है और स्पष्टता संसद वैसा संशोधन कर सकती है जिसमें मूल ढांचा का विस्तार या मजबूतीकरण होता हो। यानी कि सीधा से कहने का मतलब है कि आपसे घर वाले कहें कि आप इस मकान को गिरवा कर कुछ बनवा रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि आप लोग उस मकान को गिरवा के पूरी तरह से खत्म कर दें। अगर उसे अच्छी तरीके से बनवाना चाह रहे हैं, कुछ और कमरे उसमें निकलवाना चाह रहे हैं, समझ रहे हैं, तो ऐसा कर सकते हो, लेकिन उसे बर्बाद नहीं कर सकते हो। और आप सभी जानते हैं कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा इसमें समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द जोड़े गए थे। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है कि 1976 में जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था इसमें प्रस्तावना में कौन कौन से शब्द जोड़े गए थे। एक तो समाजवादी था, पंथनिरपेक्ष था और राष्ट्र की अखंडता। ठीक है, संविधान के प्रस्तावना में तीन प्रकार का न्याय, एक तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, और पांच प्रकार की स्वतंत्रता, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना, और दो प्रकार की समानता, प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठा और अवसर का उल्लेख किया गया है इसमें। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित और सर्व सर्वाधिक व्यापक संविधान है। यह अंशतः कठोर और अंशतः लचीला है। लिखित संविधान की अवधारणा फ्रांस की देन है। लिखित संविधान की अवधारणा फ्रांस की देन है। और भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है और भारत का संविधान अपने प्राधिकार भारत की जनता से प्राप्त करता है। और भारत सरकार अधिनियम 1935 वह संवैधानिक दस्तावेज है जिसका भारतीय संविधान तैयार कर, करने में गहरा प्रभाव पड़ा। भारत के संविधान में संघीय शासन शब्द का प्रयोग कहीं भी नहीं किया गया है और संविधान में भारत को राज्यों का संघ घोषित किया गया।
ठीक है, फिर आप देखिए भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत, आप सभी लोग सुनते रहते होंगे, कई लोग कह देते हैं कि वो ये तो उधार का थैला है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है, क्या बोल देते हैं, भारतीय संविधान तो उधार का थैला है। लेकिन हम लोग बता दूं आपको कि देखिए ज्यों का त्यों हम लोगों ने किसी भी देश से कोई प्रावधान नहीं ले लिया है, उसमें हमने अपने देश के हिसाब से कुछ संशोधन करके उसमें बदलाव करके शामिल किया है। भारतीय संविधान, भारत के संविधान के निर्माण में निम्न देशों के संविधान से सहायता ली गई है। और आप देखिए कि हमारे भीमराव अंबेडकर साहब ने हमारे देश के और भी जो आपके उस समय के नेता रहे हैं, उन्होंने उन देशों के संविधान को पढ़ा, देखा, फिर शामिल किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका से प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचन राष्ट्रपति और उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, उच्चतम उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश को हटाने की विधि और वित्तीय आपात, ये सभी संयुक्त राज्य अमेरिका से मिलते जुलते हैं। ठीक है, और ऐसा माना जाता है कि वहाँ के संविधान से लिए हुए विदेशी स्रोत रहे हैं। अगर वहीं ब्रिटेन की बात करें तो संसदात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता, विधि निर्माण प्रक्रिया, विधि का शासन, संसदीय विशेष अधिकार, मंत्री प्रणाली, मंडल प्रणाली, परमाधिकार लेख और द्वि सदना सदनवाद। ठीक है, फिर आयरलैंड की बात करें तो नीति निर्देशक सिद्धांत, राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा इत्यादि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों का मनोनयन। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो प्रस्तावना की भाषा, समवर्ती सूची का प्रावधान, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, व्यापार, वाणिज्य और समा, समागम की स्वतंत्रता। फिर जर्मनी देखें तो आपातकाल के प्रवर्तन के दौरान राष्ट्रपति को मौलिक अधिकार संबंधी शक्तियां। कनाडा की बात करें तो आप देखेंगे संघात्मक विशेष विशेषताएं, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास, राज्यपाल की नियुक्ति विषयक प्रक्रिया, संघ एवं राज्य के बीच शक्ति विभाजन, सर्वोच्च न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णय, ये सभी आपके कनाडा के संविधान से लिए हुए हैं। दक्षिण अफ्रीका की देखें तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया का प्रावधान, राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन। रूस की देखें तो मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान और जापान की देखें तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। फिर फ्रांस देखें तो गणतंत्रात्मक और प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्श। ठीक है, और भारतीय संविधान के अनेक देशी और विदेशी स्रोत हैं, लेकिन भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव भारतीय शासन अधिनियम 1935 का पड़ा। और भारतीय संविधान के तीन सौ तीन सौ पंचानवे अनुच्छेदों में से लगभग 250 अनुच्छेद ऐसे हैं जो उन्नीस सौ पैंतीस पैंतीस के जो अधिनियम था सी या तो शब्द शब्द सा लिए गए हैं या फिर उनमें बहुत थोड़ा परिवर्तन के साथ ही लिया गया है, 200 के लगभग। ठीक है, भारतीय संविधान की अनुसूचियां भी देख लीजिए, ये भी आपसे पूछे तो सबसे पहले पहली अनुसूची को देखिए। इसमें सब भारतीय संघ के घटक राज्य 28 और संघ शासित राज्य 8 क्षेत्रों का उल्लेख मिलता है। वर्तमान में आप सभी जानते हैं कि 28 तो आपके राज्य हैं, 8 आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं। संविधान में उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया था, उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा। अब है आपकी द्वितीय अनुसूची। इसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारी, जिसमें आप देखें राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, विधानसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति, उपसभापति, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों और भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक को प्राप्त होने वाले वेतन भत्ते और पेंशन आदि का उल्लेख किया गया है। किसमें? द्वितीय अनुसूची में। फिर आपकी तृतीय अनुसूची आती है। इसमें विभिन्न पदाधिकारी जैसे मंत्री, उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा जो पद ग्रहण के समय वो शपथ लेते हैं ना, उसका उल्लेख किया गया है। किसमें? तृतीय अनुसूची में। चौथी अनुसूची में इसमें विभिन्न राज्यों और संघीय क्षेत्रों के राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है। जो राज्यसभा सदस्यों की बात होती है ना, उसी की बात करें। पांचवी अनुसूची, पांचवी अनुसूची में देखेंगे इसे, इसमें विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख किया गया है। किसमें? पांचवी अनुसूची में। छठी अनुसूची में देखेंगे इसमें असम हो, मेघालय हो, त्रिपुरा हो, मिजोरम राज्यों के जनजाति क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान किया गया छठवीं अनुसूची में। सातवीं अनुसूची में आप देखेंगे तो इसमें केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों के बंटवारे के बारे में बात की गई की गई है। इसी अनुसूची में सरकार द्वारा, सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने के अधिकारों का उल्लेख है और इसके अंतर्गत तीन सूचियां हैं, एक तो संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची शामिल की गई। संघ सूची में आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा इस सूची में दिए गए दिए गए विषय पर केंद्र सरकार केंद्र सरकार कानून बनाती है। संविधान के लागू होने के समय इसमें आप देखेंगे संतानवे विषय थे और वर्तमान में सौ विषय हैं। संघ सूची के कुछ विषय हैं देश देश की प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, युद्ध एवं शांति, रेल, डाक और तार, मुद्रा बैंकिंग, परमाणु शक्ति। राज्य सूची में देखेंगे तो इस सूची में दिए गए विषय पर राज्य सरकार द्वारा राज्य सरकार कानून बनाती है और राष्ट्रीय हित से संबंधित होने पर केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है। और संविधान के लागू होने के समय इसमें छियासठ विषय थे, वर्तमान में इकसठ विषय रह गए। और राज्य सूची में शामिल कुछ विषय शांति और व्यवस्था, पुलिस, जेल, स्थानीय शासन, कृषि, जन स्वास्थ्य, राज्य के भीतर होने वाले व्यापार, न्याय विभाग, ये सभी। समवर्ती सूची, इसके अंतर्गत आप देखेंगे वे विषय आते पर केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं, परंतु कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होगा और राज्य सरकार द्वारा बनाया गया कानून केंद्र सरकार के कानून बनाने के साथ ही समाप्त हो जाएगा। और संविधान के लागू संविधान के लागू होने।
कि समय समवर्ती सूची में सैंतालीस विषय थे, वर्तमान में आप देखेंगे बावन विषय हैं। समवर्ती सूची के प्रमुख विषय दीवानी और फौजदारी कानून एवं प्रक्रिया, विवाह तथा तलाक, शिक्षा, आर्थिक नियोजन, बिजली, समाचार पत्र, श्रमिक संघ, वन। एक बात सीधी सी याद रखिएगा, जो सातवीं अनुसूची आप लोग पढ़ते हैं ना, संघ सूची, इस पर जो भी विषय शामिल है इसमें केंद्र सरकार आपकी कानून बनाती है। राज्य सूची, राज्य सूची पर आप देखिए कि आपकी राज्य सरकारें कानून बनाती हैं। अगर दो राज्य अगर मिलके अगर केंद्र से एक तरह से सिफारिश करते हैं कि इस पर कुछ कानून बनाइए तो केंद्र सरकार बना सकती है। या आप देखिए कि आपका जब किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा हो तो उस समय भी आप देखिए केंद्र के अंडर में आ जाता है। और समवर्ती सूची पर दोनों बना सकते हैं, राज्य भी और केंद्र भी। लेकिन अगर दोनों में टकराव है तो देखिए केंद्र सरकार के कानून मजबूती से खड़ा रहेगा और आप देखिए वो आपका राज्य के कानून को खत्म कर देगा। आठवीं अनुसूची, इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया। कितना? 22, 22 भाषाओं का। और मूल रूप से आप देखेंगे तो आठवीं अनुसूची में 14 भाषाएं थीं जिस समय हमारा संविधान लागू हुआ। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ सड़सठ में जो 21वां संविधान संशोधन हुआ था, इसके द्वारा सिंधी को हमारी आठवीं अनुसूची में भारत की भाषा जोड़ा गया था। उन्नीस सौ बानवे में आप देखेंगे इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, इसमें आप देखेंगे कोंकणी हो गया, मणिपुरी हो गया, नेपाली, इन तीन को जोड़ा गया था। सन 2003 में बानवेवां संविधान संशोधन हुआ था, इसमें मैथिली, संथाली, डोंगरी और बोडो को आठवीं अनुसूची में शामिल कर दिया था। और अब टोटल आपकी बाईस है। फिर आप देखेंगे नौवीं अनुसूची, संविधान में अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ी गई थी। इसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया और इस अनुसूची में सम्मिलित विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। और वर्तमान में इसमें आप देखिए दो सौ चौरासी अधिनियम है। अब तक यह मानता थी कि संविधान की नौवीं अनुसूची में सम्मिलित कानूनों की न्यायिक समीक्षा नहीं की जा सकती है, लेकिन 11 जनवरी 2007 को संविधान पीठ की एक निर्णय द्वारा यह स्थापित किया गया कि नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किसी भी कानून को इस आधार पर चुनौती दी जा सकती है कि वह मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। उच्चतम न्यायालय इन कानूनों की समीक्षा भी कर सकता है। फिर दसवीं अनुसूची, यह संविधान में आप देखेंगे बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ी गई थी। इसमें दल बदल से संबंधित प्रावधान का उल्लेख किया गया। आप देखते हैं ना दल बदलू नेता, आजकल आप देखिए कि मालूम नहीं चलता है कि कौन नेता कब किस पार्टी में शामिल हो जाए। और मुझे लगता है कि आप देखिए कि कोई भी नेता, अब मुझे आश्चर्यचकित मतलब ज़्यादा परेशानी नहीं होती है, आप समझिए, क्योंकि नेताओं को हम लोग अच्छे से जान चुके हैं। वो कभी भी किसी भी पार्टी में शामिल हो जाए, उनका बेटा किसी और पार्टी में है, बेटी किसी और पार्टी में, बेबी किसी और पार्टी से लड़ रही है चुनाव, वो किसी और पार्टी से लड़ रहे हैं, ठीक है। और ग्यारहवीं अनुसूची, तो यह अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ी गई थी।
और इसमें पंचायती राज संस्थाओं का कार्य करने के लिए उनतीस विषय प्रावधान किए गए। बारहवीं अनुसूची ये चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ी गई थी। इसमें शहरी क्षेत्रों की स्थानीय स्वशासन संस्थाओं को कार्य करने के लिए अठारह विषय प्रदान किए गए। कितना? अठारह। अब बात करते हैं देसी रियासतों को भारत में विलय, क्योंकि आप देखिए कि जिस समय हमें आज़ादी मिल रही थी हमारे देश में बहुत सारी रियासतें क्षेत्रीय, और उन्हें इकट्ठा रख पाना, भारत में शामिल कर पाना बड़ा मुश्किल था। समझ रहे हैं आप लोग। और आप देखिए इसका श्रेय जाता है हमारे किसे, सरदार वल्लभ भाई पटेल को, हमारे गृह मंत्री, होम मिनिस्टर साहब को, पहले उप प्रधानमंत्री भी थे वो, ठीक है। कहते हैं कि वो डंडा भी ले जाते थे और गाजर भी खिलाते थे, यानी कि प्यार से मान जाइए तो ठीक है, वरना आप देखिए कि वो जबरदस्ती, आप देखिए आपको रहना भारत में ही है, ठीक है। तो रियासतों को भारत में सम्मिलित करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में रियासती मंत्रालय बनाया गया था। और जूनागढ़ रियासत को जनमत संग्रह के आधार पर, हैदराबाद रियासत को पुलिस कार्रवाई के माध्यम से और जम्मू कश्मीर रियासत को विलय पत्र के हस्तांतरण के द्वारा भारत में मिलाया गया। जूनागढ़ में आप देखिए यहाँ के राजा कहते थे कि हमें तो पाकिस्तान के साथ जाना है, लेकिन यहाँ की जनता कहती थी हमें तो भारत के साथ जाना है। तो हम लोगों ने जनमत संग्रह करवाया और उसमें भारत के साथ सम्मिलित हो गए। हम लोगों ने हैदराबाद को बहुत समझाया, हम लोग कहने का मतलब है सरदार वल्लभ भाई पटेल, बहुत समझाया, वो नहीं माने तो वहां पुलिस के डंडे बरसवा दिए और शामिल कर लिए। और जम्मू कश्मीर पे आप देखिए बहुत टाइम तक हम लोग कहते रहे कि आ जाइए आ जाइए, जब पाकिस्तान ने उन पर आक्रमण कर दिया तो फिर हम वो लोगों के पास आ गए, तो विलय पर हस्ताक्षर के द्वारा वो शामिल किए गए। देसी रियासतों को भारत संघ का अंग बनाने में सरदार वल्लभ भाई पटेल और बीपी मेनन ने सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। बीपी मेनन और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। अब बात करते हैं हम लोग संघ और उसका राज्य क्षेत्र। तो भारत राज्यों का संघ है और जिसमें आप देखेंगे 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। दादर नगर हवेली और दमन व द्वीप और के विलय के पश्चात राजधानी इसकी दमन बना दी गई। अनुच्छेद एक को अगर आप लोग पढ़ें तो भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा और राज्यों और उनके राज्य क्षेत्रों में होंगे वे होंगे जो पहली अनुसूची में विनिर्दिष्ट हैं। भारत के राज्य क्षेत्र में अर्जित किए गए अन्य राज्य क्षेत्र समाविष्ट होंगे। अनुच्छेद दो क्या कहता है? भारत की संसद को विधि द्वारा ऐसे निर्बंधों और शर्तों पर जो वह ठीक समझे संघ में नए राज्यों का प्रवेश और उनकी स्थापना की शक्ति प्रदान की गई। किसे? संसद को। अनुच्छेद तीन कहता है कि नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं, नामों में परिवर्तन संसद विधि द्वारा कर सकती है। संसद के पास ये शक्ति है, ठीक है। और इसमें आप देखिए कि आपका भारतीय संविधान के भाग हैं, इन्हें भी देख लीजिए।
जैसे आपका पहला भाग संघ और उसका राज्य क्षेत्र, इसमें अनुच्छेद 104 1 से लेकर 4 तक दिया गया। नागरिकता में 5 से 11, मौलिक अधिकार में 12 से 35, नीति निर्देशक तत्व में आप देखेंगे 36 से इक्यावन, मूल कर्तव्य में आप देखिए संविधान का भाग 4 का मूल कर्तव्य से संबंधित है इक्यावन का, और संविधान के भाग 5 में संघ, इसमें आप देखेंगे 52 से इक्यावन तक, 151 तक। भाग 6 में राज्य से संबंधित है और एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक। सातवां पहली अनुसूची के भाग खा के राज्य 238 ए हटा दिया गया सातवां। आठवां भाग संघ और राज्य क्षेत्र से दो सौ उनतालीस से दो सौ बयालीस, नौ भाग नौ पंचायतों से संबंधित दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस का से ना, ना, ना तक, और फिर नौ का जोड़ा गया, नौ खा जोड़ा गया। आपसे कहा कि देखिए अभी भी बाईस ही देखने को मिलेंगे, बस इसमें क्या किया कि नौ का जोड़ दिया, नौ खा जोड़ दिया, तो इनकी जनसंख्या बढ़ गई, ठीक है। तो इसमें का में देखेंगे नगर पालिकाओं से संबंधित है दो सौ तैंतालीस ता से लेकर दो सौ तैंतालीस या छा तक। नौ खा में आप देखेंगे सहकारी समितियों से संबंधित दो सौ तैंतालीस या जा से या ना तक। फिर आप देखेंगे संविधान का भाग 10 अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्रों से संबंधित, इसमें आर्टिकल आपका दो सौ चवालीस, दो सौ चवालीस का है। अनुच आप देखिए संविधान का भाग 11 ये संघ और राज्य क्षेत्रों के बीच संबंध की बात करता है 245 से 263 तक। फिर आप देखेंगे संविधान का भाग 12 वित्त संपत्ति संविधाएं और विवाद से संबंधित 264 से लेकर 300 का तक। और फिर आप देखेंगे संविधान का भाग 13 भारत के राज्य क्षेत्रों के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम, इसमें आप देखेंगे 301 से लेकर 307 तक। संविधान का भाग 14 संघ एवं राज्यों के अधीन सेवाएं 308 से लेकर 323 और 14 का, तो इसमें आप देखेंगे कि अधिकरण दो सौ, तीन सौ तेईस और तीन सौ तेईस खा। संविधान का भाग निर, 15 निर्वाचन से संबंधित है 324 से लेकर तीन सौ उनतालीस उनतीस तक। आप निर्वाचन आयोग देखते हैं ना जो राष्ट्रीय स्तर पर, उसी की बात हो रही है। 16 में भाग 16 संविधान का कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध, इसमें आप देखेंगे दो सौ माफ करिए तीन सौ तीस से लेकर तीन सौ बयालीस राजभाषा, तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन आपात उपबंध, ये देखिए सत्रह भाग में राजभाषा, अठारह में राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रीय उपबंध ये दो तीन सौ बावन से तीन सौ साठ, उन्नीस पिकीन ये तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ, बीस संविधान के भाग बीस में संविधान संशोधन से संबंधित है तीन सौ अड़सठ, इक्कीस भाग इक्कीस अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे, और बाईस में आप देखें संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी में प्राधिकृत पाठ निरसन, ये आप देखिए कि आपका तीन सौ पंचानवे से तीन सौ, तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पंचानवे, इनमें से कई आर्टिकल हट भी चुके हैं, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए।
अब बात आती है राज्यों के गठन की, राज्यों का पुनर्गठन। तो भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन उचित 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 है या नहीं, इसकी जांच के लिए संविधान सभा के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश एस के धर की अध्यक्षता में एक चार सदस्यीय आयोग की नियुक्ति की और इस आयोग ने भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन का विरोध किया और प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग की हुई थी। इसके अध्यक्ष कौन थी? एस के धर। और धर आयोग के निर्णयों के की परीक्षा करने के लिए कांग्रेस कार्य समिति ने अपने जयपुर अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया की एक समिति बनाई और इस समिति ने भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग को खारिज कर दिया। इस समिति को आप लोग जेबीपी समिति भी कहते हैं, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया। ये आपके राज्यों का देखिए, जैसे आप देखिए नए राज्यों का गठन। आंध्र प्रदेश आप सभी जानते हैं कि 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था आंध्र प्रदेश, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में। महाराष्ट्र आप देखेंगे 1 मई 1960 में, गुजरात 1 मई 1960 में, नागालैंड 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ में, हरियाणा 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में, हिमाचल प्रदेश 25 जनवरी 1971 में, मेघालय 21 जनवरी 1972, मणिपुर 21 जनवरी 1972, त्रिपुरा 21 जनवरी 1972, सिक्किम 26 अप्रैल 1975, मिजोरम 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी, अरुणाचल प्रदेश आप देखेंगे 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी, गोवा 25वां राज्य बनाया गया था 30 मई उन्नीस सौ सतासी को, छत्तीसगढ़ 26वां राज्य बनाया गया था एक नवंबर उन्नीस, एक नव, सन, एक नवंबर सन 2000 को मध्य प्रदेश से अलग करके, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था एक नौ नवंबर, नौ नवंबर दो, सन 2000 में। झारखंड आप देखते हैं बिहार से अलग करके 28वां राज्य बना था 15 नवंबर सन 2000 में, और तेलंगाना 29वां राज्य बना था 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग करके आपका आंध्र तेलंगाना बना था। और आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर का अभी हाल ही में कुछ समय पहले आपने देखा है कि इसे इसका 370 खत्म की गई यहाँ से, और आप देखते हैं कि इसे दो भागों में बांट दिया गया, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश और जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश। लेकिन दिल्ली की तरह आप देखिए कि जम्मू कश्मीर में आपकी विधानसभा होगी, तो अब आपके 28 राज्य बने, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो ये भी आप लोगों को मालूम चल गया और मुझे लगता मुझे लगता है कि मालूम होना भी चाहिए। नेहरू, पटेल और सीतारमैया जेबीपी समिति समिति की रिपोर्ट के बाद मद्रास राज्य के तेलुगु भाषी में पोटी श्री रमल्लू के नेतृत्व में एक आंदोलन हुआ और आप देखेंगे अंठावन दिन के आमरण अनशन के बाद 15 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को रमल्लू की डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो आप देखिए मृत्यु के रामल्लू की मृत्यु के बाद प्रधानमंत्री नेहरू ने तेलुगु भाषी के लिए पृथक आंध्र प्रदेश के आंध्र प्रदेश के गठन की घोषणा की थी और 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किया गया था और यह राज्य स्वतंत्र भारत में भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। उस समय आंध्र प्रदेश की राजधानी कर्नूल थी। क्या थी? कर्नूल थी। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष फजल अली थे और इनके अन्य सदस्य पंडित हृदयनाथ कुंजरू और सरदार के एम पनिक्कर थे। राज्य पुनर्गठन अधिनियम की जुलाई उन्नीस सौ छप्पन को में पास किया गया और इसके अनुसार भारत में चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश स्थापित हुए थे। राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन में गठित किया गया था। नवंबर उन्नीस सौ चौवन को फ्रांस की सरकार ने अपनी सभी बस्तियां पांडिचेरी, यानाम, चंदनगर और केरिकल को भारत में इसको सौंप दिया था। 28 मई उन्नीस सौ छप्पन को इस संबंध में संधि पर हस्ताक्षर हो गए थे। इसके बाद इन सभी को मिलाकर पांडिचेरी संघ राज्य क्षेत्र बना दिया गया था। भारत सरकार ने 18 दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को गोवा व दमन द्वीप को मुक्ति के लिए पुर्तगालियों के विरुद्ध कार्रवाई की और उन पर पूर्ण अधिकार कर लिया था। बारहवें संविधान संशोधन द्वारा गोवा, दमन व द्वीप को प्रथम परिशिष्ट में शामिल करके भारत का अभिन्न अंग बना लिया था। और वर्तमान में आप सभी जानते हैं कि 28 तो आपके राज्य हैं, 8 संघ शासित क्षेत्र हैं और इन्हें ही संविधान की प्रथम अनुसूची में शामिल किया गया। क्षेत्रीय परिषदों की बात करें तो भारत में 5 क्षेत्रीय परिषद हैं। इसका गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और केंद्रीय गृह मंत्री या राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत केंद्रीय मंत्री क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष होता है और संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री उपाध्यक्ष होते हैं जो प्रतिवर्ष बदलते रहते हैं। यह केंद्र राज्य संबंधों को सुधारने में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाती है। और क्षेत्रीय परिषद को उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत स्थापित किया गया था और ये सांविधिक निकाय है, किंतु संवैधानिक निकाय नहीं है, याद रखिएगा। जैसे उत्तर उत्तरी क्षेत्र परिषद, इसमें पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, चंडीगढ़ और दिल्ली। मध्य क्षेत्रीय परिषद, इसमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ आते हैं। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, असम, सिक्किम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम आते हैं। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा राज्य, दमन द्वीप, दादर नगर, दादर तथा नगर हवेली आती हैं इसमें। दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद, इसमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, पुडुचेरी आते हैं। और पूर्वोत्तर परिषद, इसका गठन संसदीय अधिनियम पूर्वोत्तर परिषद अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था। यह 8 अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर में अस्तित्व में आया था। इसमें सदस्यों में आप देखिए असम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा, सिक्किम सम्मिलित हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में सिक्किम पूर्वोत्तर परिषद का आठवां सदस्य बना और इसके कार्य को कुछ अतिरिक्त कार्य सहित वही सहित वही है जो क्षेत्रीय परिषदों के हैं। और यहाँ देखें भारत में क्षेत्रीय परिषद के क्षेत्रीय परिषद, जैसे उत्तरी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय नई दिल्ली में, मध्यवर्ती क्षेत्रीय परिषद का इलाहाबाद में, पूर्वी क्षेत्रीय परिषद का कोलकाता में, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद का मुंबई में और दक्षिण क्षेत्रीय परिषद का चेन्नई में मुख्यालय। कहाँ है? चेन्नई में। तो ये भी आप लोग याद रखिए।
अब हम लोग क्या करते हैं कि भारतीय संविधान का जो भाग दो है, जिसमें आप देखेंगे कि अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक आप लोगों को पढ़ना है, इसे देख लेते हैं। इसमें भारतीय नागरिकता के बारे में बात की गई है। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। देखिए, आप देखते हैं कि आप सभी से अगर कोई पूछता है कहाँ के आप लोग नागरिक नागरिक हैं, तो आप कह देते हैं कि हम भारत के नागरिक हैं। आप देखिए, किसी राज्य के, किसी जिले के, किसी कस्बे के आप निवासी हो सकते हैं, लेकिन नागरिक तो आप लोग भारतीय ही हैं, ठीक है। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के अनुसार निम्न में से किसी एक आधार पर नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। एक तो जन्म से, प्रत्येक व्यक्ति जिसका जन्म संविधान लागू होने अर्थात 26 जनवरी 1950 को या उसके पश्चात भारत में हुआ हो, वह जन्म से भारत का नागरिक होगा। और अपवाद राजनयिकों के बच्चे, विदेशियों के बच्चे। यानी कि कहने का मतलब है कि आप सभी जानते हैं कि आप सभी लोग भारतीय नागरिक हैं क्योंकि आपका जन्म भारत में हुआ है। लेकिन याद रखिए कि अगर कोई विदेशी व्यक्ति हमारे यहाँ आया हुआ है, विदेशी राजनयिक हैं, उनके राजदूत राजदूत हैं, अगर उनके बच्चे अगर भारत में जन्म लेते हैं तो वो भारत के नागरिक नहीं रहेंगे, ठीक है। वंश परंपरा पर द्वारा नागरिकता की बात करें तो भारत के बाहर अन्य देशों में 26 जनवरी 1950 के पश्चात जन्म लेने वाला व्यक्ति व्यक्ति भारत का नागरिक माना जाएगा यदि उसके जन्म के समय उसके माता-पिता में से कोई भारत का नागरिक हो। मान लीजिए कि आप में से किसी का जन्म किसी और देश में होता है, भारत के बाहर होता है, अगर आपके माँ-बाप यहाँ के हैं तो देखिए आपका आप भारतीय कहलाएंगे। माता की नागरिकता के आधार पर देश में जन्म लेने वाली नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा किया गया। फिर आप देखेंगे देशीकरण द्वारा नागरिकता, भारत सरकार से देशीकरण का प्रमाण पत्र प्राप्त कर भारत की नागरिकता भी प्राप्त की जा सकती है। पंजीकरण द्वारा नागरिकता, निम्नलिखित वर्गों में आने वाले आने वाले लोग पंजीकरण के द्वारा भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। वो व्यक्ति जो पंजीकरण प्रार्थना पत्र देने की तिथि से छह माह पूर्व से भारत में रह रहे हैं, या फिर आप देखिए वे भारतीय जो अविभाज्य भारत से बाहर किसी देश में निवास कर रहे हैं, वे स्त्रियां जो भारत भारतीयों से विवाह कर चुकी हैं या भविष्य में विवाह करेंगी, भारतीय नागरिकों के नाबालिग बच्चे और राष्ट्रमंडलीय देशों के नागरिक जो भारत में रहते हों या फिर भारत सरकार की नौकरी करते हैं करते हों कर रहे हों, आवेदन पत्र देकर भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। अगर कोई विदेशी भी भारत की नागरिकता लेना चाहे तो वो ले सकता है। भूमि विस्तार की बात करें, लेकिन उसे कुछ शर्तें माननी होगी। भूमि विस्तार में आप देखें तो यदि किसी नए भूभाग को भारत में शामिल किया जाता है तो उस क्षेत्र में निवास करने वाले व्यक्तियों को स्वतः भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाती है। अब आप देखिए, मान लीजिए कल हमने पाकिस्तान पर कब्जा कर लिया, पाकिस्तान की पूरी जमी सरजमी पर भारत का कब्जा हो गया, तो वहां के जो नागरिक होंगे वो स्वतः ही भारत के नागरिक कहना कहलाने लगेंगे, ठीक है।
भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 1986 को भी देख लीजिए। इस अधिनियम के आधार पर भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 1955 में निम्न संशोधन किए गए थे। अब भारत में जन्म में जन्मे केवल उस व्यक्ति को ही नागरिकता प्रदान की जाएगी जिसके माता-पिता में से एक भारत का नागरिक हो। जो व्यक्ति पंजीकरण के माध्यम से भारतीय नागरिकता प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें अब भारत में कम से कम 5 वर्षों तक निवास करना होगा पहले, और पहले यह अवधि 6 माह की थी। अगर भारतीय किसी को भारतीय की नागरिकता लेना है तो कम से कम उसे 6 साल, कितना, 5 वर्षों तक निवास करना होगा। देशीकरण द्वारा नागरिकता तभी प्रदान की जाएगी जब जबकि संबंधित व्यक्ति कम से कम 10 वर्षों तक भारत में रह चुका हो। पहले यह अवधि 5 वर्ष रखी गई थी। नागरिकता संशोधन अधिनियम 1986 जम्मू कश्मीर, असम सहित भारत के सभी राज्यों पर लागू होगा। वैसे अब आप देखिए कि जब से 370 हटाई गई जम्मू कश्मीर से विशेष जो प्रावधान मिला हुआ था, अब देखिए वो सभी कानून वहां भी लागू होने लगे जो बाकी राज्यों में आपके होते थे। भारत की नागरिकता का अंत किस तरह से हो सकता है? तो भारतीय नागरिकता का अंत कई तरह से हो सकता है। नागरिकता का परित्याग करने से, आप मान लीजिए कि कोई व्यक्ति अमेरिका गया हुआ है, वहां की नागरिकता ले लेता है, तो उसे भारत से आप देखिए कि उसकी नागरिकता खत्म हो जाएगी। किसी अन्य देश की नागरिकता स्वीकार कर लेने पर और सरकार द्वारा नागरिकता छीनने पर, देखिए कोई व्यक्ति अपने स्वयं से वो अगर किसी दूसरे देश की नागरिकता हासिल कर लेता है तो वो त्याग सकता है। या आप देखिए कि किसी अन्य देश की नागरिकता किसी ने सर, स्वीकार कर ली तो उस स्थिति में भी भारत की नागरिकता खत्म कर दी जाएगी या सरकार द्वारा भी नागरिकता छीनी जा सकती है। जम्मू कश्मीर राज्य के विधानमंडल को निम्न विषयों के संबंध में राज्य में स्थायी रूप से निवास करने वाले व्यक्तियों के अधिकार और विशेष अधिकार प्रदान करने की शक्ति प्रदान की गई। राज्य के अधीन नियोजक के संबंध में, राज्य में अचल संपत्ति के अर्जन के संबंध में, राज्य में स्थायी रूप से बस जाने के संबंध में छात्रवृत्तियां इसी प्रकार की आ, इसी प्रकार की सहायता जो राज्य प्रदान राज्य सरकार प्रदान करे। तो इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा, क्या याद रखना चाहिए। अब मौलिक अधिकार देख लेते हैं। संविधान का भाग 3, इसे संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। कहाँ के? संयुक्त राज्य अमेरिका के। और इसका वर्णन संविधान के भाग 3 में अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक व्यवस्था की गई है। संविधान के भाग 3 को भारत का अधिकार पत्र यानी कि मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। इसे मूल अधिकारों का जन्मदाता भी कहते हैं। किसे? संविधान को भाग 3 को। मैग्ना कार्टा एक फ्रांसीसी शब्द है, इसका प्रयोग इंग्लैंड में हुआ था सबसे पहले।
मौलिक अधिकारों में संशोधन हो सकता है और राष्ट्रीय आपात के दौरान आप देखिए अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत जब राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है तो जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार को छोड़कर अन्य मौलिक अधिकारों को स्थगित भी किया जा सकता है। ठीक है, और वे असीमित नहीं है लेकिन वाद योग्य होते हैं। राज्य उन पर युक्ति युक्त प्रतिबंध लगा सकता है और प्रतिबंध का कारण उचित या नहीं, उचित है या नहीं, इसका निर्णय अदालत ही करेगी। मौलिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए व्यक्ति उच्च न्यायालय अनुच्छेद तीन सौ दो सौ छब्बीस और उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद बत्तीस के तहत जा सकता है। पीड़ित व्यक्ति सीधे उच्चतम न्यायालय में भी जा सकता है। यह आवश्यक नहीं है कि केवल उच्च न्यायालय के खिलाफ भी वह अपील को लेकर जाया जाए। मान लीजिए कि संविधान के भाग तीन में आपको जो मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, अगर कोई उनमें हस्तक्षेप करता है, उनका आप देखिए कि उन पर प्रतिबंध लगाता है, तो आप लोगों की सुरक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है। आर्टिकल 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं, आर्टिकल 32 के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा करेगा। मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, आप सभी जानते हैं, लेकिन जो चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था ना उन्नीस सौ अठहत्तर में, इसमें जो संपत्ति का अधिकार था इसे अनुच्छेद इकतीस और उन्नीस का को मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया और इसे अब संविधान के भाग कितना बारह में अनुच्छेद तीन सौ का के अंतर्गत कानूनी अधिकार के रूप में रखा गया। प्रॉब्लम ये थी, समस्या ये थी कि आपकी जमीन आप देखिए कि कहीं वो रोड गुजरना है या ट्रेन की पटरी जाना हो है, कहीं कोई जमीन चाहिए सरकार को, तो अगर उस जमीन को लेने के लिए मुआवजा देना पड़ता है और आप देखिए कि फिर भी अगर आप जमीन ना दें तो मान लीजिए कि वहां से ट्रेन गुजरने ही पटरी या रोड गुजरनी है और रोड तो रुक नहीं सकता है, तो लोग क्या करते थे कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट चले जाते थे। बड़ा व्यवधान आप देखिए, बड़ी समस्याएं आती थी परियोजनाओं को चलाने में। तो सरकार ने इसे क्या कर दिया, मौलिक अधिकार से हटा दिया गया, अब कानूनी अधिकार बना दिया गया। अब कानूनी लड़ाई लड़ सकते हैं आप, लेकिन ऐसा नहीं कि उस पर रोक नहीं लगाएगी। अब सरकार आराम से आपकी जमीन ले सकती है, लेकिन आप सभी जानते हैं कि अच्छा खासा मुआवजा भी देते हैं और मुझे लगता है कि इतना मुआवजा देते हैं कि आप समझ सकते हैं। उन्नीस सौ इकतीस में कराची अधिवेशन सरदार सरदार वल्लभ भाई पटेल में कांग्रेस ने घोषणा पत्र में मूल अधिकारों की मांग की और मूल अधिकारों का प्रारूप जवाहरलाल नेहरू ने बनाया था। मौलिक अधिकार देख लीजिएगा, समता पहला आप देखते हैं समता या समानता का अधिकार, इसमें अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह तक आपको देखने को मिलेगा। फिर स्वतंत्रता का अधिकार, इसमें अनुच्छेद उन्नीस से लेकर बाईस तक आप देखेंगे। शोषण के विरुद्ध अधिकार, इसमें अनुच्छेद तेईस से लेकर चौबीस, और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, और संस्कृति और शिक्षा का अधिकार उनतीस, तीस, और संवैधानिक उपचार का अधिकार बत्तीस। आप सोचिए कि संवैधानिक उपचार का अधिकार ना हो तो बाकी अधिकारों का के कोई मायने भी नहीं रह जाएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं समता, या जिसे आप लोग समानता का अधिकार भी कहते हैं। तो अनुच्छेद 14 देखते हैं, विधि के समक्ष समता। इसका मतलब है कि राज्य सभी व्यक्तियों के लिए एक समान कानून बनाएगा और उन पर एक समान लागू करेगा। आप किस जाति से आते हैं, किस धर्म से आते हैं, आप गरीब हैं, अमीर हैं, आप महिला हैं, पुरुष हैं, ट्रांसजेंडर हैं, इनमें कानून कोई भेदभाव नहीं करेगा। राज्य एक समान कानून बनाएगा और सभी व्यक्तियों के लिए वो कानून रहेगा। ठीक है। अनुच्छेद क्या कहता है? पंद्रह, चौदह कहता है। अनुच्छेद पंद्रह क्या कहता है? धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध, भेदभाव की मनाही करता है। राज्य के द्वारा धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग एवं जन्म स्थान के आदि के आधार पर नागरिकों के प्रति जीवन के किसी भी क्षेत्र में भेदभाव नहीं किया जाएगा। राज्य ये नहीं कहेगा कि आपको ये फायदा नहीं मिल सकता है क्योंकि आप इस जाति के हैं, इस धर्म के हैं, या आप देखिए महिला हैं, पुरुष हैं। समझ रहे हैं आप लोग? राज्य के लिए सब एक तरह से समान है और धर्मनिरपेक्ष राज्य की परिकल्पना की गई है। राज्य का कोई धर्म नहीं होगा। ठीक है। अनुच्छेद सोलह क्या कह रहा है? अनुच्छेद सोलह कहता है कि लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता। राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता होती है। मान लीजिए किसी नौकरी की बात कर लीजिए आप लोग, इसमें आपके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा किसी भी पॉइंट को लेकर, फिर चाहे जाति, धर्म, नस्ल, किसी भी पॉइंट को। ठीक है। अपवाद अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग। आप सभी, आप लोगों के मन में ये सवाल आने लगता है कि इस जाति को आरक्षण तो मिला हुआ है, तो देखिए उनकी स्थिति को देखकर एक तरह से अपवाद के रूप में उन्हें रखा गया। अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता का अंत की बात करता है। अस्पृश्यता के उन्मूलन के लिए इसे दंडनीय अपराध घोषित किया गया है, यानी कि छुआछूत, ठीक है, खत्म करने की। अनुच्छेद अठारह उपाधियों के अंत की बात करता है। सेना या विद्या विधा संबंधी सम्मान के सिवाय अन्य कोई भी उपाधि राज्य द्वारा प्रदान नहीं की जाएगी। भारत का कोई नागरिक किसी अन्य देश से बिना राष्ट्रपति की आज्ञा से कोई उपाधि स्वीकार नहीं कर सकता है। भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री एवं सेना द्वारा परमवीर, महावीर, वीर चक्र आदि पुरस्कार अनुच्छेद अठारह के तहत ही दिए जाते हैं। ये आप कहा है कि सेना और विधा संबंधी सम्मान के सिवाय, ठीक है। तो अठारह की बात हो गई। फिर आप देखेंगे आपका दूसरा मौलिक अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार। कौन सा? स्वतंत्रता का अधिकार। और इसमें अनुच्छेद उन्नीस देखिए, मूल संविधान में सात तरह की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया, अब सिर्फ छह तरह की है। अनुच्छेद उन्नीस एफ में संपत्ति का अधिकार था ना, वो चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर में हटा दिया गया। अब अनुच्छेद उन्नीस के तहत आपको छह तरह की स्वतंत्रताएं मिली हुई हैं। अब आप लोग कहेंगे कि ये कौन कौन सी है छह? तो अनुच्छेद 19 ए, इसमें बोलने की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 बी, शांतिपूर्वक बिना हथियारों के एकत्रित होने और सभा करने की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 सी, संघ बनाने की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 डी, देश के किसी क्षेत्र में आवागमन की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 ई, देश के किसी भी क्षेत्र में निवास करने और बसने की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद 19 जी, कोई भी व्यापार जीविका चलाने की स्वतंत्रता की गई है। प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन अनुच्छेद 19 ए में ही है, ये लोग आप लोग याद रखिएगा। और जो ये स्वतंत्रताएं दी गई हैं ना, इन पर प्रतिबंध भी लगाया जा सकता है। मान लीजिए कि अनुच्छेद 19 सी में आपको संघ बनाने की स्वतंत्रता दी गई है। अब आप कोई ऐसा संस्थान बना लीजिए आप जो देश की एकता अखंडता को नुकसान पहुंचाते हो। अनुच्छेद 19 एक ए में बोलने की स्वतंत्रता दी गई है, आप किसी को उल्टे सीधे शब्द बोलने लग जाइए तो आपके मौलिक अधिकार छीन लिए जाएंगे उस समय और आपको जेल में डाल दिया जाएगा। फिर आप देखेंगे अनुच्छेद 20 आपका ये अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण की बात की है। और आप देखिए कि 20 और 21 आप देखते हैं किसी भी परिस्थिति में इन्हें खत्म नहीं किया जाता है। इसके तहत तीन प्रकार की स्वतंत्रता का वर्णन है। किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए एक सिर्फ एक बार सजा मिलेगी। अपराध करने के समय जो कानून है उसी के तहत सजा मिलेगी, ना कि पहले और बाद में बनने वाले कानून के तहत। किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। ठीक है। अनुच्छेद 21 ये कहता है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण की बात करता है। किसी भी व्यक्ति को विधि के किसी भी व्यक्ति को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है। अनुच्छेद 21 का 21 के तहत प्रत्येक सरकार का प्रत्येक सरकार का दायित्व बनता है कि वह अपने नागरिकों को स्वस्थ और स्वच्छ पर्यावरण उपलब्ध कराए। और इसके तहत भारत सरकार ने संसद में राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 बनाया हुआ है। अक्टूबर 2010 में राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना की गई और राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की मुख्य पीठ नई दिल्ली में है, जबकि चार अन्य पीठें भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण देश में पर्यावरण से संबंधित मामलों के लिए उत्तरदायी है। फिर अनुच्छेद 21 का इसमें आप देखेंगे राज्य 6 से 14 वर्ष की आयु के समस्त बच्चों को ऐसे ढंग से जैसा कि राज्य विधि द्वारा अवधारित करे निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा। ये कब जोड़ा गया था? छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था, सन 2002 की बात है। अनुच्छेद 22 ये कहता है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध में संरक्षण। अगर किसी भी व्यक्ति को मनमाने ढंग से हिरासत में ले लिया जाता है तो उसे तीन प्रकार की स्वतंत्रता दी गई। हिरासत में लेने का कारण बताना होगा, 24 घंटे के अंदर आने जाने के समय को छोड़कर उसे दंडाधिकारी के समक्ष पेश किया जाना होगा, उसे अपने पसंद के वकील से सलाह लेने का अधिकार होगा। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। तो आप समझिए कि 21 और जो अनुच्छेद 21 है और 22 है, इसे अगर राष्ट्रीय आपातकाल भी लगाया जाता है उस समय भी खत्म नहीं किया जा सकता है किसी भी परिस्थिति में, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिए। निवारक निरोध, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 22 के खंड 3 और 4, 5 और 6 में तत्व संबंधी प्रावधानों का उल्लेख किया गया। निवारक निरोध कानून के अंतर्गत किसी व्यक्ति को अपराध करने की पूर्व भी गिरफ्तार किया जाता है और निवारक निरोध का उद्देश्य व्यक्ति को अपराध के लिए दंड देना नहीं वरन उसे अपराध करने से रोकना है और कर, क्या करने से रोकना है। और वस्तुतः निवारण निरोध राज्य की सुरक्षा, लोक व्यवस्था बनाए रखने, भारत की सुरक्षा संबंधी कारणों से हो सकता है। जब किसी व्यक्ति को निवारक निरोध की किसी विधि के अधीन गिरफ्तार किया जाता है तो सरकार ऐसे व्यक्ति को केवल 3 महीने तक अभिरक्षा में निरोध कर सकती है और यह गिरफ्तार व्यक्ति को 3 माह से अधिक समय के लिए निरुद्ध करना होता है तो इसके लिए सलाहकार बोर्ड का प्रतिवेदन प्राप्त करना होता है। मान लीजिए कि देखिए, मान लीजिए कोई कहीं किसी घटना को अंजाम देने जा रहा हो और पुलिस को मालूम चल जाए तो पहले ही आपने देखा होगा कि उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो उसी की बात कर रहे हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि आपका अगला, और इस प्रकार निरोध व्यक्ति को यथा शीघ्र निरोध के आबाद आबाद आधार पर सूचित किए जाएंगे, किंतु जिन तथ्यों को निरस्त करना लोकहित के विरुद्ध समझा जाएगा उन्हें प्रकट करना आवश्यक नहीं है। और निरुद्ध व्यक्ति को निरोध आदेश के विरुद्ध अभियोजन करने के लिए शीघ्र शीघ्र अवसर दिया जाना चाहिए। निवारक निरोध से संबंधित अन्य अब तक नई तक बनाई गई विधियों की बात करें तो निवारक निरोध अधिनियम 1950, भारत की संसद ने 26 जनवरी 1950 को पहला निवारक निरोध अधिनियम पारित किया था और इसका उद्देश्य राष्ट्र विरोधी तत्वों को भारत की प्रतिरक्षा के प्रतिकूल कार्य से रोकना था। इसे 1 अप्रैल 1951 को समाप्त कर हो जाना था, किंतु समय समय पर इसका जीवन काल बढ़ाया गया और अंततः 31 दिसंबर 1971 को समाप्त हुआ था। एक बना था आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था अधिनियम 1971 मिसा। एक चवालीसवीं संविधान संशोधन अधिनियम इसके प्रतिकूल था और इस कारण अप्रैल उन्नीस सौ उन्यासी में यह समाप्त हो गया था। और मिसा आप देखिए एक नेता हैं जिन्होंने आप देखिए उनकी गिरफ्तारी इसी के अंडर में हुई थी इस इसी अधिनियम के तहत, और उन्होंने अपनी बेटी का नाम ही रख दिया था, तो उसे आप लोग याद रखिए। विदेशी मुद्रा संरक्षण व तस्करी निरोध अधिनियम 1974, पहले इसमें तस्करों के लिए नजरबंदी की अवधि 1 वर्ष थी, जिसे 13 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को एक अध्यादेश के द्वारा बढ़ाकर 2 साल कर दी गई थी। फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय सुरक्षा कानून 1980 जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त अन्य सभी राज्यों में लागू किया गया था और आंतरिक आतंकवादी एवं विध्वंसकारी गतिविधियों गतिविधियां निरोधक कानून टाड़ा। ये निवारक निरोध व्यवस्था के अंतर्गत अब तक जो कानून बने हैं उनमें यह सबसे अधिक प्रभावी और सर्वाधिक कठोर कानून था और 23 मई उन्नीस सौ पंचानवे को इसे समाप्त कर दिया गया था। पोटो आप देखेंगे इसे पच, ये 25 अक्टूबर ये था प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म ऑर्डिनेंस 2001, इसे 25 अक्टूबर 2001 को लागू किया गया था। पोटो टाड़ा का ही एक रूप है और इसके अंतर्गत कुल 23 आतंकवादी गुटों को प्रतिबंधित किया गया और आतंकवादी और आतंकवादियों से संबंधित सूचना को छिपाने वालों को भी दंडित करने का प्रावधान किया गया। इसमें पुलिस शक के आधार पर किसी को भी गिरफ्तार कर सकती है, किंतु बिना आरोप पत्र के 3 माह से अधिक हिरासत में नहीं रख सकती है। पोटा के अंतर्गत गिरफ्तार व्यक्ति हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकता है, लेकिन यह अपील गिरफ्तारी के 3 बाद महीने बाद ही हो सकती है। और पोटो एक अट्ठाईस मार्च 2002 को अधिनियम बनने के बाद पोटा हो गया और इसमें आप देखिए 21 सितंबर 2004 को इसका अध्यादेश के रूप में समाप्त कर दिया गया। तो ये भी याद रखिएगा। अगला अगला आपका मौलिक अधिकार है शोषण के विरुद्ध अधिकार। क्या? शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसमें अनुच्छेद 23 मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का रोकने की बात करता है। इसके द्वारा किसी व्यक्ति की खरीद बिक्री, बेगारी, इसी प्रकार के अन्य जबरदस्ती लिया हुआ श्रम निषिद्ध ठहराया गया, जिसका उल्लंघन विधि के अनुसार दंडनीय अपराध माना जाता है और जरूरत पड़ने पर राष्ट्रीय सेवा करने के लिए बाध्य किया जा सकता है। इसमें एक अपवाद है। अनुच्छेद 24 बीसी में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध करता है। 14 वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को कारखानों, खाना खानों या अन्य किसी जोखिम भरे काम में नियुक्त नहीं किया जा सकता है। ये आर्टिकल 24 कहता है। और अगला आपका मौलिक अधिकार है धार्मिक स्वतंत्रता अधिकार। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, आप किसी भी धर्म को मान सकते हैं। तो इसमें अनुच्छेद 25 अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता की बात करता है। कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को मान सकता है और उसका प्रचार प्रसार कर सकता है। अनुच्छेद 26 धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता की बात करता है। व्यक्ति को अपने धर्म के लिए संस्थानों की स्थापना व पोषण करने, विधि संपत्ति संपत्ति के अर्जन, स्वामित्व और व प्रशासन के अधिकार की बात करता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अनुच्छेद 27 राज्य किसी व्यक्ति को ऐसे कर देने के लिए बाध्य नहीं कर सकता जिसकी आय किसी विशेष धर्म अथवा धार्मिक संप्रदाय की उन्नति या पोषण से में व्यय करने के लिए विशेष रूप से निश्चित कर दी गई हो। अनुच्छेद 28 क्या कहता है? राज्य विधि से पूर्णतः पोषित किसी शिक्षा संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी और ऐसे शिक्षण संस्थान अपने विद्यार्थियों को किसी धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने या किसी धर्मोपदेश को बलात् सुनने हेतु बाध्य भी नहीं कर सकती। मान लीजिए कि राज्य से कोई शिक्षण संस्था चला चलाया जा रहा है राज्य की मदद से, सरकार की मदद से, तो इसमें देखिए धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी, समझ रहे हैं आप लोग। और कोई अपना अगर धार्मिक कोई स्कूल खोल ले जैसे किसी धर्म का, और वो आप देखिए सरकार सरकार से कोई मदद नहीं लेता है, तो उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार।
क्या? शिक्षा एवं एवं शिक्षा संबंधी, संस्कृति शिक्षा संबंधी अधिकार। इसमें अनुच्छेद उनतीस ये अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण करता है और कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को सुरक्षित रख सकता है और केवल भाषा, जाति, धर्म और संस्कृति संस्कृति के आधार पर उसे किसी भी सरकारी शैक्षणिक संस्था में प्रवेश से नहीं रोका जाएगा। वर्तमान में छह समुदायों, जिसमें मुस्लिम, पारसी, ईसाई, सिख, बौद्ध, जैन को अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा दिया गया हमारे देश में। और अल्पसंख्यक समुदाय के विकास को समुचित आधार प्रदान करने के लिए 2005 में तत्कालीन केंद्र सरकार के प्रधानमंत्री का द्वारा प्रधानमंत्री का पंद्रह सूत्रीय कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था। एक अनुच्छेद इसी में आपका तीस भी है। शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार है। कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी पद का शैक्षणिक संस्था चला सकता है और सर, सरकार उसे अनुदान देने में किसी भी तरह से कोई भेदभाव नहीं करेगी। आपको कहा है ना कि सरकार के लिए सब बराबर हैं, किसी भी धर्म, कोई भी धर्म हो, ठीक है। फिर आप देखेंगे संवैधानिक उपचारों का अधिकार, और ये सबसे जरूरी अधिकार है। तो संवैधानिक उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है, ठीक है। तो ये इस पॉइंट को जरूर, ये कथन कई बार पूछ लेता है, ठीक है। पूछेगा आपसे संवैधानिक उपचारों के अधिकार को या संविधान के आर्टिकल बत्तीस को, अनुच्छेद बत्तीस को किसने संविधान की आत्मा कहा था? तो भीमराव अंबेडकर ने। अनुच्छेद बत्तीस में देखें तो इसके अंतर्गत मौलिक अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए समुचित कार्यवाही द्वारा उच्चतम न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार प्रदान किया गया। इस संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय को पांच तरह के रेट परामर्श निकालने की एक तरह से आप देखिए प्रदान की गई। इसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण, पांच तरह की एक तरह से रेट निकालने की शक्ति है। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध लेख और उत्प्रेषण, अधिकार अपेक्षा लेख, ठीक है। इसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण की बात करें तो यह उस व्यक्ति की प्रार्थना पर जारी किया जाता है जो यह समझता है कि उसे अवैध रूप से बंदी बनाया गया। इसके द्वारा न्यायालय बंदीकरण करने वाले अधिकारी को आदेश देता है कि वह बंदी बनाए गए व्यक्ति को निश्चित स्थान और निश्चित समय के अंदर उपस्थित करे और जिससे न्यायालय बंदी बनाए जाने के कारणों पर विचार कर सके। मान लीजिए किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया, चौबीस घंटे के अंदर आप देखिए कि उसे किसी न्यायालय में उपस्थित नहीं कराया गया, तो उस व्यक्ति के संदर्भ में वो व्यक्ति एक तरह से सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, ठीक है। अब देखिए वो तो वहां से जाएगा नहीं, उसका ही कोई प्रतिनिधित्व करने वाला जाएगा। परमादेश, परमादेश का लेख उस समय जारी किया जाता है जब कोई पदाधिकारी अपने सार्वजनिक कर्तव्य का निर्वहन नहीं करता हो। इस प्रकार की आज्ञा पत्र के आधार पर पदाधिकारी को अपने कर्तव्य का पालन करने का आदेश जारी किया जाता है। आप Bank में जाएं, कोई अधिकारी काम ना कर रहा हो, उसके संदर्भ में। प्रतिषेध लेख, यह आज्ञापत्र सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों द्वारा निम्न न्यायालयों व अर्ध न्यायिक न्याय न्यायाधिकरण को जारी करते हैं। आदेश दिया जाता है कि इस मामले में अपने यहाँ कार्यवाही कार्रवाई ना करें, क्योंकि यह मामला उनके अधिकार क्षेत्र के बाहर है। ठीक है। उत्वेषण, इसके द्वारा अधीनस्थ न्यायालयों को यह निर्देश दिया जाता है कि वे अपने पास लंबित मुकदमों के न्याय निर्णय के लिए उसे वरिष्ठ न्यायालय को भेजें। एक आपका अधिकार प्रेक्षालेख, जब कोई व्यक्ति ऐसे पदाधिकारी के रूप में कार्य करने लगता है जिसके रूप में कार्य करने का उसे वैधानिक रूप से अधिकार नहीं है, तो न्यायालय अधिकार प्रेक्षा के आदेश के द्वारा उस व्यक्ति से पूछता है कि वह किस अधिकार से कार्य कर रहा है, और जब तक वह इस बात का संतोषजनक उत्तर नहीं देता वह कार्य नहीं कर सकता। मान लीजिए कि आप किसी कॉलेज की स्कूल की बात कर लीजिए, आप सोचिए कि जो प्राइमरी स्कूल के बच्चों को पढ़ाता हो वो बारहवीं और ग्यारहवीं के बच्चों को पढ़ा रहा हो, तो उसके संदर्भ में आप कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ भी आप मौलिक अधिकारों में अधिकार में संशोधन, एक तो गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ की बात है कि निर्णय से पूर्व दिए गए निर्णयों में यह निर्धारित किया गया था कि संविधान के किसी भी भाग में संशोधन किया जा सकता है, और जिसमें अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एवं मूल अधिकार को शामिल किया गया था। और दूसरा है सर्वोच्च न्यायालय में ने गोकल गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद उन्नीस सौ सड़सठ में, इसमें निर्णय अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में निर्धारित प्रक्रिया के माध्यम से मूल अधिकारों में संशोधन पर रोक लगा दी, अर्थात संसद मूल अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकती है। फिर आप देखेंगे अनुच्छेद चौ चौबीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में, इसमें अनुच्छेद तेरह और तीन सौ अड़सठ अड़सठ में संशोधन किया गया था और यह निर्धारित किया गया कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दी गई प्रक्रिया द्वारा मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है। और केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद के निर्णय में इस प्रकार के संशोधन को विधि मान्यता प्रदान की गई, अर्थात गोकल गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य के निर्णय को निरस्त कर दिया गया। और बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में खंड चार और पांच जोड़े गए और यह व्यवस्था की गई कि इस प्रकार किए गए संशोधन को किसी न्यायालय में प्रसन्नगत नहीं किया जा सकता है। एक आप देखेंगे मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ उन्नीस सौ अस्सी में कि निर्णय के द्वारा यह निर्धारित किया गया कि संविधान के आधारभूत लक्षणों की रक्षा करने का अधिकार न्यायालय को है और न्यायालय इस आधार पर किसी भी संशोधन का पुनरावलोकन कर सकता है। इसके द्वारा बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा की गई व्यवस्था को भी समाप्त कर दिया गया। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, याद रखिएगा, ये नहीं रखिएगा। अब चलते हैं हम लोग संविधान का भाग चार देख लेते हैं। इसमें आप लोग राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, जो तथ्य हैं, इनके बारे में बात की गई है। अब आप देखिए कि आपके कर्तव्य आगे आप लोग देखेंगे तो राज्य के भी तो कुछ कर्तव्य होने चाहिए अपने जनता के प्रति।
इसमें जो नेता हैं उनके भी तो कर्तव्य होना चाहिए अपने जो जनता चुन रही है उन्हें। तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक किया गया है और इसकी प्रेरणा आयरलैंड के संविधान से मिली है और इसे न्याय न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है। इसे वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है। यानी कि कहने का मतलब है कि इसमें जो भी बातें की गई हैं, अगर जनता को या आप में से किसी को फायदा उसका नहीं मिलता है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते हैं, आप हाई कोर्ट नहीं जा सकते हैं, आप लोग किसी न्यायालय में नहीं जा सकते हैं। ये राज्य सरकारों पर निर्भर है, अगर वो चाहें तो दे सकती हैं। किंतु फिर भी इस भाग में अधिकथित तथ्य देश के शासन में मूलभूत हैं और विधि बनाने में इन तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य होता है। यानी भारतीय संविधान के अनुसार राज्य का नीति निर्देशक तत्व शासन के लिए आधारभूत है। अब ऐसा भी मान लिया जाता है कि राज्य अपने आप काम करेगा, क्योंकि अब आप देखिए कि उसका चुनाव भी तो होता है, वो भी तो जनता के प्रति जवाबदेही होते हैं, वहाँ के राज्य के नेता जो भी रहते हैं, तो इसीलिए मान लिया जाता है। भारत सरकार अधिनियम 1935 में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र को वर्ष 1950 में संविधान के राजनीति निर्देशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया गया है। भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश राज्य की नीति निर्देशक तत्व में किया गया है। इस लाइन को भी बड़े अच्छे से याद रखिए। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य सामाजिक आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना होता है। यानी सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना के उद्देश्य से ही संविधान में नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया गया है। भारत सरकार अधिनियम 1935 के में अंतर्विष्ट अनुदेश प्रपत्र भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के रूप में समाविष्ट किया गया है और यह प्रपत्र 1935 के अधिनियम के तहत ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत के गवर्नर जनरल और प्रांतों के गवर्नरों को जारी किया जाता था। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की अगर बात करें हम लोग तो इसमें निम्न है। अगर अनुच्छेद आप लोग अड़तीस को पढ़िए तो राज्य के लोक लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा और जिसमें नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलेगा। अनुच्छेद उनतालीस का कहता है कि समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता समान कार्य के लिए समान वेतन की व्यवस्था इसी आर्टिकल में देखने को मिलेगी। लेकिन आप देखते हैं कि हमारे देश में समान न्याय और समान जो निःशुल्क विधिक सहायता हो या समान कार्य के लिए समान वेतन हो नहीं मिलती है। आप देखिए कि महिलाओं को लिए कुछ अलग ही वेतन रख दी जाती है और पुरुषों के लिए अलग रख दी जाती है। अन्य क्षेत्रों की बात करें, सरकार भी, आप सरकारी में तो आप सभी जानते हैं कि एक फिक्स रहती है पुरुषों हो महिलाओं बराबर, लेकिन प्राइवेट क्षेत्र में आप देखते होंगे आप लोगों को ये असमानता देखने को मिलती होगी।
अनुच्छेद उनतालीस का इस सार्वजनिक धन का स्वामित्व और नियंत्रण इस प्रदान करता है, प्रकार करता है ताकि सार्वजनिक हित का सर्वोत्तम साधन हो सके। अनुच्छेद उनतालीस का धन का समान वितरण की बात करता है। अनुच्छेद चालीस ग्राम पंचायतों के गठन की बात करता है। तो ये कई बार पूछ लेता है कि ग्राम पंचायतों के संगठन की बात कौन सा आर्टिकल करता है, अनुच्छेद चालीस। और अनुच्छेद इकतालीस कुछ दशाओं में काम, शिक्षा, लोक सहायता पाने का अधिकार की बात करता है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस सौ पंचानवे से प्रभाव में आया राष्ट्रीय सामाजिक कार्यक्रम भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकतालीस के प्रावधानों की पूर्ति करता है। इसका उद्देश्य गरीबों को गरीबों को सामाजिक सहायता सहायता उपलब्ध कराना और वर्तमान में इसमें पांच योजनाएं शामिल है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन योजना, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विकलांग पेंशन योजना, राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना, अन्नपूर्णा योजना। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अनुच्छेद बयालीस काम की न्याय संगत और मनोविचित दशाओं का तथा प्रसूति सहायता का उपबंध की बात करता है अनुच्छेद बयालीस। अनुच्छेद तैंतालीस कर्मकारों के लिए निर्वाचन मजदूरी व कुटीर उद्योग को प्रोत्साहन की बात करता है। अनुच्छेद चवालीस नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता की बात करता है। अनुच्छेद छियालीस अनुसूचित जाति जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्बल वर्गों के लिए शिक्षा और सम और अर्थ संबंधी हितों की अभिवृद्धि की बात करता है। अनुच्छेद सैंतालीस पोषाहार स्तर, जीवन स्तर को ऊंचा करने और लोक स्वास्थ्य का सुधार करने का राज्य के कर्तव्य की बात करता है। अनुच्छेद अड़तीस कृषि और पशुपालन संगठन की बात करता है। अनुच्छेद अड़तालीस का पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन और वन एवं वन्य जीवों की रक्षा की बात करता है। अनुच्छेद उनचास ये राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों व वस्तुओं की वस्तुओं के संरक्षण की बात करता है। अनुच्छेद पचास कार्यपालिका न्यायपालिका के पृथक्करण की बात करता है। अनुच्छेद इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि की बात करता है। और उपयुक्त अनुच्छेद के अतिरिक्त कुछ ऐसे अनुच्छेद भी हैं जो राज्य के लिए निर्देशक सिद्धांत के रूप में कार्य करते हैं, जैसे अनुच्छेद 350 का प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना या अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन हिंदी को प्रोत्साहन देना, ठीक है। और राज्य का नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो Bank की सुविधा अनुसार ही अदा की जाएगी, यह कथन के टी शाह ने कहा था। इस पॉइंट को याद रखिएगा। ऐसा चेक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आप देखिए उसी Bank, आप देखिए यानी कि सरकार के ऊपर निर्भर करता है वो ये सुविधाएं उपलब्ध कराए करा रहा है या नहीं। मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक सिद्धांत में अंतर देखें तो अगर आपका लिखने के लिए आता आंसर के रूप में तो आप इस इन्हें लिख सकते हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत और मौलिक अधिकार, यह नीति निर्देशक सिद्धांत नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, जबकि मौलिक अधिकार यूएसए के संविधान से। और नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन संविधान के भाग चार में है, जबकि आप सभी जानते हैं कि मौलिक अधिकार का वर्णन संविधान के भाग तीन में है।
नीति निर्देशक सिद्धांत इसे लागू कराने के लिए न्यायालय नहीं जाया जा सकता है, लेकिन आप सभी जानते हैं कि मौलिक अधिकार लागू कराने के लिए न्यायालय भी की शरण ले सकते हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत यह समाज की भलाई के लिए होते हैं और मौलिक अधिकार आप सभी जानते हैं कि व्यक्ति के अधिकार के लिए होते हैं। नीति निर्देशक सिद्धांत इसके पीछे राजनीतिक मान्यता है और जबकि मौलिक अधिकार के मौलिक अधिकार के पीछे कानूनी मान्यता है। नीति निर्देशक सिद्धांत यह सरकार के अधिकारों को बढ़ाता है जबकि मौलिक अधिकार सरकार के महत्व को घटाता है। और नीति निर्देशक सिद्धांत यह राज्य सरकार के द्वारा लागू करने के बाद ही नागरिकों को प्राप्त होते हैं, जबकि मौलिक अधिकार नागरिकों को स्वतः ही प्राप्त हो जाते हैं। तो ये आप लोगों को याद रखना चाहिए, दोनों में अंतर हो गए आपके, क्या हो गए, अंतर हो गए। अब मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य आ जाते हैं। आपने मौलिक अधिकारों को पढ़ लिया, राज्य सरकारों के एक तरह से आप देखिए कि उनके भी मौलिक कर्तव्यों को पढ़ लिया। अब अपने मौलिक कर्तव्य भी हैं, आपको अधिकार मिले हुए हैं तो आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान के बयालीसवें संशोधन 1976 के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया और इसे रूस के संविधान से लिया गया। इस लाइन में आप देखिए कई तरह के क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं। सबसे पहले तो आपसे पूछे कि मौलिक अधिकारों को किस समिति की अनुशंसा पर जोड़ा गया था, तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति की। कब जोड़ा गया था? 1976 में। कौन से संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? बयालीसवें। और किस संवि-, किस संविधान से लिया गया? रूस के। और इसे भाग किस में रखा गया? भाग चार का में, अनुच्छेद इक्यावन का के तहत। इसमें ग्यारह मूल कर्तव्य आपको देखने को मिलेंगे, मौलिक कर्तव्य। प्रत्येक नागरिकों का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे और उसकी आदर्शों, संस्थाओं और राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। दूसरा कहता है कि स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में सजोए रखे, उनका पालन करे। तीसरा कहता है कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे, उसे अक्षुण्ण रखे। चार कहता है देश की रक्षा करे। पांच कहता है कि भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे। छह कहता है कि हमारी साम-, सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपराओं का महत्व समझे, उनका परिरक्षण करे। सात कहता है कि प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उनका संवर्धन करे। स-, आठ कहता है वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञान अर्जन की भावना का विक-, का विकास करे। नौ कहता है सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे। दस कहते हैं व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करे। और ग्यारह कहता है कि माता पिता या संरक्षण द्वारा छह से चौदह वर्ष के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना। छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा इसे जोड़ा गया था। पहले दस थे, फिर आप देखेंगे आपका ग्यारहवां जोड़ा गया था। और एक और बात याद रखिए, अगर कहीं आंसर राइटिंग में लिखने के लिए आता है और आप लोगों को क्रम से सभी याद नहीं है तो आप लोग डैश लगा के लिखा करिएगा, ठीक है। क्रम डाल के की बजाय डैश लगा के एक एक आप क्रम से नीचे तक आप लोग लिख सकते हैं। इससे क्या रहेगा कि परीक्षा जो चेक आपकी कॉपी कर रहा होगा तो वो बेहतर आपको आंसर राइटिंग मतलब नंबर दे पाएगा, कहने का मतलब समझ रहे हैं, क्योंकि उसे मालूम चल जाएगा कि अच्छा इसने ग्यारह नहीं लिखे या क्रम ये भूल चुका है। तो आप डैश लिख के कहेंगे तो आप लोग उसे गिन, बस वैसे गिनेगा नहीं, और गिनेगा तो उसे लगेगा ठीक है चलिए छोड़िए बड़ी, लेकिन ग्यारह एक दो तीन चार दिख जाता है कि हाँ ग्यारह इसने लिखे या नहीं लिखे। चलिए खैर आप लोग समझदार हैं इतने तो। सर संघीय कार्यपालिका आती है, और यानी कि भाग, संविधान का भाग क्या पांच, तो इसमें आप लोग जाएंगे तो भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में, किसमें, राष्ट्रपति में निहित है। ये अनुच्छेद तिरपन कहता है। क्या कहता है? भारत संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में है, ठीक है। और भारत में संसदीय व्यवस्था को अपनाया गया क्योंकि मंत्रिपरिषद लोक लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है और राष्ट्रपति नाममात्र की कार्यपालिका है, प्रधानमंत्री उस और उसका मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका है। देखिए आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति को कम ही शक्तियां रहती हैं। कहने के लिए राष्ट्रपति एक तरह से है शक्तिशाली, क्योंकि आप देखिए राष्ट्रपति को आप सोचिए जनता के सामने नहीं जाना पड़ता है, जनता के प्रति जवाबदेही ना रहे तब भी चलता है। लेकिन आप देखिए कि विधान प्रधानमंत्री को जनता के प्रति उस सरकार को जवाबदेही रहना पड़ता है। अगर वो काम नहीं करेगी तो अगली बार जनता उसे सत्ता से उखाड़ फेंकेगी, ठीक है। तो वास्तविक शक्तियां प्रधानमंत्री को और उसके मंत्रिमंडल को दी गई हैं। अनुच्छेद अगर बावन आप पढ़ें तो राष्ट्रपति राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान होता है। राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक भी कहलाता है। राष्ट्रपति की पद की योग्यता की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद अंठावन को अगर आप पढ़ते हैं कोई तो कोई व्यक्ति राष्ट्रपति होने के योग्य तभी होगा जब वह भारत का नागरिक हो, अगर 35 साल की आयु पूरी कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित किए जाने योग्य हो और चुनाव के समय लाभ का पद धारण नहीं करता हो। तो ये सभी शर्तें रखी गई हैं, ठीक है। तो ये सभी अगर है योग्यता तो आप भी कोशिश कर लीजिए। यदि किसी राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के पद पर हो या संघ अथवा किसी राज्य की मंत्रिपरिषद का सदस्य हो तो वह लाभ का पद नहीं माना जाएगा। राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल होता है, ये अनुच्छेद चौवन कहता है, आर्टिकल चौवन कहता है। इसमें राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। यहाँ एक बड़ा, एक शब्द बड़ा मायने रखता है, निर्वाचित, इलेक्टेड। यानी कि कहने का मतलब है कि जो राज्यसभा के, लोकसभा के और राज्यों की विधानसभाओं के जो सदस्य हैं, जो निर्वाचित हुए हैं, जिनका चुनाव हुआ है, वही राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। एक बात साफ याद रखिएगा।
नवीनतम व्यवस्था के अनुसार पुदुचेरी विधानसभा और दिल्ली के विधानसभा के सदस्य निर्वाचित सदस्यों को भी सम्मिलित किया गया है और जम्मू कश्मीर में जब चुनाव हो जाएंगे तो उन्हें भी शामिल किया जाएगा। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए निर्वाचक मंडल के 50 सदस्यों का प्रस्तावक होना चाहिए और 50 सदस्य अनुमोदक के रूप में होने चाहिए। यानी कि जैसे राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना है तो कम से कम आप देखिए कि उसके पास 100 सदस्य तो होना ही चाहिए, उसे एक तरह से प्रस्ताव करने के लिए 50 और 50 अनुमोदक के रूप में। एक ही व्यक्ति जितनी बार चाहे राष्ट्रपति के पद पर निर्वाचित हो सकता है। अमेरिका में आप देखते हैं कि दो बार की व्यवस्था की गई है, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, आप कितनी भी बार राष्ट्रपति बन सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारे यहाँ बात की गई है। फिर आप देखेंगे राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुपातिक, इस पॉइंट को भी याद रखिए, अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। ये अनुच्छेद 55 कहता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है और निर्वाचन अवैध घोषित होने पर उसके द्वारा किए गए कार्य अवैध नहीं होते हैं। राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तिथि से 5 वर्ष की अवधि तक पद धारण करता है, अपने पद पर रहता है। अपने पद की समाप्ति के बाद भी वह पद तक पर तब तक बना रहेगा जब तक कि उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर लेता, पद नहीं लेता। ये अनुच्छेद आपका 56 कहता है। पद धारण करने से पूर्व राष्ट्रपति को एक निर्धारित प्रपत्र पर भारत के मुख्य न्यायाधीश अथवा उनकी अनुपस्थिति में उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठ वरिष्ठतम न्यायाधीश के सम्मुख शपथ लेनी पड़ती है। तो ये याद रखिए कि संविधान में ही आप देखिए इसके शपथ की बात की गई है। अनुच्छेद इकहत्तर एक के अनुसार भारत सरकार की समस्त कार्यपालिका कार्यवाही राष्ट्रपति के नाम से हुई कही जाएंगी और अनुच्छेद सतहत्तर तीन के अनुसार राष्ट्रपति भारत सरकार का कार्य अधिक सुविधापूर्वक किए जाने के लिए मंत्रियों में उक्त कार्य के आवंटन के लिए नियम बनाएगा। ये आपके भारत के राष्ट्रपति हैं, इन्हें भी याद रख लीजिए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आप सभी जानते हैं कि पहले आपके राष्ट्रपति थे, ये 26 जनवरी 1950 को आप गए पद पर आ गए थे और आप देखेंगे 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक रहे थे। फिर आप देखेंगे डॉक्टर राधाकृष्णन ये उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक रहते हैं। डॉक्टर जाकिर हुसैन ये उन्नीस सौ सड़सठ से उनहत्तर तक रहते हैं। वी वी गिरी ये उन्नीस सौ उनहत्तर से आप देखेंगे चौहत्तर तक रहते हैं। फखरुद्दीन अली अहमद ये उन्नीस सौ चौहत्तर से सतहत्तर तक रहते हैं। नीलम संजीव रेड्डी ये सतहत्तर से आप देखेंगे बयासी तक रहते हैं। ज्ञानी जैल सिंह ये आप देखेंगे बयासी से सतासी। आर वेंकट रमन ये सतासी से बानवे। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा ये बानवे से आप देखेंगे संतानवे। के आर नारायण ये संतानवे से आप देखेंगे दो हज़ार दो। Doctor A P J Abdul Kalam ये दो हज़ार दो से दो हज़ार सात। प्रतिभा पाटिल दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह और प्रणब मुखर्जी दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह और रामनाथ कोविंद ये आप देखिए दो हज़ार सत्रह से अभी तक। अब आप देखिए चुनाव होना है अब कौन बनता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बीबी गिरी 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर से 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक और बी डी जत्ती 11 फरवरी 1977 से 25 जुलाई 1977 तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के पद पर रहे थे। ये भी आप लोग याद रखिएगा। राष्ट्रपति निम्न दशाओं में 5 वर्ष से पहले भी पद त्याग सकता है, पद से हट सकता है। अगर वो चाहे तो उपराष्ट्रपति को संबोधित करके अपना त्यागपत्र दे सकता है और यह त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित किया जाएगा, जो इसके सूचना लोकसभा के अध्यक्ष को देगा। अनुच्छेद छप्पन दो में ये बात कही गई है। ये पूछ लेता है कई बार कि राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देता है, तो उपराष्ट्रपति को, और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को। महाभियोग द्वारा हटाए जाने की व्यवस्था भी की गई अनुच्छेद इकसठ में। महाभियोग के लिए केवल एक ही आधार है जो अनुच्छेद इकसठ एक में उल्लिखित है, वह संविधान की अतिक्रमण की बात करता है। फिर आप देखिए राष्ट्रपति की अगर महाभियोग की बात करें तो अनुच्छेद इकसठ में तो राष्ट्रपति द्वारा संविधान के प्रावधानों के उल्लंघन पर संसद के किसी सदन द्वारा उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, परंतु इसके लिए आवश्यक राष्ट्र है कि राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले लिखित सूचना दी जाए कि उस सदन के एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर हों कि आप पर महाभियोग चलाया जा रहा है। और संसद के उस सदन जिसमें महाभियोग का प्रस्ताव पेश है कि दो तिहाई सदस्यों द्वारा पारित कर देने पर प्रस्ताव दूसरे सदन में जाएगा और तथा दूसरा सदन राष्ट्रपति पर लगाए गए आरोपों की जांच करेगा या कराएगा, और ऐसी जांच से राष्ट्रपति के ऊपर लगाए गए आरोपों को सिद्ध करने वाला प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से पारित हो जाएगा। तब राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया पूरी समझी जाएगी, उसी तिथि से राष्ट्रपति को पद त्याग करना होगा। तो ये महाभियोग की बात की गई है। और आप देखिए कि इसमें चुनाव होता है तो आप एक तरह से आप कहिए कि जिसके पास सदस्य होते हैं अधिक तो उसी का राष्ट्रपति मान लिया जाता है। अब रामनाथ कोविंद को देख लीजिए, बीजेपी के हैं, आप सभी जानते हैं एनडीए के हैं। राष्ट्रपति की रिक्ति को छोड़ छह महीने के अंदर भरना आवश्यक होता है। जब राष्ट्रपति पद की रिक्ति पदावधि पांच वर्ष की समाप्ति से हुई हो तो निर्वाचन पदावधि पदावधि की समाप्ति के पहले ही कर लिया जाएगा, अनुच्छेद इकसठ बासठ एक में कहा गया है। किंतु यदि उसे पूरा करने में कोई विलंब हो जाता है तो राज अंतराल ना हो, होने पाए, इसलिए यह उपबंध किया गया कि राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने हो जाने पर भी तब तक पद पर बना रहेगा जब तक कि उसका उत्तराधिकारी पद धारण नहीं कर लेता है। और अनुच्छेद छप्पन एक कहता है एक गा, और ऐसी स्थिति ऐसी दशा में राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के रूप में कार्य नहीं करे सकेगा। ठीक है, अन्य आकस्मिकताओं में बात करें जैसे राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन अनुच्छेद सत्तर कहता है। जब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो तो ऐसी आकस्मिकताओं में अनुच्छेद सत्तर राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन का उपबंध करता है। इसके अनुसार संसद जैसा उचित समझे वैसा उपबंध कर सकती है। और इसी उद्देश्य से संसद ने राष्ट्रपति उत्तराधिकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में पारित किया, जो कि एक उपबंधित करता है। यदि उपराष्ट्रपति भी किसी कारणवश उपलब्ध नहीं है तो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या उसके उसके नहीं रहने पर उसी न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश जो उस समय उपबंध हो राष्ट्रपति के रूप में काम कर सकेगा। ठीक है, ये ये सवाल आप देखेंगे, आप लोग जब शुरुआत करते हैं ना तैयारी की, तो उस समय आपके मन में इस तरह के उबड़ खाबड़ सवाल आते हैं कि मान लीजिए कि कई राष्ट्रपति नहीं है तो चलिए उसका काम उपराष्ट्रपति करेगा। मान लीजिए उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो आपका जो उच्चतम न्यायालय होगा उसका मुख्य न्यायाधीश। और आप ये भी सवाल उठाने लगते हैं कि जब वो भी नहीं है साथ में तो ऐसी परिस्थिति काश हो जाए, तो आप देखिए कि जो न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश होगा ना, वो काम करेगा राष्ट्रपति के रूप में। राष्ट्रपति के वेतन भत्ते की बात करें तो राष्ट्रपति का मासिक वेतन पांच लाख रुपए है। राष्ट्रपति का वेतन आयकर से मुक्त होता है। और ये पॉइंट इसलिए रखा गया है क्योंकि आपने देखा होगा कि रामनाथ कोविंद ने कुछ समय पहले एक बयान दिया हुआ था, राष्ट्रपति को निःशुल्क निवास स्थान बस संसद द्वारा स्वीकृत अन्य भत्ते प्राप्त होते हैं। राष्ट्रपति के कार्यकाल के दौरान उसके वेतन भत्ते में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं की जा सकती है। राष्ट्रपति के लिए 18 लाख रुपए, एक दशमलव पांच लाख रुपए महीना वार्षिक पेंशन निर्धारित किया गया है। तो आप समझ सकते हैं क्या है। राष्ट्रपति के अधिकार और कर्तव्यों की बात करें तो नियुक्ति संबंधी अधिकार है राष्ट्रपति के पास। राष्ट्रपति भारत के प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद के अन्य सदस्यों, सर्वोच्च तथा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक, राज्यों के राज्यपाल, मुख्य चुनाव आयुक्त, अन्य चुनाव आयुक्त, भारत के महान्यायवादी, राज्यों के मध्य समन्वय के लिए अंतर्राष्ट्रीय परिषद के सदस्य, संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और अन्य सदस्यों, संघीय क्षेत्रों के मुख्य आयुक्तों, वित्त आयोग के सदस्यों, भाषा आयोग के सदस्यों, पिछड़ा वर्ग आयोग के सदस्यों, अल्पसंख्यक आयोग के सदस्यों, भारत के राजदूतों और अन्य राजनयिकों, अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में रिपोर्ट देने वाले आयोग आयोगों के सदस्यों, इन सबकी नियुक्ति करता है। कौन? हमारे राष्ट्रपति साहब। और विधायी शक्तियों की बात करें तो राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग माना जाता है और इसे निम्न शक्तियां प्राप्त हैं। संसद के सत्र को आहूत करने, सत्तावसान करने, लोकसभा भंग करने का संबंधी अधिकार भी किसके पास है? राष्ट्रपति साहब के पास। सदन के एक सदन में या एक साथ सम्मिलित रूप से दोनों सदनों में अभिभाषण करने की शक्ति इनके पास है। लोकसभा के लिए प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के प्रारंभ में और प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में सम्मिलित रूप से संसद में अभिभाषण करने की शक्ति संसद द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपति के अनुमोदन के बाद ही कानून बनता है। और जब तक आप देखिए संसद के किसी भी सदन में रहता है तब तक वो विधेयक ही कहलाता है। जैसे ही आप देखते हैं राष्ट्रपति की सहमति मिलती है वो कानून बन जाता है। संसद संसद में निम्न विधेयक निम्न विधेयक को पेश करने के लिए राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति चाहिए होती है, सहमति। नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों की क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन संबंधी विधेयक पर, धन विधेयक पर अनुच्छेद 110 सी में, ठीक है, 100 धन, जो धन विधेयक होता है ना, इसकी, इसे लाने से पहले भी पूर्व सहमति राष्ट्रपति की चाहिए होती है। संचित निधि में व्यय करने वाले जो विधेयक होते हैं, इन्हें भी अनुच्छेद 117(3 के तहत राष्ट्रपति की सहमति लानी लेनी पड़ती है। ऐसे कराधान पर जिन पर राज्य के हित जुड़े होते हैं, प्रभाव डालने वाले विधेयक होते हैं, इस मामले में भी राष्ट्रपति की पूर्व सहमति लेनी होती है। राज्यों के बीच व्यापार वाणिज्य और समागम पर निर, निर्बंधन लगाने वाले विधेयक के संदर्भ में भी अनुच्छेद 304 कहता है। यदि किसी साधारण विधेयक पर दोनों सदनों में कोई असहमति है तो उसे सुलझाने के लिए राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है, लेकिन इसकी अध्यक्षता करता है लोकसभा अध्यक्ष। इस पॉइंट को जरूर याद रखिएगा। अनुच्छेद 108 के किसी अनुदान की मांग राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही की जाएगी, अन्यथा नहीं, ये अनुच्छेद तेरह एक सौ तेरह तीन कहता है, तो ये भी याद रखिएगा। संसद के सदस्यों के मनोनयन का अधिकार, जब राष्ट्रपति को यह लगे कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के व्यक्तियों का समुचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तब वह उन समुदाय के दो व्यक्तियों को लोकसभा के अन्य सदस्य के रूप में नामांकित कर सकता है। अनुच्छेद तीन सौ इकतीस कहता था। इस प्रकार वह कला, साहित्य, पत्रकारिता, विज्ञान और सामाजिक कार्यों में पर्याप्त अनुभव और दक्षता रखने वाले बारह व्यक्तियों के राज्यसभा में नामजद कर सकता है। ये अनुच्छेद अस्सी तीन कहता है। लेकिन याद रखिए एंग्लो इंडियन का प्रावधान अब खत्म कर दिया गया, ठीक है, लेकिन राज्यसभा में जरूर मनोनीत करता है। अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति की। आप देखिए कि संसद के कोई भी सदन नहीं चल रहा हो तो उस समय आप देखिए कि 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है और जिसका प्रभाव संसद के अधिनियम के समान ही होगा और इसका प्रभाव संसद सत्र शुरू होने के छह सप्ताह तक रहता है। परंतु राष्ट्रपति राज्य सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। जब दोनों सदनों सत्र में होते हैं तब राष्ट्रपति को यह शक्ति भी नहीं होती है। मान लीजिए कि दोनों सदन ना चल रहे हो, राज्यसभा भी नहीं चल रही, लोकसभा नहीं, और आप सोचिए कि कोई कानून की जरूरत है, तो उस समय आप देखिए कि संसद के राष्ट्रपति साहब अध्यादेश के रूप में उसे ला सकते हैं और ये कानून उतना ही प्रभावशाली रहेगा जितना कि एक प्रक्रिया से जो कानून बनता है। सैनिक शक्ति भी राष्ट्रपति के पास है। सैन्य बलों की सर्वोच्च शक्ति राष्ट्रपति में सन्निहित है, किंतु इसका प्रयोग विधि द्वारा नियमित होता है। राजनीतिक शक्ति, दूसरे देशों के साथ कोई भी समझौता या संधि राष्ट्रपति के नाम से ही होती है। राष्ट्रपति के विदेश विदेशों के लिए भारतीय राजदूतों की नियुक्ति करता है और भारत में विदेशों के राजदूतों की नियुक्ति का अनुमोदन भी करता है। क्षमादान की शक्ति, संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत राष्ट्रपति को किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा करने, उसका परिविलंबन, परिहार और लघुकरण की शक्ति प्राप्त है। क्षमा में दंड और बंदीकरण दोनों हटा दिए जाते हैं और दोषी को पूर्णता मुक्त कर दिया जाता है। लघुकरण में दंड के रूप स्वरूप को बदलकर कम कर दिया जाता है, जैसे मृत्युदंड का लघुकरण कठोर या साधारण कारावास में परिवर्तित करना। परिहार में दंड की प्रवृत्ति को परिवर्तन किए बिना उसकी अवधि कम कर दी जाती है, जैसे दो वर्ष के कठोर कारावास को एक वर्ष के कठोर कारावास में बदल देना। परिविलंबन में किसी दंड को पर विशेष कर मृत्यु दंड रोक लगाना ताकि दोषी व्यक्ति क्षमा याचना कर सके। विराम में किसी दोषी की सजा को विशेष स्थिति में कम कर दिया जाता है, जैसे गर्भवती स्त्री की स्त्री की सजा को कम करना। जब क्षमादान की पूर्व याचिका राष्ट्रपति ने रद्द कर दी हो तो दूसरी याचिका नहीं दायर की जा सकती है। आपने कुछ समय पहले देखा होगा निर्भया मामले में जो दोषी थे उन्होंने कई बार इस तरह का प्रयास किया, लेकिन आपने देखा है सभी का एक तरह से आखिर में उन्हें फांसी दी गई। तो इस तरह की घटनाओं को जो अंजाम देगा, मुझे लगता है कि उन्हें बहुत कड़ी से कड़ी सजा मिलना चाहिए। राष्ट्रपति के पास आपातकालीन शक्तियां भी होती हैं। आपातकाल में से संबंधित उपबंध भारतीय संविधान के संविधान के भाग 18 के अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 के अंतर्गत है। मंत्रिपरिषद के परामर्श से राष्ट्रपति तीन तरह की आपातकाल लागू कर सकता है। पहला, युद्ध या बाह्य आक्रमण और सशक्त विद्रोह के कारण लगाया गया आपातकाल, यह अनुच्छेद तीन सौ बावन जिसे आप लोग राष्ट्रीय आपात कहते हैं। राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने से उत्पन्न आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रीय राष्ट्रपति शासन कहते हैं। एक वित्तीय आपातकाल होता है अनुच्छेद तीन सौ साठ, जो न्यूनतम अवधि दो महीने की होती है इसकी। आपसे पूछता हूँ क्या राष्ट्रीय आपातकाल तो कई बार आप देखिए लगाई लगाया गया, कितने बार लगाया गया ये भी बताइएगा आप लोग। और वित्तीय आपातकाल क्या अभी तक हमारे देश में लगा है? आगे है, राष्ट्रपति किसी सार्वजनिक महत्व के प्रश्न पर उच्चतम न्यायालय से अनुच्छेद 143 के तहत परामर्श ले सकता है, लेकिन वह यह परामर्श मानने के लिए बाध्य नहीं होता है। राष्ट्रपति मान सकता है, सलाह ले सकता है। आपसे भी पिताजी सलाह लेते होंगे, लेकिन पिताजी उस सलाह को माने उन पर निर्भर करता है। राष्ट्रपति किसी विधेयक पर अनुमति देने या ना देने के निर्णय लेने की सीमा का अभाव होने के कारण राष्ट्रपति जेबी जेबी वीटो वीटो का प्रयोग कर सकता है, क्योंकि अनुच्छेद 111 केवल यह कहता है कि यदि राष्ट्रपति विधेयक लौटाना चाहता है तो विधेयक को उसे उसे प्रस्तुत किए जाने के बाद यथाशीघ्र लौटा देगा। जेबी वीटो शक्ति का प्रयोग का उदाहरण उन्नीस सौ छियासी में संसद द्वारा पारित भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक, जिस पर तत्कालीन राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने कोई निर्णय नहीं लिया था। तीन वर्ष पश्चात उन्नीस सौ नवासी में अगले राष्ट्रपति आर वेंकटरमन ने इस विधेयक को नई नई राष्ट्रीय मोर्चा सरकार के पास पुनर्विचार हेतु भेजा था, परंतु सरकार ने इसे रद्द करने का फैसला किया था। भारत में राष्ट्रपति के द्वारा संघ वित्त आयोग की सिफारिशों, नियंत्रक महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एवं जनजाति आयोग के प्रतिवेदन को संसद के पटल पर रखवाया जाता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, वे लगातार दो बार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे। डॉक्टर एस राधाकृष्णन लगातार दो बार उपराष्ट्रपति और एक बार आपने देखा होगा राष्ट्रपति बने। केवल बीबी गिरी के निर्वाचन निर्वाचन के समय दूसरे चक्र की मतगणना करनी पड़ी थी। केवल नीलम संजीव रेड्डी ऐसे राष्ट्रपति हुए जो एक बार चुनाव हार गए थे, लेकिन दोबारा आप देखेंगे निर्विरोध राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति की बात हो, प्रतिभा सिंह पाटिल हैं। आप लोग बताइए प्रथम महिला हमारी मुख्यमंत्री कौन है देश भारत में, किसी भी राज्य में आप देखिए। और हमारे देश की पहली राज्यपाल महिला कौन थी किसी भी राज्य में, और हमारे देश की पहली प्रधानमंत्री महिला कौन थी, ये सभी आप लोगों को बताना है।
अब बात आती है आपके उपराष्ट्रपति साहब को देख लीजिए, कि नहीं, उपराष्ट्रपति साहब को भी देख लीजिए, क्योंकि आप देखते हैं कि उपराष्ट्रपति साहब से भी क्वेश्चंस आते रहते हैं आपकी परीक्षाओं में। तो इसमें अनुच्छेद तिरसठ आप लोग पढ़ेंगे तो उपराष्ट्रपति साहब की बात की गई है इसमें। संविधान में उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है और भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। अनुच्छेद चौंसठ और अनुच्छेद नवासी में इस बात का उल्लेख है। देखिए एक बात और आपको बता दूं, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि वह कौन व्यक्ति है जो उस सदन का सदस्य नहीं होता है लेकिन उसका अध्यक्ष जरूर होता है। तो उपराष्ट्रपति है जो राज्यसभा का अध्यक्ष होता है, सभापति होता है, लेकिन आप देखिए राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। लोकसभा के मामले में आप जाइए, लोकसभा सदस्य ही लोकसभा का अध्यक्ष होता है, आप सभी जानते हैं, ठीक है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है और इसे मतदान का अधिकार भी नहीं होता है। अगर आप उसके सदन के सदस्य ही नहीं हो तो कहां से आप लोग मतदान करेंगे। किंतु सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार उसे प्राप्त होता है। और योग्यता की बात करें कि उपराष्ट्रपति कैसे बन सकते हैं, तो कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने के योग्य तभी माना जाएगा जब वो भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्य हो, निर्वाचन के समय किसी प्रकार के लाभ के पद पर ना हो, वह संसद के किसी सदन या राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं हो सकता है। यदि ऐसा व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होता है तो यह समझा जाएगा कि उसने उस सदन का अपना स्थान अपने ग्रहण की तारीख से रिक्त कर दिया है। और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के निर्वाचक मंडल होता है, अनुच्छेद छियासठ एक में व्यवस्था की गई, बात की गई है। उपराष्ट्रपति का निर्वाचक निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनता है। निर्वाचक गण के सदस्यों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधि पद्धति के अनुसार एकल संक्रमण संक्रमणीय मत द्वारा होता है। ऐसे निर्वाचन में मतदान गुप्त होता है और राज्यसभा लोकसभा दोनों सद, के सदस्यों द्वारा इसका चुनाव होता है। संसद के दोनों सदनों से बनने वाले निर्वाचक गण में निर्वाचित एवं मनोनीत दोनों सदस्य शामिल रहते हैं आपके। देखें राष्ट्रपति के चुनाव में आपने देखा होगा केवल निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। उपराष्ट्रपति को अपना पद ग्रहण करने से पूर्व राष्ट्रपति या उसके द्वारा नियुक्त किसी व्यक्ति के समक्ष शपथ लेनी पड़ती है। और उपराष्ट्रपति की पद, पदावधि की बात करें तो सड़सठ अनुच्छेद सड़सठ में बात की गई है। उपराष्ट्रपति पद ग्रहण करने की तारीख से पांच वर्ष के तक अपना पद धारण करेगा, परंतु उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को संबोधित करके अपना हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा वो पद त्याग सकता है। अनुच्छेद सड़सठ का कहता है इस बात को।
और उपराष्ट्रपति राज्यसभा के ऐसे संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा जिसे राज्यसभा के तत्कालीन व समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित पारित किया हो, जिसमें लोकसभा सहमत भी हो। और किंतु इस खंड के प्रयोजन के लिए कोई संकल्प तब तक प्रमाणित प्रस्तावित नहीं किया जाएगा जब तक कि उस संकल्प को प्रस्तावित करने के आशय की कम से कम चौदह दिन पूर्व सूचना न दी गई हो। ये अनुच्छेद सड़सठ खा कहता है। उपराष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर भी तब तक पद, पद पर बना रहता है जब तक कि उसका उत्तराधिकार उत्तराधिकारी अपने पद ना ले ले। ठीक है, अनुच्छेद सड़सठ गा में बात की गई है। भारत के उपराष्ट्रपति को देख लीजिए, डॉक्टर एस राधाकृष्णन उन्नीस सौ उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक रहे दस साल। डॉक्टर जाकिर हुसैन उन्नीस सौ बासठ से आप देखेंगे सड़सठ तक। बेबी गिरी उन्नीस सौ सड़सठ से उनहत्तर। गोपाल स्वरूप पाठक उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर तक। बी डी जत्ती उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी तक। न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्यासी से चौरासी तक। आर वेंकटरमन उन्नीस सौ चौरासी से सतासी। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा सतासी से बानवे। के आर नारायण बानवे से संतानवे। कृष्णकांत संतानवे से दो हज़ार दो। भैरव सिंह शेखावत ये दो हज़ार दो से आप देखिए दो हज़ार सात तक। हामिद अंसारी दो हज़ार सात से दो हज़ार सत्रह तक, आप देखिए दस साल ये भी रहे। और एम वेंकैया नायडू आप सभी जानते हैं कि दो हज़ार दस में दो हज़ार सत्रह में चुनाव हुआ था और अभी तक हैं, अब इनका चुनाव होगा। आप देखिए उपराष्ट्रपति बनने से पहले डॉक्टर एस राधाकृष्णन सोवियत संघ में राजदूत भी थे, तो ये भी आप लोग याद रखिए। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा भी राष्ट्रपति की तरह उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है और निर्वाचन अवैध होने पर उसके द्वारा किए गए कार्य अवैध नहीं होते हैं। एक बात हमेशा याद रखिए, अगर मान लीजिए उपराष्ट्रपति या राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद रहता है तो उसका निर्वाटा निर्वाचन कौन निपटारा कौन करेगा? उच्चतम न्यायालय। राष्ट्रपति के पद खाली रहने पर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की हैसियत से कार्य करता है। अनुच्छेद पैंसठ इस बात की बात करता है। उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने की अधिकतम अवधि छह महीने होती है। इस दौरान राष्ट्रपति का चुनाव करा लेना अनिवार्य होता है। राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते समय उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति की सब शक्तियां, उन्मुक्तियां, उपलब्धियां, भत्तों, विशेष अधिकार सभी प्राप्त होता है। जिस किसी कालावधि में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है तो वह राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य को नहीं करेगा। अनुच्छेद संतानवे के अधीन राज्यसभा के सभापति के वेतन भत्ते का हकदार भी नहीं होगा। जब राष्ट्रपति का हकदार जो भी उसे मिल रहा था ये मिलने लगा तो इसका क्यों होगा? प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद की बात होती है। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर को अगर आप लोग पढ़ें तो राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन व सलाह देने हेतु एक मंत्रिपरिषद होती है जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होता है। एक क्या कौन सा आर्टिकल कहता है? अनुच्छेद चौहत्तर कहता है। संविधान का अनुच्छेद पचहत्तर आप लोग पढ़ें तो इसके अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और जो अन्य मंत्री आप देखते हैं ना, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, समझ रहे हैं, तो इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करेगा। और मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की कुल संख्या प्रधानमंत्री को शामिल करके लोकसभा के कुल सदस्यों की कुल कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। ये इक्यानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा निर्धारित की गई। अनुच्छेद पचहत्तर दो कहता है कि के अनुसार मंत्री परिषद मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पद पद धारण करेंगे। अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। लोकसभा भंग होती है तो आप देखते हैं सभी राष्ट्रपति भी हट जा, सभी आपके मंत्री भी हट जाते हैं। पद ग्रहण से पूर्व प्रधानमंत्री सहित प्रत्येक मंत्री को राष्ट्रपति के सामने पद और गोपनीयता की शपथ लेनी होती है। अनुच्छेद पचहत्तर चार कहता है। आप देखते हैं कि शपथ जो लेते हैं, मुझे लगता है इन नेताओं का उनसे दूर दूर तक कोई मतलब ही नहीं रहता है। कहते हैं मैं किसी को भेदभाव नहीं करूंगा, लेकिन आप सभी जानते हैं कि क्या हाल है। अब क्या कर सकते हैं, शपथ अब ले रहे हैं, अब ना माने तो क्या क्या बोल सकते हैं। आगे हम लोग पढ़ना है, आपकी परीक्षा की दृष्टि से आप लोग पढ़ रहे हैं तो आप लोग जरूर सकारात्मक सोच रखिएगा। मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए वैधानिक दृष्टि से यह आवश्यक है कि व्यक्ति संसद के किसी सदन का सदस्य हो। यदि व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद सदस्य नहीं है तो उसे छह महीने के अंदर संसद सदस्य बनना अनिवार्य है, नहीं तो उसे अपना पद छोड़ना होगा। ये अनुच्छेद पचहत्तर पाँच कहता है। आपको बता दूं कि देखिए, अगर आप लोग किसी भी सदन का सदस्य नहीं है फिर भी आप मंत्री बन सकते हैं और आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं। इसी इसी तरह राज्यों में जाइए आप लोग, अगर आप लोग विधानसभा विधान परिषद के सदस्य नहीं हैं फिर भी आप लोग मुख्यमंत्री बन सकते हैं, मंत्री बन सकते हैं। लेकिन इस लेकिन का बहुत मायने रखता है। अगर अगर मंत्री बन जाते हैं या मुख्यमंत्री बन जाते हैं या प्रधानमंत्री बन जाते हैं या केंद्र में मंत्री बन जाते हैं तो आपको छह महीने के अंदर सदस्य बनना होगा। अगर राज्य में है तो आपको विधानसभा विधान परिषद से, और या फिर आप लोग केंद्र में हैं तो लोकसभा या राज्यसभा से। अगर नहीं बनते हैं तो आप लोग अगली फिर हट जाएंगे, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और आप सभी जानते हैं कि जब मुख्यमंत्री बनते हैं उस समय ये सदस्य नहीं रहते हैं, लेकिन ये सदस्य आगे छह महीने के अंदर बन जाते हैं। ठीक है, सभी मंत्रियों, राज्य मंत्रियों, उपमंत्रियों को निःशुल्क निवास स्थान और अन्य सुविधाएं प्राप्त होती हैं। इनके लिए निवास घर मिलता है। ठीक है, यदि लोकसभा किसी एक मंत्री के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव पारित कर दे अथवा उस विभाग से संबंधित विधेयक को रद्द कर दे तो समस्त मंत्रिगण मंडल को त्याग पत्र देना होता है। ऐसा मान लिया जाता है कि आप देखिए जो सत्ता पक्ष है उसके पास आप देखिए बहुमत नहीं बचा हुआ है। ठीक है, मंत्री तीन तरह के होते हैं, एक कैबिनेट मंत्री होता है, राज्य मंत्री होता है, उप मंत्री होता है। कैबिनेट मंत्री विभाग के अध्यक्ष होते हैं। प्रधानमंत्री और एवं कैबिनेट मंत्री को मिलाकर मंत्रिमंडल का निर्माण होता है। प्रधानमंत्री लोकसभा का नेता भी होता है, वह राष्ट्रपति को संसद का सत्ता आहूत करने, सत्ता अवसान करने संबंधी परामर्श भी देता रहता है। वह किसी भी समय लोकसभा को विघटित करने की सिफारिश भी राष्ट्रपति से कर सकता है। प्रधानमंत्री सभा पटल पर सरकार की नीतियों की घोषणा करता है पीएम। प्रधानमंत्री नीति आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय एकता परिषद, अंतर्राष्ट्रीय राज्य परिषद और राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का अध्यक्ष भी होता है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति मंत्री परिषद के बीच संवाद की मुख्य कड़ी भी है, ये अनुच्छेद अठहत्तर कहता है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को विभिन्न अधिकारियों जैसे भारत का महान्यायवादी, भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष, उनके सदस्यों, चुनाव आयुक्तों, वित्त आयोग का अध्यक्ष, उनके सदस्यों और अन्य नियुक्तियों के संबंध में परामर्श करता है। और देखिए प्रधानमंत्री का परामर्श करता है कि आप इस व्यक्ति की नियुक्ति कर दीजिएगा, और ऐसा माना जाता है कि देखिए उस व्यक्ति की नियुक्ति हो भी जाती है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो सत्ता पक्ष होता है, जिसके पास बहुमत होता है, अक्सर आपने देखा होगा कि उसी का राष्ट्रपति होता है। अब मान लीजिए कि वर्तमान में आप देखिए, क्या प्रधानमंत्री मोदी साहब अगर कहें रामनाथ कोविंद साहब से कि आपको ये काम करना है, क्या रामनाथ कोविंद साहब मना कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उन्हीं के रहम कहम पर आप देखिए वो राष्ट्रपति का पद मिला हुआ है। प्रधानमंत्री किसी मंत्री को त्यागपत्र देने अथवा राष्ट्रपति को उसे बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है। वह मंत्रिपरिषद बैठक की अध्यक्षता करता है, अपने पद से त्यागपत्र देकर मंत्रिमंडल को बर्खास्त कर सकता है। प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रमुख होता है। और आप देखेंगे कि अतः जब प्रधानमंत्री त्यागपत्र देता है अथवा उसकी डेथ होती है तो अन्य मंत्री कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं। अन्य शब्दों में अगर हम कहें कि प्रधानमंत्री की मृत्यु अथवा त्यागपत्र से मंत्रिपरिषद स्वतः ही स्वतः ही विघटित हो जाता है, एक शून्यता उत्पन्न हो जाती है। प्रधानमंत्रियों में सबसे बड़ा कार्यकाल आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू साहब का रहा। इनका कार्यकाल देखेंगे सोलह वर्ष नौ महीने बारह दिन ये अपने पद पर रहे थे, प्रधानमंत्री पद पर रहे हैं। देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी हुई और वे ऐसी पहली प्रधानमंत्री रही जो अलग अलग अवधियों में प्रधानमंत्री रही हैं। और आपको बता दूं कि लोग कहते हैं कि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी बड़ी कमजोर प्रधानमंत्री थी, ऐसा नहीं है। आप देखिए पाकिस्तान ने उनसे पंगा लिया, दो टुकड़े कर दिए थे, समझ रहे हैं आप लोग। तो शक्तिशाली प्रधानमंत्री थी। पहली बार इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी तो वह राज्यसभा की सदस्य थी। आपको बताया कि राज्यसभा या लोकसभा का सदस्य होना चाहिए। चरण सिंह चरण सिंह एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री थे जो कभी लोकसभा में उपस्थित हुए नहीं हुए और विश्वास मत प्राप्त करने में असफल होने वाले प्रथम प्रधानमंत्री विश्वनाथ प्रताप सिंह थे। एक कार्यकाल में सबसे कम समय तक प्रधानमंत्री के पद पर रहने वाले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हुए, जो तेरह दिन के लिए बने थे, उनकी सरकार गिर गई थी। कैबिनेट मंत्रियों में सबसे बड़ा कार्यकाल जगजी जगजीवन राम का रहा, जो लगभग आप देखें बत्तीस वर्ष केंद्रीय मंत्रिमंडल में रहे।
और सबसे लंबी अवधि तक एक ही विभाग का कार्यभार संभालने वाले केंद्रीय मंत्री राजकुमारी अमृत कौर थी, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, भारत के प्रधानमंत्रियों को देखें तो पंडित जवाहरलाल नेहरू सैंतालीस से चौंसठ तक, लाल बहादुर शास्त्री चौंसठ से छियासठ तक, इंदिरा गांधी ये छियासठ से आप देखेंगे सतहत्तर तक, मोरारजी देसाई सतहत्तर से उन्यासी तक, चरण चौधरी चरण सिंह उन्यासी से अस्सी तक, इंदिरा गांधी आप देखेंगे अस्सी से चौरासी, राजीव गांधी चौरासी से नवासी, विश्वनाथ प्रताप सिंह ये आप देखेंगे कि नवासी से नब्बे, चंद्रशेखर ये नब्बे से इक्यानवे, बीपी नरसिम्हा राव ये आप देखेंगे इक्यानवे से छियानवे, अटल बिहारी वाजपेयी छियानवे से छियानवे, तेरह दिन पहली बार, और एच डी देवगौड़ा छियानवे से संतानवे, आ आई के जो गुजराल ये संतानवे से अंठानवे, फिर अटल बिहारी वाजपेयी अंठावन से निन्यानवे, अंठानवे से निन्यानवे और अटल बिहारी वाजपेयी निन्यानवे से दो हज़ार चार तक। अब देखिए लास्ट बार तीसरी बार जब वो प्रधानमंत्री बने तब उन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया था। डॉक्टर मनमोहन सिंह चार से चौदह तक दस साल, नरेंद्र मोदी चौदह से अभी तक आप देख रहे हैं। सबसे लंबा कार्यकाल आप सभी जानते हैं कि सोलह वर्ष नौ महीने बारह दिन का रहा था। किनका? पंडित जवाहरलाल नेहरू का। प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री और प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये थे लाल बहादुर शास्त्री। लोकसभा लोकसभा का सामना न करने वाले प्रथम प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा हटाए जाने वाले प्रथम प्रधानमंत्री। पद ग्रहण करने के समय किसी भी सदन का सदस्य नहीं थे कौन? चौधरी चरण सिंह। सबसे छोटा कार्यकाल ये पता नहीं है, रहने दीजिएगा, इन्हें मत देखिएगा। सबसे छोटा कार्यकाल तेरह दिन का था अटल बिहारी वाजपेयी का, तेरह दिन का। पता नहीं क्या बीच में दे दिया, छोड़िए। तीन प्रधानमंत्रियों प्रधानमंत्रियों जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इन, श्रीमती इंदिरा गांधी की मृत्यु उनकी पदावधि के दौरान हो गई थी, ये भी याद रखिए। लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु 11 जनवरी 1966 को भारत से बाहर यानी कि ताशकंद में हुई थी। मोरारजी देसाई मोरारजी देसाई सबसे अधिक उम्र में और राजीव गांधी सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बने थे। गुलजारी लाल नंदा 27 मई 1964 से 9 जून उन्नीस सौ चौंसठ तक और 11 जनवरी 1966 से 24 जनवरी 1966 तक कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब थे। ठीक है, मंत्रिमंडल सचिवालय की अगर हम बात करें तो मंत्रिमंडल सचिवालय भारत सरकार के नियम 1961 के अंतर्गत प्रत्यक्ष तौर पर प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है। इसका प्रशासनिक प्रमुख कैबिनेट सचिव होता है। कैबिनेट सचिव सिविल सर्विसेज बोर्ड का प्रधान अध्यक्ष होता है और मंत्रिमंडल सचिवालय मंत्रिमंडल बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करता है व मंत्रिमंडल समितियों के लिए सचिवालय सहायता भी प्रदान करता है और यह विभिन्न मंत्रालयों के बीच समन्वय स्थापित करता है। मंत्रालयों को वित्तीय संसाधनों का आवंटन वित्त मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, ना कि मंत्रिमंडल सचिवालय के द्वारा। फिर आप देखेंगे संघीय संसद की बात कर लेते हैं। भारत की संसद राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा से मिलकर बनती है, जिसे आप लोग संसद कहते हैं ना। इसमें राष्ट्रपति भी शामिल होता है, राज्यसभा भी शामिल होती है, लोकसभा भी शामिल होती है। ये अनुच्छेद उन्यासी कहता है आपका। सबसे पहले बात करते हैं राज्यसभा की। तो आप सभी जानते हैं कि राज्यसभा को उच्च सदन कहते हैं, ठीक है। और राज्यसभा के सदस्यों की अधिक की अधिक से अधिक संख्या 250 हो सकती है। राज्यसभा की संरचना अनुच्छेद 80 में बताई गई है, ठीक है। राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम उम्र 30 साल होनी चाहिए। अगर आप लोग 30 साल के हैं तो आप लोग राज्यसभा के सदस्य बन सकते हैं। क्या बन सकते हैं? सदस्य बन सकते हैं, ठीक है। और वर्तमान में समय में आप देखें तो यह संख्या 245 रखी गई है राज्यसभा सदस्यों की। इसमें 12 तो आपके राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। ये ऐसे व्यक्ति होते हैं जो जिन्हें कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा या सहकारिता के क्षेत्र में विशेष अनुभव या ज्ञान हो। शेष 233 संघ की इकाइयों का प्रतिनिधित्व करते हैं। राज्यसभा एक स्थायी सदन है जो कभी भंग नहीं होती है और इसके सदस्यों का कार्यकाल छह साल का होता है। इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त होते रहते हैं, नए सदस्य आते रहते हैं। तो इसलिए आप देखिए स्थायी आपकी सदन है। ये तिरासी एक में बात की गई है। अभी वर्तमान में देखें तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा है इकतीस, महाराष्ट्र में उन, उन, उन्नीस, तमिलनाडु में अठारह, बिहार में सोलह, पश्चिम बंगाल में सोलह, कर्नाटक में बारह, आंध्र प्रदेश में ग्यारह, मध्य प्रदेश में ग्यारह, गुजरात में ग्यारह, उड़ीसा में दस, राजस्थान में दस, केरल में आपके नौ, पंजाब में सात, असम में सात, तेलंगाना में सात, झारखंड में छः, छत्तीसगढ़ में पाँच, हरियाणा में पाँच, हिमाचल प्रदेश में तीन, उत्तराखंड में तीन, नागालैंड में एक, मिजोरम में एक, मेघालय में एक, मणिपुर में एक, त्रिपुरा में एक, सिक्किम में एक, अरुणाचल प्रदेश में एक, गोवा में एक। और संघीय क्षेत्र में देखें तो जम्मू कश्मीर में चार और दिल्ली में तीन, और पुडुचेरी में एक, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिए। राज्यसभा के प्रथम उपसभापति की बात करें तो श्री एस बी कृष्णा कृष्णामूर्ति राव थे उपसभापति, ठीक है। राज्यसभा का सभापति उपसभापति की बात करें तो नवासी में इसकी बात की गई, आर्टिकल अनुच्छेद नवासी में। भारत को उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पद सभापति होता है। राज्यसभा यथाशीघ्र अपने किसी सदस्य को अपना उपसभापति चुनेगी। जब जब उपसभापति का पद रिक्त होता है तब तक राज्यसभा किसी अन्य सदस्य को अपना उपसभापति चुन लेती है। उपसभापति का पद रिक्त होना, पद त्याग करना और पद से हटाया जाना, ये अनुच्छेद नब्बे में बात की गई है। और उपराष्ट्रपति उपसभापति यदि राज्यसभा का सदस्य नहीं रहता है तो अपना पद रिक्त कर देता है वो, ठीक है। सभापति को संबोधित संबोधित करके त्यागपत्र द्वारा अपना पद त्याग सकता है। कौन? सभापति। कौन? उपसभापति, ठीक है। राज्यसभा के तत्कालीन सदस्य सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकता है, परंतु इस संकल्प को प्रस्तावित करने के आशय की सूचना उसे कम से कम चौदह दिन पहले देनी होगी। जब सभापति या उपसभापति के पद से हटाए जाने का संकल्प विचाराधीन हो तो वह पीठासीन नहीं होगा। अब आप अपने अपने बारे में कोई निर्णय थोड़ी कर पाएंगे कि मान लीजिए आप ही दोषी हैं और आप देखिए कि आपके यहाँ आप ही न्याय करने लगे, ये तो गलत है ना। ये बानवे में बात की गई है। मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है, ये आप लोगों को याद रखना चाहिए। राष्ट्र एक किसके प्रति होती है? लोकसभा के। अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार यदि राज्यसभा उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर यह घोषणा कर दे कि राज्य सूची में उल्लिखित कोई विषय राष्ट्रीय महत्व का है तो संसद उस विषय पर अस्थायी कानून का निर्माण कर सकती है। ऐसा प्रस्ताव एक वर्ष से अधिक प्रभावी नहीं रहता है, लेकिन यदि राज्यसभा चाहे तो हर बार इसे एक एक कर एक वर्ष के लिए बढ़ा सकता है। केवल राज्यसभा को राज्यसभा में उपस्थित और मतदान देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से अखिल भारतीय सेवा सेवाओं का सृजन करने का अधिकार है, ये अनुच्छेद तीन सौ बारह कहता है, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। धन विधेयक राज्यसभा में पुनः स्थापित नहीं किया जाएगा, ये अनुच्छेद एक सौ नौ एक कहता है। धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा को केवल सिफारिश करने का अधिकार होता है, जिसे मानने के लिए लोकसभा बाध्य भी नहीं होता है, और इसके लिए राज्यसभा को चौदह दिन का समय मिलता है। यदि इस समय में विधेयक वापस नहीं होता है तो पारित मान लिया जाएगा। राज्यसभा धन विधेयक को न अस्वीकार कर सकती है और न ही उसमें कोई संशोधन कर सकती है। तो ये भी आप लोगों को याद रखिएगा। मान लीजिए कोई प्रस्ताव है, पिताजी ने आपको दिया हुआ है कि इस पर भैया कुछ अपना सुझाव दीजिए, आप पारित कर दीजिए, आपका मन है कि इसे नहीं, इसमें कुछ सुधार होना चाहिए, अब आप वो सिफारिश पिताजी के पास भेजें या ना भेजें, अपने पास रखे रहने दें, तो एक तरह से वो पास मान लिया जाता है, आपके पास कोई शक्ति नहीं है, ये मान लिया जाता है। राज्यसभा सदस्य जो प्रधानमंत्री बने इंदिरा गांधी उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में, एच डी देवगौड़ा उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में, आई के गुजराल उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे में, डॉक्टर मनमोहन सिंह 2004 से 2014। मनमोहन सिंह लोकसभा के सदस्य नहीं थे, राज्यसभा के द्वारा प्रधानमंत्री बने थे। राष्ट्रपति वर्ष में कम से कम दो बार राज्यसभा का अधिवेशन आहूत करता है और राज्यसभा के, के एक सत्र की अंतिम बैठक और अगले सत्र की प्रथम बैठक के लिए नियत तिथि के बीच छह महीने से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। राज्यसभा का पहली बार गठन 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था। इसकी पहली बैठक 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी, ये भी याद रखिएगा। संसद भवन यह एक वृत्ताकार भवन है जिसका design architect sir Edwin sir Edwin Lutyens और सर हेवर्ट बेकर ने उन्नीस सौ बारह तेरह के में तैयार किया था। संसद भवन की नींव 12 फरवरी 1921 को रखी गई थी और संरचना की बाहरी परिधि 144 ग्रेनाइट पत्थरों के स्तंभ पर टिकी हुई है। ठीक है, और इसकी राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादरा नगर हवेली, दमन दीव और लक्षद्वीप का। ठीक है, अब लोकसभा आती है। लोकसभा की संरचना आप देखेंगे तो अनुच्छेद इक्यासी में देखने को मिल जाएगी। लोकसभा संसद का प्रथम या फिर निम्न सदन है जिसका सभापतित्व करने के लिए एक अध्यक्ष चुना जाता है। लोकसभा अपनी पहली बैठक के पश्चात यथाशीघ्र अपने दो सदस्यों को अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के रूप में चुनती है। अनुच्छेद तिरानवे में ये बात की गई है। अमेरिका अमेरिकी राष्ट्रपति जो भारतीय संसद में बोले हैं डी डी आई आइजनहोवर ये उन्नीस सौ उनसठ में, जिमी कार्टर ये उन्नीस सौ अठहत्तर में, बिल क्वाल्टन क्लिंटन ये सन 2000 में, बराक ओबामा सन 2010 में। अमेरिकी राष्ट्रपति जो भारत आए लेकिन संसद नहीं पहुंचे, रिचर्ड निक्सन उन्नीस सौ उनहत्तर, जॉर्ज डब्ल्यू बुश सन 2006 में। मूल संविधान में अगर आप देखें तो लोकसभा के सदस्यों की संख्या पचास पाँच सौ निश्चित की गई। अभी इसके सदस्यों की अधिकतम सदस्य संख्या दो सौ बावन हो गई है। इनमें से अधिकतम तीन सौ पाँच सौ तीस सदस्य राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से व अधिकतम बीस सदस्य संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित किए जा सकते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि 530 तो आपके राज्यों से आएंगे, यानी कि जनता आप सभी जानते हैं कि इन्हें डायरेक्ट चुनती है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोकसभा में चुनाव डालने जाते होंगे अपने लोकसभा सदस्य के लिए, और 20 आपके केंद्र शासित प्रदेशों से आते हैं, इनका चुनाव भी आप देखिए जनता के द्वारा होता है। ठीक है, और एवं राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय वर्ग के अधिकतम दो सदस्यों का मनोनयन कर सकता है। ये प्रावधान खत्म हो चुका है आंग्ल भारतीय। ठीक है, वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की संख्या की बात करें तो 543 देखने को मिलेगी, ना कि 545। इन सदस्यों में 524 आप देखेंगे सदस्य 28 राज्यों और 19 सदस्य के 8 केंद्र शासित प्रदेशों से देखने को मिलते हैं।
और ये आप जरूर याद रखिएगा, अनुच्छेद 331 में बात की गई। ये पता नहीं अभी भी आप देखिए लोकसभा की कई जगह मैंने देखा है कि एंग्लो इंडियन का प्रावधान अभी भी दिखा रहा है, लेकिन यह हटा दिया गया। नए परिसीमन के बाद लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित सीटें कितनी हैं? चौरासी। अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस आरक्षित की गई हैं अनुच्छेद 330 के तहत। सन 2001 में संसद द्वारा पारित चौरासीवें संविधान संशोधन विधेयक के अनुसार लोकसभा विधानसभाओं की सीटों की संख्या 2026 तक यथावत रखने का प्रावधान किया गया है। लोकसभा के सदस्यों का चुनाव गुप्त मतदान के द्वारा वयस्क मताधिकार अठारह वर्ष के आधार पर होता है। और 21वें संविधान संशोधन उन्नीस सौ उन्यासी के अनुसार भारत में अब 18 वर्ष की आयु प्राप्त व्यक्ति को वयस्क माना, माना जाएगा। यानी कि पहले आप देखिए कि अगर आपको वोटर के लिए 21 साल होनी चाहिए थी एज, लेकिन अब उसे घटाकर 18 कर दिया गया। और किस संविधान संशोधन द्वारा हुआ? इकसठवें, ये उन्नीस सौ नवासी की बात है। और एक बात और याद रखिए, अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, ठीक है। कितनी होनी चाहिए? 25 साल होनी चाहिए कम से कम, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। लोकसभा में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए राज्यवार जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 330 और 332 यही कहता है। यह प्रावधान प्रारंभ में 10 वर्ष के लिए निर्धारित था, किंतु इसे संविधान संशोधन द्वारा 10-10 वर्ष के लिए आगे बढ़ाया जाता है। और वर्तमान में 104वें संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद 334 में संशोधन करके लोकसभा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के आरक्षण और आंग्ल भारतीयों को मनोनयन करने संबंधी प्रावधान को 2030 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। क्या बढ़ा दिया गया है? बढ़ा दिया गया है। आंग्ल भारतीय का मुद्दा काफी चर्चा में रहा था, इसे हटाने की बात हो रही थी, इसे हटाया नहीं गया। यहाँ तो बता रहा है कि जो एक सौ चारवा, एक सौ चारवा जो हटा है, एक सौ चारवा जो संविधान संशोधन 2019 में हुआ, बढ़ा दिया गया है। इसके लिए क्या कर दिया गया है? बढ़ा दिया गया है। ये भी आप लोगों को, ये आप लोगों को जरूर, दो लोगों को मनोनयन होगा कई विधानसभा। तो देखिए एक और बता दूं, लोकसभा में अभी भी इन्हें 2030 तक रख लिया गया, लेकिन जो राज्यों में होता था ना उसे हटा दिया गया। देखिए क्या है कि एंग्लो इंडियन समुदाय की संख्या अब बेहद कम रह गई, तो एंग्लो इंडियन का तात्पर्य उन भारतीयों से था जो ब्रिटिश मूल के थे। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए।
और अगर इसमें आप देखें सबसे अधिक सबसे अधिक मतदाता वाला लोकसभा क्षेत्र बाहरी दिल्ली, मतदाता इसका तैंतीस लाख अड़सठ हजार तीन सौ निन्यानवे। सबसे कम मतदाता वाला लोकसभा क्षेत्र लक्षद्वीप है उनतालीस हजार। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र देखें तो लद्दाख है। ठीक है, एक ल, कितना एक लाख तिहत्तर हजार दो सौ छियासठ दशमलव सैंतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा लोकसभा क्षेत्र चांदनी चौक है दिल्ली में, दस दशमलव उनसठ किलो वर्ग किलोमीटर में है। तो ये भी याद रखिएगा। और सबसे ज़्यादा लोकसभा सदस्य देखिए अस्सी उत्तर प्रदेश में, इसलिए आप देखिए कि उत्तर प्रदेश पर सबकी नज़रें रहती हैं। लोकसभा में भी सबसे ज़्यादा है अस्सी है, राज्यसभा में इकतीस हैं, विधानसभा में चार सौ तीन है, विधान परिषद में सौ हैं। और राजनीति की दृष्टि से उत्तर प्रदेश को महत्वपूर्ण माना जाता है। और आप देखिए कि ऐसा माना जाता है कि उत्तर प्रदेश जिसने जीत लिया आधा रास्ता उसने सत्ता में आने का कवर कर लिया। और लखनऊ पर इसीलिए कहते हैं ना कि लखनऊ से होकर आपका दिल्ली की सत्ता की जो रास्ता है ना होकर जाता है। और अधिकतर प्रधानमंत्री आप देखिए उत्तर प्रदेश से ही निकल के आते हैं। वर्तमान प्रधानमंत्री साहब को देख लीजिए, महाराष्ट्र में अड़तालीस, पश्चिम बंगाल में बयालीस, बिहार में चालीस, तमिलनाडु में उनतालीस, मध्य प्रदेश में उनतीस, कर्नाटक में अट्ठाईस, गुजरात में छब्बीस, राजस्थान में पच्चीस, आंध्र प्रदेश में पच्चीस, उड़ीसा में इक्कीस, केरल में बीस, केरल में बीस, तेलंगाना में सत्रह, झारखंड में चौदह, असम में चौदह, पंजाब में आप देखेंगे कितने हैं तेरह, छत्तीसगढ़ में ग्यारह, हरियाणा में दस, उत्तराखंड में उत्तराखंड में कितने हैं बताइए कुछ, उत्तराखंड में पाँच, हिमाचल प्रदेश में चार, और आप देखेंगे कि आपका मेघालय में दो, अरुणाचल प्रदेश में दो, गोवा में दो, मणिपुर में दो, त्रिपुरा में दो, सिक्किम में एक, नागालैंड में एक, मिजोरम में एक, दिल्ली में सात, जम्मू कश्मीर में पाँच, लद्दाख में एक, पुदुचेरी में एक, चंडीगढ़ में एक, दादर नगर हवेली और दमन द्वीप में दो, अंडमान निकोबार में एक, लक्षद्वीप में एक। ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, इसे जरूर याद रखना चाहिए आप लोगों को। इससे क्या होगा कि आप लोगों को याद तो रहे। ठीक है, देखिए संसद, भारत की संसद और राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन आरक्षित सीटों को 104वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा 2019 द्वारा समाप्त कर दिया गया है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, अब ये समाप्त हो चुके हैं।
अब एंग्लो इंडियन की सिर्फ आबादी आप देखेंगे दो सौ छियानवे देखी गई है, और हालांकि यह संख्या भी विवादित है, इसीलिए बोल रहा हूँ। लोकसभा की सदस्यता के लिए अनिवार्य योग्यताओं की बात करें तो वह व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु 25 साल होनी चाहिए या इससे अधिक होनी चाहिए, भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार के अंतर्गत वह किसी पद पर ना हो, वह पागल या दिवालिया ना हो। लोकसभा का अधिकतम कार्यकाल पाँच साल का होता है। मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, ये पचहत्तर तीन में बात कही गई। प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा को समय से पूर्व भंग भी किया जा सकता है। ऐसा अब तक आठ बार हो गया, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्यासी, चौरासी, नवंबर उन्नीस सौ नवासी, मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे, दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे, अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे में। आपातकाल की घोषणा लागू होने पर विधि द्वारा संसद लोकसभा में कार्यकाल में वृद्धि कर सकती है, जो एक बार में एक वर्ष से अधिक नहीं होगा। आपातकाल की उद्घोषणा समाप्त हो जाने के पश्चात उसका विस्तार किसी भी दशा में छह महीने से अधिक नहीं होगा। उन्नीस सौ छिहत्तर में लोकसभा का कार्यकाल दो बार एक एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया था। और लोकसभा और राज्यसभा की अधिकतम राष्ट्रपति के द्वारा ही बुलावे और स्थगित किए जाते हैं। लोकसभा की दो बैठकों में आप देखिए छह वर्ष से अधिक, छह महीने से अधिक का अंतर भी नहीं होना चाहिए, तो ये भी बात की गई है, ये भी याद रखिए। जब तक संसद विधि द्वारा अन्यथा उपबंध ना करे तब तक संसद के प्रत्येक सदन का अधिवेशन गठित करने के लिए गणपूर्ति सदन की सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग होना चाहिए, ये अनुच्छेद सौ तीन कहता है। यदि सदन के अधिवेशन में किसी समय गणपूर्ति नहीं है तो सभापति या अध्यक्ष अथवा उस रूम में कार्य करने वाले व्यक्ति का यह कर्तव्य होगा कि वह सदन को स्थगित कर दे या अधिवेशन को तब तक के लिए निलंबित कर दे जब तक कि गणपूर्ति नहीं हो जाती है। ये अनुच्छेद एक सौ चार, एक सौ एक चार के लोकसभा की गणपूर्ति या कोरम कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग, यानी कि लोकसभा में आप देखेंगे कितना पचपन सदस्य होना चाहिए। संविधान के अनुच्छेद एक सौ आठ में संसद के संयुक्त अधिवेशन की बात की गई है। संयुक्त अधिवेशन को राष्ट्रपति के द्वारा तीन स्थितियों में बुलाया जा सकता है। इसकी अध्यक्षता देखिए रखिए लोकसभा अध्यक्ष करता है। विधेयक एक सदन से पारित होने के बाद दूसरे सदन में जाए और यदि दूसरे सदन द्वारा विधेयक अस्वीकार कर दिया जाए, विधेयक पर किसी जाने किए जाने वाले संशोधन के बारे में दो सदन अंतिम रूप से असहमत हो जाएं, दूसरे सदन को विधेयक प्राप्त होने की तारीख से उसके द्वारा विधेयक पारित किए बिना छह महीने से अधिक बीत गए हों, या सदनों की संयुक्त बैठक में अधिवेशन होने अधिवेशित होने के लिए आहूत करने के के अपने आशय की राष्ट्रपति की सूचना के पश्चात लोकसभा के विघटन के बीच हो जाने पर अनुच्छेद एक सौ आठ पाँच के अधीन संयुक्त बैठक हो सकेगी, उसमें विधेयक पारित हो सकेगा। और ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर आप लोग अनुच्छेद एक सौ आठ को पढ़ेंगे तो इसमें देखने को आपको मिलेगा क्या, कि अनुच्छेद 108 द्वारा निर्धारित संयुक्त बैठक की प्रक्रिया सामान्य विधायन तक ही सीमित है और धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक पारित करने के लिए संयुक्त बैठक नहीं हो सकती है। और संविधान संशोधन विधेयक दोनों सदनों में अलग-अलग पारित होना चाहिए और संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो द्वारा शासित होता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। राष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति और लोकसभा के अध्यक्ष से परामर्श करने के बाद दोनों सदनों में की संयुक्त बैठकों से संबंधित और उनमें परस्पर संचार से संबंधित प्रक्रिया के नियम बना सकेगा। ये अनुच्छेद 118 3 कहता है। और संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता आपके लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं और अनुच्छेद 118 4 इस बात को कहता है। संयुक्त बैठक से अध्यक्ष की अनुपस्थिति के दौरान सदन का जो उपाध्यक्ष होता है, यदि वह भी अनुपस्थित हो तो राज्यसभा का उपसभापति यदि वो भी अनुपस्थित हो तो आप देखिए एक ऐसा अन्य व्यक्ति पीठासीन होगा जो उस बैठक में उपस्थित सदस्यों द्वारा अवधारित किया जाए। और देखिए पहले भी बोल रहा हूं कि आप लोगों के मन में इस तरह के सवाल रहते हैं कि ये ना होगा तो ये कौन करेगा, अगर वो भी नहीं हुआ तो कौन करेगा, तो इन सबको याद रखिएगा। संयुक्त बैठक में कोई विधेयक निर्दिष्ट किया जाता है तो इस विधेयक को दोनों सदनों के उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों के साधारण बहुमत से पारित किया जाता है। ये अनुच्छेद 108 4 कहता है। संयुक्त बैठक की समस्त कार्यवाही लोकसभा की के प्रक्रिया के अनुसार होती है और संसद में लंबित विधेयक सदनों के सत्तावसान के कारण विपगत यानी कि समाप्त नहीं होता है। ये अनुच्छेद 107 3 कहता है। राज्यसभा में लंबित विधेयक जिसको जिसको लोकसभा ने पारित नहीं किया है, लोकसभा के विघटन पर विपगत नहीं होता है, क्योंकि आप देखें लोकसभा में पहुंचा ही नहीं है। ये अनुच्छेद 107 4 कहता है। कोई विधेयक जो लोकसभा में लंबित है या जो लोकसभा द्वारा पारित किया गया है और राज्यसभा में लंबित है, अनुच्छेद 108 के उपबंधों के अधीन रहते हुए लोकसभा के विघटन पर विपगत हो जाएगा। आप सोचिए कि लोकसभा ही खत्म हो जाए और तो आप समझ सकते हैं वो भी खत्म हो जाएगा। ये अनुच्छेद 107 5 कहता है। लोकसभा में एक दिन में तारांकित प्रश्नों की अधिकतम संख्या 20 होती है। कितनी? 20। धन विधेयक के संबंध में लोकसभा का निर्णय अंतिम होता है और इस संबंध में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था भी नहीं की गई है। संविधान संशोधन की में जो भी आपका उसमें संविधान संशोधन विधेयक होता है ना, उसमें भी संयुक्त बैठक की कोई बात नहीं की गई है। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और देखिए संविधान संशोधन में दोनों की सहमति बराबर शक्तियां होती है एक तरह से। अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही पूरा स्थापित किया जाता है और अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कम से कम 50 लोकसभा सदस्यों के समर्थन की जरूरत होती है, जबकि अविश्वास प्रस्ताव को पारित कराने के लिए लोकसभा के सदस्यों की बहुमत की जरूरत होती है। और ये यदि अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो सरकार को इस्तीफा देना पड़ता है। यानी कि कहने का मतलब है कि हमें अब भरोसा ही नहीं है, विश्वास ही नहीं है, तो आप देखिए वो सरकार गिर ही जाएगी जिसके पास बहुमत नहीं रहेगा।
ठीक है, भारत के संविधान में किसी अविश्वास प्रस्ताव का कोई उल्लेख नहीं है। किसमें? भारतीय संविधान में। लोकसभा के पदाधिकारियों की बात करें जैसे अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, तो संविधान का अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक को अध्यक्ष और एक का उपाध्यक्ष चुनेगी। प्रत्येक काम चुनाव के पश्चात जब लोकसभा की पहली बार आयोजन किया जाता है तो प्रोटेम स्पीकर के द्वारा नए निर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाई जाती है और प्रोटेम स्पीकर उस समय तक कार्य करता है जब तक कि नए अध्यक्ष उपाध्यक्ष का चयन नहीं कर लिया जाता है। अध्यक्ष उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अध्यक्ष अध्यक्ष को अपना त्याग पत्र दे सकता है। लोकसभा के अध्यक्ष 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 के रूप में शपथ नहीं लेता है, बल्कि सामान्य एक सदस्य के रूप में शपथ लेता है। चौदह दिन के पूर्व सूचना देकर लोकसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को पद से भी हटाया जा सकता है, क्योंकि आप देखते हैं इन्हीं के द्वारा चुनाव भी होता है इनका। लोकसभा के भंग होने की स्थिति में अध्यक्ष अपना पद अगली लोकसभा की पहली बैठक होने तक रिक्त नहीं करता है, तब तक वो लोकसभा अध्यक्ष के पद पर बना रहता है। लोकसभा में अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में अनुपस्थिति में राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए वरिष्ठ सदस्यों का पैनल में से कोई व्यक्ति पीठासीन होता है और इस पैनल में आमतौर पर छह सदस्य होते हैं। कितने? छह सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष के कार्य और अधिकार की बात करें तो इसका काम रहता है कि सदन के सदस्यों के प्रश्नों को स्वीकार करना, उन्हें नियमित करना व नियम के विरुद्ध घोषित करना। और दूसरा काम है किसी विषय वस्तु को ले, विषय को लेकर प्रस्तुत किए जाने वाले कार्य स्थगन प्रस्ताव अध्यक्ष की अनुमति से पेश किया जा सकता है। तीसरा कहता है कि वह विचाराधीन विधेयक पर बहस रुकवा सकता है। और चार कहता है कि संसद सदस्यों को भाषण देने की अनुमति देना और भाषणों का क्रम व समय निर्धारित करना भी इसी का काम है। विभिन्न विधेयक विधेयक प्रस्तावों पर मतदान करवाना और परिणाम घोषित करना और मतों की समानता की स्थिति में निर्णायक मत देने का अधिकार भी आप देखिए लोकसभा अध्यक्ष के पास है। मान लीजिए कि आप देखिए एक तरह से आप मानिए कि सौ सदस्य हैं टोटल मान लीजिए कि लोकसभा में, तो आप देखिए अगर पचास पचास उसके प्रस्ताव, कोई प्रस्ताव आया हुआ है उसके पक्ष में हो जाए, पचास उसके विपक्ष में हो जाए, तो लोकसभा सदस्य के पास ऐसा निर्णायक मत है कि वो या तो विपक्ष वाले में जा सकता है या पक्ष वाले में जा सकता है, उस प्रस्ताव को पास होना मान लिया जाएगा। ठीक है, संसद व राष्ट्रपति के मध्य होने वाला पत्र व्यवहार करना, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय भी आप देखेंगे लोकसभा अध्यक्ष करता है। यहाँ आप देखिए लोकसभा अध्यक्ष के अध्यक्ष पहली लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव वासुदेव मावलंकर, एम अनंत सैनम एंगर, ठीक है। दूसरी में आप देखेंगे एम अनंत सैनम एंगर थे, तीसरी में हुकुम सिंह थे, चौथी में नीलम संजीव रेड्डी और गुरुदयाल सिंह ढिल्लो आगे रहे। एक बात आप लोगों को याद रखना चाहिए कि सबसे पहले गणेश वासुदेव मावलंकर थे, पांचवी में गुरुदयाल सिंह ढिल्लो, बलिराम भगत हुए, छठी में नीलम संजीव रेड्डी, फिर उसके बाद आप देखेंगे के एस हेगड़े, सातवीं में बलराम जाखड़, आठवीं में बलराम जाखड़, नौवीं में रवि राय, दसवीं में शिवराज बी पाटिल और ग्यारहवीं में पी ए संगमा, पी ए संगमा, बारहवीं में आप देखेंगे तो जी ए जी एम सी बाल योगी, तेरहवीं में जी एम सी बाल योगी, इसी में आप देखेंगे मनोहर गजानंद जोशी भी हुए। पंद्रहवीं में आप, चौदहवीं में आप देखिए सोमनाथ चटर्जी और पंद्रहवीं में मीरा कुमार, सोलहवीं में सुमित्रा महाजन और सत्रहवीं में ओम बिरला। अभी वर्तमान में आप सभी जानते हैं कि ओम बिरला साहब है हमारे, ठीक है। अध्यक्ष की अगर लोकसभा अध्यक्ष के काम में ये भी शामिल है कि अध्यक्ष द्वारा धन विधेयक के रूप में प्रमाणित विधेयक की प्रकृति के प्रश्न पर न्यायालय में या किसी सदन या में या राष्ट्रपति द्वारा विचार नहीं किया जाएगा। यदि उसकी आज्ञा से कोई विधेयक गजट में प्रकाशित हो जाता है तो उसे पेश करने के लिए किसी प्रस्ताव की आवश्यकता नहीं होती है। लोकसभा में विपक्ष के नेता को राजकोष के से वेतन प्राप्त होता है व उसे कैबिनेट स्तर के मंत्री के समान समस्त सुविधाएं भी प्राप्त होती है। और आप सभी जानते हैं कि विपक्ष का हाल है, विपक्ष का न्यूनतम कम से कम आप देखिए पचपन सांसद होने चाहिए किसके पास, विपक्ष का नेता बनने के लिए, लेकिन किसी के पास नहीं है पचपन। तो आप देख रहे हैं ना तो सोलहवीं में ना ही सत्रहवीं में कोई विपक्ष का नेता नहीं है। प्रथम लोकसभा का कार्यकाल सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन से चार अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक चला था। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर, उपाध्यक्ष थे अनंत सैनम, ठीक है। और संसद और संसद सदस्यों से संबंधित कुछ विशेष बातें हैं। सभापति या उप अध्यक्ष या उस रूप में कार्य करने वाला व्यक्ति प्रथमता मत नहीं देगा, किंतु मत बराबर होने की दशा में उनका निर्णायक मत हो, मत होगा, वह उसका प्रयोग करेगा। आप देखिए राज्यसभा में ले लीजिए या लोकसभा में, ये अनुच्छेद एक सौ एक कहता है, ठीक है। संसद के किसी सदन की सदस्यता में कोई रिक्ति होने पर भी उस सदन की कार्य करने की शक्ति होगी, और यदि बाद में यह पता चलता है कि कोई व्यक्ति जो ऐसा करने के हकदार नहीं था कार्यवाहियों में उपस्थित रहा तो उससे मत दिया है, अन्यथा भाग लिया है, तो भी संसद की कार्यवाही विधिमान होगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सौ दो कहता है। फिर आप देखेंगे संसद में स्थगन प्रस्ताव संसद का कोई भी सदस्य रख सकता है, लेकिन इसके लिए अध्यक्ष की अनुमति आवश्यक होती है। बिना अध्यक्ष की अनुमति के स्थगन प्रस्ताव नहीं रखा जाता है। और स्थगन प्रस्ताव लाने का मुख्य उद्देश्य सार्वजनिक महत्व के निश्चित अत्यावश्यक मुद्दे पर बहस करना होता है। सामान्यतः स्थगन प्रस्ताव को शाम के चार बजे ही लाया जाता है। किसी संसद सदस्य की योग्यता अथवा अयोग्यता से संबंधित प्रश्न का अंतिम विनिश्चित चुनाव आयोग की सलाह से राष्ट्रपति करता है।
एक समय एक व्यक्ति केवल एक ही सदन का सदस्य रह सकता है। ऐसा नहीं है कि आप देखते होंगे कि कई नेता होते हैं जो विधानसभा का चुनाव जीत जाते हैं और लोकसभा का चुनाव जीत जाते हैं, तो उन्हें में या तो लोकसभा या राज्यसभा में से, लोकसभा या विधानसभा में से एक सीट खाली करनी पड़ती है। ठीक है, यदि कोई सदस्य सदन की अनुमति के बिना साठ दिनों की अवधि से अधिक समय के लिए सदन के सभी अधिवेशनों से अनुपस्थित रहता है तो सदन उसकी सदस्यता समाप्त कर सकता है। ये अनुच्छेद एक सौ चार, एक सौ एक चार में आपको ये बात कही गई है। संसद सदस्यों को संसद की बैठकों के पूर्व या बाद के 40 दिन की अवधि के दौरान गिरफ्तार नहीं, नहीं किया जा सकता है। अब आप देखिए, ऐसा माना जाता है कि बैठक चल रही थी, उस समय वो क्षेत्र में नहीं जा पाया, अपने क्षेत्र जो भी उसका संसदीय क्षेत्र था जहां से चुनाव लड़ा है वो, तो आप देखिए कि वो एक तरह से उस क्षेत्र में घूमे फिरे, इसी के लिए एक तरह से ये सुरक्षा उसे दी गई है। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, ये गिरफ्तारी सिर्फ केवल सिविल मामलों में है, आपराधिक मामलों और यानी कि निवारक निरोध की विधि के अधीन गिरफ्तारी से छूट नहीं है। अब मान लीजिए कि कहा जाए कि किसी संसद सदस्य को अगर वो किसी की हत्या कर दे तब भी गिरफ्तार नहीं होगा, तब वो गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ठीक है, भूतपूर्व सदस्य संसद सदस्यों के लिए पेंशन व्यवस्था उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर से लागू की गई, तो उन्नीस सौ छिहत्तर से लागू की गई थी, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। यदि कोई संसद सदस्य अपने पद से संबंधित शपथ लिए बिना संसद की कार्यवाही में भाग लेता है और मतदान करता है तो उसके द्वारा मतदान करने से संसद की कार्यवाही पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तथा जितने दिन वह मतदान करता है या फिर कार्यवाही में भाग लेता है तो प्रतिदिन के हिसाब से उसे पाँच सौ दंड स्वरूप देने होंगे। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। आगे कुछ पॉइंट है, इन्हें भी नोट कर लीजिए। न्यायालय द्वारा अपराधी घोषित किए गए व्यक्ति को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार देने का निर्णय संसद द्वारा किया जा गया है और संसद के द्वारा पारित जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ तीन के तहत यह उल्लेख किया गया है कि यदि किसी जनप्रतिनिधि को दो वर्ष या उससे अधिक की सजा सुनाई जाती है तो उसकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी और वह अगले छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकेगा। और संसद में कार्य हिंदी में या अंग्रेजी में अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस के अधीन रहते हुए किया जाएगा, परंतु राज्यसभा का सभापति या लोकसभा का अध्यक्ष या उस रूप में जो कार्य करने वाला व्यक्ति हो, किसी सदस्य को जो हिंदी में या अंग्रेजी में अपनी पर्याप्त अभिव्यक्ति नहीं कर सकता, अपनी मातृभाषा में सदन को संबोधित करने की अनुज्ञा दे सकेगा। ये अनुच्छेद एक सौ बीस एक कहता है। फिर आप देखा होगा भारत का महान्यायवादी, डायरेक्ट ही ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि भारत का महान्यायवादी किस संविधान में ये व्यवस्था की गई है, तो अनुच्छेद एक, अनुच्छेद छिहत्तर में।
महान्यायवादी सर्वप्रथम भारत सरकार का विधि अधिकारी होता है और भारत की महान्यायवादी, भारत का महान्यायवादी ना तो संसद का सदस्य होता है न ही मंत्रिमंडल का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन में या उनकी समितियों में बोल सकता है, किंतु उसे मत देने का अधिकार नहीं होता है। एक अठासी कहता है, अनुच्छेद अठासी कहता है, क्योंकि आप देखिए वो सदस्य नहीं होता है तो कहाँ से मत दे पाएगा। ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति साहब कहते हैं उसके, और वह उसके प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है, यानी कि जब तक राष्ट्रपति साहब चाहें तब तक ये पद पर बने रहते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और महान्यायवादी बनने के लिए वही अर्हताएं होनी चाहिए जो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए होती हैं, योग्यताएं एक तरह से। महान्यायवादी को भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है। महान्यायवादी को सहायता देने के लिए एक सॉलिसिटर, सॉलिसिटर जनरल और दो अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति भी की जाती है। राज्य का महाधिवक्ता आप लोगों ने सुना होगा, आप सभी जानते हैं कि देखिए जिस तरह से केंद्र में आप देखते हैं प्रधानमंत्री का पद, उसी तरह राज्य में मुख्यमंत्री का पद, जिस तरह से केंद्र में आप देखते होंगे राष्ट्रपति का पद, उसी तरह से आप देखिए कि राज्यपाल का पद, तो महान्यायवादी भी तो होगा, तो राज्यों में महाधिवक्ता हो जाता है। अनुच्छेद 165 आप लोग जब पढ़ेंगे तो राज्य के महाधिवक्ता की व्यवस्था की गई है। वह राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है और महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा होती है और राज्यपाल वैसे व्यक्ति को महाधिवक्ता नियुक्त करता है जिसमें उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की योग्यता हो, वह अपने पद पर राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पर बना रहता है। और महाधिवक्ता के कार्य की बात करें तो राज्य सरकार को विधि संबंधी ऐसे विषयों पर सलाह दे जो राष्ट्रपति द्वारा सौंपे गए हैं और विधिक स्वरूप से ऐसे अन्य कर्तव्यों का पालन करे जो राज्यपाल द्वारा सौंपे गए हों। अन्य कार्य संबंधी कर्तव्यों के तहत उसे राज्य के किसी न्यायालय के समक्ष सुनवाई का अधिकार है। इसके अतिरिक्त उसे विधानमंडल के विधानमंडल के दोनों सदनों या संबंधित समिति अथवा उस सभा में जहां के लिए वह अधिकृत है बिना मताधिकार बोलने व भाग लेने का अधिकार होता है। और महाधिवक्ता को भी सभी विशेष अधिकार भत्ते मिलते हैं जो विधानमंडल के किसी सदस्य को मिलते हैं, लेकिन विधानमंडल का किसी भी सदस्य का सदन का सदस्य नहीं रहता है। ठीक है, फिर एक आप लोगों ने सुना होगा भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, और अब बता दूं आपको कि इससे आप देखिए कई परीक्षाओं में बार-बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अनुच्छेद 148 में आप देखेंगे भारत का जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक है ना, इसकी व्यवस्था की गई है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति साहब करते हैं, किंतु उस पद से संसद के दोनों सदनों के समावेशन पर ही हटाया जा सकेगा जिसका आधार साबित कदाचार या असमर्थता होगा, यानी इसे हटाने की प्रक्रिया उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समान ही रहती है। और इस पदावधि पर ग्रहण करने की तिथि से छह वर्ष होगी, लेकिन यदि इससे पूर्व पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त कर लेता है तो उसे अवकाश दे दिया जाता है। एक तरह से समझिए सीधी बात, मान लीजिए कि कोई व्यक्ति, आप सोचिए इकसठ बासठ साल की उम्र में आप देखिए कि वो भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक बनता है, उसकी नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति साहब के द्वारा। और आप सोचिए कि वो छह साल उसका कार्य कार्यकाल रहता है। अगर छह साल के पहले ही आप देखिए कि उसकी उम्र पैंसठ वर्ष हो जाती है तो वो पद से हट जाएगा, ठीक है। और मान लीजिए कि उसने अगर चालीस साल का है तो वो छह साल रह सकता है, छियालीस साल हो जाएगा, तब वो छह साल पूरा कार्यकाल करके हटेगा, ठीक है, जो भी पहलू हो। यह सेवानिवृत्त के पश्चात भारत सरकार के अधीन कोई पद धारण नहीं कर सकता है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षक होता है। भारत तथा प्रत्येक राज्य एवं प्रत्येक संघ राज्य क्षेत्र की संचित निधि से किए गए सभी व्यय विधि के विधि अधीन ही हुए, यह इस बात की संपरीक्षा करता है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति या राज्यपाल के निवेदन पर किसी अन्य प्राधिकरण की लेखाओं को की लेखाओं की भी लेखा परीक्षा करता है, जैसे स्थानीय निकायों का की लेखा परीक्षा। नियंत्रक एवं एवं महालेखा परीक्षक केंद्र सरकार के लेखाओं से संबंधित प्रतिवेदनों को राष्ट्रपति को देता है, जिसे वह संसद के प्रत्येक सदन के पटल पर रखते हैं। यह अनुच्छेद एक सौ इक्यावन एक कहता है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक किसी राज्य के लेखाओं से संबंधित प्रतिवेदनों को उस राज्य के राज्यपाल को देता है, जिसे वह उस राज्य के विधानमंडल के पटल पर रखते हैं। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राष्ट्रपति को तीन लेखा परीक्षा प्रतिवेदन प्रस्तुत करता है। विनियोग लेखाओं पर लेखा परीक्षक रिपोर्ट, वित्त लेखाओं पर लोक लोक परीक्षा रिपोर्ट और सरकारी उपक्रम पर लेखा परीक्षा रिपोर्ट। और राष्ट्रपति इन रिपोर्टों को संसद के दोनों सदनों की सभा पटल पर रखता है। इसके उपरांत आप देखेंगे लोक लेखा समिति इसकी जांच करती है और इसके निष्कर्षों से संसद की संसद को अवगत भी कराती है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक संसद की लोक लेखा समिति के गाइड, मित्र एवं मार्गदर्शक के रूप में काम करता है। तो ये नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की कहानी खत्म हो जाती है। भारत की संचित निधि भी आप लोगों ने सुना होगी। अनुच्छेद दो सौ छियासठ एक के तहत आप लोग इसे पढ़ते हैं। भारत सरकार को प्राप्त सभी राजस्व, जैसे आयकर हो गया, निगम कर हो गया, सीमा शुल्क हो गया, उत्पादन शुल्क हो गया, ट्रेजरी बिल हो गया, जो ट्रेजरी बिल जारी करके जो लिया जाता है ऋण, आंतरिक और बाह्य ऋण हो गया, दिए गए ऋण की अदायगी से प्राप्त राशि हो गई, की एक निधि है जिसे भारत की संचित निधि कहते हैं। इन सब के जरिए आप देखिए जो पैसा आता है ना, इसी में डाला जाता है। संचित निधि से धनराशि संसद द्वारा विनियोग विधेयक पारित किए जाने के पश्चात ही निकाली या व्यय की जा सकती है, अन्यथा नहीं। ये अनुच्छेद आपका एक सौ चौदह तीन कहता है। अतः विनियोग विधेयक को हर सा हर हालत में नए वित्तीय वर्ष के प्रारंभ एक अप्रैल से पहले पारित करा लेती है। किंतु कभी-कभी ऐसी परिस्थिति भी आ जाती है जब बजट प्रक्रिया एक अप्रैल से पहले संपन्न नहीं हो पाती, तो इसके लिए जब तक बजट प्रक्रिया पार पूरी नहीं हो जाती उस दौरान व्यय के लिए लेखानुदान पारित पारित कर धन की व्यवस्था की जाती है। यानी लेखानुदान सरकार के व्यय पक्ष से संबंधित होता है, जो बजट प्रक्रिया पूरी ना होने के चलते व्यय की व्यवस्था करने के लिए पारित किया जाता है। लेखानुदान का प्रावधान स्थायी और अस्थायी दोनों प्रकार की सरकारों द्वारा के द्वारा किया जाता सकता है। ठीक है, चुनावी वर्ष में आप देखते हैं कि लोकसभा के विघटन से पहले और नई सरकार के गठन तक वित्तीय वर्ष का के एक भाग के लिए व्यवस्था व्यय की व्यवस्था के लिए अंतरिम बजट का प्रावधान किया गया है। आप सभी लोग सुनते भी रहते होंगे कि अंतरिम बजट पेश किया जा रहा है, फिर पूरा बजट पेश किया जाएगा जब सरकार बन जाएगी। लेखानुदान और अंतरिम बजट के बीच यह अंतर है कि लेखानुदान पारित करने का कारण व्यय के लिए धन की व्यवस्था करना होता है, जबकि अंतरिम बजट में व्यय और प्राप्तियां दोनों का विवरण होता है। अंतरिम बजट सामान्य बजट से इस रूप में अलग होता है कि उसे चुनावी वर्ष में नई सरकार के गठन तक की अवधि के लिए अवधि के लिए किया जाता है और आगे नई सरकार अपने हिसाब से बजट प्रस्तुत करती है। तो अंतरिम बजट की कहानी खत्म हो जाती है। क्या हो जाती है? खत्म हो जाती है। भारत की संचित निधि पर भारित व्यय निम्न है, जैसे राष्ट्रपति का व्यय हो गया, भत्ता हो गया, अन्य व्यय हो गए, राज्यसभा राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, लोकसभा अध्यक्ष, उपाध्यक्ष के वेतन भत्ते हो गए, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ता और पेंशन हो गई, उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं इनकी पेंशन, भारत के निंदक महालेखा परीक्षक के वेतन भत्ता पेंशन, ऐसा ऋण भार जिनका दायित्व भारत सरकार पे हो, भारत सरकार पर किसी न्यायालय द्वारा दी गई डिक्की या पंचाट, कोई अन्य व्यय जो संविधान द्वारा या संसद निधि द्वारा इस प्रकार भारित व्यय हो, ये सभी आपके संचित निधि में से होते हैं। ठीक है, भारत के लोक वित्त पर संसदीय नियंत्रण की विधियां, इसमें सबसे पहले आप देखेंगे संसद के सम्मुख वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रस्तुत किया जाना। लोक वित्त पर नियंत्रण रखने के लिए अनुच्छेद 112 में प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति प्रत्येक वित्तीय वर्ष के संदर्भ में संसद के दोनों सदनों के समक्ष वार्षिक वित्तीय विवरण प्रस्तुत करवाएगा, यानी कि बजट। लेकिन आप सभी जानते हैं कि हमारे संविधान में बजट शब्द की बात नहीं की गई, ये वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है। अनुच्छेद बारह आप एक सौ बारह आप लोग पढ़ेंगे तो फिर आप देखेंगे दूसरी तरह तरीका यह है कि विनियोजन विधेयक के पारित होने के बाद ही भारत की संचित निधि से मुद्रा निकाल पाना। भारत की संचित निधि से राशि तभी निकाली जा सकती है जब इसके लिए विनियोग विधेयक को पारित करा लिया जाए। एक आप देखते हैं अनुपूरक अनुदानों या लेखानुदानों का प्रावधान। अनुपूरक अनुदानों एवं लेखानुदानों के माध्यम से भी लोक वित्त पर प्रभावी नियंत्रण रखा जाता है। अनुपूरक अनुदान की मांग को उस समय सरकार के द्वारा लोकसभा में लाया जाता है जब कभी वित्तीय वर्ष की समाप्ति से पहले सरकार को यह अनुभव होता है कि पहले स्वीकृत किया गया अनुदान उस प्रयोजन के लिए अपर्याप्त है, यानी कि कम पड़ने वाला है।
और इसी प्रकार जब एक अप्रैल से पूर्व सरकार विनियोग विधेयक पारित नहीं करा पाती है तो सरकार लेखानुदान के माध्यम से तब तक के खर्च का प्रबंध करती है जब तक कि पुनः विनियोग विधेयक ना पारित करा लिया जाए। और ऐसा सामान्यतः चुनावी वर्ष या लोकसभा के विघटन होने की स्थिति में होता है। संसद में वित्त विधेयक का प्रस्तुत किया जाना, संसद में वित्त विधेयक के द्वारा भी लोक वित्त पर नियंत्रण रखा जाता है। वित्त विधेयक को बजट सत्र में विनियोग विधेयक के साथ पारित किया जाता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। भारत की अब पढ़ेंगे भारत की आकस्मिकता निधि के बारे में भी आपने सुना होगा। अनुच्छेद आप लोग, अगर आप लोग अनुच्छेद दो सौ सड़सठ उठा के देखें ना तो इसमें आपको जरूर देखने को मिलेगा। संविधान का अनुच्छेद दो सौ सड़सठ संसद और राज्य विधानमंडल को यथास्थिति भारत या राज्य की आकस्मिकता निधि सर्जित करने की शक्ति देता है। यह निधि भारत की आकस्मिकता अधिनियम 1950 के द्वारा गठित की गई और यह निधि कार्यपालिका के अधीन, कार्यपालिका के व्यवधानाधीन है। और जब तक कि विधानमंडल अनुपूरक और अतिरिक्त या अधिक अनुदान द्वारा ऐसे व्यय को प्राधिकृत नहीं करता है तब तक यह तब तक समय पर समय पर अनपेक्षित व्यय करने के प्रयोजन के लिए कार्यपालिका इस निधियों से अग्रिम धन दे सकती है और इस निधि में कितनी रकम हो यह सुनिश्चित समुचित विधानमंडल विनियमित करेगा। संविधान में संशोधन की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। संविधान में संशोधन की, इसमें संशोधन की तीन विधियों को बनाया गया है, अपनाया गया है। एक तो साधारण विधि द्वारा, संसद के साधारण बहुमत द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने पर कानून बन जाता है और इसके अंतर्गत राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति मिलने पर निम्न संशोधन किए जा सकते हैं। नए राज्यों का निर्माण, राज्य क्षेत्रों, सीमा और नाम में परिवर्तन, संविधान की नागरिकता संबंधी अनुचित क्षेत्रों और जनजातियों की प्रशासन संबंधी तथा केंद्र द्वारा प्रशासित क्षेत्रों की प्रशासन संबंधी व्यवस्थाएं। ठीक है, तो ये आप लोग साधारण विधि द्वारा देखेंगे। संशोधन भी संविधान में करना होता है। विशेष बहुमत द्वारा, यदि संसद के प्रत्येक सदन द्वारा कुल सदस्यों का बहुमत तथा उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों के दो तिहाई मतों से विधेयक पारित हो जाए तो राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलते ही वह संशोधन संविधान का अंग बन जाता है। न्यायपालिका राज्य के अधिकारों तथा शक्तियों जैसे कुछ विशिष्ट बातों को छोड़कर संविधान की अन्य सभी व्यवस्थाएं इसी प्रक्रिया के द्वारा संशोधन की जाती हैं। फिर आप देखेंगे संसद के विशेष बहुमत व राज्य विधान मंडलों की स्वीकृति से तो संविधान के कुछ अनुच्छेदों में संशोधन के लिए विधेयक को संसद के दोनों सदनों के विशेष बहुमत और राज्यों के कुल विधानमंडलों में से आधे द्वारा स्वीकृति प्रदान की जाती है और इस तरह से संविधान संशोधन करना बड़ा कठिन होता है। ठीक है, इसके द्वारा किए जाने में वाले संशोधन इस तरह है। राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुच्छेद चौवन में जो दिया गया, राष्ट्रपति निर्वाचन की कार्यपद्धति अनुच्छेद पचपन में जो दी गई, संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, राज्यों की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार, केंद्र शासित क्षेत्रों के लिए उच्चतम न्यायालय, माफ करिए उच्च न्यायालय, संघीय न्यायपालिका, राज्यों के लिए उच्च न्यायालय, संघ एवं राज्यों में विधायी संबंध, सातवीं अनुसूची का कोई विषय, संसद में राज्य का प्रतिनिधित्व, संविधान संशोधन की प्रक्रिया से संबंधित उपबंध, इन सबको इन सब में आप देखिए संशोधन करना बड़ा मुश्किल काम होता है। आप देखिए कि दोनों सदनों के विशेष बहुमत की जरूरत होती है और राज्यों के कुल विधानमंडलों में से आधे द्वारा स्वीकृति प्राप्त होनी चाहिए। संविधान संशोधन विधेयक को किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। क्या किया जा सकता है? पेश किया जा सकता है। अब आता है आपका न्यायपालिका, और न्यायपालिका ना हो तो आप देखिए कि आपके अधिकारों का क्या महत्व रह जाएगा। आप किसी के पास नहीं जा पाएंगे कि आपके साथ गलत हो रहा है। समस्त न्यायालयों की को सामूहिक रूप से न्यायपालिका कहते हैं। न्यायालयों में शक्ति विभाजन नहीं होता है। भारतीय न्याय प्रणाली में छोटे छोटे न्यायालयों के ऊपर प्रत्येक जिले का जिला न्यायालय होता है, उनके ऊपर राज्यों के उच्च न्यायालय होते हैं। सबसे ऊपर आप लोग सर्वोच्च न्यायालय देखते हैं। सर्वोच्च न्यायालय की बात करें तो आप लोग भारत की न्यायिक व्यवस्था एकहरी और एकीकृत है, जिसकी सर्वोच्च शिखर पर भारत का संविधान सर्वोच्च न्यायालय है। सर्वोच्च न्यायालय आप सभी जानते हैं दिल्ली में है। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना, गठन, अधिकारिता, शक्तियों के विनिमय से संबंधित विधि निर्माण की शक्ति भारतीय संसद को प्राप्त है। सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान आप देखेंगे अनुच्छेद 124 में दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीशों की संख्या संशोधन 2019 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश हैं अभी वर्तमान में। एक तो आपका मुख्य न्यायाधीश हो गया, 33 अन्य न्यायाधीश हैं, इन्हें भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ नीचे कुछ पॉइंट है। सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित कुल 8 न्यायाधीशों की व्यवस्था संविधान में मूलतः की गई थी। जब संविधान लागू हुआ था, सुप्रीम कोर्ट आप देखिए आया हुआ था, उस समय आप देखेंगे 8 टोटल न्यायाधीश थे। एक तो आपका मुख्य था और 7 अन्य न्यायाधीश थे। बाद में काम के बढ़ते दब, दबाव को देखते हुए उन्नीस सौ छप्पन में सर्वोच्च न्यायालय अधिनियम में संशोधन कर न्यायाधीशों की संख्या 11 कर दी गई थी। फिर आप देखेंगे 1960 में यह संख्या पुनः बढ़ाकर 14 कर दी गई थी। 1978 में इसे 18 कर दिया गया था। 1986 में 26 कर दिया गया था। 2009 में इसे 31 कर दिया था और 2019 में आप देखिए इसे 34 कर दिया गया। ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की अगर बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के समस्त न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होता है। किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा होता है।
और मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करते समय वह इसी न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों से परामर्श कर सकता है, उनकी सलाह ले सकता है, परंतु अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति सदैव मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से करता है। जो अन्य न्यायाधीश आप लोग देखते हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। वह चाहे तो सर्वोच्च न्यायालय एवं राज्य के उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश से भी परामर्श कर सकता है। अनुच्छेद 124 दो पढ़ेंगे ना, उसमें ये बात कही गई है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए न्यूनतम आयु निर्धारित नहीं की गई है। एक बार नियुक्ति होने के बाद इनके अवकाश ग्रहण करने की आयु सीमा पैंसठ साल रखी गई है। क्या पैंसठ साल रखी गई है, ठीक है। और आप देखेंगे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद और गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति साहब दिलाते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए योग्यताएं की बात करें, करें तो वह भारत का नागरिक हो, वह किसी उच्च न्यायालय अथवा दो या दो से अधिक न्यायालयों में लगातार कम से कम पाँच वर्ष तक न्यायाधीश के रूप में काम किया हो, हो उसने, या किसी उच्च न्यायालय या न्यायाधीशों में लगातार दस वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो, या राष्ट्रपति की दृष्टि से कानून का उच्च कोटि का ज्ञाता हो। अगर आप देखिए कि यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, अगर राष्ट्रपति साहब समझ लें कि कोई भी व्यक्ति उसकी निगाहों में उच्च कोटि का ज्ञाता है कानून का, तो उसे भी राष्ट्रपति उसे भी मुख्य न्यायाधीश बनाया जा सकता है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनाए जा सकते हैं। न्यायाधीशों के वेतन व भत्ते अनुच्छेद 125 में ये व्यवस्था की गई। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हजार प्रति माह और अन्य न्यायाधीशों को दो लाख पचास हजार रुपये हर महीने वेतन मिलता है। इसके अलावा उन्हें निःशुल्क आवास मिलता है, अन्य सुविधाएं जैसे चिकित्सा, कार, टेलीफोन आदि भी मिलते हैं। और न्यायाधीशों का वेतन उस, उसे मिलने वाली अन्य सुविधाएं उसके कार्यकाल में कम नहीं किया जा सकता है। सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश अन्य न्यायाधीशों का पेंशन उनके अंतिम माह के वेतन का पचास परसेंट निर्धारित किया गया है। पद विमुक्ति की बात करें तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की पद विमुक्ति के लिए संसद के दोनों सदनों में एक प्रस्ताव पारित करते हैं, जिसे प्रार्थना कहते हैं, जिसमें वह किसी न्यायाधीश को सिद्ध भ्रष्टाचार अथवा असमर्थता के कारण पद से हटाया जाए चाहते हैं। यह प्रस्ताव दोनों सदनों में कुल सदस्य संख्या के स्पष्ट बहुमत से पारित होना चाहिए और साथ ही यह भी आवश्यक है कि प्रस्ताव पर मतदान के समय जितने सदस्य उपस्थित हैं वे मतदान में भाग लेते हैं, उनका दो तिहाई बहुमत उस प्रस्ताव का समर्थन करे। और जब इस प्रस्ताव प्रकार पास हुआ प्रस्ताव संसद राष्ट्रपति के पास प्रार्थना समावेदन के रूप में भेजती है, तभी वह आदेश जारी करके संबद्ध न्यायाधीश को हटा सकता है। पद विमुक्ति प्रस्ताव सौ सदस्यों लोकसभा के मामले में और पचास सदस्य अगर राज्यसभा के मामले में द्वारा हस्ताक्षर करने के बाद अध्यक्ष सभापति को दिया जाना चाहिए।
सबसे अधिक समय तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले न्यायाधीश यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ ये 22 फरवरी 1978 से 11 जुलाई 1985 तक छब्बीस सौ छियानवे दिन थे। सबसे कम समय तक मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहने वाले न्यायाधीश कमल नारायण सिंह थे। ये 25 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 12 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक 17 दिन रहे थे। ठीक है, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोक हित मुकदमा पीआईएल डाला गया तब भारत के मुख्य न्यायाधीश पी एन भगवती थे। देखिए, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा पीआईएल लाया गया उस समय भारत के मुख्य न्यायमूर्ति पी एन भगवती थे। ये पूछ लेता है कि जब पीआईएल लाया गया था उस समय भारत के मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? पी एन भगवती थे। और देखिए पीआईएल का मतलब ये है कि आ, आप देखिए जो एक तरह से आप सोचिए कि समस्या में है, जो एक तरह से जिसका पर अत्याचार हो रहा है, वो ना जाकर कोई भी व्यक्ति उसकी तरफ से उसका पक्षकार बन के पीआईएल दाखिल कर सकता है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अवकाश प्राप्त करने के बाद भारत में किसी भी न्यायालय या किसी भी अधिकारी के सामने वकालत नहीं कर सकते हैं। मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति लेकर दिल्ली के अतिरिक्त अन्य किसी स्थान पर सर्वोच्च न्यायालय की बैठक में बुला सकता है। अब तक हैदराबाद और श्रीनगर में इसका इस तरह की बैठकें आयोजित की जा चुकी है। कहाँ? हैदराबाद और श्रीनगर में। अब बात आती है सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार, ये भी देख लीजिए, ये भी जरूरी है। तो आप देखेंगे कि इसका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार यह निम्न मामलों में है। भारत संघ तथा एक या एक से अधिक राज्यों के मध्य उत्पन्न विवादों में। दूसरा है भारत संघ तथा कोई एक राज्य या उसके रा, अनेक राज्यों और एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवादों में। दो या दो से अधिक राज्यों के बीच ऐसे विवादों में जिनमें उनकी वैधानिक अधिकारों का प्रश्न निहित हो। ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है किसका? सर्वोच्च न्यायालय का। इसी में शामिल है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय उसी विवाद को निर्णय के लिए स्वीकार करेगा जिसमें किसी तथ्य या विधि का प्रश्न शामिल हो। एक इसका अपीलीय क्षेत्राधिकार है। देश का सबसे बड़ा अपीलीय न्यायाधिकरण न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय है। इसे भारत के सभी उच्च न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध अपील सुनने का अधिकार है। इसके अंतर्गत तीन प्रकार के प्रकरण आते हैं, संवैधानिक, दीवानी और फौजदारी। परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार, राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह सार्वजनिक महत्व के विवादों पर सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श मांग सकता है, अनुच्छेद 143 के तहत। न्यायालय के परामर्श को स्वीकार या अस्वीकार करना राष्ट्रपति के विवेक पर निर्भर करता है। राष्ट्रपति चाहे तो उस स्वीकार उस परामर्श को ले स्वीकार कर सकता है और राष्ट्रपति चाहे तो अस्वीकार कर सकता है। ठीक है। पुनर्विचार संबंधी क्षेत्राधिकार संविधान के अनुच्छेद एक सौ सैंतीस आप लोग पढ़ेंगे तो इसके अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार प्राप्त है कि वह स्वयं द्वारा दिए गए आदेश या निर्णय पर पुनर्विचार कर सके तथा यदि उचित समझे तो उसमें आवश्यक परिवर्तन भी कर सकता है। अभिलेख न्यायालय, संविधान का अनुच्छेद एक सौ उनतीस अगर आप लोग पढ़ें तो सर्वोच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय का स्थान दिया गया है। इसका आशा है कि न्यायालय न्यायालय के सभी निर्णयों को रिकॉर्ड या अभिलेख के रूप में सुरक्षित रखा जाता है। इन विषयों को भविष्य में देश के किसी भी न्यायालय के नजीर के रूप में पेश किया जा सकता है। मौलिक अधिकारों का रक्षक, भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का रक्षक है और अनुच्छेद बत्तीस सर्वोच्च न्यायालय को विशेष रूप से उत्तरदायी ठहराया है कि वह मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए आवश्यक कार्रवाई करे। न्यायालय मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश और प्रतिषेध, अधिकार प्रेक्षा लेख, उत्प्रेषण के लेख जारी कर सकता है। तो सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट। सर्वोच्च न्यायालय में संविधान के निर्वाचन और संबंधित मामलों की सुनवाई के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम पाँच होनी चाहिए, यह अनुच्छेद एक सौ पैंतालीस तीन कहता है। तो ये कहानी आपके सर्वोच्च न्यायालय की हो जाती है, उच्चतम न्यायालय की। फिर आता है उच्च न्यायालय। संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, ये अनुच्छेद दो सौ चौदह कहता है। लेकिन संसद विधि द्वारा या दो से अधिक राज्यों और किसी संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक ही उच्च न्यायालय स्थापित कर सकती है, अनुच्छेद तीन सौ इकतीस कहता है। ठीक है, यानी कि दो से दो राज्यों के लिए, तीन राज्यों के लिए। जैसे आप देखिए हरियाणा और हिमाचल, हरियाणा और पंजाब का चंडीगढ़ है ना, ठीक है। वर्तमान में भारत में पच्चीस उच्च न्यायालय हैं और जिनमें से तीन उच्च न्यायालयों का अधिकार क्षेत्र एक राज्य से अधिक है। केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और जम्मू कश्मीर में भी उच्च न्यायालय है, ये भी याद रखिएगा। प्रत्येक उच्च न्यायालय का गठन एक मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों से मिलकर होता है। इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है अनुच्छेद दो सौ सत्रह के द्वारा। भिन्न भिन्न उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या अलग अलग होती है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए योग्यताएं क्या होनी चाहिए? तो भारत का नागरिक होना चाहिए, कम से कम दस वर्ष तक न्यायिक पद धारण कर चुका हो अथवा किसी उच्च न्यायालय में या एक से अधिक उच्च न्यायालयों में लगातार दस वर्ष तक अधिवक्ता रहा हो। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को उस राज्य जिसमें उच्च न्यायालय है स्थित है राज्यपाल की उसके पद की शपथ दिलाता है। नियुक्ति देखिए राष्ट्रपति करता है, लेकिन शपथ उसे रा, राज्यपाल दिलाता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का अवकाश ग्रहण करने की अधिकतम उम्र बासठ वर्ष है और पैंसठ प्रस्तावित है, लेकिन अभी इसमें निर्णय नहीं आया, अभी बासठ ही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में आप देखिए पैंसठ है। ठीक है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद से राष्ट्रपति को संबोधित कर कभी भी त्याग पत्र दे सकते हैं, अपना त्याग पत्र दे सकते हैं। ये देखिए आपके उच्च न्यायालय है एक कलकत्ता, इसकी स्थापना देखेंगे आप लोग कि अठारह सौ बासठ में हुई थी सबसे पहले। ठीक है, पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह इसके क्षेत्र अधिकारिता में आते हैं। मूल स्थान कोलकाता है, खंडपीठ इसकी पोर्ट ब्लेयर में है। बंबई देखें तो ये भी उन्नीस अठारह सौ बासठ में आया था। इसका क्षेत्रीय अधिकारिता की बात करें तो महाराष्ट्र, गोवा, दादर, नागर हवेली, दमन द्वीप इसके अंडर में आते हैं। मुंबई इसका मूल स्थान है। नागपुर, पणजी, औरंगाबाद में इसकी खंडपीठ देखने को मिलेगी।
मद्रास ये भी आप देखेंगे अठारह सौ बासठ में आया था। तमिलनाडु पुदुचेरी इसके क्षेत्र में आता है। चेन्नई में ये देखने को मिलेगा, मदुरै में ये इसकी खंडपीठ है। इलाहाबाद अठारह सौ छियासठ में उत्तर प्रदेश में, और प्रयागराज में ये आपको देखने को मिलेगा इलाहाबाद में। लखनऊ इसकी खंडपीठ है। कर्नाटक अठारह सौ चौरासी में, कर्नाटक में इसका इसका क्षेत्राधिकार है। कर्नाटक में बेंगलुरु में देखने को मिलेगा। पटना उन्नीस सौ सोलह में बना था, बिहार में इसके अंडर में आता है, पटना में देखने को मिलेगा। उड़ीसा ये उन्नीस सौ अड़तालीस में आया था, उड़ीसा में इसके क्षेत्र में आता है, कटक में ये है, ठीक है। गुवाहाटी ये उन्नीस सौ अड़तालीस में बना था। असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश इसके अंडर में आते हैं, गुवाहाटी में देखने को मिलेगा। कोहिमा, आइजोल और ईटानगर में इसकी खंडपीठ है। राजस्थान उन्नीस सौ पचास राजस्थान में है, इसके अंडर में आता है। जोधपुर में आपको ये देखने को मिलेगा, जयपुर में इसकी खंडपीठ भी है। मध्य प्रदेश उन्नीस सौ छप्पन में बना था, मध्य प्रदेश में इसके अंडर में आता है। जबलपुर में इसकी खंडपीठ, जबलपुर इसका मूल स्थान है। आप देखते हैं मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट कहाँ है, जबलपुर में, लेकिन इसकी खंडपीठ ग्वालियर और इंदौर में है। केरल उन्नीस सौ छप्पन में बना था, केरल और लक्षद्वीप इसके अंडर में आता है। एर्नाकुलम में से देखेंगे आप लोग। जम्मू कश्मीर ये उन्नीस सौ सत्तावन में बना था, जम्मू कश्मीर और लद्दाख इसके अंडर में आता है। श्रीनगर में और जम्मू में इसकी खंड, श्रीनगर में है, ये देखने को आपको मिलेगी। जम्मू में इसकी खंडपीठ भी है, ठीक है। गुजरात ये उन्नीस सौ साठ में बना था, गुजरात में इसकी, गुजरात इसके अंडर में आता है, अहमदाबाद में देखने को मिलेगा ये। दिल्ली उन्नीस सौ छियासठ में बना था, दिल्ली इसके अंडर में आता है और दिल्ली में ही इसकी खंड क्या है, मूल स्थान है इसका। पंजाब हरियाणा तो आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ छियासठ में इसकी स्थापना हुई थी। पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ आता है और ये चंडीगढ़ में देखने को मिलेगा। हिमाचल प्रदेश उन्नीस सौ इकहत्तर में बना था, हिमाचल प्रदेश इसके अंडर में आता है, शिमला में ये है आपको देखने को मिलेगा। सिक्किम उन्नीस सौ पचहत्तर में सिक्किम में है, गंगटोक में देखने को मिलेगा। छत्तीसगढ़ सन दो हज़ार में बना था और छत्तीस बिलासपुर में ये देखने को मिलेगा। उत्तराखंड सन दो हज़ार में बना था, उत्तराखंड इसके क्षेत्र में आता है और नैनीताल में इसकी मुख्य ब्रांच देखने को मिलेगी। झारखंड सन दो हज़ार में, झारखंड इसके अंडर में आता है, रांची में देखने को मिलेगा यहाँ का हाईकोर्ट। मेघालय पच्चीस मार्च सन दो हज़ार तेरह को मेघालय इसके अंडर में आता है, शिलोंग इसकी मुख्य ब्रांच है। मणिपुर पच्चीस मार्च दो हज़ार तेरह में मणिपुर में इम्फाल में देखने को मिलेगा, मणिपुर इसका क्षेत्राधिकार है। त्रिपुरा छब्बीस मार्च दो हज़ार तेरह को त्रिपुरा इसके अंडर में आता है, अगरतला में देखने को मिलेगा। तेलंगाना एक जनवरी दो हज़ार तेरह को तेलंगाना बना था दो हज़ार उन्नीस को, और हैदराबाद इसकी खंडपीठ है।
क्या खंडपीठ नहीं, मुख्य ब्रांच है इसकी, ठीक है। और आंध्र प्रदेश एक जनवरी 2019 को, आंध्र प्रदेश किसके अंडर में आता है? अमरावती में, ये आपको देखने को मिलेगा। जब तक, जब आंध्र प्रदेश और तेलंगाना एक राज्य थे तब तक उनका उच्चतम न्यायालय हैदराबाद था, और याद रखिए जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। लेकिन आप सभी जानते हैं कि 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग करके तेलंगाना बना दिया गया था। केरल उच्च न्यायालय में ने उन्नीस सौ संतानवे में सबसे पहले बंद को असंवैधानिक घोषित किया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये उच्च न्यायालय की बात हो रही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को उसी प्रकार आपदस्थ किया जा सकता है जिस प्रकार उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश पद मुक्त होता है, हटाने की बात हो रही है। जिस व्यक्ति ने उच्च न्यायालय में स्थायी न्यायाधीश के रूप में कार्य किया हो वह उस न्यायालय में वकालत नहीं कर सकता, किंतु वह किसी दूसरे उच्च न्यायालय में अथवा उच्चतम न्यायालय में वकालत कर सकता है। राष्ट्रपति आवश्यकता अनुसार किसी भी उच्च न्यायालय के में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि कर सकता है, अतिरिक्त न्यायाधीशों की नियुक्ति भी कर सकता है। राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के किसी अवकाश प्राप्त न्यायाधीश को भी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कार्य करने का अनुरोध कर सकता है। उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होता है और इसके उसके निर्णय अधिकार आधिकारिक माने जाते हैं, उनके आधार पर न्यायालय अपना निर्णय देते हैं। अनुच्छेद 215 में ये बात की गई। भारत के मुख्य न्यायाधीश भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श कर राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश का स्थानांतरण किसी दूसरे उच्च न्यायालय में कर सकता है। ये आप देखिए उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। प्रत्येक उच्च न्यायालय को नौकाधिकरण, इच्छापत्र, तलाक, विवाह, कंपनी कानून, न्यायालय की अवमानना और कुछ राजस्व संबंधी प्रकरणों, नागरिकों के मौलिक अधिकारों के क्रियान्वयन अनुच्छेद तीन सौ दो सौ छब्बीस के लिए आवश्यक निर्देश, विशेषकर बंदी प्रत्यक्षीकरण, परामर्श, निषेध, उत्प्रेषण, अधिकार अपेक्षा के लेख भी जारी कर, करने का अधिकार होता है। किसे? उच्च न्यायालय को, यानी कि हाई कोर्ट को। ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये अपीलीय लोक अदालत के बारे में पढ़ लीजिए, फिर इसका एक अपीलीय क्षेत्र अधिकार होता है हाई कोर्ट का, उस पर भी बात कर लेते हैं। लोक अदालत कानूनी विवादों के मैत्रीपूर्ण समझौते के लिए वैधानिक मंच है और विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी संशोधन इसमें 2002 में भी हुआ था, द्वारा लोक उपयोगी सेवाओं के विवादों के संबंध में मुकदमेबाजी और पूर्व सुलह और निर्धारण के लिए स्थायी लोक अदालतों की स्थापना के लिए प्रावधान करता है। ऐसे फौजदारी विवादों को छोड़कर जिनमें समझौता नहीं किया जा सकता है, दीवानी फौजदारी और राजस्व अदालतों में लंबित सभी कानून विवाद मैत्रीपूर्ण समझौते के लिए लोक अदालत में लाए जा सकते हैं। कानूनी विवादों को लोक अदालत अदालतें मुकदमा दायर होने से पूर्व भी अपना यहाँ स्वीकार कर सकती हैं। लोक अदाल, अदालत के निर्णय अन्य किसी दीवानी न्यायालय के समान ही दोनों पक्षों पर लागू होते हैं। यह निर्णय अंतिम होते हैं। लोक अदालतों द्वारा दिए गए निर्णयों के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती है। देश के सभी लगभग सभी जिलों में स्थायी और सतत लोक अदालतें स्थापित की गई। लोक अदालत पाँच लाख तक के दावे पर विचार कर सकती है।
दिल्ली में पहली लोक अदालत अक्टूबर 1985 को बैठी थी और इसमें एक दिन में दुर्घटना के शिकार लोगों के मुआवजे संबंधी 150 मामले निपटाए गए थे। इससे क्या रहता है कि आप देखिए सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट पर बोझ ना पड़े और आप देखिए कि जो निपटारे योग्य एक तरह से मामले हैं उनका दोनों पक्षों को बैठा के एक तरह से समझौता करके निपटा दिया जाए। अपीलीय क्षेत्र अधिकार अगर हम लोग हाई कोर्ट की बात करें तो फौजदारी मामले में अगर सत्य न्यायाधीश ने मृत्युदंड दिया है तो उच्च न्यायालय उसके विरुद्ध अपील हो सकती है। दीवानी मामलों में उच्च न्यायालय ने में इन सब मामलों की अपील हो सकती है जो पाँच लाख या उससे अधिक संपत्ति से संबद्ध हो। उच्च न्यायालय फिर पेटेंट और डिजाइन उत्तराधिकार, भूमि प्राप्ति, दिवालियापन, संरक्षकता आदि मामलों में भी अपील सुन सकता है। उच्च न्यायालय में मुकदमों का हस्तांतरण, यदि किसी उच्च न्यायालय को ऐसा लगे कि जो अभियोग अधीनस्थ न्यायालय में विचाराधीन है वह विधि के किसी सारगर्भित प्रश्न से समर्थ है तो वह उसे अपने यहाँ हस्तांतरित कर या तो उसका निपटारा स्वयं कर देता है या फिर विधि से संबंधित प्रश्न को निपटारा निपटाकर अधीनस्थ न्यायालय को निर्णय के लिए वापस भेज देता है। ये भी बात है, क्या है, ये भी अच्छी बात है। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लीजिए। प्रशासकीय अधिकार उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय को अपने अधीनस्थ न्यायालयों में नियुक्ति, पदोन्नति पदोन्नति और छुट्टियों के संबंध में नियम बनाने का अधिकार है। उच्च न्यायालय राज्य में अपील का सर्वोच्च न्यायालय नहीं है। राज्य सूची से संबद्ध विषय में भी उच्च न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय में अपील हो सकती है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम भी देख लीजिए। भारत सरकार ने उपभोक्ताओं के हितों के संरक्षण के लिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी पारित किया था। उपभोक्ता समस्याओं के निपटाने के लिए जिला स्तर, जिला फोरम, राज्य स्तर पर राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग और राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का गठन किया जाता है। जिला फोरम 20 लाख तक के मामलों की और राज्य उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग 20 लाख से 1 करोड़ तक के मामलों की और राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग 1 करोड़ से अधिक कीमत वाले मामलों की सुनवाई करता है। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण सुना होगा सीएटी, तो संविधान का अनुच्छेद 323 ए पढ़ेंगे ना, तो इसमें प्रावधान प्रावधानों से केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का गठन 1985 में प्रशासनिक अधिकरण अधिनियम 1985 के तहत किया गया था। उस समय भारत के प्रधानमंत्री अटल राजीव गांधी साहब थे। कौन? राजीव राजीव गांधी। सीएटी का अध्यक्ष उच्च न्यायालय के वर्तमान अथवा सेवानिवृत्त न्यायाधीश होता है और अध्यक्ष के अलावा इसमें 16 आपके उपाध्यक्ष होते हैं और उनचास सदस्य होते हैं। ये सदस्य न्यायिक एवं प्रशासनिक दोनों क्षेत्रों से लिए जाते हैं। तो ये आपकी काम खत्म हो जाता है केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण का भी।
चलिए तो हम लोग राज्य की कार्यपालिका के बारे में देख लेते हैं। जिस तरह आप लोग केंद्र में राष्ट्रपति या राज्यसभा या लोकसभा देखते हैं ना, तो उसी में उसी तरह राज्यों में आप लोग राज्यपाल, विधानसभा, विधान परिषद भी देखते हैं। तो संविधान का अगर आप लोग छह आर्टिकल पढ़े ना, तो इसमें राज्य शासन के लिए प्रावधान किया गया और यह प्रावधान जम्मू कश्मीर को छोड़कर सभी राज्यों के लिए लागू होता है। और अभी आप देखिए 370 पूरी तरह से नहीं हटाया जम्मू कश्मीर से, कुछ प्रावधान अभी आप देखिए वहां रह गए। राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख राज्यपाल होता है और वह प्रत्यक्ष रूप से अथवा अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से इसका उपयोग करता है। अर्थात राज्यों में राज्यपाल की स्थिति कार्यपालिका के प्रधान की होती है, परंतु वास्तविक शक्ति मुख्यमंत्री के नेतृत्व में पर, नेतृत्व में मंत्रिपरिषद में निहित होती है। लेकिन एक बात और याद रखिएगा, जब से आप देखिए विशेष प्रावधान जम्मू कश्मीर से खत्म हुआ है, अब वो सभी प्रावधान जम्मू कश्मीर में भी लागू होंगे जो बाकी राज्यों में आप देखते थे। ठीक है, मूल संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन में यह उल्लिखित है, उल्लिखित था कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, किंतु सातवें विधान विधान सातवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन द्वारा इसमें एक परंतु जोड़ दिया गया, जिसके अनुसार एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए भी राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। जम्मू कश्मीर में आप देखते हैं कि उपराज्यपाल होता है, क्या होता है, अब उपराज्यपाल नियुक्त किए जाने लगे। राज्यपाल की योग्यता के लिए बात करें तो राज्यपाल पद नियुक्त किए जाने वाले व्यक्ति में निम्न योग्यताएं होनी चाहिए। वह भारत का नागरिक हो, वह उसकी आयु 35 वर्ष पूरी कर चुका हो, किसी प्रकार के लाभ के पद पर ना हो, वह राज्य विधानसभा का सदस्य चुने जाने योग्य हो। और आप देखिए एक से अधिक राज्यों का भी राज्यपाल एक व्यक्ति को बनाया जा सकता है। कुछ पहले आपने देखा होगा मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश का एक ही राज्यपाल थे। ठीक है, कई राज्यों में आप देखते रहते हैं। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा पांच वर्षों की अवधि के लिए की जाती है, परंतु ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। ये आपका अनुच्छेद एक सौ छप्पन एक कहता है। वह पद त्याग भी कर सकता है, अनुच्छेद एक सौ छप्पन दो कहता है। प्रसाद पर्यंत का मतलब होता है कि जब तक राष्ट्रपति साहब का प्रसाद मिलता रहे, राष्ट्रपति साहब की कृपा बनी रहे, तब तक वो राष्ट्र राज्यपाल पद पर बना रहेगा। और भारत के संविधान में राज्यपाल के को उसके पद से हटाने हेतु किसी भी प्रक्रिया का उल्लेख नहीं किया गया। राज्यपाल का वेतन अगर आपसे पूछे तो तीन लाख पचास हजार महीने होता है। यदि दो या दो से अधिक राज्यों का एक ही राज्यपाल है तब उसे दोनों राज्यों का वेतन, राज्यपालों का वेतन उस अनुपात में दिया जाएगा जैसा कि राष्ट्रपति निर्धारित करते हैं। राज्यपाल पद ग्रहण करने से पूर्व उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश अथवा वरिष्ठतम न्यायाधीश के सम्मुख अपने पद की शपथ लेनी होती है। किसे? राज्यपाल को शपथ राज्यपाल को साहब को लेनी होती है। राज्यपाल की उन्मुक्तियों तथा विशेष अधिकारों की बात करें तो वह अपने पद की शक्तियों के प्रयोग तथा कर्तव्यों के पालन के लिए किसी न्यायालय के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है राज्यपाल।
राज्यपाल की पदावधि के दौरान उसके विरुद्ध किसी भी न्यायालय में किसी प्रकार की आपराधिक कार्रवाई नहीं प्रारंभ की जा सकती है। जब वह पद पर हो तब उसकी गिरफ्तारी का आदेश किसी न्यायालय द्वारा जा, जारी नहीं किया जा सकता है। राज्यपाल का पद ग्रहण करने से पूर्व या पश्चात उसके द्वारा किए गए कार्य के संबंध में कोई सिविल कार्रवाई करने से पहले उसे दो महीने पूर्व सूचना देनी होती है। राज्यपाल के कार्यों और शक्तियों की बात करें तो राज्यपाल के कार्यपालिका संबंधी कार्य, राज्य के समस्त कार्यपालिका कार्य राज्यपाल के नाम से ही किए जाते हैं। राज्यपाल मुख्यमंत्री को तथा मुख्यमंत्री की सलाह से उसके मंत्रिपरिषद के सदस्यों को मंत्रिपरिषद के सदस्यों को नियुक्त करता है, उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ भी दिलाता है। राज्यपाल राज्यपाल राज्य के उच्च अधिकारियों जैसे मुख्य सचिव, महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति करता है। लेकिन याद रखिए, राज्यपाल राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति तो करता है लेकिन उन्हें हटा नहीं सकता है। आयोग के सदस्य राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित किए जाने पर उच्चतम न्यायालय के प्रतिवेदन पर और कुछ निर्णताओं के होने पर भी राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं। यह अनुच्छेद तीन सौ सत्रह कहता है। इसमें राज्य के उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति को परामर्श देता है राज्यपाल। ये अनुच्छेद दो सौ सत्रह एक कहता है। दो सौ सत्रह एक इस बात को कहता है। आप देखेंगे राज्यपाल का अधिकार है कि वह राज्य के प्रशासन के संबंध में मुख्यमंत्री को सूचना प्राप्त करे मुख्यमंत्री से। राष्ट्रपति शासन के समय राज्यपाल केंद्र सरकार के अभिकर्ता के रूप में राज्य का प्रशासन चलाता है। राज्यपाल राज्य के विश्वविद्यालयों का कुलापति कुलाधिपति होता है और उप कुला कुलपतियों की को भी नियुक्त करता है। वह राज्य विधान परिषद विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का एक छठवां भाग सदस्यों की नियुक्ति करता है, जिसका संबंध विज्ञान, साहित्य, कला, समाज सेवा, सहकारी आंदोलन से होता है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर पांच में ये व्यवस्था की गई है। वह यह ध्यान देने योग्य है कि राज्यसभा से संबंधित तत्व समान सूची सहकारी आंदोलन सम्मिलित नहीं है, राज्यसभा के सदस्यों के लिए पूछ रहा है, ठीक है। उसमें आप देखते होंगे कि आपने देखा होगा कि विज्ञान, साहित्य, कला, समाज सेवा से चुन जो नियुक्त मनोनीत होते हैं ना राष्ट्रपति के द्वारा बारह सदस्य, वे इन्हीं क्षेत्रों से होते हैं, ठीक है। विधायी अधिकार कार्य की बात करें तो राज्यपाल विधानमंडल का अभिन्न अंग है, ये अनुच्छेद एक सौ चौसठ कहता है। राज्यपाल विधानमंडल का सत्तावसान करता है, उसका सत्तावसान करता है और उसका विघटन भी करता है। राज्यपाल विधानसभा के अधिवेशन दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित भी करता है। राज्य विधानसभा के किसी सदस्य पर अयोग्यता का प्रश्न उत्पन्न होता है तो अयोग्यता संबंधी विवाद का निर्धारण राज्यपाल चुनाव आयोग से परामर्श करके करता है। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के हस्ताक्षर के बाद ही अधिनियमित बन जाता है।
और यदि विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदायों के पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व नहीं है तो राज्यपाल उस समुदाय के एक व्यक्ति को विधानसभा का सदस्य मनोनीत कर सकता है। ये अनुच्छेद 333 कहता है। लेकिन आप देखते हैं कि 2019 के बाद आपने देखा है इन्हें हटा दिया गया है। ठीक है, जम्मू कश्मीर राज्य विधानसभा में दो महिलाओं को प्रवेश राज्यपाल नामजद करता है। देखिए एक और बात बता दूं आपको, अभी जम्मू कश्मीर में चुनाव नहीं हुए विधानसभा के, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है, तो वहां के बारे में कोई निर्धारित नहीं हो पा रहा है। एक बार चुनाव हो जाए तो वहां के बारे में कुछ मालूम तो चले आखिर, ठीक है, कि क्या हो रहा है। इसलिए आप देख रहे हैं जम्मू कश्मीर के मामले में पर्याप्त जानकारी भी नहीं रहती हमारे पास। फिर आप देखेंगे कि जब विधानमंडल का सत्र नहीं चल रहा है तो राज्यपाल को ऐसा लगे कि तत्काल कार्यवाही की आवश्यकता है तो वह अध्यादेश जारी कर सकता है, जिसे वही स्थान प्राप्त है जो विधानमंडल द्वारा पारित किसी अधिनियम को होता है। ऐसा अध्यादेश छह सप्ताह के भीतर विधानमंडल द्वारा स्वीकृति होना चाहिए। यदि विधानमंडल छह सप्ताह के भीतर उसे अपनी स्वीकृति नहीं देता है तो उस अध्या आप देखेंगे उस अध्यादेश की वैधता समाप्त हो जाती है। ये अनुच्छेद तीन सौ दो सौ तेरह कहता है। तो अगर आपसे पूछे कि राज्यपाल को अध्यादेश लाने की शक्ति किस अनुच्छेद में है तो 213 में। राज्यपाल धन विधेयक के अतिरिक्त किसी विधेयक को पुनः विचार के लिए राज्य विधानमंडल के पास भेज सकता है, परंतु राज्य मंडल राज्य विधानमंडल द्वारा इसे दोबारा पारित किए जाने पर वह उस पर अपनी सहमति देने के लिए बाध्य होता है। राष्ट्रपति के लिए आरक्षित विधेयक जब राष्ट्रपति के निर्देश पर राज्यपाल पुनर्विचार के लिए विधानमंडल को लौटा दे तो ऐसे लौटाए जाने पर विधानमंडल छह माह के भीतर उस विधेयक पर पुनर्विचार करेगा। यदि उसे पुनः पारित कर दिया जाता है तो विधेयक राष्ट्रपति की पुनः प्रस्तुत किया जाएगा, किंतु इस पर भी राष्ट्रपति के लिए अनुमति देना अनिवार्य नहीं है। ये 201 कहता है, अनुच्छेद 201 कहता है। राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित रख सकता है। यह आरक्षित विधेयक तभी प्रभावी होगा जब राष्ट्रपति उसे अनुमति प्रदान कर दे। और राज्यपाल को राष्ट्रपति के लिए विधेयक आरक्षित करना उस समय अनिवार्य है जब विधेयक उच्च न्यायालय की शक्तियों का अल्पीकरण करता है, और जिससे यदि विधेयक विधि बन जाएगा तो उच्च न्यायालय की संवैधानिक स्थिति को खतरा होगा। वित्तीय अधिकार भी होते हैं राज्यपाल के। राज्यपाल वित्तीय प्रत्येक वित्तीय वर्ष में वित्त मंत्री को विधानमंडल के सम्मुख वार्षिक वित्तीय विवरण या प्रस्तुत करने के लिए कहता है। यानी ये कहने का मतलब वही है, क्या है कहने का मतलब? कहने का मतलब बजट से ही है। विधानसभा में धन विधेयक राज्यपाल की पूर्व अनुमति से ही पेश किया जाता है। राज्यपाल की संस्तुति के बिना अनुदान की किसी भी मांग को विधानमंडल के सम्मुख नहीं रखा जा सकता है। ऐसा कोई विधेयक जो राज्य की संचित निधि से खर्च निकालने की व्यवस्था करता हो और उस समय तक विधानमंडल द्वारा पारित नहीं किया जा सकता है जब तक कि राज्यपाल इसकी संस्तुति ना कर दे। राज्य वित्त आयोग किसी राज्य के राज्यपाल को उस विशेष राज्यों की पंचायतों द्वारा विनियोजित हो सकने वाले करों और और शुल्कों के निर्धारण के सिद्धांतों के विषय में संस्तुति करता है।
न्याय के अधिकार की बात करें तो राज्यपाल किसी दंड को क्षमा, उसका प्रविलंबन, विराम या परिहार कर सकेगा, या फिर किसी दंडादेश का निलंबन, परिहार या लघुकरण कर सकेगा। या ऐसे व्यक्ति के संबंध में होगा जिसे ऐसी विधि के अधीन अपराध के लिए सिद्ध दोष ठहराया गया है जिसके संबंध में राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है। अनुच्छेद 161 कहता है राष्ट्रपति को सभी प्रकार की मृत्यु दंड दंडादेश के मामले में क्षमादान की शक्ति प्राप्त है, जबकि राज्यपाल को मृत्यु दंडादेश के मामले में ऐसी शक्ति प्राप्त नहीं है। इसी प्रकार राष्ट्रपति को सेना न्यायालय कोर्ट मार्शल के दंडादेश के मामले में क्षमादान की शक्ति प्राप्त है, जबकि राज्यपाल को ऐसी शक्ति नहीं प्राप्त है। तो इन्हें भी याद रखिए। आपात शक्ति भी राज्यपाल के पास होती है। जब राज्यपाल को यह समाधान हो जाता है कि ऐसी परिस्थितियों परिस्थितियां उत्पन्न हो गई हैं जिनमें राज्य का शासन संविधान के उपबंधों के अनुसार नहीं चलाया जा सकता, तो वह राष्ट्रपति को प्रतिवेदन भेजकर अनुच्छेद 356 यह कह सकता है कि राष्ट्रपति राज्य के शासन के सभी या कोई कृत्य स्वयं ग्रहण कर ले। इसे सामान्यतः राष्ट्रपति शासन कहा जाता है। आप राज्यों में देखते हैं ना, राष्ट्रपति शासन लग गया। राज्यपाल की स्थिति, यदि हम राज्यपाल की उपयुक्त अधिकारों पर दृष्टिपात करें तो लगता है कि राज्यपाल एक बहुत शक्तिशाली अधिकारी है, किंतु वास्तविकता में इसमें सर्वथा भिन्न है। हमने संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया है जिसमें मंत्री परिषद प्रधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होता है और अतः वास्तविक शक्तियां आपकी मंत्री परिषद को प्राप्त होती है, ना कि राज्यपाल को। राज्यपाल एक संवैधानिक प्रमुख के रूप में काम करता है, किंतु असाधारण स्थितियों में उसे इच्छा अनुसार कार्य करने के लिए अवसर प्राप्त होता है। और एक बात आपको बता चुका हूं कई बार, देखिए जो राज्यपाल होता है ना, ये जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। आप देखिए कि इसे हर पांच साल में आपने देखा होगा कि इसे चुनाव में जनता के सामने नहीं जाना पड़ता है, लेकिन जो मुख्यमंत्री होता है, जो मंत्री परिषद होती है, उन्हें जनता के प्रति जवाबदेही होना पड़ता है। और आप सोचिए अगर जनता के प्रति जन काम नहीं करते हैं तो आप देखिए अगली बार सत्ता से बाहर कर देगी जनता, उन्हें रास्ता दिखा देगी। तो इसलिए आप देखिए वास्तविक शक्तियां मुख्यमंत्री के पास होती हैं, मंत्री परिषद के पास होती हैं। अब देखिए विधान परिषद, लेकिन आप सभी जानते हैं कि विधान परिषद हर राज्य में नहीं है। किसी राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति का प्रावधान अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में दिया गया है। विधान परिषद राज्य विधानमंडल का उच्च सदन होता है। क्या उच्च सदन होता है? यदि किसी राज्य की विधानसभा अपने कुल सदस्यों के पूर्ण बहुमत और उपस्थित मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करे तो संसद उस राज्य में विधान परिषद स्थापित कर सकती है, उसका लोप भी कर सकती है, यानी कि इसी प्रक्रिया से उसे खत्म भी कर सकती है। वर्तमान में आप देखें तो छह राज्यों में आपकी विधान परिषद है। उत्तर प्रदेश में आप देखिए इसमें सौ सदस्य हैं, कर्नाटक में पचहत्तर हैं, महाराष्ट्र में अठहत्तर हैं, बिहार में पचहत्तर हैं, आंध्र प्रदेश में पचास हैं, तेलंगाना में चालीस में विधान परिषद विद्यमान है। जम्मू कश्मीर में भी थी, लेकिन आप देखते हैं कि जब से विशेष प्रावधान हुआ तो वहां से भी खत्म कर दी गई। विधान परिषद के कुल के कुल सदस्यों की संख्या उस राज्य की विधानसभा के कुल सदस्यों की संख्या की एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती है, किंतु किसी भी अवस्था में विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या चालीस से कम नहीं हो सकती है।
ये विधान परिषद की बात हो रही है, लेकिन विधान परिषद के पास शक्तियां कम ही रहती हैं। विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु आपकी तीस साल होनी चाहिए। विधान परिषद के प्रत्येक सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष का होता है, किंतु प्रति दूसरे वर्ष एक तिहाई सदस्य अवकाश ग्रहण करते हैं और उनके स्थान पर नवी नए सदस्य आ जाते हैं निर्वाचित होकर। यदि कोई व्यक्ति किसी सदस्य की मृत्यु या त्यागपत्र द्वारा हुई आकस्मिकता रिक्तियों को भरने के लिए निर्वाचित होता है तो वह सदस्य शेष अवधि के लिए ही सदस्य रहता है, छह महीने वर्ष के लिए नहीं। ठीक है, एक और बात बता दूं आपको, देखिए स्थायी सदन है, कभी खत्म नहीं होता है, लेकिन आप लोगों को यह भी याद रखना चाहिए कि इसे खत्म किया जा सकता है, राज्यसभा को खत्म नहीं किया जा सकता है। ठीक है, विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति से होता है। विधान परिषद के कुल सदस्यों के एक तिहाई सदस्य राज्य की स्थानीय स्वशासी संस्थाओं के एक निर्वाचक मंडल द्वारा निर्वाचित होते हैं। एक तिहाई सदस्य राज्यों की विधानसभा के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होते हैं। एक बारहवां सदस्य उन स्नातकों द्वारा निर्वाचित होते हैं जिन्होंने कम से कम तीन वर्ष पूर्व स्नातक की उपाधि प्राप्त कर ली हो। एक एक बारहवें सदस्य उन अध्यापकों के द्वारा निर्वाचित होते हैं जो कम से कम तीन वर्ष से माध्यमिक पाठशालाओं अथवा उनमें उनसे ऊंची कक्षाओं में शिक्षण कार्य कर रहे हों। और एक छठवां सदस्यों का कार्यकाल उन उन व्यक्तियों में से मनोनीत करता है जिन्हें साहित्य, कला, विज्ञान, सहकारिता आंदोलन या सामाजिक सेवा के संबंध में विषय ज्ञान हो। विधान परिषद में किसी भी बैठक के लिए कम से कम आप देखिए दस या विधान परिषद के कुल सदस्यों का एक बटे दस इनमें से जो भी अधिक हो गणपूर्ति होती है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। विधान परिषद अपने सदस्यों में से दो को क्रमशः सभापति और उपसभापति चुन, चुनती है। सभापति उपसभापति को विधानमंडल द्वारा निर्धारित वेतन और भत्ते भी प्राप्त होते हैं। सभापति उपसभापति को संबोधित कर अपना व उपसभापति सभापति को संबोधित कर त्यागपत्र भी दे सकता है अथवा परिषद के सदस्यों के बहुमत से पारित प्रस्ताव द्वारा उसे अपदस्थ यानी कि पद से हटाया जा सकता है, किंतु ऐसे प्रस्ताव को लाने के लिए चौदह दिन की पूर्व सूचना आवश्यक होती है जिसे हटाना है, सभापति या उपसभापति। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अब आती है विधानसभा। तो विधानसभा का कार्यकाल पाँच साल का होता है, किंतु विशेष परिस्थिति में राज्यपाल को यह अधिकार है कि वह उसे इससे पूर्व भी उसकी विघटित कर सकता है। विधानसभा के सत्तावसान के आदेश राज्यपाल द्वारा दिए जाते हैं। विधानसभा में निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु आपकी 25 वर्ष होनी चाहिए। अगर विधानसभा का चुनाव आपको लड़ना है तो आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए। प्रत्येक प्रत्येक राज्य की विधानसभा में कम से कम 60 और अधिक से अधिक 500 सदस्य होते हैं। अपवाद भी है, गोवा में आप देखिए 40 60 से कम है, मिजोरम में 40, सिक्किम में 32 है। इसमें अनुच्छेद 371 के तहत विशेष राज्य की दर्जा देकर यह व्यवस्था किया गई है। विधानसभा में जनसंख्या के आधार पर अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए स्थानों का आरक्षण भी होता है। ये आर्टिकल आपका 332 कहता है। विधानसभा की अध्यक्षता करने के लिए एक अध्यक्ष का चुनाव करने का अधिकार सदन को प्राप्त होता है, जो इसकी बैठकों का संचालन करता है और इन्हीं के सदस्यों में से अध्यक्ष बनता है विधानसभा सदस्य।
और साधारणतः विधानसभा अध्यक्ष सदन में मतदान नहीं करता, किंतु यदि सदन में मत बराबर बट बराबरी में बट जाए किसी प्रस्ताव पर तो वह निर्णायक मत देता है। जब कभी अध्यक्ष को उसके पद से हटाने का प्रस्ताव विचाराधीन है तो उस समय वह सदन की बैठकों की अध्यक्षता नहीं करता है। किसी विधेयक को धन विधेयक माना जाए या नहीं, इसका निर्धारण भी आप देखिए विधानसभा अध्यक्ष ही करता है। सदनों के गठन के लिए सदन के कुल सदस्यों का दसवां अंश यानी कि एक बटे दस सदस्यों की उपस्थिति गणपूर्ति हेतु आवश्यक होती है। ठीक है, एक बात और आपको बता दूं, देखिए मुख्यमंत्री बनने के लिए आपको या तो राज्यसभा, विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य होना चाहिए। ठीक है, और अगर आप लोग किसी भी सदन का सदस्य नहीं है तब भी आप लोग छह महीने के लिए सदस्य बन सकते, क्या मुख्यमंत्री बन सकते, मंत्री बन सकते, लेकिन छह महीने के अंदर आपको या तो लोग विधानसभा या विधान परिषद से सदस्य बनना होगा। कई राज्यों में आप देखें, उद्धव ठाकरे हाल में ही आपने देखा होगा महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे। ममता बनर्जी आपने देखा हो चुनाव हार गई थी, फिर उन्होंने एक सीट खाली करवाई थी विधानसभा की, फिर वो चुनाव लड़ी थी, फिर बनी रही वो। ठीक है, अगर विधानसभा के हम लोग कार्यों की बात करें, विधानसभा के जो अधिकार हैं और उनके कार्य हैं, तो इसमें आप देखेंगे विधि निर्माण, इसे राज्य सूची से संबंधित विषयों पर विधि निर्माण का अन्य अधिकार प्राप्त है। समवर्ती सूची से संबंधित विषयों पर संसद की तरह राज्य विधानमंडल भी विधि निर्माण कर सकता है, किंतु यदि दोनों द्वारा निर्मित विधियों में परस्पर विरोध की सीमा तक संसदीय विधि वर्णीय है। एका वित्तीय विषयों से संबंधित प्रक्रिया, राज्य विधानमंडल राज्य सरकार की वित्तीय अवस्थाओं को पूर्णतः नियंत्रित करता है और प्रत्येक वित्तीय वर्ष के प्रारंभ में विधानमंडल के सम्मुख सम्मुख वार्षिक वित्तीय विवरण अथवा बजट प्रस्तुत करता है, जिसमें शासन के आय और व्यय की विवरण रहता है। बजट वित्त मंत्री द्वारा रखा जाता है। कोई धन विधेयक प्रारंभ में विधान परिषद में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है। जब विधानसभा किसी धन विधेयक को पारित कर देता है तो वह विधान परिषद के पास भेजा जाता है। विधान परिषद उसे चौदह दिन के भीतर विधानसभा को लौटाना पड़ता है। विधान परिषद उसे विधेयक के संबंध में संस्तुतियां तो दे सकती है, किंतु वह ना तो उसे अस्वीकार कर सकती है और उसमें संशोधन कर सकती है। तो याद रखिए कि विधान परिषद के पास ज़्यादा शक्तियां हैं या नहीं है। विधानसभा द्वारा पारित किए जाने के चौदह दिन के बाद विधेयक को दोनों सदनों द्वारा पारित समझ लिया जाएगा और राज्यपाल को उस पर अपनी सहमति देनी पड़ती है। कार्यपालिका पर नियंत्रण, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से आप सभी जानते हैं कि विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। जब कभी मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो समूचा मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना होता है कि भरोसा ही नहीं रहा है इस सरकार में, इसके पास बहुमत ही नहीं रहा, ये मान लिया जाता है। संवैधानिक संशोधन, संघीय स्वरूप को प्रभावित करने वाला कोई संविधान संशोधन विधेयक यदि संसद के दोनों सदनों के द्वारा पारित हो जाता है तो आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडलों द्वारा उसकी पुष्टि आवश्यक होती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
सभी राज्यों के पास है भी नहीं, आप सभी जानते हैं कहाँ विधानसभा विधान परिषद है। देखिए आप यहाँ देख लीजिए, ये विधानसभा और विधान परिषद की सदस्य संख्या हो गई, ये राज्य हो गए, विधानसभा हो गई, विधान परिषद हो गई, ठीक है। जैसे उत्तर प्रदेश 403 विधानसभा में सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं। देखिए सबसे ज्यादा राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद, सबसे ज्यादा सीटें आपको उत्तर प्रदेश में ही देखने को मिलेगी। देखिए 403 विधानसभा में हो गई, 100 विधान परिषद में हो गई, 31 आपकी राज्यसभा में हो गई, 80 आपकी लोकसभा में हो गई। इसीलिए आप कहते हैं ना कि उत्तर प्रदेश बहुत ही महत्वपूर्ण है राजनीति की दृष्टि से। पश्चिम बंगाल में दो सौ चौरानवे और महाराष्ट्र में 288 और 78 यहाँ विधान परिषद है। बिहार में 243 विधान परिषद में है, विधानसभा में, और 75 विधान परिषद में। तमिलनाडु में विधानसभा में 234 है, मध्य प्रदेश में 230 है, कर्नाटक में 224 है विधानसभा में, 75 है विधान परिषद में, और राजस्थान में 200 विधानसभा में। गुजरात में 180, आंध्र प्रदेश में 175 आपकी विधानसभा में है, 50 आपके काय में है, विधान परिषद में है। उड़ीसा में एक सौ सैंतालीस, केरल में 140, असम में 126, तेलंगाना में आपकी 119 विधायक विधानसभा सीटें हैं और 40 आपकी विधान परिषद। पंजाब में 117, हरियाणा में 90, छत्तीसगढ़ में 90, झारखंड में 80, 81, उत्तराखंड में 70, हिमाचल प्रदेश में 68, मणिपुर में 60, मेघालय में 60, त्रिपुरा में 60, अरुणाचल प्रदेश में 60, नागालैंड में 60, मिजोरम में 40, गोवा में 40 और सिक्किम में 32। सबसे कम 32 कहाँ? सिक्किम। और आप देखिए संघीय क्षेत्र में दिल्ली में 70 है, पुदुचेरी में 30 है, जम्मू कश्मीर में अभी कोई मालूम ही नहीं चल रहा है। 2019 के पहले यानी कि अनुच्छेद 370 हटने के पूर्व जम्मू कश्मीर राज्य की विधानसभा में सदस्यों की संख्या 114 है, जिसमें 90 आप देखिए जम्मू कश्मीर में थे और 24 जो पाक अधिकृत कश्मीर के लिए आरक्षित सीटें थी। तो ये भी आप और आप सभी जानते हैं पीओके वाला हमारा ही हिस्सा है और हम लोग उसके लिए विधानसभा सीटें भी छोड़ते थे कि आने वाले समय में जब भी वो हमारे अंदर में आ जाएगा, अंडर में आ जाएगा, तो हम वहाँ भी विधायकों का चुनाव करवाएंगे, ठीक है, विधानसभा का। निर्वाचन संबंधी अधिकार, राष्ट्रपति के निर्वाचन में जितना मताधिकार संसद के दोनों सदनों के सदस्यों को प्राप्त है, उतना ही राज्य की विधानमंडल विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को प्राप्त है। और आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचित विधानसभा सदस्य ही भाग लेते हैं, विधान परिषद के सदस्य शामिल नहीं होते हैं चुनाव में। महत्वपूर्ण अधिकारियों का मासिक वेत, मासिक वेतन, महीने का वेतन, राष्ट्रपति का 5 लाख, उपराष्ट्रपति का 4 लाख, लोकसभा अध्यक्ष का 4 लाख, राज्यपाल का 3,50,000, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का 2,80,000, सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश का 2,50,000, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का 2,50,000, उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश का 2,25,000, नियंत्रक महालेखा परीक्षक का 2,50,000, मुख्य चुनाव आयुक्त का 2,50,000, महान्यायवादी का 2,50,000, शपथ और त्यागपत्र की बात होती है। राष्ट्रपति किस, किसके सामने शपथ लेता है? मुख्य न्यायाधीश के। और त्यागपत्र किसे देता है? उपराष्ट्रपति को। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के सामने शपथ लेता है, राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देता है। राज्यपाल राज्यपाल राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के सामने शपथ लेता है, लेकिन अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है। मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के सामने शपथ लेता है और राष्ट्रपति को ही अपना त्यागपत्र देता है। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के सामने ही शपथ लेता है और राष्ट्रपति को ही अपना त्यागपत्र देता है। लोकसभा अध्यक्ष ये शपथ नहीं लेता है, लोकसभा अध्यक्ष के रूप में, सदस्य के रूप में लेता है और ये अपना पद त्याग उपाध्यक्ष को देता है, त्यागपत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को। मुख्यमंत्री की बात आती है, जिस तरह से केंद्र में आप प्रधानमंत्री देखते हैं ना, मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। वहां आपने सुना होगा कि प्रधान किसकी, राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है प्रधानमंत्री की नियुक्ति। साधारणतः वैसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाता है जो विधानसभा में बहुमत दल का नेता होता है। मुख्यमंत्री ही शासन का प्रमुख प्रवक्ता होता है, मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता भी करता है। मंत्रिपरिषद के निर्णयों को मुख्यमंत्री ही राज्यपाल तक पहुंचाता है। किसके तक? राज्यपाल तक पहुंचाता है। एक बात और याद रखिए, आपके मन में ये सवाल आता रहता है और आना चाहिए, मुझे लगता है कि जरूरी है कि मान लीजिए किसी के पास बहुमत नहीं है तो राज्यपाल क्या करेगा? तो राज्यपाल सबसे बड़ी पार्टी के नेता को एक तरह से बुलाता है कि आप सरकार बनाइए, फिर दूसरे नंबर की, तीसरे नंबर की, और लास्ट में ऐसे व्यक्ति को बुलाता है जो विधानसभा का सदस्य है या नहीं है, लेकिन अगर वो बहुमत जुटा सकता है तो उसे भी बनाया जा सकता है। आगे छह महीने में वो सदस्य बन जाएगा। इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के अनुसार मुख्यमंत्री सहित संपूर्ण मंत्रिपरिषद का आकार राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या का 15% से अधिक नहीं होना चाहिए, लेकिन मुख्यमंत्री सहित संपूर्ण मंत्रिपरिषद की कुल संख्या 12 से कम भी नहीं होनी चाहिए। 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए और संख्या में 12 से कम भी नहीं होनी चाहिए। जब कभी राज्यपाल कोई बात मंत्रिपरिषद तक पहुंचाना चाहता है तो वह मुख्यमंत्री के द्वारा ही कार्य करता है। राज्यपाल के सारे अधिकारों का प्रयोग मुख्यमंत्री ही करता है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित करता है। अब केंद्र शासित प्रदेशों की बात कर लेते हैं। केंद्र शासित प्रदेश का शासन राष्ट्रपति द्वारा चलाया जाता है और वह इस बारे में जहां तक उचित समझे अपने द्वारा नियुक्त प्रशासक के माध्यम से कार्य करता है। अंडमान निकोबार, दिल्ली, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर, लद्दाख के प्रशासकों को आप लोग उपराज्यपाल के नाम से जानते हैं, जबकि चंडीगढ़ के प्रशासक को मुख्य आयुक्त कहा जाता है। इस पंज, इस समय पंजाब का राज्यपाल ही चंडीगढ़ का प्रशासक यानी मुख्य आयुक्त भी होता है। अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का पांच के तहत विधायी व्यवस्था वाले संघ राज्य क्षेत्रों दिल्ली पुडुचेरी में मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ये जरूर याद रखिएगा। और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति मुख्यमंत्री की सलाह पर करता है और मंत्री राष्ट्रपति के साथ पर्यंत अपने पद धारण कर सकता है और मंत्री परिषद विधान विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी भी होता है। ये अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का छह कहता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात करते हैं केंद्र राज्य संबंध की।
राज्य और केंद्र के बीच भी तो आप देखते हैं संबंध होते हैं। भारत में केंद्र राज्य संबंध संघवाद की ओर उन्मुख है और संघवाद की इस प्रणाली को कनाडा के संविधान से लिया गया। किसके? कनाडा के। भारतीय संविधान में केंद्र तथा राज्य के मध्य विधायी, प्रशासनिक और वित्तीय शक्तियों का विभाजन किया गया है, लेकिन न्यायपालिका को विभाजन के पर, की परिधि से बाहर रखा गया है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची को अगर आप पढ़ें तो केंद्र और राज्य की शक्तियों के बंटवारे से संबंधित तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। औपचारिक रूप में और कानूनी दृष्टि से इन सूचियों की विषयों की संख्या वही बनी हुई है जो मूल संविधान में थी। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किए गए शक्तियों का विभाजन भारत सरकार अधिनियम 1935 में उल्लिखित योजना पर आधारित है। इसमें संघ सूची में अगर आप देखें तो संघ सूची में उन विषयों पर को शामिल किया गया जो राष्ट्रीय महत्व के होते हैं और जिन पर कानून बनाने का एकमात्र अधिकार केंद्रीय विधायिका यानी कि संसद को होता है। इस सूची में आप देखेंगे इस समय 100 विषय हैं और जब मूलतः जब बनाई गई थी उस समय संतानवे थे। इसमें आप देखें रक्षा हो गया, विदेशी मामले हो गए, युद्ध, अंतर्राष्ट्रीय संधि, अणु शक्ति, सीमा शुल्क, जनगणना, विदेशी ऋण, डाक तार, प्रसारण, टेलीफोन, विदेशी व्यापार, रेल, वायु एवं जल परिवहन, ये सभी आपके संघ सूची में आते हैं। वहीं राज्य सूची की अगर आप बात करें तो राज्य सूची इसमें उन विषयों को शामिल किया गया जो स्थानीय महत्व के और जिन पर कानून बनाने का एकमात्र अधिकार राज्य विधानमंडल को होता है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में संसद भी कानून बना सकती है। इस सूची में शामिल विषयों की इस समय संख्या इकसठ है, लेकिन जब ये बनाई गई थी उस समय मूलतः छियासठ विषय थे, जिसमें प्रमुख हैं लोक सेवा, कृषि, कारागार, भू राजस्व, लोक व्यवस्था, पुलिस, लोक स्वास्थ्य, स्थानीय शासन, क्रय विक्रय, सिंचाई इसमें आता है। एक आप देखेंगे समवर्ती सूची है और इसमें शामिल विषयों पर संसद और राज्य विधानसभा विधानमंडल दोनों द्वारा कानून बनाया जा सकता है। यदि दोनों कानून में विरोध है तो संसद द्वारा निर्मित कानून ही लागू होगा। इसमें इस समय बावन विषय हैं और मूलतः सैंतालीस विषय थे। उनमें इनमें प्रमुख हैं राष्ट्रीय जलमार्ग, परिवहन नियोजन, जनसंख्या नियंत्रण, समाचार पत्र, कारखाना, शिक्षा, आर्थिक, सामाजिक योजना, वन, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है। संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा वन, शिक्षा, जनसंख्या नियंत्रण, परिवार नियोजन, बाट व माप, जानवर तथा पक्षियों की सुरक्षा आदि विषय को समवर्ती सूची में शामिल कर दिया गया। और देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन को आप लोग लघु संविधान भी कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, क्योंकि आप देखिए इसमें बड़े एक तरह से आप सोचिए बड़े पैमाने पर एक तरह से इसमें संविधान किया गया था। संविधान में अवशिष्ट विधायी शक्तियां, जिन विषयों को संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में नहीं शामिल किया गया, उन पर कानून बनाने का अधिकार संसद को प्राप्त है। और अब भी अंतिम प्रविष्टि की संख्या संतानवे है, लेकिन कुल संख्या सौ है। प्रविष्टि संख्या दो का, तीन का, माफ करिए बानवे का, बानवे का जोड़ा गया और प्रविष्टि तैंतीस को हटाया गया। इसीलिए कहता हूं देखिए अभी भी अगर आप लोग अंतिम अनुच्छेद देखें तो तीन सौ पंचानवे देखने को मिलेगा, लेकिन वैसे गिनती में आप लोग देखें तो बढ़ जाती है जनसंख्या, उनकी चार सौ प्लस हो जाती है। अभी अंतिम प्रविष्टि छियासठ है और प्रविष्टि संख्या ग्यारह, उन्नीस, बीस और उनतीस और छत्तीस को हटाया गया। अभी अंतिम प्रविष्टि संख्या सैंतालीस है, लेकिन इसमें बावन कुछ कुल बावन है, जिनमें ग्यारह का, सत्रह का, सत्रह का, बीस का, तैंतीस का जोड़ा गया। तीनों अनुसूचियों की बात की जा रही है, ठीक है, ये भी याद रखिए। राज्य सूची अगर आप, आप देखें, राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने की संसद की शक्ति, संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास में यह प्रावधान किया गया कि यदि राज्यसभा अपने उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से यह पारित कर दे कि राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखकर संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बनाए, तो संसद को राज्य सूची में वर्णित विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है और संसद द्वारा इस प्रकार बनाया गया कानून एक वर्ष के लिए परिवर्तनीय होता है, लेकिन राज्यसभा द्वारा पारित कर इसे बार बार कई वर्षों के लिए बढ़ाया जा सकता है। राष्ट्रीय आपात एवं राष्ट्रपति शासन के समय भी संसद को राज्य सूची पर कानून बनाने का अधिकार होता है और राज्यों को सहमति से भी संसद राज्य सूची पर कानून बना सकती है। अनुच्छेद दो सौ तिरपन के अंतर्गत आप देखें, अंतर्राष्ट्रीय समझौता को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। और संघ के प्रमुख राजस्व स्रोत निगम कर, सीमा शुल्क, निर्यात शुल्क, कृषि भूमि को छोड़कर अन्य संपत्ति पर संपदा शुल्क, विदेशी ऋण, रेल, रिजर्व Bank, शेयर बाजार। और राज्य के प्रमुख राजस्व स्रोत में व्यक्ति कर, कृषि भूमि कर, संपदा शुल्क, भूमि एवं भवनों पर कर, पशुओं तथा नौकायन पर कर, विक्रय कर, वाहनों पर चुंगी। केंद्र व राज्यों के मध्य विवाद को सुलझाने के लिए मुख्यतः चार आयोग गठित किए गए, जो इस प्रकार हैं: प्रशासनिक सुधार आयोग, राजमन्नार आयोग, भगवान सहाय समिति, सरकारी आयोग। ये सभी देखिए केंद्र और राज्यों के से संबंधित हैं, संबंध से। सहकारिया सरकारिया आयोग की बात करें, सरकारिया आयोग तो उन्नीस सौ तिरासी में केंद्र सरकार ने उच्चतम न्यायालय के जो सेवानिवृत्त न्यायाधीश थे आर एस सरकारिया की अध्यक्षता में केंद्र और राज्य संबंधों पर तीन सदस्यीय आयोग का गठन किया था। बी शिवरामन और एम आर सेन आयोग के दो अन्य सदस्य थे। आयोग ने कहा कि वह केंद्र और राज्य सरकार के बीच सभी व्यवस्थाओं व कार्य पद्धतियों का परीक्षण करे और इस संबंध में उचित परिवर्तन व प्रमाणिक सिफारिश प्रदान करे और इसे अपने काम को पूरा करने के लिए एक वर्ष का समय दिया गया। तथापि इसका कार्यकाल चार बार बढ़ाना पड़ा था। और रिपोर्ट अंतिम अक्टूबर आप देखेंगे उन्नीस सौ सत्तासी में पेश की गई और इसका सार आधिकारिक तौर पर जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में जारी किया गया। आयोग ने निम्न ने केंद्र और राज्य संबंधों में सुधार की दिशा में दो सौ सैंतालीस सिफारिशें प्रस्तुत की थी। एक पुंछी आयोग अप्रैल 2007 में केंद्र सरकार ने केंद्र राज्य संबंधों की समीक्षा के लिए उच्चतम न्यायालय के भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश मदन मोहन पुंछी की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया था। इस आयोग ने अन्य चार सदस्य थे धीरेन्द्र सिंह और Vinod Kumar, professor N R Madhav Menon और डॉक्टर अमरेश बागची। फरवरी 2008 में डॉक्टर बागची के निधन के पश्चात विजय के पश्चात विजय विजय शंकर को आयोग के एक सदस्य के रूप में अक्टूबर 2008 में नियुक्त किया गया था। इस आयोग का गठन इसलिए किया गया था कि दो दशक पहले गठित सरकारिया आयोग के बाद बदलते राजनीतिक आर्थिक परिदृश्य के कारण काफी परिवर्तन हो चुके हैं। नए पर, नई परिस्थितियों में केंद्र राज्य संबंधों को पुनः आकलन किया जाना चाहिए आवश्यक है। केंद्र राज्य संबंधों से जुड़े कुछ प्रमुख उद्देश्य अनुच्छेद ये विषय वस्तु जैसे दो सौ सैंतालीस कुछ अतिरिक्त न्यायालयों की स्थापना का उपबंध करने की संसद की शक्ति की बात करता है। दो सौ उनचास राष्ट्रहित में राज्य सूची से संबंधित किसी मामले में संसद के कानून बनाने की शक्ति की बात करता है। दो सौ पचास राज्य सूची के किसी विषय पर आपातकाल की स्थिति में संसद के कानून बनाने की बात करता है। अनुच्छेद दो सौ बावन दो या अधिक राज्य अधिक राज्यों के उनकी सहमति के पश्चात संसद द्वारा कानून बनाने की शक्ति और किसी अन्य राज्य द्वारा इस विधान को अंगीकार करने की बात करता है। दो सौ तिरपन संसद को किसी अन्य देश या देश के साथ की गई किसी संधि, करार, अभिसमय अथवा किसी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, संगम या आप देखिए अन्य निकाय के में किए गए किसी विनिश्चय के कार्यान्वयन के लिए भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए विधि बनाने की शक्ति होती है। कुछ संतावन कुछ मामले मामलों में संघ का राज्य राज्यों के ऊपर नियंत्रण। दो सौ बासठ अंतर्राज्यीय नदियों और नदी घाटी घाटियों के पानी से संबंधित विवादों के संबंध में न्याय निर्णय। दो सौ अड़सठ क्या कहता है? संघ द्वारा आरोपित किंतु राज्यों द्वारा संग्रहित उपयोग किए गए कर। दो सौ अड़सठ ए इसमें संघ द्वारा आरोपित तथा राज्यों द्वारा संग्रहित एवं उपयोग किया गया सेवा कर। दो सौ उनहत्तर केंद्र द्वारा लगाए गए एवं संग्रहित किए गए किंतु राज्यों को दिए जाने वाले कर। दो सौ सत्तर केंद्र एवं राज्यों के बीच लगाए गए कर एवं संघ और राज्यों के बीच वितरण। दो सौ पचहत्तर कुछ राज्यों को संघ से अनुदान। दो सौ तिरासी संचित निधियों, आकस्मिकताओं निधियों और लोक लेखा में जमा धनराशियों की अभिरक्षा। दो सौ छियासी वस्तुओं की बिक्री और अथवा खरीद पर करारोपण का प्रतिबंध। दो सौ सतासी बिजली पर करों से छूट। दो सौ नवासी किसी राज्य की संपत्ति और एवं आय का संघीय करारोपण से छूट। दो सौ नब्बे कुछ व्यय और पेंशनों के संबंध में समायोजन। दो सौ बानवे भारत सरकार द्वारा किया गया उधार। दो सौ तिरानवे राज्यों द्वारा लिया गया उधार। इन सभी आर्टिकल को जरूर याद रखिएगा, ठीक है। लास्ट में हम लोग एक बार फिर से देखेंगे सभी आर्टिकल को। अब हम लोग बात करते हैं अंतर्राज्य परिषद के बारे में, और याद रखिए इससे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आता है। क्या होता है, आते रहते हैं क्वेश्चंस। तो संविधान का अनुच्छेद अगर दो सौ तिरसठ अगर आप लोग पढ़ेंगे तो इसके अंतर्गत केंद्र एवं राज्यों के बीच समन्वय स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति एक अंतर्राज्य परिषद की स्थापना कर सकता है। कौन? राष्ट्रपति साहब।
और पहली बार जून 1990 में अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी और जिसकी पहली बैठक बैठक आप देखेंगे 10 अक्टूबर 1990 में हुई थी। इसमें कौन सदस्य होते हैं? तो प्रधानमंत्री और उनके द्वारा मनोनीत छह कैबिनेट स्तर के मंत्री, सभी राज्यों एवं संघ राज्य क्षेत्रों के मुख्यमंत्री और संघ राज्य क्षेत्रों के प्रशासक, जिसमें आप देखिए मुख्यमंत्री नहीं होता है, वह उसका उपराज्यपाल यानी कि प्रशासक इसमें शामिल रहता है। और अंतर्राज्यीय परिषद की बैठक वर्ष में तीन बार की जाएगी और जिसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री या फिर उनकी अनुपस्थिति में प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त कैबिनेट स्तर का कोई मंत्री इसकी अध्यक्षता करेगा। और परिषद की बैठक के लिए आवश्यक है कि कम से कम दस सदस्य आवश्यक उपस्थित हों वहां। ठीक है, कितने? दस सदस्य अवश्य उपस्थित होना चाहिए। फिर आप देखिए नीति आयोग आता रहता है, आप सभी जानते हैं, और आप सभी को यह भी मालूम होगा कि प्रधानमंत्री जो हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री हैं मोदी साहब, इन्होंने 15 अगस्त 2014 को लाल किले की प्राचीर से राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में योजना आयोग के स्थान पर नई संस्था लाने की घोषणा की थी। ये आप देखते हैं कि योजना आयोग 1950 में आया हुआ था और आपने देखा है कि बारहवीं पंचवर्षीय की योजना के बाद खत्म कर दी गई, क्योंकि नीति नीति आयोग आ चुका है योजना आयोग को पीति स्थापित करके। एक जनवरी 2015 को मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के तहत एक नई संस्था जिसे राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान यानी कि national institution for transforming India NITI Aayog कहा गया और अस्तित्व में आया। आमतौर पर इसे नीति आयोग के नाम से आप लोग जानते हैं। किसके नाम से? नीति आयोग से। प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाला यह आयोग सरकार के थिंक टैंक के रूप में कार्य करेगा और केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकारों के लिए भी नीति निर्माण करने वाले संस्थान की भूमिका निभाएगा। केंद्र एवं राज्य सरकारों को राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व के महत्वपूर्ण मुद्दों पर यह रणनीतिक व तकनीकी सलाह भी देगा। योजना आयोग को भी देख लीजिए, पंद्रह अगस्त 2014 को इसे समाप्त करने की घोषणा की गई थी और भारत में योजना आयोग के समय संबंध में कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है। 15 मार्च 1950 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पारित प्रस्ताव के द्वारा योजना आयोग की स्थापना की गई थी। योजना आयोग का अध्यक्ष भी आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री हो, ही होता था और प्रथम योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे गुल, गुलजारी लाल नंदा। कौन? गुलजारी लाल नंदा। और प्रधानमंत्री आप देखिए जिस समय आप देखते थे कि 1950 में जब इसकी स्थापना हुई उस समय आप सभी जानते हैं कि जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे, तो वही इसके अध्यक्ष बनाए गए थे। ठीक है, अगर नीति आयोग की संरचना की बात करें तो आप देखेंगे इसमें अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री साहब, अभी नरेंद्र मोदी साहब हैं तो ये अध्यक्ष हैं। उपाध्यक्ष में राजीव कुमार, पूर्णकालिक सदस्य में आप देखेंगे B K Paul, B K Saraswat, professor Ramesh Ramesh Chandra और पदेन सदस्य में अमित शाह गृह मंत्री, निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री, राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री, नरेंद्र सिंह तोमर कृषि मंत्री और विशेष आमंत्रित में नितिन गडकरी, पीयूष गोयल, थावरचंद गहलोत, राव इंद्रजीत सिंह, अधिशासी परिषद के अन्य सदस्य, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और केंद्र शासित क्षेत्रों के उपराज्यपाल, मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत, अमिताभ कांत। एक बात और आपको बता देता हूँ, जिस साल आप लोग पेपर देने जा रहे हो उस समय आप लोग इनके अध्यक्ष तो आप समझते हैं कि प्रधानमंत्री हैं, तो ये तो आप लोगों को मालूम रहता है। उपाध्यक्ष, इसके पूर्णकालिक सदस्यों, पदेन सदस्यों और विशेष आमंत्रित सदस्यों के बारे में, अधिशासी परिषद के जो भी मुख्यमंत्री, आप सभी जो लोग पढ़ते रहते हैं राज्य में किस राज्य में कौन सा मुख्यमंत्री है या मुख्य कार्यकारी अधिकारी, इनको अपडेट करके जाया करिएगा कि हकीकत में है ये कि बदल गए। पंचवर्षीय योजना के भावी स्वरूप आदि के संबंध में यह आयोग सरकार को सलाह भी देगा और नीति आयोग का प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया थे। ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। फिर आती है राष्ट्रीय विकास परिषद और योजना आयोग के निर्माण में राज्यों की भागीदारी होनी चाहिए। इस विचार को स्वीकार करते हुए सरकार के एक प्रस्ताव द्वारा छह अगस्त, छह अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन हुआ था और अतः ये ना तो संवैधानिक निकाय है ना ही सांविधिक निकाय है। प्रधानमंत्री परिषद का अध्यक्ष होता है और योजना आयोग का सचिव भी इसका सचिव होता है। और भारतीय संघ के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और एवं योजना आयोग के सभी सदस्य इसके पदेन सदस्य होते थे। राष्ट्रीय विकास परिषद का मुख्य कार्य केंद्र व राज्य सरकारों और योजना आयोग के बीच सेतु की तरह काम करना होता है। अब आप देखिए, एक तो इसका काम खत्म हो चुका है, योजना आयोग के बीच जो सेतु की तरह कार्य करने हैं ये तो काम खत्म हो चुका है क्योंकि योजना आयोग अब हट चुका है। ठीक है, के संथानम ने राष्ट्रीय विकास परिषद को सुपर कैबिनेट की संज्ञा दी थी, ये कथन आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे वित्त आयोग आता है। संविधान का अनुच्छेद अगर दो सौ अस्सी आप लोग पढ़ेंगे तो वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया इसमें। वित्त आयोग के गठन का अधिकार राष्ट्रपति को होता है और वित्त आयोग के में राष्ट्रपति द्वारा एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य नियुक्त किए जाते हैं। जो पैसे के बंटवारा होता है ना राज्य के अंदर के बीच, उसी को लेकर आप देखिए वित्त आयोग बनाया गया। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग की सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाता है, समक्ष रखवाता है। और इसमें आप देखें तो राज्य वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस एक के द्वारा होता है। राज्य में आप लोग केंद्र में आप देख रहे हैं कि आपका राष्ट्रीय वित्त आयोग है और राज्यों में अपना वित्त आयोग होता है, तो उसकी बात हो रही है दो सौ तैंतालीस एक के तहत। वित्तीय आयोग वित्तीय प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। ये आपके अब तक के गठित जो वित्तीय आयोग हैं, ये आपका वित्त आयोग हो गया, नियुक्ति हो गई, अध्यक्ष हो गए, अवधि हो गई। जैसे पहला वित्त आयोग उन्नीस सौ इक्यावन में एक नियुक्ति हुई थी और केसी त्यागी, केसी नियोगी, इसके आप देखिए केसी नियोगी इसके अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ बावन से इसकी अवधि कब तक थी? उन्नीस सौ सत्तावन। दूसरा उन्नीस सौ छप्पन में गठित हुआ था, के संथानम इसके अध्यक्ष थे उन्नीस सौ सत्तावन से बासठ तक। तीसरा आपका उन्नीस सौ साठ में गठित हुआ था, ए के चंद्रा इसके चंदा इसके अध्यक्ष थे उन्नीस सौ बासठ से छियासठ तक। चौथा उन्नीस सौ चौसठ में गठित हुआ था, डॉक्टर पी बी राजमन्नार इसके अध्यक्ष थे, छियासठ से उनहत्तर तक चला था ये। पांचवा उन्नीस सौ अड़सठ में महावीर त्यागी इसके अध्यक्ष थे, उन्नीस सौ उनहत्तर से इसकी चौहत्तर तक इसकी अवधि थी। छठा आपका उन्नीस सौ बहत्तर में पी ब्रह्मानंद रेड्डी इसके अध्यक्ष थे।
उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी तक। सातवां आपका उन्नीस सौ सतहत्तर में जे पी सेलट थे इसके अध्यक्ष, उन्नीस सौ उन्यासी से लेकर चौरासी तक ये चला। आठवां आपका उन्नीस सौ बयासी में इसकी नियुक्ति हुई थी और वाई बी पी चौहान इसके अध्यक्ष थे और उन्नीस सौ पचासी से लेकर नवासी तक इसका अवधि रही। नौवा उन्नीस सौ सतासी में एन के पी साल्वे इसके अध्यक्ष थे और आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी से पंचानवे तक। दसवां उन्नीस सौ बानवे और के सी पंत इसके अध्यक्ष थे उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर सन दो हज़ार तक इसका अवधि थी। ग्यारह उन्नीस सौ अंठानवे में प्रोफेसर ए एम खुसरो इसके अध्यक्ष थे सन दो हज़ार से दो हज़ार पाँच तक। बारह बार दो हज़ार तीन में गठित हुआ, डॉक्टर सी रंगराजन इसके अध्यक्ष थे दो हज़ार पाँच से दो हज़ार दस तक। तेरह बार दो हज़ार सात में गठित हुआ, डॉक्टर विजय एल केलकर इसके अध्यक्ष थे दो हज़ार दस से दो हज़ार पंद्रह तक। चौदह बार आप देखेंगे कि आपका दो हज़ार तेरह में वाई बी रेड्डी की अध्यक्षता में और दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार बीस अवधि थी। पंद्रहवा दो हज़ार सत्रह में एन के सिंह इसके और इक्कीस से छब्बीस तक है। तो वे आप लोग अभी लेटेस्ट आपके पंद्रहवा है जो दो हज़ार सत्रह में हुआ था और एन के सिंह इसके अध्यक्ष हैं। अगर हम लोग वित्त आयोग के कार्यों की बात करें, अब आपके मन में ये सवाल आना स्वाभाविक सी बात है कि आखिर इस वित्त आयोग का गठन किस लिए होता है। तो वित्त आयोग द्वारा संघ व राज्यों के बीच करों की शुद्ध आगमों का वितरण और राज्यों के बीच ऐसे आगमों का आवंटन किया जाता है। और वित्त आयोग भारत की संचित निधि में से राज्यों के राजस्व में सहायता अनुदान को शासित करने वाले सिद्धांतों के बारे में बताता है। राज्य वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य के नगर के नगर पालिकाओं और पंचायतों के संसाधनों की पूर्ति के लिए राज्य की संचित निधि के संवर्धन के लिए जरूरी उपाय करता है। और राष्ट्रपति के द्वारा वित्त आयोग को सुदृढ़ वित्त के हित में निर्दिष्ट कोई अन्य विषय सौंपे जाने पर वित्त आयोग अपनी सलाह भी देता है। ये सभी वित्त आयोग के कार्य हैं। और पंद्रहवें वित्त आयोग द्वारा प्रयुक्त हस्तांतरण सूत्र राज्यों को धन आवंटन करने के मामले में, तो ये मापदंड हो गया। और बिहार टिप्पणी पिछले वित्त आयोग की तुलना में कितना बढ़ोतरी हुई। जनसंख्या ये आप देखिए पंद्रह परसेंट, इस बार उन्नीस सौ इकहत्तर की आबादी का कोई भारांश नहीं है। समग्र जनसंख्या भारांश को सत्ताईस दशमलव पांच से घटाकर पंद्रह कर दिया गया। क्षेत्र की बात करें तो आप देखेंगे पंद्रह दशमलव जीरो भारांश वही है। वन एवं पारिस्थितिकी की बात करें तो दस परसेंट भारांश बढ़ा दिया गया, इसमें पहले सात दशमलव पांच था अब दस कर दिया गया। आय अंतर अर्थात राज्यों की प्रति व्यक्ति आय के आधार पर क्रम पीसीआई वाले राज्यों का अधिक हस्तांतरण पैंतालीस दशमलव जीरो एक परसेंट, भारांश कम, ये आप देखेंगे पहले पचास परसेंट था जिसे पैंतालीस कर दिया गया।
और जनसांख्यिकीय प्रदर्शन, इसमें कुल प्रजनन दर के आधार पर इसमें 12.5 नया मापदंड आरंभ किया गया। कर प्रयास 2.5% यानी कि 2.5 नया मापदंड आरंभ किया गया। यह अंतिम बार बारहवें वित्त आयोग द्वारा उपयोग किया गया था। इस तरह से कुल 100% हो गया। पिछले वित्त आयोग के के विपरीत पंद्रहवां वित्त आयोग अनुशंसाओं कर अनुशंसाएं करने के लिए 1971 की जनगणना के आंकड़ों की अपेक्षा 2011 में जनगणना के आंकड़ों का उपयोग कर रहा है। क्या कर रहा है? कर रहा है। फिर आप देखिए लोक सेवा आयोग आता है। आप सभी लोग तैयारी भी करते हैं PCS, और PCS के लिए आप देखते होंगे कि आपके राज्य में एक आपका राज्य लोक सेवा आयोग होता है, और UPSC के लिए आप देखते हैं कि आपका लोक सेवा आयोग होता है। केंद्र में भारत में 1919 में कि भारत सरकार अधिनियम के अधीन सर्वप्रथम 1926 में लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी, और लोक सेवा आयोग की स्थापना के लिए उन्नीस सौ चौवन में विधि आयोग ने सिफारिश की थी। तो आप लोग जो लोक सेवा आयोग देखते हैं ना, इसकी स्थापना 1926 में हुई थी। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ये डायरेक्ट क्वेश्चंस कई बार बन जाता है। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या निर्धारित करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास है। वर्तमान में इसकी संख्या 10 रखी गई है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति 6 वर्षों के लिए कर, होती है। यदि वह 6 वर्ष के अंदर पैंसठ वर्ष की आयु पूरी कर लेता है तो वह पद से मुक्त हो जाएगा, पद से हट जाएगा। यानी कि कहने का मतलब है कि किसी व्यक्ति की नियुक्ति बासठ साल में होती है और आप सोचिए कि उसका छह साल अगर वो कवर करेगा, छह साल, तो आप समझ रहे हैं अड़सठ साल हो जाएगा। लेकिन पैंसठ साल इसकी समय आयु सीमा रखी गई है, तो जब भी वो पैंसठ साल का हो जाएगा हट जाएगा, ठीक है। और अगर आप सोचिए किसी की चालीस साल की उम्र में नियुक्ति होती है तो वो आराम से छह साल कवर करेगा, उसके पास बहुत लंबी उम्र रहेगी। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, परंतु इन्हें हटाने का अधिकार राज्यपाल को नहीं है, राष्ट्रपति के पास है। ये आप लोग जरूर अंतर याद रखिएगा इसमें, ठीक है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष या बासठ वर्ष की उम्र रखा गया है। इन दोनों में जो भी पहले हो, पूरा होगा उसी के तहत ये वे अवकाश ले लेंगे। देखिए लोक सेवा आयोग में पैंसठ साल रखा गया है, लेकिन वहीं राज्य लोक सेवा आयोग में बासठ रखा गया है, ठीक है। परंतु उन्हें कार्यकाल के बीच उच्चतम न्यायालय के प्रतिवेदन पर कुछ निर्भरताओं के होने पर संविधान के अनुच्छेद 317 के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा हटा भी सकता है। निर्वाचन आयोग आता है चुनाव करवाने के लिए। और एक बात क्लियर आप लोग याद रखिएगा, आपके राज्य में भी आप लोग राज्य निर्वाचन आयोग देखते होंगे, एक आपका राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग होता है, भारतीय निर्वाचन आयोग जैसे आप लोग कहते हैं, तो इसकी अगर बात करें तो संविधान का भाग 15 आप लोग पढ़ेंगे तो अनुच्छेद 324 से लेकर 329 में निर्वाचन से संबंधित उपबंध किए गए हैं। और भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी। यह एक स्थायी संवैधानिक निकाय है। संवैधानिक निकाय कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में उसका प्रावधान किया गया है, वर्णन किया गया है। निर्वाचन आयोग का गठन मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्त से किया जाता है, जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल छह वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो तब तक होगा। और वहीं अन्य चुनाव आयुक्त की बात करें तो इनका कार्यकाल छह वर्ष या बासठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो तब तक रखा गया है। इन दोनों में थोड़ा अंतर है, छह, अब देखिए पैंसठ साल, यहाँ बासठ साल। मुख्य चुनाव आयुक्त व अन्य चुनाव आयुक्तों को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर नब्बे हजार एवं भत्ते प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो पहले चुनाव आयोग एवं एक सदस्यीय आयोग था, परंतु अक्टूबर दो उन्नीस सौ तिरानवे में तीन सदस्यीय आयोग बना दिया गया था। अब आप कहेंगे कि निर्वाचन आयोग के काम क्या होते हैं, तो चुनाव क्षेत्र का परिसीमन, मतदाता सूचियों को तैयार करवाना, विभिन्न राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना, राजनीतिक दलों को आरक्षित चुनाव चिन्ह प्रदान करना, चुनाव करवाना, राजनीतिक दलों दलों के लिए आचार संहिता तैयार करना, ये सभी आपके चुनाव आयोग के काम है। चुनाव आयोग की स्वतंत्रता के लिए संवैधानिक प्रावधान। निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है, इसका निर्माण संविधान ने किया है और मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त को महाभियोग वियोग जैसी प्रक्रिया से ही हटाया जा सकता है। मुख्य चुनाव आयुक्त आयुक्त का दर्जा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के समान होता है। नियुक्ति के पश्चात मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त की सेवा शर्तों में कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। मुख्य चुनाव आयुक्त एवं अन्य चुनाव आयुक्त का वेतन भारत की संचित निधि में से दिया जाए। आप देखिए इस तरह से इसलिए किया जाता है कि निष्पक्ष तरीके से चुनाव हो। अगर आप देखिए कि निष्पक्ष तरीके से चुनाव नहीं होंगे तो आप सभी जानते हैं कि हमारे देश की जनता, जो हम लोग सबसे बड़ा लोकतंत्र होने का दम भरते रहते हैं, उसमें आप देखिए बाधा आ जाएगी। जब आपको मालूम हो जाए कि देखिए निष्पक्ष तरीके से चुनाव नहीं होंगे तो आप लोग घर से वोट डालने भी नहीं जाएंगे। ईवीएम, जिस पर आप देखिए हर चुनाव के बाद सवाल उठते रहते हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, केरल के पारूर विधानसभा के 50 बूथ पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग पहली बार उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। नवंबर नवंबर 1988 में मध्य प्रदेश के पांच पांच और राजस्थान के पांच और दिल्ली के छह विधानसभाओं में चुनाव में बड़े पैमाने पर ईवीएम का प्रयोग हुआ था। उन्नीस सौ अठासी में ईवीएम का प्रयोग करके उन्नीस सौ निन्यानवे में पूरा चुनाव कराने वाला प्रथम राज्य गोवा बना था। ईवीएम का प्रयोग करके पहली बार 2004 में संपूर्ण आम चुनाव कराए गए थे। 2009 से आम चुनाव में एवं सभी विधानसभाओं में चुनाव ईवीएम का प्रयोग होने लगा है। ईवीएम की विश्वसनीयता कायम रखने के लिए वीवीपीएटी यानी कि वोटर वेरीफाइबल verifiable paper audit trail machine की मदद ली जा रही है। और वीवीपीएटी व्यवस्था के तहत वोट डालने के तुरंत बाद आप देखेंगे कागज की पर्ची बनती है और आपको मस, उस मशीन पर दिख जाएगा कि आप लोगों ने सही वोट दिया हुआ है। इस पर जिस उम्मीदवार को वोट दिया जाता है उसका नाम और चुनाव चिन्ह सामने आ जाता है। और सबसे पहले इसका इस्तेमाल नागालैंड के चुनाव 2013 में हुआ था। भारतीय इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड और electronic electronics corporation India limited ने वीवीपीएटी मशीन को 2013 में बनाया हुआ था। तो ईवीएम के बारे में याद रखिएगा, ठीक है। राष्ट्रीय दल या का दर्जा हासिल करने के लिए आवश्यक शर्तें कौन सी होनी चाहिए? लोकसभा आम चुनाव आम चुनाव अथवा राज्य विधानसभा चुनाव में किन्हीं चार अथवा अधिक राज्यों में कुल डाले गए वैध मतों का छह प्रतिशत हासिल करना होगा। इसके अलावा इसे किसी एक राज्य अथवा राज्यों से विधानसभा की कम से कम चार सीटें जीतनी होगी। लोकसभा में दो प्रतिशत सीटें हों या फिर एक कम से कम तीन विभिन्न राज्यों में हासिल की गई हो। तो ये शर्तें होनी चाहिए राष्ट्रीय दल का दर्जा हासिल करने के लिए। वर्तमान में मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय राजनीतिक दलों की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी है जिसका चुनाव चिन्ह कमल है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जिसका चुनाव चिन्ह पंजा है, भारतीय कम्युनिस्ट दल हसिया और बाली है इसका चुनाव चिन्ह, राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी घड़ी है, बहुजन समाज पार्टी हाथी है असम को छोड़कर, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी हसिया हथौड़ा और तारा है, तृणमूल कांग्रेस पार्टी जोड़ा है इसका फूल, नेशनल पीपुल्स पार्टी पुस्तक है। तो ये सभी आप देखेंगे अभी तक क्या है आपकी, क्या है राष्ट्रीय पार्टी, ठीक है, राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं आपके। और क्षेत्रीय दल में देखें तो उनका चुनाव चिन्ह तो तेलुगु देशम पार्टी साइकिल है, ये आंध्र प्रदेश में राज्य में, समाजवादी पार्टी साइकिल है उत्तर प्रदेश में, असम गण परिषद हाथी है असम में, झारखंड मुक्ति मोर्चा तीर कमान है झारखंड में, लोक जनशक्ति पार्टी बंगला है बिहार में, तेलंगाना राष्ट्रीय पार्टी कार है तेलंगाना में, पैंथर्स पार्टी साइकिल है जम्मू कश्मीर में, नेशनल कॉन्फ्रेंस हल इसका चुनाव चिन्ह है जम्मू कश्मीर में, राष्ट्रीय जनता दल लालटेन है बिहार झारखंड में, शिवसेना तीर कमान है महाराष्ट्र में, ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक शेर है इसका पश्चिम बंगाल में, अन्ना द्रविड़ मुन्नेट मुन्नेत्र कड़गम ये दो पत्ती है तमिलनाडु में, महाराष्ट्र महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी शेर है गोवा में, सिक्किम संग्राम परिषद इसका चुनाव चिन्ह हाथी है सिक्किम में, द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम उगता सूरज है तमिलनाडु पुडुचेरी में, नागालैंड पीपल्स पार्टी काउंसिल मुर्गा है इसका चुनाव चिन्ह नागालैंड में है ये पार्टी, अकाली दल बादल तराजू है इसका चुनाव चिन्ह पंजाब में, जनता दल यू ये तीर है इसका चुनाव चिन्ह बिहार झारखंड में, मुस्लिम लीग सीडी है केरल में इसका क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मतदाताओं का मतदाता का फोटो युक्त पहचान पत्र निर्वाचन आयोग द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे के चुनाव में जाली मतदान और कुछ मतदाताओं पर नियंत्रण के लिए मतदाता के फोटो युक्त पहचान पत्र का उपयोग किया गया। अभी आप लोगों के पास होगा तो आप सभी देखते होंगे। पंजीकृत मतदाताओं को फोटो युक्त पहचान पत्र जारी करने का आधार मतदाता सूची है और सामान्य रूप से प्रतिवर्ष इस मतदाता सूची में संशोधन किया जा सकता है।
और नवंबर की पहली तारीख पात्रता तिथि मानी जाती है। और इस तिथि को 18 वर्ष की आयु पूरी करने वाले या इससे अधिक आयु की प्रत्येक भारतीय नागरिक मतदाता सूची में शामिल होने का पात्र होता है और वह इसके लिए आवेदन कर सकता है। एक बार सूची में पंजीकृत हो जाने के बाद आप देखेंगे वह फोटो युक्त पहचान पत्र प्राप्त करने का पात्र हो जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। परिसीमन आयोग के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। संविधान में परिसीमन आयोग के संबंध में कोई स्पष्ट निर्देश नहीं है। अनुच्छेद अगर बयासी को आप लोग पढ़ें तो प्रत्येक जनगणना की समाप्ति पर लोकसभा और राज्य के निर्वाचन क्षेत्रों के विभाजन और पुनः समायोजन का कार्य संसद द्वारा विहित अधिकारों द्वारा किए जाने का प्रावधान किया गया है। अगर बयालीसवां संविधान संशोधन देखें जो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, तो अनुच्छेद बयासी में संशोधन कर परिसीमन वर्ष दो हज़ार तक के लिए रोक लगा दी गई थी। फिर आप देखेंगे इससे जुड़ा हुआ चौरासीवां संविधान संशोधन हुआ दो हज़ार एक में, और इसके द्वारा संविधान के अनुच्छेद बयासी और एक सौ सत्तर तीन की शर्तों में संशोधन किया गया और जिसके अनुसार देश में लोकसभा और विधानसभा की सीटों की संख्या वर्ष दो हज़ार छब्बीस तक कोई वृद्धि कोई कमी नहीं की जाएगी। परिसीमन आयोग दो हज़ार दो का गठन बारह जुलाई दो हज़ार दो को न्यायमूर्ति कुलदीप सिंह की अध्यक्षता में किया गया था। और इस आयोग ने सिफारिशों को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दस जनवरी दो हज़ार आठ को मंजूरी प्रदान की थी। नए परिसीमन ने लोकसभा में आरक्षित सीटों की संख्या बढ़ जाएगी और नया परिसीमन दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर होगा। ये अब तक गठित चार परिसीमन आयोग हैं। पहला परिसीमन आयोग आप देखेंगे उन्नीस सौ बावन में, पर दूसरा परिसीमन आयोग उन्नीस सौ बासठ में, तीसरा परिसीमन आयोग उन्नीस सौ तिहत्तर में और भारतीय परिस तीसरा चौथा परिसीमन आयोग दो हज़ार दो में। तो इन चार को अभी तक याद रखिएगा, चार अभी तक गठित हुए। परिसीमन आयोग में देश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त सहित सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के निर्वाचन आयुक्त इस आयोग के सदस्य होते हैं। परिसीमन आयोग का प्रमुख कार्य हाल की जनगणना के आधार पर विभिन्न विधानसभाओं और लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा का पुनर्सीमांकन करना होता है। परिसीमन आयोग के आदेशों को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। परिसीमन आयोग के आदेशों को लोकसभा और संबंधित राज्य की विधानसभाओं में रखा जाता है, किंतु लोकसभा और राज्य विधानसभा परिसीमन आयोग के आदेशों में कोई सुधार या संशोधन नहीं कर सकती है। परिसीमन आयोग द्वारा प्रत्येक राज्य का के प्रति प्रदत्त प्रतिनिधित्व में कोई बदलाव नहीं किया जा सकता है किया जाता, किंतु जनगणना के आधार पर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से संबंधित सीटों में परिवर्तन कर दिया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नए परिवीसन परिसीमन के बाद आप देखेंगे आरक्षित सीटों की बात करें तो ये जाति हो गई, पहले आरक्षित सीटें इतनी थी, नए परिसीमन के बाद आरक्षित सीटें इतनी है। जैसे अनुसूचित जाति को ले लीजिए, पहले आरक्षित सीटें थी उन्यासी, अब कितनी हो गई चौरासी, यानी कि कितनी बढ़ गई पांच। अनुसूचित जनजाति की बात करें तो आप देखेंगे इकतालीस थी पहले, अब सैंतालीस हो गई, यानी कि छह बढ़ गई। अनारक्षित सीटों की बात करें आप देखें चार सौ बारह सीटें ऐसी हैं जिस पर कोई भी चुनाव लड़ सकता है। अनुसूचित जाति कहने का मतलब है कि इस पर आप देखिए अनुसूचित जाति के लोग ही चुनाव लड़ पाएंगे, अनुसूचित जनजाति के चुनाव ही लड़ पाएंगे, ठीक है। तो आरक्षण आप समझ रहे हैं, उनके लिए आरक्षित सीटें हैं।
उनकी स्थिति को देखते हुए ऐसा माना जाता है कि उनके, उन्हें अच्छी तरह से आप सोचिए कि अधिकार नहीं मिल पाए हैं। वैसे राज्य जिनका परिसीमन आयोग 2002 के द्वारा परिसीमन नहीं हो सका, असम, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, झारखंड। पूर्वोत्तर के चार राज्यों में स्थानीय विरोध और अदालतों के स्थगन आदेश के कारण परिसीमन नहीं हो सका, जबकि झारखंड में सरकारी नीति के विपरीत आरक्षित सीटें कम होने के कारण यह परिसीमन पूरा नहीं हो सका। क्या नहीं हो सका? पूरा नहीं हो सका। भारतीय राज्य व्यवस्था में वरीयता क्रम अनुक्रम। भारतीय राज्य व्यवस्था में विभिन्न पदाधिकारियों का वरीयता अनुक्रम ये है। सबसे पहले राष्ट्रपति आते हैं, फिर उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, फिर आप देखेंगे राज्य के राज्यपाल अपने राज्यों में, और फिर आप देखेंगे पांचवें नंबर पर भूतपूर्व राष्ट्रपति को, पांच का में उप प्रधानमंत्री को रखा गया, छह में आप देखेंगे भारत का मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा अध्यक्ष को रखा गया, साथ में केंद्रीय कैबिनेट मंत्री और राज्य के मुख्यमंत्री अपने अपने राज्यों में, योजना आयोग का उपाध्यक्ष, पूर्व प्रधानमंत्री और संसद के विपक्ष का नेता रखा गया है। सात का में भारत रत्न से सम्मान के जो व्यक्ति हैं सम्मान पाए हुए उन्हें रखा गया। आठ में राजदूतों को रखा गया। नौ में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को रखा गया। नौ का में मुख्य निर्वाचन आयुक्त और भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक को रखा गया। दस में राज्यसभा का उपसभापति, लोकसभा का उपाध्यक्ष, योजना आयोग के सदस्य और केंद्र में राज्य मंत्री को रखा गया है। भारत रत्न एकमात्र ऐसा पुरस्कार है जिसे वरीयता अनुक्रम में स्थान दिया गया है। और मुख्य चुनाव आयुक्त की श्री सेशन के आग्रह पर सरकार ने मुख्य चुनाव आयुक्त के को नौ का की स्थिति प्रदान की थी और यानी उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के समकक्ष दर्जा यह संशोधन अगस्त उन्नीस अगस्त तिरानवे में किया गया था। ठीक है, तो ये भी याद रखिए। राजभाषा, इसमें अनुच्छेद दो तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक व्यवस्था की गई है। संविधान का भाग अगर सत्रह आप लोग पढ़ें तो अनुच्छेद 343 के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 344 में राष्ट्रपति को राजभाषा से संबंधित कुछ विषयों में सलाह देने के लिए एक आयोग की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है और राष्ट्रपति ने इस अधिकार का प्रयोग करते हुए 1955 में श्री बीजे खरे की अध्यक्षता में प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किया था। इस आयोग ने 1956 में अपना प्रतिवेदन दिया था। तो याद रखिए, हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी नहीं है, राजभाषा हिंदी है। ठीक है, राजभाषा। और संविधान की आठवीं अनुसूची में अनुसार निम्नलिखित भाषाओं को राजभाषा के रूप में मान्यता प्राप्त है। इसमें असमिया हो गया, बंगला हो गया, गुजराती हो गया, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, मैथिली, संथाली, डोंगरी, बोडो हो गई। ठीक है, और आप देखेंगे उन्नीस सौ सड़सठ में संविधान के 21वें संविधान संशोधन द्वारा सिंधी को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। उन्नीस सौ बानवे में आप देखेंगे इकहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ था, इसके द्वारा मणिपुरी कोंकणी, नेपाली को आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया था। फिर आप देखेंगे बानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा इसमें आठवीं अनुसूची में मैथिली, संथाली, डोंगरी और बोडो भाषा को जोड़ा गया था। इस तरह से टोटल आपकी 22 है। ठीक है, राज्य की भाषा की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद 345 के अधीन प्रत्येक राज्य के विधानमंडल को यह अधिकार दिया गया कि वह विधि द्वारा राज्य की राजकीय राजकीय प्रयोजनों में से सब या किसी के प्रयोग के लिए उस राज्य में प्रयुक्त होने वाली भाषाओं में से किसी एक या अनेक को या हिंदी को अंगीकार कर सकता है, परंतु जब तक राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा अन्यथा उपबंध ना करे तब तक राज्य के भीतर उन शासकीय प्रयोजन के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाता रहेगा और जिनके लिए उसका इस संविधान के प्रारंभ से ठीक पहले प्रयोग किया जा रहा था। इस उपबंध के अंतर्गत अधिकांश राज्यों ने मुख्य क्षेत्रीय भाषा को अपनी राजभाषा के रूप में अंगीकार किया है। जैसे आंध्र प्रदेश ने आंध्र प्रदेश ने तेलुगु को, केरल ने मलयालम को, असम ने असमिया को, बंगाल ने पश्चिम बंगाल ने बंगाली को, उड़ीसा में उड़िया को, गुजरात में गुजराती के अतिरिक्त हिंदी भी है, गोवा में कोंकणी के अतिरिक्त मराठी भी है, गुजराती भी है, जम्मू कश्मीर ने उर्दू को, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड ने अंग्रेजी को, पुदुचेरी ने फ्रांसीसी को, त्रिपुरा ने कोकोरो कोकोरोक को और मिजोरम ने मिजो को। ध्यान देने की बात यह है कि राज्य द्वारा भाषा का चुनाव संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित भाषाओं तक ही सीमित नहीं है, उसके बाहर भी कुछ है। राज्यों के परस्पर संबंधों में तथा संघ तथा राज्यों के परस्पर संबंधों में संघ की राजभाषा को ही प्राधिकृत भाषा माना जाएगा, परंतु ये यदि दो या अधिक राज्य यह करार करते हैं कि उन राज्यों के बीच पत्तादि की राजभाषा हिंदी भाषा होगी तो ऐसे पत्तादि के लिए उस भाषा का प्रयोग किया जा सकेगा। ये अनुच्छेद 346 कहता है। उच्चतम और उच्च न्यायालयों तथा विधानमंडलों की भाषा संविधान में प्रावधान किया गया है कि जब तक संसद द्वारा कानून बनाकर अन्यथा प्रावधान न किया जाए तब तक उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालयों में भाषा अंग्रेजी अंग्रेजी होगी और संसद तथा राज्य विधानमंडलों द्वारा पारित कानून भी अंग्रेजी में ही होंगे। अभी भी आप देखते हैं कि अंग्रेजी में ही कुछ बहुत सारे आप डॉक्यूमेंट देखते हैं। संविधान के अधीन किसी भाषा को राष्ट्रीय भाषा के रूप में नहीं अपनाया गया और इसके अधीन हिंदी को केवल राजभाषा के रूप में राजभाषा के रूप में रखा गया है, अर्थात भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है। क्या है? राष्ट्रीय भाषा नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं आपात उपबंध के बारे में। आप लोगों ने राष्ट्रीय आपातकाल सुना होगा और सबसे चर्चित आप देखिए तो रहता है इंदिरा गांधी के समय का। राष्ट्रपति शासन के बारे में भी सुना होगा, वित्तीय आपात काल के बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। तो भारतीय संविधान में तीन तरह का, कितने, तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। इसमें आप देखेंगे राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रपति शासन और वित्तीय आपात। सबसे पहले राष्ट्रीय आपात की बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ बावन अगर आप लोग पढ़ें तो इसकी घोषणा निम्नलिखित में से किसी एक आधार पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। या तो युद्ध हो, या बाह्य आक्रमण हो गया हो, या सशक्त विद्रोह हो गया हो। इन तीन वजह से आप देखिए कि राष्ट्रपति साहब राष्ट्रीय आपातकाल लगा सकते हैं।
राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर करता है और राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा को न्यायालय में प्रश्नगत किया जा सकता है। चवालीसवां संविधान संशोधन संशोधन द्वारा तीन सौ बावन के अधीन उद्घोषणा संपूर्ण भारत में या उसके किसी भाग में की जा सकती है। ठीक है, और राष्ट्रीय आपातकाल के समय राज्य सरकार राज्य सरकार निलंबित नहीं की जाती है और अपितु वह संघ की कार्यपालिका के पूर्ण नियंत्रण में आ जाती है। राष्ट्रपति द्वारा की गई आपात की घोषणा एक माह तक प्रवर्तन में रहती है। यदि इस दौरान इसे संसद के दो तिहाई बहुमत से अनुमोदित करवा लिया जाता है तो वह छह माह तक प्रवर्तन में रहती है। संसद इसे पुनः एक बार में छह महीने तक बढ़ा सकती है। और यदि आपात यदि आपात की उद्घोषणा तब की जाती है जब लोकसभा का विघटन हो गया और लोकसभा का विघटन एक मास के अंतर्गत आपात उद्घोषणा का अनुमोदन किए बिना हो जाता है तो आपात उद्घोषणा लोकसभा की प्रथम बैठक की तारीख से 30 दिन के अंदर अनुमोदित अनुमोदित होना चाहिए, अन्यथा 30 दिन के बाद यह परिवर्तन में नहीं रहेगा। यदि लोकसभा साधारण बहुमत से आपात उद्घोषणा को वापस लेने का प्रस्ताव पारित कर दे तो राष्ट्रपति को उद्घोषणा वापस लेनी पड़ती है। आपात उद्घोषणा पर विचार करने के लिए लोकसभा का विशेष अधिवेशन तब आहूत किया जा सकता है जब लोकसभा की कुल सदस्य संख्या एक दसवां भाग सदस्यों द्वारा लिखित सूचना लोकसभा के अध्यक्ष को जब सत्र चल रहा हो या राष्ट्रपति को जब सत्र नहीं चल रहा हो दी जाती है। ठीक है, और लोकसभा या लोकसभा अध्यक्ष या राष्ट्रपति सूचना प्राप्ति के चौदह दिन के अंदर लोकसभा का विशेष अधिवेशन आहूत कर सकते हैं। क्या करते हैं? अधिवेशन आहूत करते हैं, बुलाते हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि आपातकाल की उद्घोषणा के प्रभाव क्या रहते हैं। अगर मान लीजिए कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपका आपातकाल लगाया गया तो इसके प्रभाव क्या रहते हैं? तो इसका प्रभाव रहता है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति संघीय कार्यपालिका के अधीन हो जाती है। संसद की विधायी शक्तियां शक्ति राज्य सूची से संबद्ध विषयों तक विस्तृत हो जाती हैं, अर्थात संसद को राज्य सूची में वर्णित विषयों पर कानून बनाने का अधिकार प्राप्त हो जाता है और केंद्र तथा राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों के सामान्य वितरण का निलंबन हो जाता है। यद्यपि राज्य विधायिका निलंबित नहीं होती है। संक्षेप में अगर आप देखें तो संविधान संघीय की जगह एकात्मक हो जाता है और संसद द्वारा आपातकाल में राज्यों के विषय पर बनाए गए कानून आपातकाल की समाप्ति के बाद छह माह तक प्रभावी रहते हैं, उसके बाद समाप्त हो जाते हैं। जब राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा लागू हो तब राष्ट्रपति केंद्र और राज्य के मध्य करों के संवैधानिक वितरण को संशोधित कर सकता है। इसका मतलब यह है कि राष्ट्रपति केंद्र से राज्यों को दिए जाने वाले धन वित्त को कम अथवा समाप्त कर सकता है। ऐसे संशोधन उस वित्त वर्ष की समाप्ति तक जारी रहते हैं जिसमें आपातकाल समाप्त होता है। इसमें एक और प्रभाव हो सकता है। राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति में लोकसभा का कार्यकाल इसके सामान्य कार्यकाल पांच वर्ष से आगे संसद द्वारा विधि बनाकर एक समय में एक वर्ष के लिए कितने भी समय तक बढ़ाया जा सकता है, किंतु यह विस्तार आपातकाल की समाप्ति के बाद छह माह से ज्यादा नहीं हो सकता है। उदाहरण के लिए पांचवी लोकसभा उन्नीस सौ इकहत्तर से सतहत्तर का कार्यकाल आप देखिए दो बार एक एक साल के लिए बढ़ाया गया था इंदिरा गांधी के ठीक है, दो बार एक समय में एक वर्ष के लिए बढ़ाया गया था। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन और तीन सौ उनसठ राष्ट्रीय आपातकाल में मूल अधिकारों पर प्रभाव का वर्णन करता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन लागू होगा तो आप देखिए अनुच्छेद उन्नीस द्वारा दिए गए मूल अधिकारों के निलंबन से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ अन्य मूल अधिकारों के निलंबन, जिसमें आप देखिए बीस और इक्कीस द्वारा प्रदत्त अधिकारों को छोड़ के, ठीक है, से संबंधित है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। एक बात और समझ में लीजिए, अनुच्छेद बीस और इक्कीस किसी भी तरह से खत्म नहीं किया जा सकता है, ठीक है। वहां बीस इक्कीस बाईस बोल दिया था तो वहां सॉरी माफ करिएगा, ठीक है, यहाँ बीस और इक्कीस है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन के अनुसार जब राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की जाती है तब अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकार स्वतः ही निलंबित हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो राज्य अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों को कम करने अथवा हटाने के लिए कानून बना सकता है और अथवा कोई कार्यकारी निर्णय ले सकता है, और ऐसे ऐसे किसी कानून अथवा कार्य को इस आधार पर कि वह अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त पाँच छह मूल अधिकारों का उल्लंघन है, चुनौती नहीं दी जा सकती है। अब राष्ट्रीय आपातकाल समाप्त हो जाता है तो अनुच्छेद उन्नीस स्वतः पुनः जीवित हो जाते हैं, पुनः अस्तित्व में आ जाते हैं। उन्नीस सौ अठहत्तर में आप देखेंगे चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के अनुच्छेद तीन सौ अंठावन की संभावना पर दो प्रकार से प्रतिबंध लगा सक, लगा दिया गया है। प्रथम अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों को युद्ध अथवा बाह्य आक्रमण के आधार पर घोषित आपातकाल में ही निलंबित किया जा सकता है, न कि सशक्त विद्रोह के आधार पर। दूसरे में आप देखेंगे केवल उन विधियों को जो आपातकाल से संबंधित हैं चुनौती नहीं दी जा सकती है और तथा ऐसी विधियों के अंतर्गत दिए गए कार्यकारी निर्णय को भी चुनौती नहीं दी जा सकती है। अन्य मूल अधिकारों की बात करें तो आप देखेंगे अनुच्छेद तीन सौ उनसठ राष्ट्रपति को राष्ट्र आपातकाल में मूल अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय जाने के अधिकार को निलंबित करने के लिए अधिकृत करता है। और अनुच्छेद आप देखें तीन सौ उनसठ के अंतर्गत मूल अधिकार नहीं अपितु उनका लागू होना निलंबित होता है। वास्तव रूप में ये अधिकार जीवित रहते हैं, केवल इनके तहत उपचार निलंबित हो जाता है और यह निलंबन उन्हें उन्हें मूल अधिकारों से संबंधित संबंधित होता है जो राष्ट्रपति के आदेश में वर्णित हैं। जब राष्ट्रपति का आदेश प्रभावी रहता है तो राज्य उस मूल अधिकारों को रोकने व हटाने के लिए कोई भी विधि बना सकता है या कार्यकारी कदम उठा सकता है। ऐसी किसी भी विधि या कार्य की को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है कि यह संबंधित मूल अधिकारों से साम्य नहीं रखता है और इस विधि के प्रभाव में किए गए विधायी व कार्यकारी कार्यों को आदेश संपत्ति के उपरांत चुनौती नहीं दी जा सकती है। चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के क्षेत्र में दो प्रतिबंध लगाता है। प्रथम, राष्ट्रपति अनुच्छेद बीस और इक्कीस के अंतर्गत दिए गए अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय में जाने के अधिकारों को निलंबित नहीं कर सकता है, यानी अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का अधिकार अनुच्छेद बीस और प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार इक्कीस आपातकाल में भी चालू रहते हैं, उनका प्रभाव रहता है। द्वितीय, केवल उन्हीं विधियों को चुनौती से संरक्षण प्राप्त है जो आपातकाल से संबंधित है, उन विधियों व कार्यों को नहीं जो इनके तहत बनाए गए हैं।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एम लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे या पॉलिटी पढ़ेंगे, पॉलिटी की जो एनसीईआरटी की बुक है तो उसमें आप लोग बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। और मेरा मानना है कि देखिए संविधान को, भारत के संविधान को कम से कम आप लोग विस्तार में जरूर पढ़िएगा। एक सब्जेक्ट तो आपको विस्तार में पढ़ना चाहिए। आप देख सकते हैं कि हमारे देश के जो नागरिक हैं उन्हें संविधान के बारे में मालूम ही नहीं रहता है, और जब तक मालूम नहीं रहेगा तब तक आप संविधान में जो आपके अधिकार दिए गए कैसे आपको मालूम चलेंगे। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ, अंठावन और उनसठ में अंतर देखें तो अनुच्छेद तीन सौ अंठावन केवल अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ उन सभी मूल अधिकारों से संबंधित है जिनका राष्ट्रपति के आदेश द्वारा निलंबन हो जाता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन स्वतः ही आपातकाल की घोषणा होने पर अनुच्छेद 19 के अंतर्गत के मूल अधिकारों का निलंबन कर देता है। दूसरी ओर अनुच्छेद तीन सौ उनसठ मूल अधिकारों का निलंबन स्वतः नहीं करता है, यह राष्ट्रपति को शक्ति देता है कि वह मूल अधिकारों के निलंबन को लागू करे। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन केवल बाह्य आपातकाल जब युद्ध या बाहरी आक्रमण के आधार पर आपातकाल घोषित हो में लागू होता है, न कि आंतरिक आपातकाल जब सशक्त विद्रोह के कारण आपातकाल घोषित के समय। दूसरी ओर आप देखें तो अनुच्छेद तीन सौ उनसठ बाह्य तथा आंतरिक दोनों आपातकाल में लागू होता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन अनुच्छेद अनुच्छेद 19 को आपातकाल की संपूर्ण अवधि के लिए निलंबित कर देता है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ मूल अधिकारों के निलंबन को राष्ट्रपति द्वारा उल्लेख की गई अवधि के लिए लागू करता है। यह अवधि संपूर्ण आपातकालीन अवधि या अल्पावधि हो सकती है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन संपूर्ण देश में और अनुच्छेद तीन सौ उनसठ संपूर्ण देश अथवा किसी भाग विशेष में लागू हो सकता है। अनुच्छेद तीन सौ अंठावन अनुच्छेद 19 का को पूर्ण रूप से निलंबित कर देता है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ अनुच्छेद 20 और 21 को के निलंबन को लागू नहीं करता है। और अनुच्छेद तीन सौ अंठावन राज्य को अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मूल अधिकारों से साम्य नहीं रखने वाले नियम बनाने का अधिकार देता है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ केवल उन्हीं मूल अधिकारों के संबंध में ऐसे कार्य करने का अधिकार देता है जिन्हें राष्ट्रपति के आदेश द्वारा निलंबित किया गया हो। अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन बाह्य आक्रमण के आधार पर आपात की प्रथम घोषणा चीनी आक्रमण के समय आप देखिए 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी। यह उद्घोषणा छब्बीस दस जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को वापस ली गई थी। तो याद रखिए 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को पहली बार आपका राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था, जब चीन ने हमारे ऊपर आक्रमण किया था, और ये प्रभाव में रहा था दस जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को ये वापस ले लिया गया था। दूसरी बार आप देखेंगे कि 3 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तान के से युद्ध के समय की गई थी बाह्य आक्रमण के आधार पर। और तीसरी बार आप सभी जानते हैं कि 26 जून 1975 को आंतरिक गड़बड़ी की आशंका के आधार पर जारी किया गया था इंदिरा गांधी के समय। आप देखिए उनकी काला अध्याय एक तरह से आप कहिए हमारे इतिहास का रहा है वो समय। और आप देखिए कि इतने अच्छे अच्छे काम किए इंदिरा गांधी ने, लेकिन उनकी एक गलती की वजह से, तानाशाही रवैये की वजह से उनके देखिए जो अच्छे काम थे उन पर भी पानी फिर गया। दूसरी तीसरी उद्घोषणा को मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर में वापस ली गई थी। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। क्या चाहिए? याद रखना चाहिए।
राज्य में राज्य में राष्ट्रपति शासन सुनते हैं, तीन सौ छप्पन के तहत लगाया जाता है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अधीन राष्ट्रपति किसी राज्य में यह समाधान समाधान हो जाने पर कि राज्य में संविधान संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है अथवा राज्य संघ की कार्यपालिका के किन्हीं निर्देशों का अनुपालन करने में असमर्थ रहता है तो आपात स्थिति की घोषणा कर सकता है। राज्य में आपात की घोषणा के बाद संघ न्यायिक कार्य छोड़कर राज्य प्रशासन के कार्य करने अपने हाथ में ले लेता है। राज्य में आपात उद्घोषणा की अवधि दो मास होती है, इससे अधिक के लिए संसद से अनुमति लेनी होती है और तब यह छह माह की हो, होती है और अधिकतम तीन वर्ष तक यह एक राज्य के प्रवर्तन में रह सकती है और इससे अधिक के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ता है। सर्वप्रथम 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को पंजाब राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग किया गया था भार्गव मंत्रिमंडल के पतन के कारण। और आप देखिए सबसे पहले आप देखिए पंजाब राज्य में और सबसे ज्यादा राष्ट्रपति शासन पंजाब में लगा है। सर्वाधिक समय तक उन्नीस सौ माफ करिए सर्वाधिक समय तक अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग जम्मू कश्मीर राज्य में रहा है। ये उन्नीस सात उन्नीस सौ नब्बे से आप देखेंगे नौ दस उन्नीस सौ छियानवे तक, ठीक है, छह साल आप देख सकते हैं लगभग, ठीक है। फिर आपके वित्तीय आपातकाल आप सभी जानते हैं आर्टिकल 360 के तहत ये व्यवस्था की गई है। 360 के तहत वित्तीय आपातकाल की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा तब की जाती है जब उसे विश्वास हो जाए कि ऐसी स्थिति विद्यमान है जिसके कारण भारत के भारत की वित्तीय स्थायित्व या साख को खतरा है। वित्तीय आपात की घोषणा को दो महीने के भीतर संसद के दोनों सदनों के सम्मुख रखना, उनकी स्वीकृति प्राप्त करना आवश्यक होता है। और वित्तीय आपात की घोषणा उस समय की जाती है जब लोकसभा विघटित हो, तो तो दो महीने के भीतर राज्यसभा की स्वीकृति मिलने के उपरांत वह आगे भी लागू रहेगी, किंतु नवनिर्वाचित लोकसभा के द्वारा उसकी प्रथम बैठक के आरंभ से तीस दिन के भीतर ऐसी घोषणा को स्वीकृति आवश्यक होती है और इसकी अधिकतम समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है। यानी एक बार में यदि इसे संसद में दोनों सदनों में मंजूरी प्राप्त हो जाए तो वित्तीय आपातकाल अनिश्चित काल के लिए तब तक प्रभावी रहेगा जब तक इसे वापस न लिया जाए, और राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल की घोषणा को किसी समय वापस ले सकता है। और अगर आपसे पूछे कि वित्तीय आपात के क्या प्रभाव हो सकते हैं, तो उच्चतम न्यायालय उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों और संघ तथा राज्य सरकारों के अधिकारियों के वेतन में कमी की जा सकती है। राष्ट्रपति आर्थिक दृष्टि से किसी भी राज्य सरकार को निर्देश दे सकता है। राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त हो जाता है कि वह राज्य सरकारों को यह निर्देश दे कि राज्य के समस्त वित्त विधेयक उसकी स्वीकृति से विधानसभा में प्रस्तुत किए जाए। राष्ट्रपति केंद्र तथा राज्यों में धन संबंधी विभाजन विभाजन के प्रावधान में आवश्यक संशोधन कर सकते हैं। और एक बात याद रखिएगा, अभी तक हमारे देश में कभी भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया और ऊपर वाले से दुआ करिए कि ना कभी लगाया जाए, ऐसी स्थिति ना आए। जम्मू कश्मीर को आप सभी जानते हैं कि विशेष जो संवैधानिक दर्जा था अनुच्छेद 370 के तहत, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 काफी चर्चित और विवादित रहा है। इसके प्रमुख प्रावधान इस तरह हैं। अनुच्छेद 370 एक का को अगर आप लोग पढ़ेंगे तो अनुच्छेद 238 के उपबंध जम्मू कश्मीर राज्य के संबंध में लागू नहीं होंगे। अनुच्छेद 370 एक खा कहता है, बताता है कि जम्मू कश्मीर के संबंध में भारतीय संसद की विधि बनाने की शक्ति पर क्या-क्या सीमाएं लागू होंगी। इसके प्रमुख उपबंध इस प्रकार हैं। संसद की शक्ति संघ सूची तथा समवर्ती सूची के उन विषयों तक सीमित होगी जिनके संबंध में विलय पत्र में भारत को शक्ति दी गई। कोई विषय विलय पत्र में निर्दिष्ट विषय अर्थात प्रतिरक्षा, विदेशी मामलों, विदेशी मामलों और संचार का हिस्सा है या नहीं, इसका फैसला जम्मू कश्मीर ही की सर, की सरकार से राष्ट्रपति परामर्श करके भारत का राष्ट्रपति करेगा। अगर इस प्रक्रिया द्वारा भारत का राष्ट्रपति घोषित कर देता है कि संघ सूची या समवर्ती सूची का कोई विषय विलय पत्र में निर्दिष्ट विषयों का ही प्रतिनिधित्व करता है तो भारतीय संसद उस पर विधि बनाने के लिए सक्षम होगी। ठीक है। फिर विलय पत्र में निर्दिष्ट विषयों के अलावा संसद की शक्ति उन विषयों तक सीमित होगी जो राष्ट्रपति जम्मू कश्मीर राज्य की सहमति से अपने आदेश द्वारा घोषित करेगा। देखिए 2019 का जो जम्मू कश्मीर राज्य पुनर्गठन अधिनियम था उस पर भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन उससे पहले 2019 से पहले जम्मू कश्मीर में क्या व्यवस्था थी उस उन पॉइंटों को आप लोग देख लीजिएगा। अनुच्छेद 370 एक गा में अगर पढ़ेंगे तो भारतीय संविधान के दो ही अनुच्छेद जम्मू कश्मीर के संबंध में लागू होंगे, अनुच्छेद 1 और अनुच्छेद 370। अनुच्छेद 371 घा में बताया गया है कि अनुच्छेद 1 और अनुच्छेद 370 के अलावा भारतीय संविधान के अन्य अनुच्छेद जम्मू कश्मीर पर किस प्रकार लागू हो सकते हैं। यह राष्ट्रपति के आदेश द्वारा निर्धारित होता है कि रा-, किंतु राष्ट्रपति को ऐसे आदेश जारी करने की निरंकुश शक्ति नहीं है। इस संबंध में दो नियम है। अगर कोई आदेश विलय पत्र में निर्दिष्ट विषयों से संबंधित है तो वह जम्मू कश्मीर राज्य की सरकार से परामर्श करके ही जारी किया जाएगा। दूसरा, जो आदेश विलय पत्र में निर्दिष्ट विषयों से भिन्न किसी विषय से संबंधित है वे जम्मू कश्मीर राज्य की सरकार की सहमति से ही जारी किए जाएंगे। और अनुच्छेद 370 दो क्या कहता है, इस बात की व्यवस्था करता है कि जम्मू कश्मीर की सरकार वहां की संविधान सभा को सभा की इच्छाओं का उल्लंघन ना करे। अनुच्छेद 370 3 का अब संबंध इस बात से है कि अनुच्छेद 370 को संविधान से निरसित किया जा सकता है या नहीं, यदि किया जा सकता है तो उसकी विधि क्या है। इसके अनुसार राष्ट्रपति को यह घोषित करने की शक्ति है कि अनुच्छेद 370 में परिवर्तन में नहीं रहेगा या ऐसी आपदाओं तथा सुधारों के साथ परिवर्तन में रहेगा जो वह विनिर्दिष्ट करे, किंतु वह ऐसी अधिसूचना तभी जारी कर सकेगा जब जम्मू कश्मीर राज्य की संविधान सभा ने इस आशय की सिफारिश की हो। और आप देखिए जब 2019 में वो बिल आया हुआ था, जो आप देखिए जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम, तो आप देखिए उस समय विधानसभा थी ही नहीं अस्तित्व में। आप देखते हैं कि राज्यपाल शासन लगा हुआ था। तो एक तरह से आप देखिए पूरी सोची समझी ये रणनीति थी।
अनुच्छेद 370 और 35 ए को मिलाकर जम्मू कश्मीर को मिले विशेष अधिकार देख लीजिए। जम्मू कश्मीर में दोहरी नागरिकता का प्रावधान था, वहाँ यहाँ का अलग संविधान और ध्वज भी था जम्मू कश्मीर का। विदेश से बाहर के लोगों को यहाँ जमीन खरीदने, सरकारी नौकरी पाने, संसाधनों में दाखिला लेने का अधिकार नहीं था। जम्मू कश्मीर की विधानसभा का कार्यकाल छह साल का होता था। भारत की संसद यहाँ के संबंध में सीमित दायरे में ही कानून बना सकती थी। रक्षा, विदेशी मामले और संचार के अलावा किसी कानून को लागू करवाने के लिए केंद्र सरकार को राज्य सरकार की मंजूरी चाहिए होती थी। और फिर आप देखेंगे कि जम्मू कश्मीर की कोई महिला यदि भारत के किसी अन्य राज्य के व्यक्ति से शादी करती थी तो उस महिला की महिला की जम्मू जम्मू कश्मीर की नागरिकता खत्म हो जाती थी। यदि कोई कश्मीरी महिला पाकिस्तान के किसी व्यक्ति से शादी करती थी तो उसके पति को भी जम्मू कश्मीर की नागरिकता मिल जाती थी। राज्य में आपात स्थिति में राज्यपाल शासन लगाए जाने का प्रावधान था। सूचना का अधिकार, शिक्षा का अधिकार आईपीसी लागू नहीं होते थे यहाँ। यहाँ रणवीर दंड संहिता लागू होती थी। बाहरी राज्यों का व्यक्ति ना मतदान कर सकता था और ना ही चुनाव में उम्मीदवार बन सकता था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले मान नहीं होते थे जम्मू कश्मीर में। आप समझ सकते हैं कि इतना मतलब भेदभाव था एक तरह से। और आप सोचिए कि हमारा ही राज्य था, हमारा ही क्षेत्र था। आप देखिए संविधान अलग था, उसको ध्यान में रखते हुए आप सभी जानते हैं कि देखिए जो एनडीए है, जिसमें आप खासकर बीजेपी, इसका एक देखिए घोषणा पत्र हमेशा रहा है, राम मंदिर हो या जम्मू कश्मीर में से 370 हटाने की बात हो। और आप देखिए कि इसने अपनी ही राजनीति यहीं से शुरू की हुई थी। तो आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी के समय में ये हुआ है। राज्यसभा ने 5 अगस्त को और लोकसभा ने 6 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य पुनर्गठन अधिनियम की स्वीकृति दी गई। इसके अनुसार क्या हुआ, जम्मू कश्मीर के अब दो हिस्से होंगे, एक एक जम्मू कश्मीर, दूसरा लद्दाख। और जम्मू कश्मीर को अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए के तहत पुदुचेरी के समान विधानसभा के साथ संघ राज्य क्षेत्र बनाया गया है। आप लोग जो दिल्ली में देखते हैं ना, यहाँ भी विधानसभा हो गई जम्मू कश्मीर में, लेकिन लद्दाख में विधानसभा नहीं हो गई। लद्दाख को विधानसभा के बिना संघ राज्य क्षेत्र बनाया गया। जम्मू कश्मीर की राज्यसभा में चार सीटें, लोकसभा में पांच सीटें और विधानसभा में 114 सीटें होंगी। विधानसभा में उपराज्यपाल को दो महिला सदस्यों का मनोनयन भी कर सकता है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लोगों को लोकसभा और विधानसभा सीटों के निर्वाचन में आरक्षण मिलेगा। पहले अनुसूचित जनजाति के लोगों को नहीं मिलता था। दोहरी नागरिकता, अलग संविधान, राष्ट्रध्वज का प्रावधान अब खत्म हो, हो जाएगा। तिरंगे और राष्ट्रीय प्रतीकों का अपमान अब अपराध माना जाएगा। यहाँ देश का कोई भी नागरिक यहाँ संपत्ति खरीद सकेगा, व्यापार कर सकेगा, नौकरी भी पा सकेगा जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर व लद्दाख में अब उपराज्यपाल का पद होगा। राज्य की पुलिस केंद्र के अधिकार क्षेत्र में रहेगी। जम्मू कश्मीर कैडर के आईपीएस और IAS अधिकारी यूटी कैडर के अधिकारी हो जाएंगे। किसी अन्य राज्य के व्यक्ति से शादी के बाद जम्मू कश्मीर की महिला के अधिकारों व नागरिकता का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और पाकिस्तानी नागरिकों को मिला विशेष अधिकार भी खत्म कर दिया गया।
अब यहाँ राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद 356 के तहत लगाया जाएगा। सूचना का अधिकार हो, शिक्षा के अधिकार हो जैसे कानून लागू होंगे। भारतीय दंड संहिता भी प्रभावी होगी। नए कानून और कानून में होने वाले संशोधन खुद ब खुद जम्मू कश्मीर में भी लागू होंगे। आपने देखा होगा कि जब आप लोग सूचना का अधिकार पढ़ते थे, शिक्षा का अधिकार पढ़ते थे, तो आप सुनते थे उसमें लिख के आता था पूरे भारत में लागू होंगे जम्मू कश्मीर को छोड़कर। अब देखिए बाकी राज्यों की तरह जम्मू कश्मीर में भी उसी तरह से लागू होंगे सभी कानून आपके। भारत का कोई भी नागरिक जम्मू कश्मीर का मतदाता और चुनाव में उम्मीदवार बन सकता है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किए गए फैसले अब मान्य होंगे यहाँ भी। 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य पुनर्गठन अधिनियम 2019 लागू हो गया, तो इस पॉइंट को भी याद रखिए 31 अक्टूबर को। जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग 26 अक्टूबर 1947 को बना था, इस लाइन को भी याद रखिएगा। अब बात करते हैं भारत के जो राष्ट्रीय चिन्ह हैं, इन्हें देख लीजिए। सबसे पहले राष्ट्रीय प्रतीक, नेशनल जो सिंबल है, भारत का राष्ट्रीय प्रतीक सारनाथ सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ के शीर्ष भाग की अनु, अनुकृति है। भारत सरकार ने इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया था। कब? 26 जनवरी 1950 को। प्रतीक प्रतीक के नीचे देखेंगे तो मुंडोक उपनिषद में लिखा सूत्र सत्यमेव जयते देवनागरी लिपि में अंकित है और शासकीय कार्यों में प्रयोग की जाने वाली में लाए जाने वाले राष्ट्रीय प्रतीक अलग अलग रंग के होते हैं। नीला राष्ट्रीय प्रतीक भारत के मंत्रियों द्वारा, लाल राष्ट्रीय प्रतीक राज्यसभा के सदस्यों व अधिकारियों द्वारा, हरा राष्ट्रीय प्रतीक लोकसभा के सदस्यों द्वारा उपयोग में लाया जाता है। भारत के राज्य चिन्ह का उपयोग भारत के राजकीय अनुचित उपयोग निषेध अधिनियम 2005 के तहत नियंत्रित होता है। राष्ट्रीय प्रतीक की कहानी हो जाती है। राष्ट्रीय ध्वज की बात कर लेते हैं। नेशनल फ्लैग जो है, तीन पट्टियों वाला तिरंगा, गहरा ऊपर, सबसे गहरा केसरिया ऊपर, सफेद बीच में देखते हैं, गहरा हरा नीचे। सफेद पट्टी के बीच में नीले रंग का चक्र रहता है, जिसमें आप सभी जानते हैं चौबीस तीलियां रहती हैं। एक क्वेश्चन भी पूछ लिया एक बार, समझ रहे हैं, कई परीक्षाओं में कई बार आ चुका है कि चौबीस तिलियां, कितनी तिलियां होती हैं, चौबीस। और इसमें इसे सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है। ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो है। और भारत की संविधान सभा ने राष्ट्र ध्वज का प्रारूप 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था। राष्ट्रीय ध्वज का केसरिया रंग जागृति, सौर व त्याग का, सफेद रंग सत्य और पवित्रता का, और हरा रंग जीवन समृद्धि का प्रतीक है। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में हंसा मेहता ने प्रस्तुत किया। और भारतीय ध्वज संहिता 2002 के अनुसार सभी भारतीय नागरिकों व निजी संस्थाओं आदि को भी राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शन का अधिकार है। जनवरी 2004 में एक महत्वपूर्ण विनिर्णय में उच्चतम न्यायालय मुख्य न्यायाधीश बी एन खरे की अध्यक्षता में यह घोषणा हुई कि संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का एक आ के अधीन राष्ट्रीय ध्वज फहराना नागरिकों का मूल अधिकार है। राष्ट्रीय ध्वज को राष्ट्रीय शोक के समय झुका दिया जाता है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति की अगर डेथ होती है पर संपूर्ण देश में राष्ट्रीय ध्वज को बारह दिनों तक झुका दिया जाता है। पूर्व में राष्ट्रपति, पूर्व प्रधानमंत्री, पूर्व उपराष्ट्रपति के निधन हो जाने पर सात दिनों के लिए राष्ट्रीय ध्वज को झुका दिया जाता है।
ठीक है, प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा, इसकी रचना रचना किसने की थी? श्यामलाल प्रसाद गुप्ता ने। भारत की राष्ट्रीय ध्वज की पहली बार प्रदर्शन 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि में हुआ था। ठीक है, जब हमारी आज़ादी 15 अगस्त को हमें मिली थी। फिर आता है राष्ट्रगान, तो रविंद्रनाथ ठाकुर द्वारा मूल रूप से बंगला में रचित जनगणमन के हिंदी संस्करण को संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950 को भारत का राष्ट्रगान स्वीकार किया था, जनगणमन। ठीक है, और इसके गायन का समय बावन सेकंड रखा गया और संक्षिप्त अवधि 20 सेकंड रखी गई है, जिसमें इसकी प्रथम और अंतिम पंक्तियां गाई जाती हैं। यह सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन, इसके अध्यक्ष थे बिशन नारायण दत्त, में गाया गया था, कोलकाता अधिवेशन में, जो 1911 में हुआ था। इसे रविन्द्रनाथ ठाकुर ने 1912 में तत्वबोधिनी में भारत भाग्य विधाता शीर्षक से प्रकाशित किया था और 1919 में मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया के नाम से अंग्रेजी अनुवाद किया। और राष्ट्रगान के वर्तमान संगीतमय धुन को बनाने का श्रेय कैप्टन राम सिंह ठाकुर I N के जो सिपाही थे इन्हें जाता है। राष्ट्रगीत आता है फिर, और राष्ट्रगीत बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में उन्हीं के द्वारा रचित वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में 26 जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास को स्वीकार किया गया था। इसे सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन जो कलकत्ता में हुआ था, इसके अध्यक्ष थे रहीमतुल्ला सयानी, इसमें गाया गया था। इस गीत को गाने का समय एक मिनट और पाँच सेकंड है। किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रीय गीत गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। भारतीय संसद के अधिवेशन का प्रारंभ जनगणमन से और समापन वंदे मातरम के गायन से होता है। आप लोग देखते होंगे कि जब आप लोग छोटी क्लासों में पढ़ते थे उस समय आपने देखा होगा शुरुआत सुबह आप लोग जनगणमन से करते थे स्कूल में प्रार्थना के समय, और समापन जो सब छुट्टी होती थी तो वंदे मातरम से। फिर राष्ट्रीय कैलेंडर, ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ देश भर के लिए शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग को सरकारी प्रयोग के लिए 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया। कब? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। इसका पहला महीना चैत है। यह सामान्यतः सामान्य वर्ष में 22 मार्च को और लीप वर्ष में 21 मार्च को प्रारंभ होता है। राष्ट्रीय पुष्प की बात करें तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है, ये नीलम्बो न्यूसीफेरा गायटन है। राष्ट्रीय पक्षी, भारत का राष्ट्रीय पक्षी मयूर है, पाओ क्रेस्टेटस। राष्ट्रीय पशु, भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, पैंथेरा टाइग्रिस लिन्नास लिन्नायस। ठीक है। राष्ट्रीय फल आम है, मैनी मैनिगीफेरा इंडिका भारत का राष्ट्रीय फल है। तो ये याद रखा करिएगा, इनसे क्या रहता है, कई बार क्वेश्चन आपका पूछ लेता है। ठीक है। फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, फाइकस बेंथालेंसिस कहते हैं इसे, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष हो गया। राष्ट्रीय नदी 4 नवंबर 2008 को गंगा को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया। राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है, फिलाटानिस्टा गंगेटिक को 5 अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। राष्ट्रीय विरासत पशु हाथी एलीफास इंडिका भारत का विरासत पशु रहा है। ठीक है।
ये संसद की वित्तीय समितियां हो गई, इसमें कितने सदस्य हैं, कहाँ से, राज्यसभा से कितने हैं, लोकसभा से कितने हैं, इन सबको इसके बारे में याद रखा करिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्राकलन समिति के बारे में। और इस समिति में लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं, इसमें राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। और प्राकलन समिति सबसे बड़ी संसदीय समिति है, इसको कई बार पूछ लिया है भी। समिति के सदस्यों का चुनाव प्रत्येक वर्ष अनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत, मत के माध्यम से किया जाता है और इसके सदस्यों का कार्यकाल एक साल का होता है। और प्रत्येक प्रत्येक वर्ष मई में समिति का कार्यकाल प्रारंभ होता है और अगले वर्ष तीस अप्रैल को खत्म समाप्त हो जाता है। समिति का अध्यक्ष लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा मनोनीत किया जाता है, किंतु यदि लोकसभा का उपाध्यक्ष इस समिति में चुना जाता है तो फिर वही समिति का अध्यक्ष भी चुना जाता है। यह समिति सरकारी खर्च में कैसे कमी लाया जाए, संगठन में कैसे कुशलता लाया जाए और प्रशासन में कैसे सुधार किए जाएं आदि विषयों पर रिपोर्ट देती है। प्राकलन समिति के प्रतिवेदन पर सदन में बहस नहीं होती है, परंतु यह समिति अपना कार्य वर्ष वर्ष भर करती है और अपना दृष्टिकोण सदन के समक्ष रखती है। दूसरी है लोक लेखा समिति। प्राकलन समिति की जुड़वा बहन के रूप में ज्ञात है इस, इस समिति को कहते हैं। क्या कहते हैं? जुड़वा बहन, प्राकलन समिति की जुड़वा बहन। और बाईस सदस्य होते हैं, जिनमें पंद्रह तो आपके लोकसभा के, सात आपकी राज्यसभा के, और एक वर्ष के लिए निर्वाचित किए जाते हैं। इसे लघु लोकसभा भी कहते हैं आप लोग। समिति के सदस्यों का संसद द्वारा प्रतिवर्ष अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमण संक्रमणीय मत प्रणाली की सहायता से चयन किया जाता है। इस समिति के अध्यक्ष का मनोनयन मनोनयन लोकसभा के द्वारा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है और लोकसभा सचिवालय इस समिति के कार्यालय की भूमिका अदा करता है। उन्नीस सौ सड़सठ में प्रथम बार श्री मीनू मसानी विरोधी दल के नेता बने, जो उन्हें लोक लेखा समिति का अध्यक्ष भी मनोनीत कर लिया गया था। और उसी समय से विरोधी दल के सदस्यों में से किसी सदस्य को इस समिति के अध्यक्ष मनोनीत करने की परंपरा शुरू शुरुआत हो गई। लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सदस्यों को सह सदस्य माना जाता है, उन्हें मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं होता है। और लोक लेखा समिति के प्रमुख कार्य की बात करें, मुख्य कार्य, तो यह समिति भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा दिया गया लेखा परीक्षा संबंधी प्रतिवेदनों की जांच करता है। भारत सरकार के व्यय के लिए सदन द्वारा प्रदान की गई राशियों का विनियोग दर्शाने वाले लेखाओं की जांच करता है। संसद द्वारा प्रदान की गई धनराशि के अतिरिक्त धनराशि को व्यय किया गया हो तो समिति उन परिस्थितियों की जांच करती है जिसके कारण अतिरिक्त व्यय करना पड़ा। और समिति राष्ट्रपति के वित्तीय मामलों के संचालन में अपव्यय, भ्रष्टाचार, अकुशल अकुशलता में कमी के किसी प्रमाण पत्र को खोज सकती है। तो ये भी याद रखिएगा। लोक लेखा समिति अपना प्रतिवेदन लोकसभा को देती है, जिसमें कि अनियमितताओं उसके उसके ध्यान में आई, उन पर संसद में बहस हो और उन पर प्रभावी कदम उठाए जा सकें। ठीक है, तो इन्हें भी याद रखिएगा।
फिर सरकारी उपक्रमों की समिति, कृष्ण मेनन समिति की संतुति पर आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरसठ में सार्वजनिक उपक्रमों पर नियंत्रण के लिए लोकसभा में ने सार्वजनिक उपक्रम समिति की व्यवस्था की। इसमें 22 सदस्य होते हैं, 15 आपके लोकसभा से, 7 आपके राज्यसभा द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। कोई भी मंत्री इस समिति का सदस्य नहीं होता है। प्रत्येक वर्ष मई के प्रारंभ में इस समिति का गठन किया जाता है। समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामजद किया जाता है। और इस समिति के कार्यों की बात करें तो सरकारी उपक्रमों के प्रतिवेदनों और लेखाओं की तथा उन पर नियंत्रक महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदनों की जांच करना, ऐसे विषयों की जांच करना जो सदन या अध्यक्ष द्वारा निर्दिष्ट किए जाए, समझ रहे हैं। और कुछ अन्य मुख्य समितियां हैं जैसे कार्य मंत्रणा समिति। लोकसभा की कार्य मंत्रणा समिति में अध्यक्ष सहित पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष इसका पदेन अध्यक्ष होता है। राज्यसभा की कार्य मंत्रणा समिति में इसकी सभा का सभापति इसकी पदेन सभापति होता है। गैर सरकारी सदस्यों के विधेयक तथा संकल्प संबंधी समिति, इसका गठन लोकसभा में किया जाता है। इस समिति में पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा का उपाध्यक्ष इस समिति का अध्यक्ष होता है। नियम समिति, लोकसभा के नियम समिति में लोकसभा अध्यक्ष सहित पंद्रह सदस्य होते हैं, जबकि राज्यसभा में नियम समिति में सभापति और उपसभापति सहित सोलह सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति अपने अपने सदन की समितियों के पदन अध्यक्ष होते हैं। फिर आप देखिए अनुसूचित जाति जातियों अनुसूचित जनजातियों की कल्याण संबंधी समिति, इसमें तीस सदस्य शामिल होते हैं। इसमें बीस आपके लोकसभा से, दस आपकी राज्यसभा से सदस्य रहते हैं। और फिर आप देखें ग्रंथालय समिति, इसमें नौ सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष द्वारा मनोनीत छह लोकसभा सदस्य और राज्यसभा के सभापति द्वारा तीन मनोनीत सदस्य शामिल किए जाते हैं। इस समिति का गठन प्रत्येक वर्ष किया जाता है। तो ये कुछ समितियां थीं, इन्हें जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस आते हैं, बार बार बोल रहा हूँ। और पंचायती राज, अगला टॉपिक है आपका पंचायती राज। और बड़े यकीन के साथ बोल रहा हूँ इस बात को, और यकीन ना हो, भरोसा ना हो आपको, तो आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा। आप लोग देखिएगा कितने क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं पंचायती राज सिस्टम से। लॉर्ड रिपन का नाम सुने हैं आप लोग? तो अठारह सौ बयासी में ईस्वी का संकल्प स्थानीय स्वशासन के लिए मैग्ना कार्टा का हैसियत रखता है। और लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है, जनक कहा जाता है। पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य विकास की उद्देश्य विकास की प्रक्रिया में जन भागीदारी की को सुनिश्चित करना, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को बढ़ावा देना है। और पंचायती राज का अगर आप देखें तो पंचायती राज पंचायती राज का शुभारंभ स्वतंत्र भारत में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राजस्थान राज्य के नागौर जिला में हुआ था। इस लाइन को याद रख लीजिएगा, बार बार क्वेश्चन आता है यहाँ से। 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आंध्र प्रदेश राज्य में पंचायती राज का प्रारंभ किया था। सबसे पहले 2 अक्टूबर को आप देखिए कि कहाँ आपका राजस्थान के नागौर जिले में हुआ था। ये पंचायती राज व्यवस्था राज व्यवस्था में सुधार हेतु गठित समितियां हैं और इन समितियों से भी क्वेश्चन आ जाता है। कई बार पूछ लेता है कि कौन सी समिति पंचायती राज से संबंधित है। आप देखिए स्टेट PCS सिविल सर्विस में क्वेश्चंस पूछ लेता है। बलवंत राय मेहता समिति ये उन्नीस सौ सत्तावन में आई हुई थी। अशोक मेहता समिति ये उन्नीस सौ सतहत्तर में आई थी, सतहत्तर में। पी बी के राय समिति ये उन्नीस सौ पचासी में। एल एम सिंघवी समिति ये उन्नीस सौ छियासी में। चौसठवां संविधान संशोधन ये उन्नीस सौ नवासी में। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में। तो बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, पी बी के राय समिति और एल एम सिंघवी समिति, ये तीनों आपकी, चारों आपकी पंचायती राज से राज व्यवस्था से संबंधित है। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि पं, पंचायतों को अगर पंचायत को यदि किसी विधि के अधीन पहले ही विघटित नहीं कर दिया जाता है तो उसकी अवधि अपने प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से पांच वर्ष की होती है। अनुच्छेद तीन सौ अगर दो सौ तैंतालीस ऋणा देखें ना तो इसमें बात की गई है। और आप सभी को याद रखना चाहिए मुझे लगता है कि देखिए पंचायत सामान्यतः आप सभी जानते हैं कि अगर पंचायत का आपको सरपंच का चुनाव लड़ना है तो आपने देखा होगा कि आपकी उम्र 21 साल होनी चाहिए कम से कम। और आप देखिए कि अगर और वोट 18 साल की उम्र अगर आपकी हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ गया होगा। और आप सभी को मालूम होगा कि आपका आप वोट सरपंची के वोट भी डालने जाते होंगे। ठीक है, यदि किसी पंचायत को समय पूर्व विघटित कर दिया जाता है तो उसका निर्वाचन छह महीने के भीतर शेष बचे हुए अवधि के लिए कराया जाता है। किंतु यदि पंचायत ऐसे समय विघटित किया जाए जब उसकी अवधि छह महीने से कम बची हो तो शेष अवधि के लिए निर्वाचन कराना जरूरी नहीं होता है। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस चा के अनुसार पंचायत का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु 21 साल होनी चाहिए आपकी। कितनी? 21 साल होनी चाहिए। तिहत्तरवां संविधान संशोधन देखें अगर हम तो, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज से संबंधित है और इसके द्वारा संविधान के भाग 9 अनुच्छेद 243 का से लेकर ना तक कुल 16 अनुच्छेद और अनुसूची 11 का प्रावधान किया गया है। और 1986 में गठित एल एम सिंघवी समिति की सिफारिशों के आधार पर तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है।
और वर्तमान में पंचायती राज व्यवस्था में नागालैंड, मेघालय, मिजोरम राज्यों को छोड़कर अन्य सभी राज्यों में और दिल्ली को छोड़कर अन्य सभी केंद्र शासित राज्यों में लागू होगा। ठीक है, और तिहत्तरवें तिहत्तरवां संविधान संशोधन की मुख्य बातें देखें तो इसके द्वारा पंचायती राज के त्रिस्तरीय ढांचे का प्रावधान किया गया और ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति, जिला स्तर पर जिला पंचायत, जिला परिषद के गठन की व्यवस्था की गई। और पंचायती राज संस्था के प्रत्येक स्तर में एक तिहाई स्थानों पर महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई और इसके कार्यकाल पांच वर्ष निर्धारित किया गया। पंचायती पंचायत भंग होने पर छह महीने के अंदर निर्वाचित होंगे। राज्य की संचित निधि से इन संस्थाओं को अनुदान देने की व्यवस्था की गई। और तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद पंचायती राज अधिनियम का निर्माण करने वाला प्रथम राज्य कर्नाटक है। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आपको देख चौहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिकाओं से संबंधित है। इसके द्वारा आप देखें तो संविधान के भाग नौ का अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस तासी या छा तक और बारहवीं अनुसूची का प्रावधान किया गया है। नगर पालिकाओं में बारहवीं अनुसूची में वर्णित कुल अठारह विषय विधि बनाने की शक्ति प्रदान करते हैं। और चौहत्तरवें संविधान संशोधन की मुख्य बातें देखें तो नगर पालिकाओं में महिलाओं के लिए एक तिहाई भाग स्थान आरक्षित किए गए। नगर पालिकाओं में अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए भी आरक्षण की व्यवस्था की गई। नगरीय संस्थाओं का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है और विघटन की स्थिति में छह माह के अंदर चुनाव कराना है, ये बात कही गई। नगर पालिकाओं के प्रकार की बात करें तो नगर पंचायत ऐसा ग्रामीण क्षेत्र जो नगर क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा हो, नगर परिषद छोटे नगर के क्षेत्र के लिए, बड़े निगम ये बड़े नगर क्षेत्र के लिए होता है। नगर निगम की स्थापना सर्वप्रथम मद्रास में, ये आप देखेंगे उनतीस सितंबर अठारह सोलह सौ अट्ठासी में सबसे पहले की गई थी मद्रास में। और सोलह सौ सतासी में आप देखेंगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मद्रास में नगर निगम बनाने की अनुमति दी थी और सबसे पहले मद्रास में उनतीस सितंबर सोलह सौ अट्ठासी में गठित की गई थी। ये महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं, इन्हें भी याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस आते हैं। शून्यकाल, ये आप लोगों से पूछा जाता होगा कि शून्यकाल क्या होता है, आखिर ये क्या बला है शून्यकाल। तो इसमें संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के ठीक बाद के समय को आप लोग शून्यकाल के नाम से जानते हैं और बारह बजे प्रारंभ होता है और एक बजे दिन तक चलता है। शून्यकाल का लोकसभा और राज्यसभा की प्रक्रिया तथा संचालन नियम में कोई उल्लेख नहीं है। इस काल अर्थात बारह से एक बजे तक के समय को शून्यकाल का नाम समाचार पत्रों द्वारा दिया गया और इस काल के दौरान सदस्य अविलंबनीय महत्व के मामलों को उठाते हैं और उस पर तुरंत कार्रवाई चाहते हैं। वर्तमान में शून्यकाल एक बजे से दो बजे तक चलता है, बदल दिया गया ऐसे, ठीक है, अब एक से दो के बीच रखा गया है। सदन का स्थगन क्या होता है? सदन के स्थगन द्वारा सदन के कामकाज को भी निर्दिष्ट समय के लिए स्थगित कर दिया जाता है, या कुछ घंटे, कुछ दिन या सप्ताह का भी हो सकता है, जबकि सत्तावसान द्वारा सत्र की समाप्ति होती है। आप लोग कई बार सुन लेते हैं कि संसद का सदन स्थगित कर दिया गया, राज्यसभा या फिर आप लोकसभा, आपने देखा होगा एक तरह से बड़ा हंगामा हो रहा था तो स्थगित कर दिया गया, तो वही की बात हो रही है।
विघटन, विघटन केवल लोकसभा का ही होता है, क्यों, क्योंकि आप सभी जानते हैं राज्यसभा स्थायी सदन है, लोकसभा का अंत हो जाता है। अनुपूरक प्रश्न, सदन में किसी सदस्य द्वारा अध्यक्ष की अनुमति से किसी विषय जिसके संबंध में उत्तर दिया जा चुका हो कि स्पष्टीकरण हेतु अनुपूरक प्रश्न पूछने की अनुमति प्रदान की जाती है। और तारांकित प्रश्न, जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य तुरंत सदन में चाहता है उसे तारांकित प्रश्न कहा जाता है और तारांकित प्रश्नों का उत्तर मौखिक दिया जाता है तथा तारांकित प्रश्नों के अनुपूरक प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। इस प्रश्न पर तारा लगाकर अन्य प्रश्नों से इसका भेद किया जाता है। अतारांकित प्रश्न आप लोग सुनते होंगे, जिन प्रश्नों का उत्तर सदस्य लिखित चाहता है उन्हें अतारांकित प्रश्न कहा जाता है और अतारांकित प्रश्नों का उत्तर सदन में नहीं दिया जाता है और इन प्रश्नों के अनुपूरक अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। स्थगन प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव पेश करने का मुख्य उद्देश्य किसी अविलंबनीय लोक महत्व के मामले को की ओर सदन का ध्यान आकर्षित करना होता है। जब इस प्रस्ताव को स्वीकार स्वीकार कर लिया जाता है तब सदन अविलंबनीय लोक महत्व के निश्चित मामले पर चर्चा करने के लिए सदन का नियमित कार्य रोक दिया रोक देता है। इस प्रस्ताव को पेश करने के लिए न्यूनतम 50 सदस्यों की स्वीकृति आवश्यक होती है, जरूरत होती है। अल्प सूचना प्रश्न, जो प्रश्न अविलंबनीय लोक महत्व का हो जिन्हें साधारण प्रश्न के लिए निर्धारित 10 दिन की अवधि से कम सूचना देकर पूछा जा सकता है उन्हें अल्प सूचना प्रश्न कहा जाता है। संचित निधि, संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में संचित निधि का प्रावधान किया गया है और संचित निधि से धन संसद में प्रस्तुत अनुदान मांगों के द्वारा ही व्यय किया जाता है। राज्यों को करों और शुल्कों में से उसका उनका अंश देने के बाद जो धन बचता है निधि में डाल दिया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, नियंत्रक, महालेखा परीक्षक आदि के वेतन और भत्ते इसी निधि पर भारित होते हैं। आकस्मिक निधि, संविधान के अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार भारत सरकार एक आकस्मिक निधि की स्थापना करेगी और इसमें जमा धनराशि का व्यय विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार किया जाता है और संसद की स्वीकृति के बिना इस मद में धन नहीं निकाला जा सकता है। विशेष परिस्थितियों में राष्ट्रपति अग्रिम अग्रिम रूप से इस निधि से धन निकाल सकते हैं। आधे घंटे की चर्चा, जिन प्रश्नों का उत्तर सदन में दे दिया गया हो उन प्रश्नों से उत्पन्न होने वाले मामलों पर चर्चा लोकसभा में सप्ताह में तीन दिन यथा सोमवार, बुधवार, शुक्रवार को बैठक के अंतिम घंट अंतिम आधे घंटे में की जा सकती है। और राज्यसभा में ऐसी चर्चा किसी दिन जिसे सभापति नियत करे सामान्यतः पाँच से पाँच तीस बजे के बीच की जा सकती है। ऐसी चर्चा का विषय पर्याप्त लोक महत्व का होना चाहिए। विषय हाल के किसी तारांकित, अतारांकित अतारांकित या फिर आप देखिए अतारांकित या अल्प सूचना का प्रश्न रहा हो जिसके उत्तर के किसी तथ्यात्मक मामले का स्पष्टीकरण आवश्यक हो, ऐसी चर्चा को उठाने की सूचना कम से कम तीन दिन पूर्व दी जाती जानी चाहिए। अल्पकालीन चर्चाएं, भारत में इस प्रथा की शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन में के बाद हुई। इसमें लोक महत्व के प्रश्न पर सदन का ध्यान आकर्षित किया जाता है और ऐसी चर्चा के लिए स्पष्ट कारणों सहित सदन के महासचिव को सूचना देना आवश्यक होता है। इस सूचना पर कम से कम दो अन्य सदस्यों के हस्ताक्षर होना भी आवश्यक होता है। विनियोग विधेयक। विनियोग विधेयक में भारत की संचित निधि पर भारत व्यय की पूर्ति के लिए अपेक्षित धन तथा सरकार के खर्च हेतु अनुदान की मांग शामिल होती है। भारत की संचित निधि में से कोई धन विनियोग विधेयक के अधीन ही निकाला जा सकता है। लेखानुदान, जैसा कि विदित है कि विनियोग विधेयक को के पारित होने के बाद भारत की संचित निधि से कोई रकम निकाली जा सकती है, किंतु सरकार को इस विधेयक के पारित होने के पहले भी रुपयों की आवश्यकता हो सकती है। तो अनुच्छेद 116 का के अंतर्गत लोक लेखा अनुदान पारित कर सरकार के लिए एक अग्रिम राशि मंजूर कर सकती है, जिसके बारे में बजट विवरण देना सरकार के लिए संभव नहीं है। फिर आप देखें कि वित्त विधेयक, संविधान का अनुच्छेद 112 वित्त विधेयक को परिभाषित करता है। जिन वित्तीय प्रस्तावों को सरकार आगामी वर्ष के लिए सदन में प्रस्तुत करती है, उन वित्तीय प्रस्तावों को मिलाकर वित्त विधेयक की रचना होती है। सामान्यतः वित्त विधेयक उस विधेयक को कहते हैं जो राजस्व या व्यय से संबंधित होता है। सदन में प्रस्तुत सभी विधेयक धन विधेयक नहीं हो सकते हैं और विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसे प्रमाणित करने का अधिकार केवल लोकसभा अध्यक्ष के पास है। ठीक है, धन विधेयक संसद में राजस्व एकत्रित करने अथवा अन्य प्रकार के धन से संबद्ध विधेयक को धन विधेयक कहते हैं। संविधान के अनुच्छेद 110 एक के उपखंड का से छह तक में उल्लिखित विषयों से संबंधित विधेयकों को धन विधेयक कहा जाता है। धन विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जाता है। धन विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए लौटा नहीं सकता। फिर आप लोग अनुपूरक अनुदान, यदि विनियोग विनियोग विधेयक द्वारा किसी विशेष सेवा पर चालू वर्ष के लिए व्यय किए जाने के लिए प्राधिकृत कोई राशि अपर्याप्त पाई जाती है या वर्ष के बजट में उल्लिखित ना की गई हो और किसी नई सेवा पर खर्च की आवश्यकता उत्पन्न हो जाती है तो राष्ट्रपति एक अनुपूरक अनुदान संसद के समक्ष पेश करवाएगा। और अनुपूरक अनुदान और विनियोग विधेयक दोनों के लिए एक ही प्रक्रिया विहित हो गई है। और बजट सत्र या सत्र फरवरी के दूसरे या तीसरे सप्ताह के सोमवार को प्रारंभ आरंभ होता है। इसे बजट सत्र इसलिए कहते हैं कि इस सत्र में आगामी वित्तीय वर्ष का अनुमानित बजट प्रस्तुत विचार विचारित और पारित किया जाता है। सामूहिक उत्तरदायित्व की बात करें तो अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार मंत्रिपरिषद लोक लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है। इसका मतलब यह है कि वह अपने पद पर तब तक बनी रह सकती है जब तक कि उसे निम्न सदन यानी कि लोकसभा के बहुमत का समर्थन होता है। लोकसभा का विश्वास खोते ही मंत्रिपरिषद को तुरंत पद त्याग करना पड़ता है। कटौती प्रस्ताव, सत्ता पक्ष द्वारा सदन की स्वीकृति के लिए प्रस्तुत अनुदान की मांगों में से किसी भी प्रकार की कटौती के लिए विपक्ष द्वारा रखे गए प्रस्ताव को कटौती प्रस्ताव कहा जाता है। सरकार की नीतियों की अस्वीकृति को दर्शाने के लिए विपक्ष द्वारा एक रुपये की कटौती का प्रस्ताव किया जाता है, जिसका अर्थ होता है कि प्रस्ताव मांग के मुद्दे का स्पष्ट उल्लेख किया गया है।
तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे अविश्वास प्रस्ताव। अविश्वास प्रस्ताव सदन में विपक्षी दल के किसी सदस्य द्वारा रखा जाता है और प्रस्ताव के पक्ष में कम से कम पचास सदस्यों का होना आवश्यक होता है और प्रस्ताव प्रस्तुत किए जाने के दस दिन के अंदर इस पर चर्चा होना भी आवश्यक होता है। चर्चा के बाद अध्यक्ष मतदान द्वारा निर्णय की घोषणा करता है। अगर विश्वास रहा सत्ता पक्ष को तो ठीक है, बनी रहेगी, वरना उसे एक तरह से इस्तीफा देना पड़ेगा। ठीक है। मूल प्रस्ताव, मूल प्रस्ताव अपने आप में संपूर्ण प्रस्ताव होता है जो सदन के अनुमोदन के लिए पेश किया जाता है। मूल प्रस्ताव को इस तरह से बनाया बनाया जाता है कि उसके सदन के फैसले की अभिव्यक्ति हो सके। निम्नलिखित प्रस्ताव मूल प्रस्ताव होते हैं। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव, अविश्वास प्रस्ताव। इस प्रस्ताव के माध्यम से सदन का कोई सदस्य मंत्रिपरिषद में अपना अविश्वास व्यक्त करता और यदि यह प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है तो मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष या राज्यसभा के उपसभापति के निर्वाचन के लिए या हटाने के लिए प्रस्ताव। विशेष अधिकार प्रस्ताव, यह प्रस्ताव संसद के किसी सदस्य द्वारा पेश किया जाता है जब उससे यह प्रतीत होता है कि मंत्रिपरिषद किसी सदस्य ने संसद में झूठा मत तथ्य प्रस्तुत करके सदन के विशेष अधिकार का उल्लंघन किया है। एक आपका आता है स्थानापन्न प्रस्ताव, जो प्रस्ताव मूल प्रस्ताव के स्थान पर और उसके विकल्प के रूप में पेश किए जाते हैं उन्हें स्थानापन्न प्रस्ताव कहा जाता है। अनुसंगी प्रस्ताव, इस प्रस्ताव को विभिन्न प्रकार के कार्यों की अगली कार्यवाही के लिए नियमित उपाय के रूप में पेश किया जाता है। प्रतिस्थापन प्रस्ताव, यह किसी अन्य विषय अन्य प्रश्न पर विचार विमर्श के दौरान पेश किया जाता है। कोई सदस्य किसी विधेयक पर विचार करने के प्रस्ताव के संबंध में प्रतिस्थापन प्रस्ताव पेश करता है। संशोधित प्रस्ताव, संशोधन प्रस्ताव, यह प्रस्ताव मूल प्रस्ताव में संशोधन करने के लिए पेश किया जाता है। अनियमित अनियमित दिन वाले प्रस्ताव, जिन प्रस्ताव को अध्यक्ष द्वारा स्वीकार या अस्वीकार किया जा सकता है लेकिन उस प्रस्ताव पर विचार विचार विमर्श के लिए कोई समय नियत नहीं किया जाता है, उसे अनियमित दिन वाला प्रस्ताव कहा जाता है। एक अध्यादेश आप लोग सुनते होंगे, राष्ट्रपति राज्यपाल के पास आप देखते होंगे या विधानमंडल के, तो इसमें आप देखेंगे राष्ट्रपति, राज्यपाल, संसद या विधानमंडल के सत्तावसान की स्थिति में आवश्यक विषयों से संबंधित अध्यादेश का विज्ञापन करते हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि आप सोचिए कि लोकसभा राज्यसभा ना चल रहा हो, आपका विधानसभा विधान परिषद ना चल रही हो, तो आप देखिए वैसी स्थिति में अगर जरूरी है कोई कानून तो अध्यादेश के रूप में आप ला सकता है राष्ट्रपति या राज्यपाल, और ये उतना ही शक्तिशाली होगा जो आप नॉर्मल प्रक्रिया से बनता है। अध्यादेश में निहित विधि संसद या विधानमंडल के अगले सत्र की शुरुआत के छह सप्ताह के बाद प्रवर्तन योग्य नहीं रह जाती यदि संसद और विधानमंडल द्वारा उसका अनुमोदन नहीं कर दिया जाता है। निंदा प्रस्ताव, निंदा प्रस्ताव मंत्रिपरिषद अथवा किसी एक मंत्री के विरुद्ध उसकी विफलता पर खेद अथवा रोष व्यक्त करने के लिए किया जाता है। निंदा प्रस्ताव में निंदा के कारणों का उल्लेख करना आवश्यक होता है। निंदा प्रस्ताव नियमानुसार या नहीं नियमानुसार है या नहीं, इसका निर्णय अध्यक्ष करता है। एक धन्यवाद प्रस्ताव होता है। राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद संसद की कार्य मंत्रणा समिति की सिफारिश पर तीन चार दिन तक धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा होती है। चर्चा प्रस्तावक द्वारा आरंभ होती है और उसके बाद प्रस्तावक का समर्थक बोलता है। इस चर्चा में राष्ट्रपति के नाम का उल्लेख नहीं किया जाता है क्योंकि अभिभाषण की विषय वस्तु के लिए सरकार उत्तरदायी होती है। अंत में धन्यवाद प्रस्ताव मतदान के लिए रखा जाता है, उसे स्वीकृति किया, किया जाता है। विश्वास प्रस्ताव, बहुमत का समर्थन प्राप्त होने के संदेह में होने की स्थिति में सरकार द्वारा लोकसभा में विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है। अविश्वास प्रस्ताव आप देखिए विपक्ष के द्वारा लाया जाता है और विश्वास विश्वास प्रस्ताव सरकार के ही पक्ष के द्वारा लिया जाता है। वो देखना चाहती है कि हमें विश्वास प्रस्ताव है, हमारे एक तरह से बहुमत मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, कि हम खो चुके हैं। इस प्रस्ताव का उद्देश्य यह सिद्ध करना होता है कि सदन का बहुमत उसके साथ है या नहीं। विश्वास प्रस्ताव के पारित न होने की दशा में सरकार को त्यागपत्र देना आवश्यक हो जाता है। जब आपको विश्वास ही नहीं हासिल हो रहा है तो त्यागपत्र देना जरूरी हो जाता है। ठीक है। Bank बेंचर, बैक बेंचर, सदन में आगे के स्थान पर मंत्रियों, संसदीय सचिवों और विरोधी दल के नेताओं के लिए आरक्षित हो रहते हैं। गैर सरकारी सदस्यों के लिए पीछे का स्थान नियत रहता है। पीछे बैठने वाले सदस्यों को बैक बेंचर कहा जाता है। गुलेटिन, गुलेटिन वह संसदीय प्रक्रिया है जिसमें सभी मांगों को नियत तिथि तक ना निपटाई गई हो, बिना चर्चा के ही मतदान के लिए रखा जाए। काकस, किसी राजनीतिक दल अथवा गुट के प्रमुख सदस्यों की बैठक को काकस कहते हैं। इन प्रमुख सदस्यों द्वारा तय की गई नीतियों से ही पूरा दल संचालित होता है। त्रिशंकु संसद, आम चुनाव में किसी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत न मिलने की स्थिति में त्रिशंकु संसद की रचना होती है। त्रिशंकु संसद की स्थिति में दल बदल जैसी कुप्रवृत्तियां को प्रोत्साहन मिलता है। देश में नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं लोकसभा की यही स्थिति थी। आप देखिए कि एक, एक सत्ता पक्ष को आप देखिए बहुमत ना मिले, त्रिशंकु संसद। नियम एक सौ तिरानवे, इस नियम के अंतर्गत सदस्य अत्यावश्यक और अविलंबनीय विषय पर तुरंत अल्पकालिक चर्चा की मांग कर सकते हैं। यह नियम उन्नीस सौ तिरपन में बनाया गया था। इसमें सदन की नियमावली में अविलंब चर्चा के लिए स्थगन प्रस्ताव के अतिरिक्त अन्य कोई साधन सदस्यों के पास ना था, इसलिए यह निर्णय नियम बनाया गया। और इसके अंतर्गत सदस्य किसी भी सार्वजनिक महत्व के अविलंबनीय विषय पर अल्पकालिक चर्चा के लिए नोटिस दे सकता है। यह चर्चा किसी प्रस्ताव के माध्यम से नहीं, नहीं होती है और इस चर्चा कारण चर्चा के अंत में सदन में मत विभाजन नहीं होता है। केवल सभी पक्ष के सदस्यों को संबद्ध विषय पर अपने विचार प्रकट करने का अवसर मिलता है। एक न्यायिक पुनरावलोकन भी आप लोगों ने सुना होगा। भारत में न्यायपालिका को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है। न्यायिक पुनरावलोकन के अनुसार न्यायालय को यह अधिकार प्राप्त है कि यदि विधानमंडल द्वारा पारित की गई विधियां अथवा कार्यपालिका द्वारा किए गए आदेश संविधान के प्रतिकूल हैं तो उन्हें निरस्त घोषित कर सकते हैं। ठीक है। गणपूर्ति कौरम, सदन में किसी बैठक के लिए गणपूर्ति अध्यक्ष सहित कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग होता है। बैठक शुरू होने की पूर्व यदि गणपूर्ति नहीं है तो गणपूर्ति घंटी बजाई जाती है। अध्यक्ष तभी पीठासीन होता है जब गणपूर्ति हो जाती है।
प्रश्नकाल, दोनों सदनों में प्रत्येक बैठक के प्रारंभ के एक घंटे तक प्रश्न किए जाते हैं, उनके उत्तर दिए जाते हैं, इसे प्रश्नकाल कहते हैं। प्रश्नकाल के दौरान सदस्यों को सरकार के कार्यों पर आलोचन आलोचन प्रत्यालोचन का समय मिलता है। इसके दो लाभ होते हैं, एक तो सरकार जनता की कठिनाइयों अपेक्षाओं के प्रति सजग रहती है, दूसरे इस दौरान सरकार अपनी नीतियों और कार्यक्रमों की जानकारी सदन को देती है। फिर आप देखें कि दबाव समूह, व्यक्तियों के ऐसे समूह जिनके हित समान होते हैं दबाव समूह कहते हैं। एक ग्रुप अपने हित के लिए शासन तंत्र पर विभिन्न प्रकार से दबाव बनाते हैं। पंगु सत्र, एक विधानमंडल के कार्यकाल की समाप्ति और दूसरे विधानमंडल के कार्यकाल की शुरुआत के बीच काल में संपन्न होने वाले सत्र को पंगु सत्र कहा जाता है। यह व्यवस्था केवल अमेरिका में है। सचेतक, राजनीतिक दल में अनुशासन बनाए रखने के लिए सचेतक की नियुक्ति प्रत्येक संसदीय दल द्वारा की जाती है। किसी विषय विशेष पर मतदान होने की स्थिति में सचेतक अपने दल के सदस्यों को मतदान विषयक निर्देश देता है और सचेतक के निर्देशों के विरुद्ध मतदान करने वाले सदस्य के विरुद्ध दल बदल निरोध कानून के अंतर्गत कार्रवाई की जा सकती है। और आप देखिए हमारे देश में बड़ी, आप सभी जानते हैं कि दल बदल होता है और बहुत चर्चा में रहता है। आप ये आपके कुछ भारतीय संविधान के जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं इन्हें भी याद रखिएगा। आप सभी जानते हैं कि आपके आर्टिकल से डायरेक्ट ही क्वेश्चंस बन जाते हैं आपकी परीक्षाओं में। जैसे अनुच्छेद एक क्या कहता है, यह घोषणा करता है कि भारत राज्यों का संघ है। और अनुच्छेद दो क्या कहता है, ये नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना की बात करता है। अनुच्छेद तीन क्या कहता है, यह संसद विधि द्वारा नए राज्य बना सकती है तथा पहले से अवस्थित राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं और नामों में परिवर्तन कर सकती है। अनुच्छेद पांच कहता है कि संविधान के प्रारंभ होने के समय भारत में रहने वाले वे सभी व्यक्ति यहाँ के नागरिक होंगे जिनका जन्म भारत में हो और जिनके माता या पिता भारत के नागरिक हों या संविधान के प्रारंभ समय से भारत में रह रहे हों। अनुच्छेद तिरपन कहता है कि संघ की कार्यपालिका संबंधी शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। और अनुच्छेद चौसठ कहता है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। अनुच्छेद चौहत्तर कहता है कि एक मंत्रिपरिषद होगी जिसके शीर्ष पर प्रधानमंत्री होगा और जिसकी सहायता सुझाव के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य संपन्न करेगा। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के लिए किसी सलाह के पुनर्विचार के को आवश्यक समझ सकता है, पर पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार यह कार्य करेगा और इसके संबंधित किसी विवाद की समीक्षा परीक्षा किसी न्यायालय में नहीं की जाएगी। देखिए यहाँ से आप लोगों को मालूम चल जाएगा कि राष्ट्रपति कितना शक्तिशाली होता है। देखिए मान लीजिए कि कोई मंत्रिपरिषद ने कोई सलाह दी हुई है, उसे एक बार राष्ट्रपति कह तो सकता है कि आप इस सलाह पर पुनः विचार कर लीजिए, इस, इस प्रस्ताव पर पुनः विचार कर लीजिए आप। लेकिन अगर मंत्रिपरिषद ज्यों का त्यों बिना कोई विचार किए दोबारा राष्ट्रपति के पास भेजता है तो उसे राष्ट्रपति को उस प्रस्ताव को मानना होगा। अनुच्छेद छिहत्तर कहता है कि राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की बात करता है। अनुच्छेद अठहत्तर प्रधानमंत्री का कर्तव्य होगा कि वह देश के प्रशासनिक और विधायी मामलों तथा मंत्रिपरिषद के निर्णयों के संबंध में राष्ट्रपति को सूचना दे, यदि राष्ट्रपति इस प्रकार की सूचना प्राप्त करना आवश्यक समझे। अनुच्छेद छियासी कहता है कि इसके अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा संसद को संबोधित करने तथा संसद भेजने के अधिकार का उल्लेख करता है।
अनुच्छेद नवासी क्या कहता है? ये राज्यसभा के सभापति और उपसभापति की बात करता है। अनुच्छेद 108 यदि किसी विधेयक के संबंध में दोनों सदनों के गतिरोध उत्पन्न हो तो संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान की बात करता है। संयुक्त अधिवेशन को आप देखिए, संयुक्त बैठक को बुलाता राष्ट्रपति है, लेकिन उसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। अनुच्छेद 110 धन विधेयक को इसमें परिभाषित किया गया है। अनुच्छेद 111 संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है। राष्ट्रपति उस विधेयक को सम्मति प्रदान कर सकता है या अस्वीकृति भी कर सकता है। वह संदेश के साथ या बिना संदेश के संसद को पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। यदि दोबारा विधेयक को संसद द्वारा राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है तो उसे अस्वीकृत नहीं कर सकता है। अनुच्छेद 112 वित्तीय प्रत्येक वर्ष वित्तीय वर्ष हेतु राष्ट्रपति द्वारा संसद के समक्ष बजट पेश किया जाएगा। अनुच्छेद 123 कहता है कि संसद के अवकाश सत्र नहीं चलने की स्थिति में राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का अधिकार की बात करता है। अनुच्छेद 124 इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के गठन का वर्णन की बात करता है। अनुच्छेद 129 ये सर्वोच्च न्यायालय के एक अभिलेख न्यायालय की बात करता है। अनुच्छेद 148 नियंत्रक महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। अनुच्छेद एक राज्यपाल के कार्यों में सहायता और सुझाव देने के लिए राज्यों में एक राज्यों में एक मंत्री परिषद और इसके शीर्ष पर मुख्यमंत्री होगा, पर राज्यपाल के स्वविवेक संबंधी कार्यों में वह मंत्री परिषद के सुझाव होने लेने के लिए बाध्य नहीं होगा। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर राज्यों में विधान परिषदों की संरचना और उनकी समाप्ति विधानसभा द्वारा बहुमत से पारित प्रस्ताव तथा संसद द्वारा इसकी स्वीकृति से संभव है। ठीक है, इनकी स्थापना यानी कि रचना और उनकी समाप्ति। आप मानिए अगर किसी राज्य को मान लीजिए कि आपका मध्य प्रदेश है, इसे विधान परिषद चाहिए तो उसी की बात की जा रही है। ठीक है, अभी आप देखते हैं छह राज्यों में आप सभी जानते हैं कि आपकी विधान परिषद है। अनुच्छेद 200 जाइए आप लोग, अनुच्छेद 200 क्या कहता है? राज्यों की विधायिका द्वारा पारित विधेयक राज्यपाल के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा और वह इस पर अपनी सम्मति दे सकता है, इसे अस्वीकृत भी कर सकता है और वह इस विधेयक वह इस विधेयक को विधेयक को संदेश के साथ या बिना संदेश के साथ पुनर्विचार हेतु विधायिका को पा, के पास भेज सकता है या पुनर्विचार के बाद दोबारा विधेयक आ जाने पर वह इसे अस्वीकृत नहीं कर सकता है। इसके अतिरिक्त वह विधेयक को राष्ट्रपति के पास विचार के लिए भी भेज सकता है। अनुच्छेद 213 राज्य विधान विधायिका के सत्य में नहीं रहने पर राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। अनुच्छेद 214 सभी राज्यों के लिए उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई। अनुच्छेद 226 मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उच्च न्यायालय के को लेख जारी करने की शक्ति दी गई। अनुच्छेद 233 जिला न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के परामर्श से की जाएगी। अनुच्छेद 235 उच्च न्यायालय का नियंत्रण अधीनस्थ न्यायालयों पर रहेगा। अनुच्छेद दो सौ उनतालीस केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा होगा। वह यदि उचित समझे तो बगल के किसी राज्य के राज्यपाल को इसके प्रशासन का दायित्व सौंप सकता है या एक प्रशासक की नियुक्ति कर सकता है।
अनुच्छेद 243 आप पढ़ेंगे तो इसमें पंचायती, पंचायत एवं नगर पालिका के गठन, संरचना, आरक्षण, शक्तियां, प्राधिकरण, उत्तरदायित्व से संबंधित प्रावधान दिया गया। अनुच्छेद 245 आप देखेंगे तो संसद संपूर्ण देश या इसके किसी हिस्से के लिए तथा राज्य विधान पालिका अपने राज्य या इसके किसी हिस्से के लिए कानून बना सकती है। अनुच्छेद 248 विधि निर्माण संबंधी अवशिष्ट शक्तियां संसद में निहित हैं। अनुच्छेद दो सौ उनचास राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा राज्य सूची के किसी विषय पर लोकसभा को एक वर्ष के लिए कानून बनाने के लिए अधिकृत कर सकती है यदि वह इसे राष्ट्रहित में आवश्यक समझे। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, दो सौ बासठ अंतर्राज्यीय नदियों या नदी घाटियों के जल के वितरण और नियंत्रण से संबंधित विवादों के लिए संसद विधि द्वारा निर्णय कर सकती है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ अगर आप देखें तो केंद्र राज्य संबंधों में विवादों का समाधान करने और परस्पर सहयोग के क्षेत्रों के विकास उद्देश्य से राष्ट्रपति एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कर सकता है। अनुच्छेद दो सौ छियासठ भारत की संचित निधि जिसमें सरकार की सभी मौद्रिक अवशिष्टियां एकत्रित रहेंगी, विधि सम्मत प्रक्रिया के बिना इसमें कोई भी राशि नहीं निकाली जा सकती है। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ इसमें संसद विधि द्वारा एक आकस्मिक निधि स्थापित कर सकती है और जिसमें आकस्मिक उत्पन्न परिस्थितियों के लिए राशि एकत्रित की जाएगी। अनुच्छेद 275 अगर देखें तो केंद्र राज्य राज्यों को सहायक अनुदान दिए जाने का प्रावधान किया गया। अनुच्छेद 280 राष्ट्रपति हर पांचवें वर्ष एक वित्त आयोग की स्थापना करेगा और जिसमें अध्यक्ष के अतिरिक्त चार अन्य सदस्य होंगे जो जो राष्ट्रपति के पास केंद्र और राज्य के बीच करों के वितरण के संबंध में अनुशंसा करेगा। अनुच्छेद 300 का राज्य के किसी भी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से वंचित नहीं करेगा। पहले यह प्रावधान मूल अधिकारों के अंतर्गत था, लेकिन आप सभी जानते हैं कि चवालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था 1978 में, इसे अनुच्छेद 300 का में एक सामान्य विधानिक यानी कि कानूनी अधिकार के रूप में अवस्थित कर दिया गया। अनुच्छेद 312 राज्यसभा विशेष बहुमत द्वारा नई अखिल भारतीय सेवाओं की स्थापना की अनुशंसा कर सकती है। अनुच्छेद 315 संघ और राज्यों के लिए एक लोक सेवा आयोग की स्थापना की बात करता है, ठीक है। उसके बाद आप अनुच्छेद 324 चुनाव के पर्यवेक्षण, निर्देशन और नियंत्रण संबंधी समस्त शक्तियां चुनाव आयोग में होती हैं। और याद रखिए यहाँ एक बात कि जो राज्यसभा, लोकसभा और विधानसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, वो आप देखते हैं कि राष्ट्रीय लेवल का जो आपका भारत निर्वाचन आयोग है ना, ये करता रहता है उसका। और आप स्थानीय चुनाव देखते हैं ना, जो आप देखते हैं सरपंची का या ब्लॉक प्रमुख, ये आप देखते हैं कि जनपद, जिला पंचायत, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इनके लिए हर राज्य में आप देखते हैं कि उनके चुनाव आयोग होते हैं, ठीक है। आपका जो राष्ट्रीय स्तर का चुनाव आयोग है भारत निर्वाचन आयोग, ये नहीं करवाता है, ठीक है, याद रखिए उन्हें। अनुच्छेद 326 लोकसभा तथा विधानसभाओं में चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा। अनुच्छेद 330 लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण की बात की गई है। अनुच्छेद 331 आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनयन संभव है यदि वह समझे कि उसका उचित प्रतिनिधित्व नहीं है। लेकिन आप देखिए इसे भी खत्म कर दिया गया, दो जो मनोनीत होते थे उन्हें खत्म कर दिया गया। अनुच्छेद 332 अनुसूचित जातियों और जनजातियों का विधानसभाओं में आरक्षण का प्रावधान है। अनुच्छेद दो सौ तीन सौ आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का विधानसभा में मनोनयन, इसे भी खत्म कर दिया गया, ठीक है, अब नहीं मनोनीत होते हैं। अनुच्छेद 335 अनुसूचित जातियों, जनजातियों और पिछड़े वर्गों के विभिन्न सेवाओं के पदों पर आरक्षण का प्रावधान। अनुच्छेद 338 राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद 338 का इसमें राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की बात की गई है। अनुच्छेद 340 पिछड़े वर्गों की दशाओं के अन्वेषण के लिए आयोग की नियुक्ति की गई है। 343 संघ की अधिकारिता आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी होगी। अनुच्छेद 347 यदि किसी राज्य में पर्याप्त संख्या में लोग किसी भाषा को बोलते हैं और उनकी आकांक्षा आकांक्षा हो कि उसके उनके द्वारा बोली जाने वाली भाषा को मान्यता दी जाए तो इसकी अनुमति राष्ट्रपति दे सकता है। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन यह संघ का कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का प्रसार उत्थान करे ताकि वह भारत की मिश्रित संस्कृति के सभी अंगों के लिए अभिव्यक्ति के माध्यम बने। और अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रपति द्वारा आपात स्थिति की घोषणा यदि वह समझे समझता है कि भारत या उसके किसी भाग को सुरक्षा युद्ध या बाह्य आक्रमण या सैन्य विद्रोह के फलस्वरूप खतरे में है। 355 में आप देखेंगे इसके बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति से राज्य की रक्षा करने का संघ का कर्तव्य का उल्लेख किया गया है। 356 में यदि किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति को यह रिपोर्ट दी जाए कि उस समय उस राज्य में संवैधानिक तंत्र असफल हो गया है तो वहां राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। अनुच्छेद 360 देखेंगे तो यदि राष्ट्रपति यह समझता है कि भारत या इसके किसी भाग को वित्तीय स्थिरता एवं साख खतरे में है तो वहां वित्तीय आपात की स्थिति की घोषणा कर सकता है। अनुच्छेद 365 यदि कोई राज्य केंद्र द्वारा भेजे गए किसी कार्यकारी निर्देशन का पालन करने में असफल रहता है तो राष्ट्रपति द्वारा यह समझा जाना विधि सम्मत होगा कि उस राज्य में संविधान तंत्र के अनुरूप प्रशासन चलने की स्थिति नहीं है, वहां राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संसद को संविधान के किसी भी भाग का में संशोधन करने की बात की गई है। 370 आप सभी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर की विशेष स्थिति का वर्णन करता है, लेकिन याद रखिए 370 के कुछ प्रावधान हट गए हैं, ठीक है, और खासकर जो विशेष प्रावधान आपको मिले हुए थे ना जम्मू कश्मीर को, वो हटा दिए गए हैं। अनुच्छेद 371 कुछ राज्यों के विशेष क्षेत्रों के विकास के लिए राष्ट्रपति बोर्ड स्थापित कर सकता है, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड, मणिपुर इत्यादि। अनुच्छेद दो सौ तीन सौ चौरानवे का राष्ट्रपति अपने अधिकार के अंतर्गत इस संविधान का हिंदी भाषा में अनुवाद कराएगा। अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ तेरह, भारत सरकार अधिनियम 1935 होगा। इनके अन्य पूरक अधिनियमों को जिनमें प्रिवी काउंसिल क्षेत्राधिकार अधिनियम शामिल नहीं है, यह रद्द किया गया उन्नीस सौ तिरपन, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि आपका क्या रहता है, संविधान के जो आप सभी जानते हैं कि जो संशोधन किए गए हैं, प्रमुख संशोधन है, इनसे भी आप देखिए क्वेश्चंस आएंगे। तो पहला संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। इसके माध्यम से स्वतंत्रता, समानता और संपत्ति से संबंधित मौलिक अधिकारों को लागू किए जाने संबंधी कुछ व्यवहारिक कठिनाइयों को दूर करने का प्रयास किया गया था। भाषण अभिव्यक्ति के मूल अधिकारों पर इनकी उचित इसमें उचित प्रतिबंध की व्यवस्था की गई थी। साथ ही संशोधन द्वारा संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया था, जिसमें उल्लेखित कानून को सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्तियां के अंतर्गत परीक्षा परीक्षा नहीं की जा सकती है। और याद रखिए, गांधी, आप सोचिए किसके समय हुआ था? पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय। हमारे देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। दूसरा संशोधन उन्नीस सौ बावन में होता है। इसके अंतर्गत उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना के आधार पर लोकसभा में प्रतिनिधित्व की को पुनर्व्यवस्थित किया गया था। तीसरा संशोधन होता है उन्नीस सौ चौवन में। इसके अंतर्गत सातवीं अनुसूची को समवर्ती सूची की तैंतीसवीं प्रविष्टि के स्थान पर खाद्यान्न, पशुओं के लिए चारा और कच्चा कपास, जूट आदि को रखा गया, जिसके उत्पादन और आपूर्ति को लोकहित में समझने पर सरकार पर उस पर नियंत्रण लगा सकती है। चौदह चौथा संशोधन 1955 में हुआ। इसके अंतर्गत व्यक्ति संपत्ति को लोकहित में राज्य द्वारा हस्तगत किए जाने की स्थिति में न्यायालय इसकी क्षतिपूर्ति के संबंध में परीक्षा नहीं कर सकती है। पांचवा संविधान संशोधन होता है 1955 में। राष्ट्रपति को यह शक्ति प्रदान की गई कि वह राज्यों के क्षेत्र सीमा और नामों को प्रभावी करने वाले प्रस्तावित केंद्रीय विधान पर अपने मत देने के लिए राज्य मंडलों की जो समय सीमा का निर्धारण करे। छठा आप देखेंगे उन्नीस सौ छप्पन में होता है। इस संशोधन द्वारा सातवीं अनुसूची में के संघ सूची में परिवर्तन कर अंतर्राज्यीय बिक्री कर के अंतर्गत कुछ वस्तुओं पर केंद्र को कर लगाने का अधिकार प्रदान किया गया था। सातवां संशोधन हुआ उन्नीस सौ छप्पन में। इस संशोधन द्वारा भाषाई आधार पर राज्यों का गठन किया गया, जिसमें पहले के तीन श्रेणियों में राज्यों के वर्गीकरण को समाप्त करते हुए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में उन्हें विभाजित किया गया। साथ ही उनके अनुरूप केंद्र और राज्य की विधान पालिकाओं में सीटों को पुनर्व्यवस्थित किया गया। आठवां आपका होता है संविधान संशोधन उन्नीस सौ उनसठ में। इसके अंतर्गत केंद्र व राज्यों के निम्न राज्यों के निम्न सदनों में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और आंग्ल भारतीय समुदाय के आरक्षण संबंधी प्रावधान को 10 वर्ष के लिए अर्थात 1970 तक बढ़ा दिया गया था। फिर आपका नौवां संविधान संशोधन 1960 में होता है। इसके द्वारा संविधान की प्रथम अनुसूची में परिवर्तन करके भारत और पाकिस्तान के बीच उन्नीस सौ अंठावन की संधि के शर्तों के अनुसार बेरूबादी, खुलना आदि क्षेत्र पाकिस्तान को दे दिए गए थे। दसवां संशोधन उन्नीस सौ इकसठ में होता है। इसके अंतर्गत भूतपूर्व पुर्तगाली क्षेत्रों जिसमें दादरा नगर हवेली को भारत में शामिल कर उन्हें केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया था। ग्यारहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकसठ में होता है। इसके अंतर्गत उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के प्रावधान में परिवर्तन कर इस संदर्भ में दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को बुलाया गया। साथ ही यह भी निर्धारित किया गया कि निर्वाचक मंडल में पद की रिक्तता के आधार पर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन को चुनौती नहीं दी जा सकती है। बारहवां संशोधन उन्नीस सौ बासठ में होता है। इसके अंतर्गत संविधान की प्रथम अनुसूची में संशोधन कर गोवा दमन द्वीप को भारत में केंद्र शासित प्रदेश के रूप में शामिल किया गया था। फिर आप देखेंगे तेरहवां संशोधन उन्नीस सौ बासठ में होता है। इसके अंतर्गत नागालैंड के संबंध में विशेष प्रावधान अपनाकर उसे एक राज्य का दर्जा दिया गया था। चौदहवां संशोधन उन्नीस सौ तिरसठ में होता है। इसके द्वारा केंद्र शासित प्रदेश के रूप में पुदुचेरी को भारत में शामिल किया गया किया गया। साथ ही आप देखेंगे तो साथ ही इसके द्वारा हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, गोवा, दमन द्वीप, पुडुचेरी, पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेशों में विधान पालिका मंत्रिपरिषद की स्थापना की बात की गई थी। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
फिर आप देखेंगे अगला पंद्रहवा होता है, ये उन्नीस में होता है। इसके अंतर्गत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवा मुक्ति की आयु साठ से बढ़ाकर बासठ कर दी गई थी और अवकाश प्राप्त न्यायाधीशों की उच्च न्यायालय में नियुक्ति से संबंधित प्रावधान बनाए गए थे। सोलहवां आप देखेंगे कि आपका उन्नीस में होता है। इसके द्वारा देश की संप्रभुता अखंडता के हित में मूल अधिकारों पर कुछ प्रतिबंध लगाने का प्रावधान रखे गए और साथ ही तीसरी अनुसूची में परिवर्तन कर शपथ ग्रहण में के अंतर्गत मैं भारत की स्वतंत्रता अखंडता को बनाए रखूंगा जोड़ा गया। सत्रहवां आपका संशोधन उन्नीस सौ चौंसठ में होता है। इसमें संपत्ति के अधिकारों में और भी संशोधन करते हुए कुछ अन्य भूमि सुधार प्रावधानों को नौवीं अनुसूची में रखा गया, जिनकी वैधता की परीक्षा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नहीं की जा सकती है। अठारहवां संशोधन आप देखेंगे उन्नीस सौ छियासठ में, इसके अंतर्गत पंजाब का भाषाई आधार पर पुनर्गठन करते हुए पंजाबी भाषी क्षेत्रों क्षेत्र को पंजाब और हिंदी भाषी क्षेत्र को हरियाणा के रूप में गठित किया गया। पर्वतीय क्षेत्र हिमालय हिमाचल प्रदेश को दिए गए तथा चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। उन्नीसवां होता है उन्नीस सौ छियासठ में, इसके अंतर्गत चुनाव आयोग के अधिकारों में परिवर्तन किया गया। उच्च न्यायालय को चुनाव याचिकाएं सुनने का अधिकार दिया गया। बीसवां आपका होता है उन्नीस सौ छियासठ में, इसके अंतर्गत अनियमितताओं के आधार पर नियुक्त कुछ जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति का को वैधता प्रदान की गई। इक्कीसवां उन्नीस सौ सड़सठ में होता है, इसके द्वारा सिंधी भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत पंद्रहवीं भाषा के रूप में शामिल किया गया। बाईसवां संविधान संशोधन होता है उन्नीस सौ उनहत्तर में, इसके द्वारा असम से अलग करके नया राज्य मेघालय बनाया गया था। तेईसवां संशोधन होता है उन्नीस सौ उनहत्तर में, इसके अंतर्गत विधान पालिकाओं में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के आरक्षण और आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का मनो, मनोनयन दस और दस वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया था। फिर आप देखेंगे चौबीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में होता है। इस संशोधन के अंतर्गत संसद की शक्ति, इस शक्ति को स्पष्ट किया गया कि वह संविधान के किसी भी भाग को, जिसमें भाग तीन के अंतर्गत आने वाले मूल अधिकार भी हैं, संशोधित कर सकती है। साथ ही यह भी निर्धारित किया गया संशोधन संबंधी विधेयक जब दोनों सदनों में से पारित होकर राष्ट्रपति के समक्ष जाएगा तो इस पर राष्ट्रपति द्वारा सम्मति देना बाध्यकारी होगा, सहमति देना बाध्यकारी होगा। पच्चीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में संपत्ति के मूल अधिकारों में कटौती और अनुच्छेद उन्नीस खा, माफ करिए उनतालीस खा और गा में वर्णित निर्देशक तत्वों को प्रभावी करने के लिए बनाई गई किसी विधि को अनुच्छेद चौदह, उन्नीस और इकतीस द्वारा अभी निश्चित अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती। छब्बीसवां संशोधन होता है उन्नीस सौ इकहत्तर में, इसके अंतर्गत भूतपूर्व देशी राज्यों के शासकों की विशेष उपाधियां उनकी प्रिवी पर्स को समाप्त कर दिया गया था। सत्ताईसवां आप देखेंगे संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में होता है, इसके अंतर्गत मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में स्थापित किया गया था। उनतीसवां आप देखेंगे उन्नीस सौ बहत्तर में होता है, इसके अंतर्गत केरल भू सुधार अधिनियम संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर और केरल भू सुधार संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर को संविधान की नौवीं अनुसूची में रखा गया था, जिससे इसकी संवैधानिक वैधता को न्यायालय में चुनौती न दी जा सके। इकतीसवां आप देखेंगे कितना, इकतीसवां ये आप देखेंगे उन्नीस सौ तिहत्तर में, इसके द्वारा लोकसभा लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई थी। केंद्र शासित प्रदेशों को प्रतिनिधित्व को 25 से घटाकर 20 कर दी गई थी। फिर आप देखेंगे कि अगला है आपका बत्तीसवां संविधान संशोधन 1974 में, इसके द्वारा संसद और विधान पालिकाओं के सदस्यों द्वारा दबाव में या जबरदस्ती किए जाने वाले इस्तीफे इस्तीफा देना अवैध घोषित किया गया और अध्यक्ष को यह अधिकार दिया गया कि वह सिर्फ स्वेच्छा से दिए गए उचित त्यागपत्र को ही स्वीकार करे। चौंतीसवां संशोधन 1974 में, इसके अंतर्गत विभिन्न राज्यों द्वारा पारित पारित 20 भू सुधार अधिनियम को नौवीं अनुसूची में प्रवेश देते हुए उन्हें न्यायालय द्वारा संवैधानिक वैधता के परीक्षण से मुक्त किया गया था। पैंतीसवां आप देखेंगे 1974 में होता है और इसके अंतर्गत सिक्किम का संरक्षित राज्यों का दर्जा समाप्त कर उसे संबद्ध राज्य के रूप में भारत में एक तरह से प्रवेश किया गया था। छत्तीसवां, इसके अंतर्गत सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य बनाया गया था, ये भी पचहत्तर में हुआ था, ये पचहत्तर में। सैंतीसवां संशोधन 1975 में, इसके तहत आपात की स्थिति की घोषणा और राष्ट्रपति, राज्यपाल, केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासनिक प्रसाधनों द्वारा अध्यादेश जारी किए जाने को अविवादित बनाते हुए न्यायिक पुनर्विचार से उसे मुक्त रखा गया था। उनतालीसवां संशोधन ये 1975 में, इसके द्वारा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा के निर्वाचन संबंधी विवादों को न्यायिक परीक्षण से मुक्त किया दिया गया था। ये सभी काम इंदिरा गांधी के समय हो रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इंदिरा गांधी की खस्ता हालत जो हो रही थी उस समय और वो अपने हाथ में पूरी तरह से संभालना चाह रही थी। इकतालीस इकतालीसवां संशोधन 1976 में होता है। इसके द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवा मुक्त की आयु बासठ साठ से बढ़ाकर बासठ कर दी गई और प्रसंग लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवानिवृत्ति की अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष रहने दी गई। फिर आपका बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में होता है और जिसे लघु संविधान भी कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। आप देखिए बड़ी एक तरह से आप सोचिए बड़े रूप में एक तरह से संविधान में संशोधन किया गया। इसके द्वारा संविधान में व्यापक परिवर्तन लाए गए, जिनमें मुख्य निम्नलिखित थे। संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, एकता और अखंडता आदि शब्द जोड़े गए। सभी नीति निर्देशक सिद्धांतों को मूल अधिकारों पर सर्वोच्चता सुनिश्चित की गई। इसके अंतर्गत संविधान में 10 मौलिक कर्तव्यों को अनुच्छेद इक्यावन का में जोड़ा गया था, भाग 4 का के तहत। इसके द्वारा संविधान को न्यायिक परीक्षण से मुक्त किया गया। सभी विधानसभाओं और लोकसभा की सीटों की संख्या को एक शताब्दी के अंत तक के लिए स्थिर कर दिया गया। लोकसभा और विधानसभा की अवधि को 5 वर्ष से 6 वर्ष कर दिया गया था। और इसके द्वारा यह निर्धारित किया गया कि किसी केंद्रीय कानून की वैधता पर सर्वोच्च न्यायालय और राज्य के कानून की वैधता का उच्च न्यायालय ही परीक्षण करेगा। साथ ही यह भी निश्चित किया गया यह भी निश्चित किया गया कि संवैधानिक वैधता के प्रश्न पर 5 से अधिक न्यायाधीशों की बेंच द्वारा दो तिहाई बहुमत से निर्णय दिया जाना चाहिए। यदि न्यायाधीश की संख्या 5 तक तक हो तो निर्णय सर्वसम्मति से होना चाहिए। इसके द्वारा वन संपदा, शिक्षा, जनसंख्या नियंत्रण आदि विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची के अंतर्गत कर दिया गया। इसके अंतर्गत निर्धारित किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद और उसके प्रमुख महामंत्री प्रधानमंत्री की सलाह के अनुसार करेगा करेगा और इसने संसद को राष्ट्र विरोधी गतिविधियों से निपटने के लिए कानून बनाने के अधिकार दिए और सर्वोच्चता स्थापित की।
फिर आप देखेंगे कि आपका चवालीसवां संविधान संशोधन होता है उन्नीस सौ अठहत्तर में। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय आपातकाल की स्थिति लागू करने के लिए आंतरिक अशांति के स्थान पर सैन्य विद्रोह का आधार रखा गया और आपात स्थिति संबंधी अन्य प्रावधान में परिवर्तन लाया गया जिनका दुरुपयोग ना हो। और ये आप देखिए कि इंदिरा गांधी हार गई थी, उसके बाद हुआ ये, ठीक है। इसके द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों के भाग से हटाकर विधिक कानूनी अधिकार की श्रेणी में रखा गया था तीन सौ ए में। लोकसभा तथा राज्य विधानसभाओं की अवधि जो छह साल कर दी गई थी ना इंदिरा गांधी के समय, उसे पांच वर्ष कर दी गई थी। उच्चतम न्यायालय को राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद को हल करने की अधिकारिता प्रदान की गई थी, ठीक है। फिर आप देखेंगे पचासवां संशोधन उन्नीस सौ चौरासी में, इसके द्वारा अनुच्छेद तैंतीस में संशोधन कर सैन्य सेवाओं की पूरक सेवाओं में कार्य करने वालों के लिए आवश्यक सूचना एकत्रित करने, देश की संपत्ति की रक्षा करने और कानून तथा व्यवस्था में से संबंधित दायित्व भी दिए गए। साथ ही इन सेवाओं द्वारा उचित कर्तव्य पालन हेतु संसद को कानून बनाने के अधिकार भी दिए गए। फिर आप देखेंगे बावनवा संशोधन होता है उन्नीस सौ पचासी में। इस संशोधन के द्वारा राजनीतिक दल बदल पर अंकुश लगाने का लक्ष्य रखा गया है। इसके अंतर्गत संसद या विधानमंडलों के उन सदस्यों को अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा जो उस दल को छोड़ते हैं जिसमें चुनाव चिन्ह पर उन्होंने चुनाव जीता हो। यदि पर यदि किसी दल की संसदीय पार्टी की एक तिहाई सदस्य अलग दल बनाना चाहते हैं तो उस पर अयोग्यता नहीं लागू होती थी। दल बदल विरोधी इन प्रावधानों को संविधान की दसवीं अनुसूची के अंतर्गत रखा गया है। ये अनुसूची बहुत जरूरी है, ये संविधान संशोधन से क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। लेकिन एक बात और बता देता हूं, देखिए वो कहते हैं ना कि जब ताला बनता है तो चोर उसकी चाबी बना ही लेते हैं। तो इन नेताओं ने दल बदल कानून आ चुका है, लेकिन फिर भी आप देखिए दल बदल करते रहते हैं। तिरपनवा संशोधन उन्नीस सौ छियासी में, इसके अंतर्गत अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में खंड जी जोड़कर मिजोरम को राज्य का दर्जा दिया गया। चौवनवा उन्नीस सौ छियासी में, इसके द्वारा संविधान की दूसरी अनुसूची के भाग डी में संशोधन कर न्यायाधीशों के वेतन में वृद्धि कर अधि, का अधिकार संसद को दिया गया। पचपनवा उन्नीस सौ छियासी में, इसके अंतर्गत अरुणाचल प्रदेश को राज्य बनाया गया। छप्पनवा संशोधन ये उन्नीस सौ सतासी में, इसके अंतर्गत गोवा को एक राज्य का दर्जा दिया गया, दमन द्वीप को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में ही रहने दिया गया। संतावनवा आप देखेंगे उन्नीस सौ सतासी में, इसके अंतर्गत अनुसूचित जातियों के आरक्षण संबंध में मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश की विधानसभा सीटों पर परिसीमन इस शताब्दी के अंत तक के लिए किया गया। अट्ठावनवा संशोधन उन्नीस सौ सतासी में, इसके द्वारा राष्ट्रपति को संविधान का प्रमाणिक हिंदी संस्करण प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया। साठवां संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी में, इसके अंतर्गत व्यवसाय कर की सीमा दो सौ पचास रुपये से बढ़ाकर पच्चीस सौ रुपये प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष कर दी गई। इकसठवां संशोधन उन्नीस सौ उन्यासी में नवासी में होता है, इसके द्वारा मतदान के लिए आयु सीमा जो इक्कीस वर्ष थी ना पहले, अब अठारह वर्ष कर दी गई। पैंसठवां संशोधन उन्नीस सौ नब्बे में, इसके द्वारा अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस में संशोधन करके अनुसूचित जाति जनजाति आयोग के गठन की व्यवस्था की गई थी। उनहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में इक्यानवे में दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र उनहत्तरवा है, ठीक है।
और दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र के लिए विधानसभा और मंत्रिपरिषद के उपबंध किया गया था। सत्तरवां संशोधन, ये दिल्ली और पुडुचेरी संघ राज्य क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के लिए के लिए निर्वाचक मंडल में सम्मिलित किए की बात की गई थी। इकहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ बानवे में आठवीं अनुसूची में कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली भाषा को जो सम्मिलित किया गया था। तिहत्तरवां आप देखेंगे, आप सभी जानते हैं कि इसके अंतर्गत उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। इसके अंतर्गत संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और इसके पंचायती राज संबंधी प्रावधान को सम्मिलित किया गया था। इस संशोधन के द्वारा संविधान में भाग नौ जोड़ा गया था। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस का से दो सौ तैंतालीस ना तक पर अनुच्छेद जोड़े गए थे। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे चौहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में, इसके अंतर्गत संविधान में बारहवीं अनुसूची शामिल की गई थी, जिसमें नगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषदों के से संबंधित प्रावधान किए गए। और इस संशोधन द्वारा भाग नौ में का जोड़ा गया था। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस यादा तक इसमें शामिल किए गए। तिहत्तरवां संविधान संशोधन पच्चीस जुलाई, माफ करिए पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से और चौहत्तरवां जो संविधान संशोधन एक जून उन्नीस सौ तिरानवे से प्रवृत्त हुआ था। छिहत्तरवां संशोधन उन्नीस सौ चौरानवे में, इस संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान की नौवीं अनुसूची में संशोधन किया गया और तमिलनाडु तमिलनाडु सरकार द्वारा पारित पिछड़े वर्ग के लिए सरकारी नौकरियों में उनहत्तर परसेंट का आरक्षण बंद करने वाली अधिनियम को नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया। अठहत्तरवां आप देखेंगे संशोधन उन्नीस सौ पंचानवे में होता है। इसके द्वारा नौवीं अनुसूची में विभिन्न राज्य द्वारा पारित सत्ताईस भूमि सुधार विधि विधियों को समाविष्ट किया गया। इस प्रकार नौवीं अनुसूची में सम्मिलित अधिनियमों की कुल संख्या दो सौ चौरासी हो गई थी। उन उन्यासीवा संशोधन ये उन्नीस सौ निन्यानवे में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण की अवधि 25 जनवरी 2010 तक के लिए बढ़ा दी गई थी। इस संशोधन के माध्यम से व्यवस्था की गई कि अब राज्यों को प्रत्यक्ष केंद्रीय करों से प्राप्त कुल राशि धनराशि का उनतीस परसेंट मिलेगा। बेरासीवा संशोधन 2000 में सन 2000 में होता है। इस संशोधन के द्वारा राज्यों को सरकारी नौकरियों में आरक्षित रिक्त स्थानों की भर्ती हेतु प्रोन्नति के मामले में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम न्यूनतम प्राप्तांकों में छूट प्रदान करने की अनुमति प्रदान की गई। और तिरासीवा संशोधन 2000 सन 2000 में इस संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षण प्रावधान न करने की छूट प्रदान की गई। अरुणाचल प्रदेश में कोई भी अनुसूचित जाति न होने के कारण उसे यह छूट प्रदान की गई थी। चौरासीवा संशोधन सन 2001 में इस संशोधन द्वारा अधिनियम द्वारा लोकसभा और विधानसभा की सीटों की संख्या में 2000 2026 तक कोई परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया। पचासीवा संशोधन 2001 में सरकारी सेवाओं में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पदोन्नति के आरक्षण की व्यवस्था। छियासीवा, इससे भी क्वेश्चन आता रहता है 2002 में इस संशोधन अधिनियम द्वारा देश में 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा को मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता देने संबंधी प्रावधान किया गया। इसे अनुच्छेद 21 का के अंतर्गत संविधान में जोड़ा गया और इस अधिनियम द्वारा संविधान के अनुच्छेद 45 अनुच्छेद 45 का में संशोधन किए जाने का प्रावधान है। सत सतासीवा संशोधन 2003 में परिसीमन में जनसंख्या का आधार उन्नीस सौ इक्यानवे की जगह जनगणना के स्थान पर 2001 कर दी गई।
अट्ठासीवां संशोधन 2003 में सेवाओं पर कर का प्रावधान। नवासीवां संशोधन 2003 में अनुसूचित जातियों जनजातियों के लिए पृथक राष्ट्रीय आयोग की व्यवस्था। नब्बेवां संशोधन 2003 में असम विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों अनु, गैर अनुसूचित जनजातियों का प्रतिनिधित्व बरकरार रखते हुए बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल क्षेत्र और गैर जनजातियों जनजाति के लोगों के अधिकारों की सुरक्षा की बात की गई। फिर इक्यानवेवा संशोधन 2003 में दल बदल व्यवस्था में संशोधन केवल संपूर्ण दल के विलय को मान्यता केंद्र तथा राज्य में मंत्रिपरिषद की सदस्य संख्या क्रमशः लोकसभा और विधानसभा की सदस्यता के पंद्रह पंद्रह परसेंट होगा और जहां सदन की सदस्य संख्या चालीस है वहां अधिकतम बारह हो सकता है। बिरानबेवा बयानबेवा 2003 में संविधान की आठवीं अनुसूची में बोडो, डोंगरी, मैथिली, संथाली जोड़ा गया था भाषा को। तिरानबेवा संशोधन 2006 में शिक्षा संस्थानों में अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों के नागरिकों के दाखिले के लिए सीटों के आरक्षण की व्यवस्था संविधान के अनुच्छेद 15 की धारा चार के प्रावधान के तहत किया गया। फिर आप देखेंगे चौरानबेवा संशोधन 2006 में इस संशोधन द्वारा बिहार राज्य को एक जनजाति कल्याण मंत्री नियुक्त करने के उत्तरदायित्व से मुक्ति कर दिया गया और इस प्रावधान को झारखंड छत्तीसगढ़ राज्य में लागू करने की व्यवस्था की गई। मध्य प्रदेश उड़ीसा राज्य में यह प्रावधान पहले से ही लागू है। पंचानवेवा ये 2009 में होता है। संशोधन द्वारा अनुच्छेद 334 में संशोधन कर लोकसभा में अनुसूचित और अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण और आंग्ल भारतीयों को मनोनीत करने संबंधी प्रावधान को 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया। फिर आप देखेंगे छियानवेवा संविधान संशोधन, ये आप 2011 में संविधान की आठवीं अनुसूची में उड़िया के स्थान पर उड़िया उड़िया के स्थान पर ओडिया लिखा गया। संतानवे संविधान संशोधन 2011 में इस संशोधन के द्वारा सहकारी समितियों को एक वैधानिक संवैधानिक स्थान संरक्षण प्रदान किया गया। संशोधन द्वारा संविधान में निम्नलिखित तीन बदलाव किए गए। सरकारी समिति बनाने का अधिकार एक मौलिक अधिकार बन गया। अनुच्छेद उन्नीस एक गा के तहत राज्य की नीति में सरकारी समितियों को बढ़ावा देने का नया नीति निर्देशक सिद्धांत का समावेश किया गया उन तैंतालीस खा। और सरकारी समितियों के नाम से एक नया भाग कौन सा नौवा खा संविधान में जोड़ा गया अनुच्छेद 243 या जा से या ना तक। अंठानवे संविधान संशोधन 2012 में संविधान में अनुच्छेद 371 जे शामिल किया गया। इसका उद्देश्य कर्नाटक के राज्यपाल को हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र के विकास हेतु कदम उठाने के सशक्त करता है। निन्यानवे आप देखेंगे ये संविधान संशोधन होता है राष्ट्रीय 2014 में राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की स्थापना। सौवा संविधान संशोधन 2015 में भारत बंगला भूमि हस्तांतरण से संबंधित, तो ये भी याद रखिएगा। एक सौ एक बार 2016 में इसके द्वारा वस्तु व सेवा कर को लागू किया गया, जीएसटी से संबंधित है। एक सौ दो संविधान संशोधन 2018 में इस अधिनियम द्वारा संविधान में अनुच्छेद 338 खा को जोड़कर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के गठन का प्रावधान किया गया और संघ एवं राज्य सरकार के सामाजिक शैक्षणिक रूप में पिछड़े वर्ग को प्रभावित करने वाले सभी नीतिगत मामलों में आयोग से परामर्श करेगी।
आपका 103वां संविधान संशोधन 2019 में आया। इस संशोधन के माध्यम से संविधान में दो नए अनुच्छेद पंद्रह छः और सोलह छः को जोड़ा गया। इस संविधान संशोधन से पूर्व आरक्षण सामाजिक शैक्षणिक पिछड़ापन को आधार मानते हुए जातिगत आधार पर दिया जाता था, किंतु इस संशोधन को आर्थिक वंचना को भी पिछड़ेपन का आधार स्वीकार करते हुए दस परसेंट आरक्षण की व्यवस्था की गई, जो जनरल के लिए आप देखते हैं ना उसे। 104 को आप देखेंगे तो ये 2019 में इस संशोधन द्वारा संविधान के अनुच्छेद 334 का में संशोधन करते हुए लोकसभा और राज्यों की विधानसभा में अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण संबंधी प्रावधान को पुनः 10 वर्ष के लिए बढ़ाते हुए इसे 25 जनवरी 2030 तक के लिए कर दिया गया। आंग्ल भारतीय का प्रावधान इसके बाद खत्म हो गया। 105वां संविधान संशोधन 2021 में संशोधन में राष्ट्रपति केवल केंद्र सरकार के उद्देश्य के लिए सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची को अधिसूचित कर सकता है। यह केंद्रीय सूची केंद्र सरकार द्वारा तैयार और अनुरक्षित की जाएगी। इसके अलावा यह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की अपनी सूची तैयार करने में सक्षम बनाता है। संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस बी केंद्र और राज्य सरकारों को सामाजिक शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को प्रभावित करने वाले सभी प्रमुख नीतिगत मामलों पर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग से परामर्श करना अनिवार्य करता है। संशोधन द्वारा राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को सामाजिक शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची तैयार करने से संबंधित मामलों के लिए अनिवार्यता से छूट दी गई। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 18 अगस्त 2021 को एक सौ पांचवां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 को अपनी स्वीकृति दी है और इस संसद द्वारा 11 अगस्त 2021 को एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक है, ठीक है, और आप देख संशोधन है 2021 रूप में पारित किया गया, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ चलकर आपका संविधान खत्म हो जाता है, संविधान की कहानी आपकी खत्म हो जाती है। और आप देखेंगे तो लूसेंट में एक बड़ा क्षेत्र हम लोग कवर कर चुके हैं। अब आगे हम लोग मिलेंगे, भौतिक विज्ञान को देखेंगे, उस पर भी विस्तार से बात करेंगे। फिजिक्स से भी तो आप देखते हैं आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चलिए आप लोग एंजॉय करिएगा, आपके कुछ सुझाव हों तो बताइएगा, उन्हें भी मानने की पूरी कोशिश की जाएगी।